रोबर्ट टी कियो साकी के द्वारा लिखित पूस्तक रिच डैड पूर डैड की प्रस्तावना इसकी बहुत जरूरत है क्या स्कूल बच्चों को असली जिन्दिगे के लिए तैयार करता है मेरे ममे डैडी कहते थे मेहनत से पढ़ो और अच्छे नंबर लाओ क्योंकि यह सा पूरी हो गई तो हम जिन्दगी में ज्यादा कामियाब हो सकेंगे जब मैंने 1976 में अपना डिप्लोमा हासिल किया मैं फ्लोरिडा स्टेट यूनिवेस्टी में अकाउंटिंग में ओनर्स के साथ ग्रेजवेट हुई और अपनी कक्षा में काफी उंचे स्थान पर रही तो म मुझे उम्मीद थी एक लंबे करियर और कम उमर में रिटायर्मेंट की मेरे पती माइकल भी इसी रास्ते पर चले थे हम दोनों ही बहुत मेहंती परिवारों से आये जो बहुत अमीर नहीं थे माइकल ने ओनर्स के साथ ग्रेजवेशन किया था एक बार नहीं बलकि दो बा पहली बार इंजिनियर के रूप में और फिर ला स्कूल से उन्हें जल्दी ही पेटेंट ला में विसे सगेता रखने वाली वासिंग टंडी सी की एक मानियोई लाफर्म में नोकरे मिल गई और इस तरह उनका बविश्य भी सुनेरा लग रहा था उनके करियर का नक्सा साथ और यह बात तै थी कि वे जल्दी रिटायर हो सकते थे हालांकि हम दोनों ही अपने करियर में सफल रहे परंतु हम जो सोचते थे हमारे साथ ठीक वैसा ही नहीं हुआ हमने कई बार नोकरिया मदली हालांकि हर बार नोकरिया बदलने के कारण सही थे परंतु हमारे लिए किसी ने भी पेंशन योजना में निवेस नहीं किया हमारे रिटायर्मेंट फंड हमारे खुद के लगए पैसों से बढ़ रहे थे हमारी शादी बहुत सफल गई और हमारे तीन बच्चे हैं उन में से दो कोलेज में हैं और तीसरा भी हाई स्कूल में गया ही है हमने अपने अच्छी सिक्षा दिलाने में बहुत सा पैसा लगाया उन्निस वच्छानमे में एक दिन मेरा बेटा स्कूल से घर लोटा स्कूल से उसका मोबंग हो गया था वह पढ़ाई से उप चुगा था मैं उन विशों को पढ़ने में इतना चाहता सा मैं क्यों बरबाद करूं जो असली जिन्दगी में मेरे कामी नहीं आएंगे उसने विरोध किया बिना सोचे विचारई मैंने जवाब दिया क्योंकि अगर तुमारे अच्छे नमबर नहीं आए तो तुम कभी कालेज नहीं जा पाऊगे चाहे मैं काले जाऊं या ना जाऊं उसने जवाब दिया मैं अमीर बन कर दिखाऊंगा अगर तुम कोलेज से ग्रेजवेट नहीं होगे तो तुम्हे कोई अच्छी नोकरी नहीं मिलेगी मैंने एक मां की तरह चिंतित और आसंकित होकर कहा बिना अच्छी नोकरी के तुम किस तरह अमीर बनने के सपने देख सकते हो मेरे बेटे ने मुश्करा कर अपने सिर को बोरियत बरे अंदाज में हिलाया हम यह चर्चा कई बार पहले भी कर चुके थे उसने अपने सिर को जुगाया और अपनी आंखे गुमाने लगा मेरी समझदारी वरीसला एक बार फिर उसके कानों के बीतर नहीं गई थी हलांकि वह स्मार्ट और प्रबल इच्छा सक्टी वाला यूवक था परंतु वह नम्र और शालेन भी था मम्मी उसने बोलना शुरू किया और भासन सुनने के बार ये मेरी थी समय के साथ चलिए अपने चारों तरफ देखिए सबसे अमीर लोग अपनी शिक्षा के कारण इतने अमीर नहीं पने है माइकल जोर्डन और मैडोना को देखिए यहां तक की बीच में हार्वर्ड छोड़ देने वाले बिल गेट्स ने माइक्रोसुट काईम किया आज भी अमेरिका के सबसे अमीर विक्ती है और अभी उनकी उमर भी 30 से 40 के बीच में है और उस बेसवाल पीचर के बारे में तो आपने सुना ही होगा जो हर साल 40 लाग डालर कमाता है जबकि उस पर दिमागी तोर पर कमजोर होने का डिलेबल लगा हुआ है हम दोनों काफी समय तक चूप रहे अब मुझे यह समझ में आने लगा था कि मैं अपने बच्चों को वही सला दे रही थी जो मेरे माता पिता ने मुझे दी थी हमारे चारों तर्व की दुनिया बदल रही थी परन्तु हमारी सला नहीं बदली थी अच्छी सिक्षा और अच्छे ग्रेड हासिल करना अब सभलता की गारंटी नहीं रह गए थी और हमारे बच्चों के अलावा यह बात किसी की समझ में नहीं आई थी मम्मी उसने कहा मैं आपकी और डैड़ी की तरह कड़ी मेनत नहीं करना चाता आपको काफी पैसा मिलता है और हम एक शांदार घर में रहते हैं जिसमें बहुती कीमती समान है अगर मैं आपकी सला मानूँगा तो मेरा हाल भी आपकी ही तरह होगा मुझे भी ज़्यादा मेहनत करने पड़ेगी ताकि मैं और ज़्यादा टेक्स भर्स कूँ वर कर्ज में डूब जाऊँ वैसे भी आज की दुनिया में नोकरी की सुरक्षा तो बची नहीं है मैं यह जानता हूँ कि छोटे और सही आकार की फर्म कैसी होती है मैं यह भी जानता हूँ कि आज के दोर में कालेज के सनात्कों को कम तन्खवा मिलती है जबकि आपके जमाने में उन्हें ज्यादा तन्खवा मिला करती थी डोक्टर को देखी वे अब उतना बैसा नहीं कमाते जितना पहले कभी कमाया करते थे मैं जानता हूँ कि मैं रिटायर्मेंट के लिए सामाजीक सुर्क्षा या कंपनी पेंसर पर परोसा नहीं कर सकता अपने सवालों के मुझे नई जवाब चाहिए वह सही था उसे नई जवाब चाहिए थे और मुझे भी मेरे मैताविता की सलाय उन लोगों के लिए सही हो सकती थी जो 1945 के पहले पैदा हुए थे पर यह उन लोगों के लिए विनासकारी सावित हो सकती थी जिनोंने तेजी से बदल रही दुनिया में जनम लिया था अब मैं अपने बच्चों से यह ऐसी दिसी बात नहीं कह सकती थी स्कूल जाओ अच्छे ग्रेड असिल करो और किसी सुरक्षित नोकरी की तलास करो मैं जानती थी कि मुझे अपने बच्चों की सिक्षा को सही दिसा देने के लिए नए तरीकों की खोज करनी होगी एक माँ और एक अकाउंटेंड होने के नाते मैं इस बात से परिशान थी कि स्कूल में बच्चों को धन संबंदी सिक्षा या वित्य सिक्षा नहीं दी जाती हाई स्कूल खतम होने से पहले ही आज के युगाउं के पास अपना क्रेडिट कार्ड होता है यह बात अलग है कि उन्होंने कभी धन संबंदी बाठेकर में भाग नहीं लिया होता है और उन्हें यह भी नहीं पता होता कि इसे किस तरह निवेश किया जाता है इस बात का ज्यान तो दूर की बात है ki क्रेडिट कार्ड पर चकर्वर्दी ब्यास की गड़ना किस तरह की जाती है इसे आसान वासा में कहें तो उन्हें धन सम्बंदी सिक्षन नहीं मिलती और यह ग्यान भी नहीं होता कि पैसा किस तरह काम करता है इस तरह वे उस दुनिया का सामना करने के लिए कभी तयार नहीं हो पाते जो उनका इंतजार कर रही है एक एसी दुनिया जिसमें बचत से ज़्यादा मैतव खर्च को दिया जाता है जब मेरा सबसे बड़ा बेटा कॉलेज की शुरुवाती दिनों में अपने क्रेडिट कार्ड को लेकर कर्ज में डूब गया तो मुझे उसके क्रेडिट कार्ड को नस्ट करने में उसकी मदद करनी पड़ी साथ ही मैं ऐसी तरकीब भी खोजने लगी जिससे मेरे बच्चों में पैसे की समझ आ सके पिछले साल एक दिन मेरे पती ने मुझे अपने ओफिस से फोन किया मेरे सामने एक सजन बैठे हैं और मुझे लगता है कि तुम उनसे मिलना चाओगी उन्होंने कहा उनका नाम रबर्ट कियोसा की है वे एक व्यवसाई और निवेसक हैं तथा वे एक सेक्षने कुदपात का पेटेंट करवाना चाते हैं मुझे लगता है कि तुम इसी चीज की तलास कर रही थी जिसकी मुझे तलास थी मेरे पती माइक रबर्ट कियोसा की द्वरा बनाई जा रहा है नए सेक्षने कुदपात कैस्पलो से इतने प्रवावित थे कि उन्होंने इसके परिक्षन में हमें बुलवा लिया यह एक सेक्षनिक खेल था इसलिए मैंने स्थानिया विस्विदेले में पढ़ रही अपनी उन्नीस वर्ष्य बेटी से भी पुछा कि क्या वह मेरे साथ चलेगी और वह तैयार हो गई इस खेल में हम लगवग 15 लोग थे जो तीन समुव में विबाजिक थे माइक सही थे मैं इसी तरह के सेक्षनिक उतबाद की खोज कर रही थी यह किसी रंगीन मोनोपली बोर्ड की तरह लग रहा था जिसके बीच में एक बड़ा सा चूहा था परन्तु मोनोपली से यह इस तरह अलग था कि इसमें दो रास्ते थे एक अंदर और दूसरा बाहर खेल का लक्ष है था अंदर वाले रास्ते से बाहर निकलना जिसे रावर्ट चूहा दोड कहते थे और बहरी रास्ते पर पहुँँचना या तेज रास्ते पर जाना रावर्ट के मुतّबिक तेज रास्ता हमें यह बताता है कि असली जिन्दगी में अमीर लोग किस तरह पैसे का खेल खेलते हैं रावट ने हमें चुहा दोड के बारे में बताया अगर आप किसी भी ओसत रूप से सिक्षित कड़ी मेनत करने वाले आदमी की जिन्दगी को देखें उसमें आपको एक साही सफर दिखेगा बच्चा पैदा होता है, स्कूल जाता है, माता पिता खुश हो जाते हैं क्योंकि बच्चे को स्कूल में अच्छे नमर मिलते हैं और उसका दाखिला कालेज में हो जाता है बच्चा सनातक हो जाता है और फिर योजना के अनुसार काम करता है वहे किसी आसान शुरक्षित नोकरी या करियर की तलास करता है बच्चे को एसा ही काम मिल जाता है शायद वह डोक्टर या वकिल बन जाता है या वैसे नामे बरती हो जाता है या फिर वह सरकारी नोकरी करने लगता है बच्चा पैसे कमाता है उसके पास थोक में क्रेडिट कार्ड आने लगते हैं और अगर अब तक उसने खरीदारी करना शुरू नहीं किया है तो अब जम कर खरीदारी शुरू हो जाती है खर्च करने के लिए पैसे पास में होते हैं तो वह उन जगों पर जाता है जहां उसकी उमर के ज़्यादा नोजवन जाते हैं लोगों से मिलते हैं, डेटिंग करते हैं और कभी कवार शादी भी कर लेते हैं अब जिन्दगी में मज़ा आ जाता है क्योंकि आज कल पुरूस और मैलाएं दोनों नोभरी करते हैं दो तनकोएं बहुत सुखत लगती है पती-पत्नी को लगता है कि उनकी जिन्दगी सफल हो गई है उन्हें अपना वविश्य सुनायरा नजर आता है अब वे घर, कार, टेलिविजिन खरीदने का फैसला करते हैं सुट्या मनाने कहीं चले जाते हैं और फिर उनके बच्चे हो जाते हैं बच्चों के साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं खुशहाल पती-पत्नी सोचते हैं कि ज़्यादा पैसा कमाने के लिए अब उन्हें ज़्यादा मेनत करना चाहिए उनका करियर अब उनके लिए पहले से ज़्यादा माइने रखता है वे अपने काम में ज़्यादा मेहनत करने लगते हैं ताकि उन्हें प्रमोशन मिल जाए या उनकी तनक्वाएं बढ़ जाए तनक्वाएं बढ़ती है पर उसके साथी दूसरा बच्चा भी पैदा हो जाता है अब उन्हें एक बड़े घर की जरूरत मैसूस होती है वे नोकरी में और भी ज़्यादा मेहनत करते हैं बहतर क्रमचारी बन जाते हैं और ज़्यादा मन लगा कर काम करने लगते हैं ज़्यादा विशेसग्यता हासिल करने के लिए वे एक बार फिर किसी स्कूल में जाते हैं ताकि वे ज़्यादा पैसा कमा सके हैं हो सकता है कि वे दूसरा काम भी खोज लें उनकी आमदनी बढ़ जाती है परन्तु उस आमदनी पर उन्हें इंकम टेक्स भी चुकाना पड़ता है यही नहीं उन्होंने जो बड़ा गर खरीदा है उस पर भी टेक्स देना होता है इसके अलावा उन्हें समाजिक सुरक्ष्या का टेक्स तो चुकाना ही है इसी तरह बहुत से टेक्स चुकाते चुकाते उनकी तनक्वा चुक जाती है वे अपनी बड़ी उई तनक्वा लेकर घर आते हैं और हैरान होते हैं कि इतना सारा पैसा आखिर कहां चला जाता है भविश्य के लिए बचत के इसाब सेवे कुछ म्यूचिल फंड भी खरीद लेते हैं और अपने क्रेडिट कार्ड से घर का किराना खरीदते हैं उनके बच्चों की उमर अब 5 या 6 साल हो जाती है यह चिंता भी उन्हें सताने लगती है कि बच्चों के कालेज की शिक्षया के लिए भी बचत जुरूरी है इसके साथ इन्हें अपने रेटाइर्मेंट के लिए पैसा बचाने की चिंता भी सताने लगती है 35 साल पहले पैदा हुए यह खुशाल दमपती अब अपने नोकरी के बाकी दिन चुहा दोड़ में फसकर बिताते हैं वे अपनी कम्पनी के मालिकों के लिए काम करते हैं सरकार को टेक्स चुकाने के लिए काम करते हैं और पैंक में अपनी गिर्वी संपती तथा क्रेडिट काड के कर्ज को चुकाने के लिए काम करते हैं, फिर वे अपने बच्चों को यह सला देते हैं, कि उन्हें मन लगा कर पढ़ना चाहिए, अच्छे नम्मर लाना चाहिए, और किसी सुरक्षित नोकरी की तलास करना चाहि वे पैसे के बारे में कुछ भी नहीं सीखते, और इसलिए वे जिन्दगी भर कड़ी मेहनत करते रहते हैं, यह प्रकिरिया पीडी दर पीडी चलती है, इसे चुहा दोड कहते हैं, चुहा दोड से निकलने का एक ही तरीका है, और वह यह है, आप अकाउंट्स और इन्वेस कि रावर्ट ने इन दोनों बोरियत और कठिन विशों को सीखना इतना रोचक, सरल और रोमान्चक बना दिया था, सीखने की प्रकिरिया इतनी अच्छी तरह से चुपा ली गई थी, कि जब हम चुहा दोड से बाहर निकलने के लिए जी जान लगा रहे थे, तो हमें यह द बाते नहीं की थी, एक लेखा पाल होने के कारण, इंकम स्टेडमेंट और बैलेंस सीट से जुड़ा खेल खेलने में मुझे कोई परिशानी नहीं होई, मैंने खेल के नियम और इसकी बारिकियां समझाने में एवनी बेटी और दूसरे लोगों की मदद भी की, उस रोज मै मैं चुहादोर से सबसे पहले बाहर निकली और केवल मैं ही बाहर निकल पाई, बाहर निकलने में मुझे 50 मिनट का समय लगा, हालांकि खेल लगवग 3 गंटे तक चला, मेरी टेबल पर एक बैंकर बैठा था, इसके लावा एक वेवसाही था और एक कम्पिटर प्रोग्राम मुझे यह देखकर बहुत एरानी होई, कि इन लोगों को अकाउंटिंग या इन्वेस्टमेंट के बारे में इतनी कम जानकारी है, जबकि यह विशे उनके जिंदगी में कितने ज्यादा एमियत रखते थें, मेरे मन में यह सवाल भी उट रहा था, कि वे असल जिंदगे मे अपने पैसे देले के कारोबार को कैसे संबालते होंगे, मैं यह समझ सकती थी, कि मेरी 19 साल के बेटी क्यों नहीं समझ सकती, पर यह लोग तो उससे दुगनी उमर के थे, और उन्हें यह बात समझ में आनी चाहिए थी, चुहादोड से बाहर निकलने के बाद, मैं दो परेशान और विचलित थी, व्यसक लोग समाने अकाउंटिंग और इन्वेस्टमेंट के मूलबूत पिंदों के बारे में कितना कम जानते थी, उन्होंने अपने इंकम स्टेटमेंट और अपनी बैलेंस सीट के आपसी संबंद को समझने में भी बहुत समय लगाया, अपनी के लिए सिर्फ इसलिए परेशान हो रही है, क्योंकि उन्होंने ये दोनों विशे कभी नहीं पड़े, मैंने मन में सोचा, बगवान का शुक्र है कि हमें मजा आ रहा है, और हमारा लक्षा खेल में जीतना है, जब खेल खतम हो गया, तो रावर्ट ने हमें 15 मिनट तक कैश रूट नहीं है, उसने जोर से कहा, मेरे पास इन सब के लिए अकाउंटेंट, बेंकर और वकील है, जिनें ये सब मालूम है, रावर्ट का जवाब था, क्या आपने गोर किया है, कि एसे बहुत से अकाउंटेंट है, जो अमीर नहीं है, और यही हाल बेंकर, वकील, स्टाक प्रोकर और रियल इस्टेट ब्रोकर का भी है, वे बहुत कुछ जानते हैं, और प्राइवे लोग स्मार्ट होते हैं, परंतु उन में से ज़्यादातर अमीर नहीं होते, चूंकि हमारे स्कूल में वह सब नहीं सिखाते, जो अमीर लोग जानते हैं, इसलिए हम इन लोगों बहाईं तरफ देखते हैं, तो वहाँ आप देखते हैं कि आपका अकाउंटरेंट भी उसी ट्रेफिक जाम में फसा हुआ है, फिर आप बहाईं तरफ देखते हैं, और आपको वहाँ आपका बेंकर भी उसी हाल में नजर आता है, इससे आपको हालात का अंदाज हो जाएग कंप्यूटर प्रोग्रामर भी इस स्केल से प्रवावित नहीं हुआ था यह सीखने के लिए मैं साफ्टेयर खरीच सकता हूँ बेंकर जरूर प्रवावित हुआ था मैंने स्कूल में अकाउंटिंग सीखा था परन्तु मैं अब तक यह नहीं समझ पाया था कि इसे असल जिन्दगे में किस तरह काम में लाया जाई अब मैं समझ गया हूँ मुझे चूहा दोड से बाहर निकलने के लिए खुद को तैयार करने की जुरूरत है परन्तु मेरी पुत्री के विचारों से मैं सबसे ज़्यादा रोमान चित हुई उन्होंने कहा मुझे सिखने में बड़ा मजाया मैंने इस बार में बहुत कुछ सिखा कि पैसा असली जिन्दगी में किस तरह काम करता है और इसका निवेश किस तरह करना चाहिए फिर उसने आगे कहा अब मैं जानती हूँ कि मैं अपने काम करने के लिए किस तरह का व्यवसाई चुनू और यह व्यवसाई चुनने का कारण नोकरी की सुरक्षा उससे मिलने वाले फाइदे या तन्खवा नहीं होंगे अगर मैं इस खेल में सिखाए जाने वाले बातें सीख जाती हूँ तो मैं कुछ भी करने के लिए आजाद हूँ और वह सीखने के लिए आजाद हूँ जो मैं दिल से सीखना चाती हूँ अभी तक मुझे उस खेल को सीखना पड़ता था जिससे मुझे नोकरी पाने में मदद मिले अब मैं यह खेल सीख जाती हूँ तो मुझे नोकरी की सुरुक्षा और सामाजिक सुरुक्षा की ज़्यादा चिंता नहीं होगी जैसी कि मेरी बहुत सी सहलियों को होती है खेल खत्म होने के बाद मुझे रोबर्ट से बात करने के लिए ज़्यादा समय नहीं मिला हमने उसकी योजना पर आगे बातें करने के लिए बाद में मिलने का फैसला किया इतना तो मैं जानती थी कि इस खेल के बाहने रावट यह है चाहते थे कि लोगों में पैसे की बेतर समझ विक्षित हो जाए यही कारण था कि मैं उनकी योजनाओं के बारे में ज़्यादा जानने के लिए उत्सुप थी मेरे पती और मैंने रावट और उनकी पत्री के साथ अगले अपते डीनर मिटिंग रख ले हलांकि यह है हमारा पहला समाजिक मेल जोल था फिर भी मुझे ऐसा मैसूस हो रहा था जैसे हम एक दूसरे को बर्सों से जानते हो हमने पाया कि हमें बहुत से बाते एक जैसी हैं हमने बहुत से विशों पर बातें की खेलों, नाटकों, रेस्तराओं और सामजिक आर्थिक विशों पर हमने बदलती होई दुनिया के बारे में बातें की हमने इस मुद्धे पर बहुत समय तक विचार किया कि ज्यादातर अमेरिकी कैसे अपने रेटायर्मेंट के लिए बहुत कम पैसा बचा पाते हैं या बिल्कुल नहीं बचा पाते हमने सामाजिक सुरक्षा और मेडिकेर की लगवग दिवालिया हालात पर भी चर्चा की क्या हमारे बच्चों को साड़े साथ करोड वरद लोगों के लिए रेटायर्मेंट के लिए पैसा चुका ना होगा हम हैरान थे कि लोग पेंशन योजना के बरों से बैठकर वे दुनिया भर में निवेस कर चुके थे और 47 वर्स की उमर में रेटायर होने में सफल हो गए थे वे काम इसलिए कर रहे थे क्योंकि उन्हें भी वही चिंता थी जो मुझे अपने बच्चों को लेकर सता रही थी वे जानते हैं दुनिया बदल चुकी है परन्तु इसके बावजूद शिक्षा पदतियां बिल्कुल नहीं बदली है रावट के अनुसाब बच्चे सालों तक दक दकियानों से शिक्षा पदती में अपना समय गुजारते हैं और एसे वीश्य पड़ते हैं जो उनके जीवन में कभी भी कहीं भी काम नहीं आने वाले हैं और वे एसे दुनिया के लिए तैयारी करते हैं जिसका आप नामों निसान भी नहीं बचा है आज आप किसी भी बच्चे को जो सबसे खतरनाक सला दे सकते हैं वह है यह है स्कूल जाओ अच्छे नंबर लओ और सुरक्षित नोकरी ढूंडो उन्होंने कहा यह पुरानी सला है और यह खराब सला है अगर आप यह देख सकते हैं कि एसिया यूरोप दक्षिन अमरिका में क्या हो रहा है तो आप भी उतनी ही चिंतित होंगी जितनी की मैं रवट के अनुसार यह बुरी सला है क्योंकि अगर आप चाते हैं कि आपके बच्चे का बविश्या आर्थी ग मेरी तरह के लोग अलग तरह के नियमों से खेलते हैं और आपकी तरह के लोग पुराने नियमों की लीक पर ही चलते रहते हैं उन्होंने कहा क्या होता है जब कोई कोर्परेशन स्टाफ कम करने की गोश्चना करता है लोगों को नोकरी से निकाल दिया जाता है परिवार तो स्टाक की कीमते बढ़ जाती हैं मैंने कहा जब कंपनी तनक्वा का खर्चा कम करती है तो बाजार इस बात को पसंद करता है एसा चाहे स्टाफ कम करने के लिए किया जाए या फिर कंप्यूटर के मादम से किया जाए उन्होंने कहा आप ठीक कह रही है और जब स्टाक की कीमते बढ़ती हैं तो मेरी तरफ से लोग यानि जिनके पास उस कंपनी के शेयर होते हैं वे ज़्यदा अमीर हो जाते हैं अलग तरह के नियमों से मेरा यही आश्या है करमचारी हारते हैं मालिक और निवेसर जीतते हैं रावट करमचारी और मालिक के बीच के फर्क को समझा रहे थे यह फर्क था अपनी किस्मत पर खुद अपना नियंतर्ण होना या फिर आपकी किस्मत पर किसी दूसरे का नियंतर्ण होना परंतु ज़्यादातर लोग यह नहीं समझ सकते कि एसा क्यों होता है मैंने कहा उन्हें लगता है कि यह ठीक नहीं है उनका जवाब था इसलिए तो बच्चों से यह कहना मुर्गता है अच्छी सिक्षा प्रापत करो यह सोचना मुर्गता है कि स्कूलों में दी जा रही सिक्षा से बच्चे उस दुनिया का सामना करने के लिए तैयार हो जाएंगी जिसमें विकालेज के बाद पहुंचने वाले है हर बच्चे को ज्यादा सिक्षा की जरूरत है एक अलग तरह की सिक्षा की और उन्हें नए न परतिसद लोग खेलते हैं और ये 95% लोग उन नियमों को अपने घर और स्कूल में सिखते हैं इसलिए आज कल किसी बच्चे से यह कहना खतरनाक है मन लगा कर पढ़ो और अच्छी नोकरी खोजो आज बच्चों को अलग तरह की सिक्षा की जरूरत है और आज की सिक्षा न परनिती में यह विशे ही नहीं है तो उसे किस तरह पढ़ाया जा सकता है अब सवाल यह उठता है किस तरह माताबिता अपने बच्चों को यह सिखा सकते हैं जो वे स्कूल में नहीं सीख पाते आप अपने बच्चों को एकाउंटिंग किस तरह सिखाते हैं क्या इससे वे बोर नहीं हो जाते हैं और आप उसे किस तरह निवेश करना सिखाएंगे जब एक पालक के रूप में आप खुद निवेश के खत्रे से ट्रते हैं अपने बच्चों को सुरक्षे जीवन के लिए तयार करने के बज़ाएं मैंने यह बेतर समझा कि उन्हें रोमांचक जीवन के लिए तयार किया जाई तो आप किस तरह किसी बच्चे को धन और उन सब चीजों के बारे में सिखा सकते हैं जिन पर हमने अभी विचार किया है मैंने रावट से पूछा हम किस तरह इसे माता पिता के लिए आसान बना सकते हैं खास कर तब जब उन्हें खुद ही इसकी समझने हो उन्होंने कहा मैंने इस विशे पर एक पुस्तक लिखी है वह पुस्तक कहा है मेरे कंप्यूटर में यह बर्सों से वहीं बिखरी पड़ी है मैं कभी कवार उसमें कुछ बातें जोड़ देता हूं परन्तु मैं आज तक उसे कभी कठा नहीं कर पाया मैंने इस पुस्तक को तब लिखना शुरू किया था जब मेरी पहली किताब बेस्ट सेलर हो गई थी परन्तु मैं अभी तक अपनी नई किताब को पूरा नहीं कर पाया हूं यह अभी भी खंडों में है और यह पुस्तक निश्चित रूप से खंडों में ही थी उन बेतरतिव खंडों को पढ़ने के बाद मैंने यह फैसला किया कि पुस्तक निश्चित रूप से बेतरीन थी और समाज में इसकी बहुत जरूरत थी खासकर एसे लोगों में जब दुनिया तेजी से बदल रही थी हम दोनों ततकाल इस निर्णे पर प अपने बच्पन में उन्होंने यह जान लिया था कि वे अमीर बनना चाहते थे और उन्हें एक एसे पिता सुरूब व्यक्ति मिल गए जो अमीर थे और जो उनका मारक दर्सन करने के इच्छुग भी थे रावट का कहना था कि शिक्षा ही सफलता की नीम है जिस तरह सकूल म सिखे गई बातें बहुत मैत्वपूर्ण होती है उसी तरह धन संबंदी समझ और बोलने की कला भी मैत्वपूर्ण होती है आगे की कहने रावट के दो डेडियों के बारे में हैं जिन मेंसे एक अमीर है और दूसरे गरीव जिनके जरीए रावट उन रहष्यों को बताएं और इसे व्यवस्तित करने के लिए काम किया है जो अकाउंटेंट इस पुस्तक को पड़े उन से मेरा यही कहना है कि वे अपने किताबी ज्यान को एक तरव रख दें और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदान्तों को घुश जाने दें और अपने दिमाग में रोबर्ट के सिदान्तों को घुश जाने दें हलांकि उन मेंसे कई सिदान्त पहली नजर में गलत लगेंगे अकाउंट्स के सिदान्तों की बुनियादी बातों को चुनोती देते लगेंगे परन्तु यहें याद रखें कि वे एक मैतोपोन दरश्टी देते हैं कि किस तरह सचे निवेसक अपने निवेस के फैसलों का विशलेशन करते हैं जब हम अपने बच्चों को स्कूल जाने मेहनत से पढ़ने और अच्छी नोकरी पाने की सला देते हैं तो अक्सर हम ऐसा सांसकर्तिक आदतों के कारण करते हैं ऐसा करना हमेशा सही चीज मानी गई है जब मैं रावर्ट से मिली तो उनके विचारों ने शुरू में तो मुझे चोंका दिया दो डैडियों के साथ पले बड़े रावर्ट के सामने दो अलग अलग लक्षे होते थे उनके पड़े लिखे डैडियोंने कर्परेशन में नोभरी करने की सला देते थे और उनके अमीर डैडियोंने कोर्परेशन का मलिक बने की सला देते थे दोनों ही कामों म यह जानने के लिए प्रोचसाइद करते थे किस तरह समार्ट लोगों की सिवाईं ले जाएं दो डेडियों के होने से कई समश्याईं भी पैदा हुई रावट के असली डेडि हवाई राज्ये के सिख्षा परमुक थे जब रावट 16 साल के हुए तो उन्हें इस बात की कोई खास चिंता नहीं सता रही थी अगर तुमें अच्छे नंबर नहीं मिलते तो तुमें कोई अच्छी नोकरी नहीं मिलेगी वे पहले से ही यह जानते थे कि उनके करियर का लक्षय था काौर्परेशन का मालिक बनना ने कि उसमें नोक्री करना सच तो यह है कि अगर हाई स्कूल में समझदार और महंती परामर्जदाता नहीं मिला होता तो रावर्ट कभी कालेज नहीं गई होते वे इस बात को मानते हैं वे दोलत कमाने के लिए बेताब थे परंतु वे आखिरकार मानी गई कि कालेज की सिक्ष्या से भी उन्हें फाइदा हो सकता है दरसल इस पुस्तक में दिये गई विचार शायद बहुत से माता पिताओं को करांतिकारी और अतिशोक्ति पूर्ण लगेंगे कई लोगों को तो अपने बच्चों को स्कूल में रखने में भी काफी परेशानी, काफी मेनत करनी पड़ती है परंतु बदलते हुए समय को देखते हुए हमें नई और जो खिंबरे विचारों की तरफ ध्यान देने की जरूरत है अपने बच्चों को करमचारी बनने की सला देने का मतलब यह है कि हम उन्हें जिन्दगी भर अपनी खून पसेने की कमाई से इंकम टेक्स और भी नहीं जाने कीतने टेक्स चुकाने की सला देते हैं और इसके बाद भी पेंशन की कोई गारंटी नहीं होती और यह सच है कि आज के जमाने में टेक्स किसी व्यक्ति का सबसे बड़ा खर्च है हकिकत में ज्यादातर परिवार तो जन्वरी से आदी मई तक सिर्फ अपने टेक्स चुकाने के लिए ही सरकार की नोकरी करते हैं आज नई विचारों की बहुत जुरूरत है और यह पुस्तक हमें नई विचार देगी रावर्ट का दावा है कि अमीर लोग अपने बच्चों को अलग तरह की सिक्षा देते हैं वे अपने बच्चों को घर पर सिखाते हैं डिनर टेबल पर सिखाते हैं हो सकता है कि ये विचार वे नहीं हो जिन पर आप अपने बच्चों से बात करते हों परंतु उन पर नजर डालने के लिए धन्यवाद और मैं आपको सला देती हूं कि आप खोज करते रहें एक माँ और एक CPA होने के नाते मैं तो यही सोचती हूं कि अच्छे नंबर लाना और एक बड़ी अनोकरी पालेना एक पुराना विचार है हमें अपने बच्चों को नए तरह के विचार देने होंगे हमें उन्हें अलग तरह की सिक्षा देनी होगी शायद हम अपने बच्चों को यह सिखाएं कि अच्छे करमचारी होने के साथ साथ वे अपना खुद का बताना चाहते हैं कि कोई भी व्यक्ति अगर ठान ले तो अमीर बन सकता है अगर आप माली या गेट कीपर हैं या पूरी तरह वेरुजगार हैं तो भी आप में खुद को अपने और अपने परिवार के लोगों को धन संबंदी बातें सिखाने की काबलियत है यह याद रखें कि धन संबंदी बुद्धी वह दिमागी तरीका है जिससे हम अपनी धन संबंदी समश्याओं को सुलजाते हैं आज हम एसे विश्व्याप्टी तक्निकी परिवर्तनों का सामना कर रही हैं जिनका सामना हमने आज से पहले कभी नहीं किया किसी के पास भी जादू की पूरि एक बात तो तय हैं एसे परिवर्तन हमारे सामने आने वाले हैं जो हमारे यथाप्ट से परे हैं कौन जाने वह विश्याव लिए क्या लाता है पर जो भी हो हमारे पास दो मूलबुत विकल्ब मौजूद है या तो हम शुरक्षय की रापर चलें या फिर हम स्मार्ट बनकर खुद को धन संबंदी क्षेत्रों में सिख्षित करें और अपने बच्चों की धन संबंदी परतिवा को भी जाकरीत करें शेराम लेक्टर धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याए एक कितरब रिच डेड पूर डेड रावर्ट कियो साकी के अनुसार अध्याए एक रिच डेड पूर डेड रोबर्ट कियो साकी के अनुसार मेरे दो डेड़ी थे एक अमीर और दूसरे करीब एक बहुत पड़े लिखे और समझधार थे वे पीजडी और उन्होंने अपने चार साल के अंडर ग्रेजुएट कार्वे को दो साल से भी कम समय में कर लिया था इसके बाद वे आगे पड़ने के लिए स्टेनफोर्ड यूनिवर्सिटी यूनिवर्सिटी अप सिकागो तथा नार्थ वेस्टरन यूनिवर्सिटी गए और यह जब उन्होंने पूरी तरह से स्कलर्शिप के सारे ही किया मेरे दूसरे डेडी आठवे से आगे नहीं पड़े थे दोनों ही अपने करियर में सफल थे दोनोंने जिंदगी भरकड़ी मेहनत की थी दोनोंने यह काफी पैसा बनाया था परंतो उन में से एक तो पूरी जिंदगी के लिए परिशान होते रहे और दूसरे हवाई के सबसे अमीर विक्तियों में से एक बन गई एक डैड़ी के मरने पर उनके परिवार, चर्च और जरूर्पंदों को करोडों डोलर की दोलत मिली और दूसरे अपने पीछे कर्द छोड़ कर मर गई मेरे दोनों डैड़ी इरादे के पक्के, चम्तकारी और परभावशा ली थे दोनों ने मुझे सला दी परन्तों उनकी सलाएं एक सी नहीं थी दोनों इस शिक्षा पर बहुत जोर देते थे परन्तों उनके दोरा सुझाए गए पढ़ाई के विशे अलग अलग थे अगर मेरे पास केवल एक ही डैड़ी होते तो मैं या तो उनकी सलाएं मान लेता या फिर उसे ठुकरा देता चुकि सला देने वाले दो थे इसलिए मेरे पास दो विरोधावासी विचार होते थे किसी भी एक विचार को सीदे सीदे मान लेने या नए मानने के बजाए मैं उनकी सलाओं पर काफी सोस विचार करता उनकी तुलना करता था और फिर खुद के लिए फैसला किया करता था समश्चा यह है थी कि अमीर डैडी अभी अमीर नहीं थे और गरीब डैडी अभी गरीब नहीं थे दोनों ही अपने करियर शुरू कर रहे थे और दोनों ही दोलत तथा परिवार के लिए मेहनत कर रहे थे परन्तु पैसे के बारे में दोनों के विचार और नजरिये एकदम अलग थे उधारन के तोर पर एक डेड़ी कहते थे पैसे का मो ही सभी बुराईयों की जड़ है जब कि दूसरे डेड़ी कहा करते थे पैसे की कमी ही सभी बुराईयों की जड़ है जब मैं छोटा था तो मुझे दोनों डेड़ीयों की अलग-अलग सलाओं से दिक्कत होती थी एक अच्छा बच्चा होने के नाते मैं दोनों की बाते सुनना चाहता था पर इसानी यह थी कि दोनों एक सी बाते नहीं करते थी उनके वीचारों में जमीन आस्मान का फर्क تھा खास कर पैसे के मामले में मैं काफी लंबे समय तक यह सोचा करता कि उन मेंसे किसने क्या कहा, क्यों कहा और उसका परिणाम क्या होगा मेरा बहुत सा समय सोच विचार में ही गुजर जाता था मैं गुछ से बार-बार इस तरह के सवाल पूछा करता उन्होंने ऐसा क्यों कहा और फिर दूसरे डैडी के दौरा कही होई बातों के बारे में भी इसी तरह के सवाल पूसता काश मैं यह बोल सकता हाँ वे बिल्कुल सही हैं मैं उनकी बातों से पूरी तरह सेहमत हूँ या यह कहकर मैं सीधे उनकी बात टुकरा सकता था बुड़े को यह भी नहीं पता कि वह क्या कह रहा है चुकि दोनों ही मुझे प्यार करते थे इसलिए मुझे खुद के लिए सोचने पर मज़ूर होना पड़ा इस तरह सोचना मेरी यादत मन गई जो आगे चलकर मेरे लिए बहुत फाइदेमन साबित हुई अगर मैं एक तरह से ही सोच पाता तो यह मेरे लिए इतना फाइदेबन नहीं होता धन दोलत का विशय स्कूल में नहीं बलकि घर पर पड़ाया जाता है शायद इसलिए अमीर लोग और ज़्यादा अमीर होते जाते हैं जबकि गरीब और ज़्यादा गरीब होते जाते हैं और मद्यम वर्क करज में डूबा रहता है हम में से ज़्यादातर लोग पैसे के बारे में अपने माता-पिता से सीखते हैं कोई गरीब माता-पिता अपने बच्चों को पैसे के बारे में क्या सिखा सकता है वहे शिर्फ इतना ही कह सकता है स्कूल जाओ और मेरणत से पढ़ो सकता है वहे बच आच्छे नम्बर से कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर ले फिर भी पैसे के मामले में उसके मान सिखता और उसके सोचने का धंग एक गरीब आदमी जैसा ही बना रहेगा यह सब उसने तब सीखा था जब वह चोटा बच्चा था धन का विशे स्कूलों में नहीं पड़ाया जाता स्कूलों में सेक्षन एक और विवसाइक निपूंताओं पर जोड दिया जाता है ने की धन संबंदी निपूंता पर इससे ही एह साफ हो जाता है कि जिन स्मार्ट बेंकर्स, डॉक्टर्स और अकाउंटेंट्स के स्कूल में अच्छे नमबर आते हैं वे जिन्दगी विरपैसे के लिए संगर्स क्यों करते हैं हमारे देश पर जो भारी कर्ज लदा हुआ है वह काफी हद तक उन उच्छित राजनेताओं और सरकारी अधिकारियों के कारण है जो आर्थिक नितिया बनाते हैं और मजे की बात यह है कि वे धन के बारे में बहुत कम जानते हैं मैं एकसर नई सदी में आने वाली समश्याओं के बारे में सोचता हूँ तब क्या होगा जब हमारे पास एसे करोडों लोग होंगे जिने आर्थिक और चिकित सकीया मदद की जरूरत होगी धन संबंदी मदद के लिए या तो वे अपने परिवारों पर या फिर सरकार पर निर्बरोंगे क्या होगा जब मेडिकेर और सोचल सीक्रिटी के पास पैसा खतम हो जाएगा किस दिरे कोई देश तरक्की कर पाईगा अगर पैसे के बारे में पढ़ाई की जिम्मेदारी माता पिता के उपर छोड़ दी जाएगी जिन में से ज़्यादार गरीब है या गरीब होंगे चुकि मेरे पास दो परवहोशाली डेडी थे इसलिए मैंने दोनों से ही सीखा मुझे दोनों की इसला पर सोचना पड़ता था इस तरह से सोचते सोचते मैंने यह भी जान लिया कि किसी व्यक्ति के विचार उसकी जिन्दगी पर कितना जवर्दस्त असर डाल सकते हैं उधारन के तोर पर एक डेडी को यह कहने की आदत थी मैं इसे नहीं खरीच सकता दूसरे डेडी इन शब्दों के इस्तेमाल से चिड़ते थे वे जोड़ देकर कहा करते थे कि मुझे इसके बजाई यह कहना चाहिए मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ पहला वाक्या नकारात्मक है और दूसरा प्रशन वाचर एक में बात खत्म हो जाती है और दूसरे में आप सोचने के लिए मजबूर हो जाते है मेरे जल्दी अमीर बनने वाले डेडी ने मुझे समझाया कि जब हम कहते हैं मैं इसे नहीं खरीच सकता तो हमारा दिमाग काम करना बंद कर देता है इसके बजाए जब हम यह सवाल पूचते हैं मैं इसे कैसे खरीच सकता हूँ तो हमारा दिमाग काम करने लगता है उनका यह मतलब नहीं था कि आपका जिस चीज़ पर दिल आ जाए उसे खरीदी ले वे लगबग दिवानगी की हद तक अपने दिमाग को कसरत करवाना चाते थे और उनके ख्याल से दिमाग दुनिया का सबसे ताकतवर कंप्यूटर है मेरा दिमाग हर रोज तेज होता जाता है क्योंकि मैं इसकी कसरत करता रहता हूँ यह इतना तेज होता जाता है मैं इसकी मदद से उतना ही ज़्यादा पैसा कमा सकता हूँ उनका मानना था कि मैं इसे नहीं खरिच सकता कहना दिमाग की आलश्य की पहचान है हाला कि दोनों इड़ी अपने काम में कड़ी मेहनत करते थे परंदु मैंने देखा कि पैसे के मामले में एक ड़ी की आदत यह थी की भी अपने दिमाग को सुला देते थे और दूसरे ड़ी अपने दिमाग को लगातार कसरत करवाते रहते थे इसका दिर काले नतिजा यह निकला कि एक ड़ी आर्थी ग्रूप से बहुत अमीर होते चले गए जबकि दूसरे ड़ी लगातार कमजोर होते चले गए आमीर हो सकते हैं अलस्यस स्वाश्त को हिर्धा दोनस का नुक्सान होता है कि मेरे दोनों डएडी में जमीन आसमान का फासला धा कि ड ताकि बेचारे गरीबों को ज्यादा फाइदा मिल सके। जबकि दूसरी डैडी सोचते थे, टेक्स उन लोगों को सजा देता है जो उत्पाधन करते हैं और उन लोगों को इनाम देता है जो उत्पाधन नहीं करते हैं। एक डैडी सिखाते थे, मेहनद से पढ़ो ताकि तुम्हें किसी अच्छी कंपनी में नोकरी मिल जाएं। एक डैडी कहते थे, मैं इसलिए अमीर नहीं हूँ क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना पड़ता है। दूसरे डैडी कहते थे मुझे इसलिए अमीर बनना है क्योंकि मुझे बाल बच्चों को पालना है एक डैडी डिनर की टेबल पर पैसे और बिजनस के बारे में बात करते थे परन्तु दूसरे डैडी भोजन करते समय पैसे की बाते करने से लिए मना करते थे एक का कहना था जहां पैसे का सवाल हो सुर्क्षित कदम उठाओ खत्रा मत उठाओ दूसरे का कहना था खत्रों का सामना करना सीखो एक का मानना था हमारा घरी है हमारा सबसे बड़ा निवेश और हमारी सबसे बड़ी संपक्ति है जबकि दूसरे का मानना था मेरा घर मेरा दाइत्व है और अगर आपका घर आपकी नजर में सबसे बड़ा निवेस है तो आप कष्ट में है दोनों ही डैडी अपने बिल समय पर चुकाते थे परंत उन में से एक सबसे पहले अपने बिल चुकाता था जबकि दूसरा सबसे आखिरी में एक डैडी का यह मानना था कि कंपनी या सरकार को आपका ध्यान रखना चाहिए और आपकी जरूरतों को पूरा करना चाहिए वे हमेशा तनक्वा में बढ़ोतरी रिटायरमेंट योजनाओं, मेडिकल लावों बिमारी की चुट्टी, चुट्टियों के दिन और बाकी सुईदाओं के लिए चिंतित रहते थे वे अपने दो चाचाओं से बहुत प्रवावित थे जो सेना में चले गई थे और 20 साल के सक्रिय जीवन के बाद उन्होंने अपने रिटायरमेंट और जीवन भर के लिए आराम का इंतिजाम कर लिया था वे मेडिकल लाव के विचार को पसंद करते थे और सेना दोरा अपने रिटायर करमचारियों को दी जा रही सुईदाओं की भी तारिफ करते थे उन्हें विश्व द्याला का टेन्योर सिस्टम भी काफी पसंद था कई बार नोकरी से आजीवन मिल रही सुरुक्षा और नोकरी के लाव नोकरी से ज़्यादा मैतोकूर्ण हो जाते हैं वे अक्सर यह कहते थे मैंने सरकार के लिए बहुत मेहनती से काम किया है इसलिए बदले में मुझे यह लाव मिलने चाहिए दूसरे डैडी पूरी तरह से आर्थिक स्वाव लंबन में विश्वास करते थे वे सुईदाबों की मानसिक्ता के विरोधी थे वे यह मानते थे कि इस तरह की मानसिक्ता लोगों को कमजोर और आर्थिक ग्रूप से जरूर्तमन बनाती है उनका द्रड विश्वास था कि आदमी को आर्थिक ग्रूप से सक्षम होना चाहिए एक डैडी उस डॉलर बचाने के लिए परिसान रहते दूसरे डैडी एक के बाद एक निवेस करते रहते एक डैडी ने मुझे बताया कि अच्छी नोकरी तलासने के लिए अच्छा बायोड़टा कैसे लिखा जाए दूसरे ने मुझे यह सिखाया कि कैसे मजबूत व्यवसाईक और वित्यय योजनाई लिखी जाएं जिससे मैं नोकरियां दे सकूँ दो पर वाओ साले डैडियों के साथ रहने के कारण मुझे यह विसलेशन करने का मौका मिला कि उनके विचारों का उनके जीवन पर कितना आसर हो रहा है मैंने पाया कि दर असल लोग अपने विचारों से ही अपने जीवन को दिसा देते हैं उधारन के तोर पर मेरे गरीब डेड़ी हमेसा कहा करते थे मैं कभी अमीर नहीं बन पाऊंगा और उनकी यह बविश्य बनी सही साबित होई। दूसरी तरफ मेरे अमीर डेडी हमेसा खुद को अमीर समझते थे वे इस तरह की बातें करते थे मैं अमीर हूँ और अमीर लोग ऐसा नहीं करते एक बड़े आर्थिक जटके के बाद जब वे दिवैलियपन के कगार पर थे तब भी वे खुद को अमीर आदमी ही कहते थे वे पैसे में कोई रूची नहीं है, या पैसा में तपूर नहीं है, मेरे अमीर डैडी हमेशा कहते थे, पैसों में बहुत ताकत है, हो सकता है, आपके विचारों की ताकत को कभी भी नाम आपा जा सके, या फिर उन्हें पूरी तरह से समझाने जा सके, फिर भी बच्पन में ही मै यह समझ गया था कि हमें विचारों पर ध्यान देना चाहिए और अपनी अभी विक्ति पर भी मैंने देखा कि मेरे गरीब डैडी इसलिए गरीब नहीं थे क्योंकि वे कम कमाते थे बलकि इसलिए गरीब थे क्योंकि उनके विचार और काम गरीबूं की तरह थे दो डेड़ी होने के कारण बच्पन से ही मैं इस बारे में बहुत सावधन हो चला था कि मैं किस तरह की विचारदारा को अपना हूँ मैं किस की बात मानूँ अपने अमीर डेड़ी की या अपने गरीब डेड़ी की आलंकि दोनों ही सिख्षा और ग्यान को बैतोपूर मानते थे परंतु क्या सिखा जाए इस बारे में दोनों की राए अलग लग थी एक चाहते थे कि मैं पड़ाई में कड़ी मेहनत करूँ डिगरी लूँ और पैसे कमाने के लिए अच्छी सी नोगरे डून लूँ वे चाहते थे कि मैं एक पेशेवर अधिकारी वकील या अकाउंटेंट बन जाओ या एम्बिये कर लूँ दूसरे डेड़ी मुझे परोटसाइद करते थे कि मैं अमीर बनने का रहसे सीख लूँ यह समझ लूँ कि पैसा किस तरह काम करता है और यह जान लूँ इससे अपने लिए कैसे काम लिया जाता है मैं पैसे के लिए काम नहीं करता इन सब्दों को वे बार बार दो राया करते पैसा मेरे लिए काम करता है 9 साल की उमर में मैंने यह फैसला किया कि पैसे के बारे में मैं अपने अमीर डेड़ी से सीखूँगा यह हैं फैसला करने का मतलब था अपने गरीब डेड़ी की बातों पर ध्यान ने देना हालांकि उनके पास कालेज की बहुत सी डिग्रियां थी जो मेरे अमीर डेड़ी के पास नहीं थी रावर्ट प्रास्ट का सबग रावर्ट प्रास्ट मेरे पसंद दीदा कभी है हालांकि मुझे उनकी बहुत सी कविताएं पसंद है परन्तु दरोड नाट टेकन मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है मैं इसकी सिख्षय का इस्तेमाल हर रोज करता हूँ दरोड नाट टेकन वह राव जिसे चुना नहीं गया पीले जंगल की दो राव बंटती थी और अफसोस कि मुझे एक को चुनना था और मैं देर तक खड़ा रहा दूर तक यह देखते हुए कि यह राव कहां तक जाती है जुर्मटों में मुढ़ने से पहले फिर मैंने दूसरी रहा चुनी उतनी ही सुन्दर और शायद बेतर भी क्योंकि यहां गास जाता थी और कम लोग गुजरे थे हालांकि लोगों के गुजरने से यहां भी उतना ही नुक्सान हुआ था और दोनों ही उस सुबह बराबर थी पत्यों पर काले कदम नहीं थी और मैंने पहली को अगले दिन के लिए रखा पर यह जानते हुए कि किस तरह रास्ते निकलते हैं मुझे शक था कि मैं कभी लोटूँगा मैं आख बरकर यह कमूँगा आज से सद्यों बाद शायद एक जंगल में दो राहीं बढ़ती थी मैंने कम चली होई राह को चुना और इसी बात से सारा प्रक पड़ा बहुत समय गुजर चुका है पर मैं अब भी रावट फ्रास्ट की कविता पर चिंतन करता रहता हूँ पैसे के बारे में अपने पड़े लिके डेड़ी की सला और नजरिये को नए सुनने का मेरा फैसला दुखत था परन्तु यह एक ऐसा फैसला था जिसने मेरे जिंदगी की दिशा तै कर दी एक बार मैंने यह फैसला कर लिया कि मुझे किस की बात सुननी है तो उसके बाद मेरी धन संबंदी सिख्षा शुरू हो गई मेरे अमीर डेड़ी ने मुझे 30 साल से विज़ादा समय तक सिखाया तब तक जब तक कि मेरी उमर 49 साल नहीं हो गई और इसके बाद उन्होंने सिखाना बंद कर दिया उन्होंने यह देख लिया था कि मैं वह सब समझ चुका हूँ जो वे मेरी मोटी बुद्धी में भरने की कोशिश कर रही थे पैसा एक तरह की ताकत है परंतु इससे भी बड़ी ताकत है विद्धिय शिक्षा पैसा तो आता और जाता रहता है परंतु अगर आप यह जानते हैं कि पैसा किस तरह से काम करता है तो आप ज़्यादा तकत्वर हो जाते हैं और आप दोलत कमाना चालू कर सकते हैं केवल सकारात्मक्चिंतन से ही समझ्या हल नहीं हो सकती क्योंकि ज़्यादातर लोग स्कूल में पढ़ते हैं और वहाँ वे कभी यह नहीं सीख पाते कि इस पैसा किस तरह से काम करता है इसलिए वे पैसे के लिए काम करने में अपनी सारी जिंद्गी बरबाद कर देते हैं मेरी सिक्षा जब शुरू हुई थी तब मैं केबल नो साल का था और इसी कारण मेरे अमीर डैडी ने मुझे जो पढ़ाया वे बहुत आसान थे और सारी बातों को छोड़ कर विचार किया जाए तो उन्होंने मुझे 30 साल तक कुल 6 मैंतरपून पाट पढ़ाई यह पुष्टक उन्हीं छैपाटों के बारे में है और इसे भी उतना ही आसान बनाने की कोशिस की गई है जितना की मेरे अमीर डैडी ने मुझे मेरे लिए आसान बनाया था यह पाट आपके लिए जबाब की तरह नहीं लिखे गई है बलकि मार्गदर्सक की तरह लिखे गई है यह से मार्गदर्सक जो ज़्यादा अमीर बनने में आपकी और आपके बच्चों की मदद करेंगे चाहे बदलती हुई इस एनिस्चित दुनिया में कुछ भी होता रही धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याइद दो की तरह जो है अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते आपका दिन शुभ हो रिच डैड पूर डैड अध्याइद दो अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते डैडी क्या आप मुझे बता सकते हैं कि अमीर कैसे बना जाए यह सुनते ही मेरे डैडी ने अपना शाम काखवार नीचे रख दिया बेटे क्या तुम अमीर बनना चाते हो क्योंकि यार जिमी की ममी अपनी नई कैडलिक कार में आई और वे लोग पिकनिक पर अपने समुंदर तट वाले घर पर जा रही थे जिमी अपने साथ हमने तीन दोस्तों को ले गया परंतु माईक और मुझे नहीं ले गया उसने हमसे यह कहा कि वे हमें इसलिए नहीं ले जाएगा क्योंकि हम लोग गरीब बच्चे थे उसने ऐसा कहा डैडी ने आतमिस स्वास से पूछा हाँ बिल्कुल मैंने दर्द बरी आवाज में कहा डैडी ने अपना सेरे लाया नाग तक अपने चस्वे को चड़ाया और फिर अख़बार पढ़ने लगी मैं उनके जवाब का इंतजार करता रहा यह है 1956 की बात है तब मैं 9 साल का था किसमत की बात थी कि मैं उसी पविलिक स्कूल में जाता था जिसमें अमीर लोगों के बच्चे पढ़ते थे हम शुगर प्लांटेशन के कस्वे में रहते थे प्लांटेशन के मैनेजर और कस्वे एक पाकी लोग जैसे डोक्टर और बिजनसमें और बैंकर अपने बच्चों को पहली कक्षा से चटी कक्षा तक इसी स्कूल में बेज़ते थे चटी कक्षा के बाद बच्चों को प्राइवेट स्कूल में बेज़ा जाता था अगर मेरा परिवार सड़क के दूसरी छोर पर रहा होता तो मुझे अलग तरह के स्कूल में बेज़ा जाता जहां मेरे जैसे परिवारों के बच्चे पढ़ते थे सटीक अक्षा के बाद इन बच्चों की तरह मैंने भी पबलिक इंटरमेडियेट और हाई स्कूल किया होता क्योंकि उनकी तरह मेरे लिए भी प्राइवेट स्कूल में जाना संभव नहीं था मेरे डैली ने आखिर अख़बार को नीचे रख दिया मुझे पता था वे क्या सोच रही थे उन्होंने दिमे से शुरू किया अगर तुम अमीर बनना चाते हो तो तुम्हे पैसा पनाना सीखना चाहिए मैंने पूछा मैं पैसे बनाना किस तरह सीख सकता हूँ अपने दिमाग के इस्तिमाल से उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा इसका असली मतलब यह था बस मैं तुम्हे इतना ही बता सकता हूँ या मैं इसका जवाब नहीं जानता इसलिए मुझे तंग मत करूँ अगली सुबह मैंने अपने सबसे अच्छे दोस्त माइक को अपने डेडी की बातें बताई जहां तक मुझे याद है उस स्कूल में मैं और माइक ही दो गरीब बच्चे थे माइक भी मेरी तरह था क्योंकि कि वह भी किस्मत की वजए से इस स्कूल में था इसा लगता था जैसे किसी ने खस्पे के स्कूलों की सरदें तैक कर दी थी और इसी कारण हम लोग अमीर बच्चों के स्कूलों में पढ़ रहे थे सच का जाए तो हम लोग गरीब नहीं थे परन्तु ऐसा हमें लगता था क्योंकि बाकि सभी बच्चों के पास नए बेसबाल गलाउस नए साइकले और हर चीज नई होती थी मम्मी और डैडी हमें भी सभी जरूटों की चीज़ें जिलवाते थे जैसे खाना, घर, कपड़े, परन्तु इससे ज़्यादा कुछ नहीं मेरे डैडी कहा करते थे अगर तुमें कोई चीज चाहिए तो उसके लिए काम करो हमें बहुत से चीज़ें चाहिए थे परन्तु नो साल के बच्चे के करने के लिए ज़्यादा काम मौजूद नहीं थे माइक ने पूछा तो पैसा बनाने के लिए हमें क्या करना चाहिए मैं नहीं जानता मैंने कहा परन्तु क्या तुमें इस काम में मेरे पार्टनर बनना चाहोगे वह है राजी हो गया और उस शनिवार की सुवए माइक मेरा पहला बिजनस पार्टनर बन गया हम दोनों पूरी सुवए यही सोचते रहे कि पैसा किस तरह कमाया जाए कभी कभार हम उन बेफिकर बच्चों के बारे में बते करते जो जिमी के स्पूंदर तट वाले घर पर मजए कर रही होंगी इससे थोड़ी चोट पहुंचती थी परन्तु यह चोट अच्छी थी क्योंकि इसने हमें यह सोचने के लिए प्रेदित किया कि पैसा कैसे कमाया जाए आखिरकार उस दो फैर को हमारे दिमाग में बिजली कौन गई यह एक ऐसा विचार था जो माईक ने किसी विज्ञान की किताब में पढ़ा था रोमांचित होकर हमने हाथ मिलाई और पार्टनर्शिप के पास अब एक बिजनस था अगले कुछ अफ़तों तक मैं और माईक दोड़ भाग करते रहे हर दर्वाजे पर दस्तक देते थे और पडोसियों से कहते थे कि वे अपने इस्तेमाल किये वे टूथ पेस्ट टूब हमारे लिए रख ले हैरत से हमें देखते हुए जानातर लोगों ने मुश्करा कर हमारी बात मान ले उसने हमसे पूछा कि टूथ पेस्ट टूब हमें क्यों चाहिए इसके जवाब में हमने कहा हम आपको यह नहीं बता सकते यह एक बिजनस सीक्रेट है सब्ता गुजटते गई और मेरी माँ बहुत बुकी हो गई अपने कच्चे माल को इकठा करने के लिए हमने जो जगयतु नहीं थी वह उनकी वाशिंग मशिन के ठीक पास थी एक भूरे कार्डबोर के बकसे में जिसमें कभी केचप की बोतले रखी रहती थी हमारे इस्तेमाल किये होगे टूत बस्ट के टूपस के संक्या बढ़ने लगी आखिर एक दिन माँ के सबर कावान टूट गया रोस्टियां के मुड़े थी दोर इस्तेमाल कीये वे टूत पेस्ट ठूपस को देखते देखते वे पूब गई थी उन्होंने पूछा तुम लोग कर क्या रहे हो और मैं यह नहीं सुनना चाहती कि यह एक बिजनस सिग्रेट है इस कच्रे को साफ कर दो या मैं इसे बाहर उठा कर फैंक दूँगी माईक और मैंने उनके हाथ पैर जोड़े उन्हें यह बताया कि हमारी ही जल्दी हमारा कच्छा माल पर याप जमा हो जाएगा और फिर हम उत्वादन शुरू कर देंगे हमने उन्हें मताया कि हम कुछ परोशियों का इंतजार कर रहे थी ताकि वे अपने टूथ पेस्ट के ट्यूप्स खत्म कर लें माँ ने हमें एक अपते की मौलत दे दी उत्वादन शुरू होने की तारिक नजदीक आ गई थी दवाओ बढ़ गया था हमारे वेराउस के मलिक यानि मेरी मा ने हमारे पहली पार्टनर्शिप कंपनी को जगे खाली करने का नोटिस थमा दिया था अब माईक का काम यह था कि वह परोशियों को अपने टूथ पेस्ट चल्दी खत्म करने के लिए कहे और साथ में यह भी जोड़ दे दान्त के डाक्टरों का कहना है कि दिन में कई बार ब्रश करना चाहिए मैं उत्पादन की परक्रिया को ठिक ठाक करने में जुट गया एक दिन मेरे डेड़ी अपने एक दोस्त के साथ कार में बैठकर पोर्च में आई और उनके आस्चरिया का ठिकाना नहीं रहा जब उन्होंने वहाँ नो साल के दो बच्चों को उत्पादन की परक्रिया में पूरी कती से जुटे देखा हर तरब बारिक साफेद फाउडर बिखरा हुआ था एक लंबी मेजब स्कूल से लाए गए दूद के छोटे कार्टन थे और हमारे परिवार की हिवाची ग्रिल लाल दैकते कोईलों के सब अधिक्तम गर्मी पर चल रही थी डेड़ी साफदानी से चल कर हमारे करीब आई चोकि हमारी उत्पादन की परक्रिया ने पोर्च पर कबजा कर लिया था इसलिए उन्हें कार बाहर ही खड़ी करनी पड़ी जब वे और उनके दोस्त पास आए तो उन्होंने कोईलों के उपर रखा एक स्टील का बरतन देखा जिसमें टूथपेस्ट के ट्यूप पिगल रही थे उन दिनों टूथपेस्ट प्लास्टिक के ट्यूप्स में नहीं आते थे ट्यूप्स सीशे के बने होते थे एक बार पेंट जल जाए तब हम ट्यूप्स को स्टील के बरतन में डाल देते थे ताकि वे पिगल का दरव्या के रूप में आसके इस पिगले वेसे को हम छोटे छेद वले दूद के काटनओं में डाल रहा थे दूद के इन काटनओं में प्लास्टिक आप पेरिस बरा था हर तरफ फैला सफेद पाउडर प्लास्टिय ही था जिस में हमने पानी मिलाया था जल्द बाजी में मैंने उसके बैक को गिरा दिया था और पूरी जमीने से लग रही थी जैसे वहाँ अभी अभी वर्प का तुपान आया हूँ दूद के कार्टन बाहरी बक्से थे जिनके वेदर प्लास्टरा आप पेरिस के साल से थे मेरे डैड़ी और उनके दोस्त में देखते रहे और हम पिगलेवे सीसे के प्लास्टरा पेरिस के क्यूब के उपर से चोटे छेद में डालते रहे संभल कर मेरे डैड़ी ने कहा मैंने बिना सीर उपर उठाई हामी बर्दी आखिर कार जब सीजे को डालने का काम खतम हो गया तो मैंने स्टील के बर्दन को नीचे रख दिया और फिर अपने डैड़ी की तरफ देखकर मुस्कुराया उन्होंने हलकी मुस्कान के साथ पूछा तुम लोग क्या कर रहे हो हम वही कर रहे हैं जो आपने बताया था हम अमीर बनने जा रहे हैं मैंने कहा हाँ माइक ने सीर को हिलाते हुए और मुस्कराते हुए कहा हम दोनों पार्टनर हैं डैड़ी ने पूछा और इन प्लास्टर के संसों में क्या है देखिए मैंने कहा इनमें एक बहुत अच्छी चीज है चोटे अतोडे से मैंने सील को ठोका जिससे बाहर ही खोल तूट गया सावधानी से मैंने उपर के आदे प्लास्टर को अटाया और जस्ते का एक सिक्का बाहर घिर गया हे वगवान मेरे डेड़ी ने कहा तो तुम लोग जस्ते के सिक्के डाल रहे थे बिल्कुल सही मैंने कहा हम वही कर रहे थे जैसा आपने हमसे कहा था हम पैसा बना रहे थे मेरे डैडी के दोस्ट जोर से हंसने लगे मेरे डैडी भी मुस्कुराई और उन्होंने अपना सीरे लाया उनके सामने आग और टूथपेस्ट की ट्यूप्स के बख से के साथ सफेद धूल में लिप्टे हुए दो बच्चे घड़े थे जो इस कान से उस कान तक मुस्कुरा रहे थे उन्होंने हमसे कहा कि हम सब कुछ छोड़ कर उनके साथ चले और घर के सामने वाली सीडी पर बैखें मुस्कुराते हुए उन्होंने हमें जालसा सी सब्द का मतलब समझाया हमारे सपने दरासा ही हो गई थे तो आपका मतलब है कि यह गैर कानूनी है माइक ने कांपती आवाज में पूछा छोड़ो भी डैडी के दोस्त ने कहा हो सकता है कि बच्चे अपने जन्मजाद पर तिबागों विक्षित कर रहे हो मेरे डैडी हमें गुरते रहे हाँ यह गैर कानूनी है डैडी ने नर्मी से कहा फरंतु तुम लोगों ने यह थाबित कर दिया कि तुम में बहुत ज़्यादा रसनात मक्ता और मौलिक वीचार है इसी तरह आगे बढ़ते रहो मुझे तुम पर गर्व है निरास होकर माइक और में तकरिबन 20 मिनिट तक चुप चाप अपना सिर पकड़ कर बैठे रही इसके बाद हमने सारा आटाला साप करना शुरू कर दिया पहले ही दिन वारा बिजनस चोपट हो गया था पाउडर साप करते विए मैंने माइक की तरफ देखा और कहा मुझे लगता है जिमी और उसके दोस्त ठीक हैं हम सचमुश गरीब हैं जब मैंने यह कहा तब डैड़ी बस जाने ही वाले थे बच्चो उन्होंने कहा तुम गरीब तभी कहलाओगे जब तुम लोग हार मालनोंगे सबसे महतपून चीज यह है कि तुमने कुछ किया ज़्यादा तर लोग के वल अमीर बनने के बारे में बातें करते रहते हैं और उसके सपने देखते रहते हैं तुमने कुछ किया है मुझे तुम दोनों पर गर्ब है मैं एक बार फिर से यही कहूंगा आगे बढ़े चलो हार मत मनो माईक और मैं खामोस खड़े रहे यह सब चुनने में अच्छे थे परन्तु हमें यह पता नहीं था कि हमें क्या करना चाहिए तो ऐसा क्यों है डेड़ी कि आप अमीर नहीं है मैंने पूचा क्योंकि मैंने एक स्कूल टीचर बनने का फैसला लिया था स्कूल के टीचर अमीर बनने के बारे में नहीं सोचते हम सिर्प पढ़ाना पसंद करते हैं कास कि मैं तुम लोगों की मदद कर सकता परन्तु हकीकत में मैं यह नहीं जानता कि दोलत कैसे कमाई जाती है माईक और में पल्टे और अपने सफाई अभियान में जुट गई डैडी ने कहा अगर तुम लोग यह सीखना ही चाते हो कि अमीर कैसे बना जाता है तो मुझसे मत पूछो माईक तुम अपने डैडी से ही यह सवाल पूछो मेरे डैडी माईक ने हैरानी से कह हाँ तुम्हारे डैडी मेरे डैडी ने मुश्करा कर दो रहा है तुम्हारे डैडी और मेरा बैंकर एक ही है और वह तुम्हारे डैडी की बहुत तारिफ करता है उसने मुझे कई बार यह बताया है कि पैसा बनाने में तुम्हारे डैडी का कोई जवाब नहीं है मेरे डैडी माइक ने एक बार फिर हैरानी से पुछा फिर ऐसा क्यों है कि स्कूल के अमीर बच्चों की तरह हमारे पास शांदार कार और आलिसान बंगला नहीं है शांदार कार और आलिसान बंगले के होने का यह मतलब नहीं कि आप निश्चित रूप से अमीर है या आप पैसा बनाने की कला जानते हैं डेडी ने जवाब दिया जीमी के डेडी सुगर प्लांटेशन में काम करते हैं उन में और मुझ में ज़्यादा फर्क नहीं है वे एक कंपनी के लिए काम करते हैं और मैं सरकार के लिए कंपनी उन्हें कार खरीद कर दे देती है इस समय शक्कर की कंपनी आर्थिक संकड में फजी हुई है और जीमे के डेडी के पास जल्दी कुछ नहीं बचेगा तुम्हारे डेडी अलग है माई ऐसा लगता है कि वे एक समराज्य बनाने जा रहे है और मेरा अंदाजा है कुछी सालों में बहुत अमीर बन जाएंगी यह सुनकर माईक और मैं एक बार फिर रोमांचित हो गए नए उत्सा से हमने अपने डूबी बे वेवसाई के कच्रे को साथ करना शुरू कर दिया जब हम सभाई कर रहे थे तो हमने यह भी योजना बना ली कि कब और कैसे माईक के डेडी से बात की जाई समझ्षा यह थी कि माईक के डेडी बहुत जाना काम करते थे और देर रात तक घर नहीं लोटते थे माईक के डेडी के पास कई वेराउस, कंस्ट्रक्शन कंपनी, स्टोर्स की स्रंगला और तिन रेस्तरा थे रेस्तराओं के कारणी उन्हें घर लोटने में देरी हो जाती थी सफाई खत्म करने के बाद माईक बस बकड़कर अपने घर चला गया वह अबने डेडी से बात करने वाला था चाहे वे कितनी देर से घर लोटे और उनसे पूचने वाला था कि क्या वे हमें अमीर बनने की तरकीब सिखाने के लिए तयार है माइक ने मुझसे वादा किया कि जैसे ही वे अपने डैडी से बात कर लेगा वे अब मुझे फोन करेगा चाहे कितनी देर क्यों नहीं हो जाए फोन रात को साड़े आट बजे आया ओके अगले शनिवार मैंने करा और फोन रख दिया माइक के डैड़े माइक और मुझसे मिलने के लिए तयार हो गए थे शनिवार की सुबह साड़े साथ बजे मैंने शहर के दूसरे हिसे में जाने के लिए बस पकड़ी माइकल और मैं सुबह आट बजे उसके डैड़ी से मिले वे पहले से इव्यस्त थे और उनके पास एक गंटे से भी ज़्यादा का काम मौझूद था जब मैं उनके साधान सोटे और साफ गर के सामने पहुंचा तो मैंने देखा कि उनका कस्ट्रक्शन सुपरवाईजर अपने पिक अप ट्रक में वहां से जा रहा था माइक मुझे दर्वाजे पर ही मिल गया डैड़ी अभी फोन पर है और उन्होंने काया कि हम लोग पीछे के पोर्ट्स में उनका इंतजार करें माइक ने दर्वाजा कोलते हुए कहा जब मैंने उस पूराने घर की देलेज के अंदर कदम रखा तो लकडी के पूराने फर्श की चर्म राहट सुनाई दी दर्वाजे के बीतर सस्ती सी चटाई थी चटाई वहां इसलिए रखी गई थी ताकि फर्श पर पड़े अंगिनत कदमों के निशानों को चुपाया जा सके हालांकि वह साब थी पर यह सपष्ट दिखता था कि उसे बदल लेना चाहिए जब मैं संक्रे लिविंग रूम में गुसा तो मेरा दम गुटने लगा था वहां पुराने फरनिचर की बू आ रही थी और निश्ची दूरूप से उस फरनिचर को संग्राले में होना चाहिए था सोबह पर दो मैलाएं बैटी थी उनकी उमर मेरी मां से थोड़ी जाना थी मेलाओं के सामने एक पुरूस मजदूरों के कपड़ों में बैठा हुआ था उसने खाकी पैंट और खाकी शर्ट पैन रखा था हलांकि कपड़े साफ और प्रेस किये हुए थे पर उन्तों में स्टार्च नहीं किया था उस आदमी की उमर मेरे डेड़ी से लगबग 10 साल जादा होगी शायद 45 साल जब मैं और माईक उनके पास से गुजरिते हुए किचन की तरफ गई जहां से पोर्च का रास्ता था तो वे मुश्कुराई मैं वे जवाब में शर्मा कर मुश्कुरा दिया ये लोग कोन है मैंने पुछा अरे ये लोग डेड़ी के लिए काम करते हैं बुड़ा व्यक्ति उनके वे रावसों को संबालता है और मेलाई रेस्तराओं की मैनेजर है और तुमने उस कंस्ट्रक्शन सुपर्वाइजर को तो देखा ही होगा जो यहां से 50 मिल दूर एक सड़क पर योजना पर काम कर रहा है उनका दूसरा सुपर्वाइजर जो बहुत से गर बना रहा है वे तुमारे आने से पहले ही जा चुका है क्या इसा हमेशा ही होता है मैंने पूछा अच्छा और उन्होंने इसका क्या जवाब दिया मैंने साउधानी पूर्वा उच्छ सुकता से पूछा पहले तो उनके चेहरे पराशी आई पर फिर कुछ सोच कर उन्होंने कहा कि वे हमारे सामने एक उफर रखेंगे अच्छा मैंने कहा और अपने कुर्शी की पीट दिवार से टिका ली मैं वहां कुर्शी के पिछले दो पैरों के सारे टिका बैठा रहा माइक ने भी ऐसा ही किया क्या तुम्हें पता है कि वे कौन सा आफर देने वाले है मैंने पूछा नहीं पर हमें जल्दी इसका पता चल जाएगा अचानक माइक के डैड़ी उस पूराने दर्वाचे से गुश कर पोर्च में दाखिल हुए माइक और मैं अपने पैरों पर कूद गई आदर के कार नहीं बल्कि इसलिए कि हम चोग गई थे तो बच्चों तयार हो माइक के डैड़ी ने एक कुर्शी हमारे पास खिसकाते वे पूछा हमने अपने सीरह लाए और अपने कुर्शियों को दिवार के पास से खिंच कर उनके सामने रख लिया वे एक विशाल सरीर के मालिक थे लगबग 6 पिट उन्चे और 200 पाउंड बजनी मेरे डैड़ी इससे उन्चे थे लगबग ऐसी बजन के और माइक के डैड़ी से 5 साल जगा बड़े वे लगबग एक जैसे ही थे हलांके दोनों एक ही प्रजाती के नहीं थे हो सकता है कि उनके उर्जा एक सी हो माइक का कहना है कि तुम पैसा कमाना सीखना चाते हो क्या यह सही है रावट मैंने तत्काल सेम्ती में अपना सीरी लाया हलांके मुझे थोड़ा सा डर भी लग रहा था उनके शब्दों और मुस्कुराट के पीछे बहुत ताकत थी अच्छा यह रहा मेरा अपर मैं तुमें सिखाऊंगा परंतों मैं इसा क्लासरूम की शैली में नहीं करूँगा अगर तुम मेरे लिए काम करोगे तो इसके बदले में मैं तुमें सिखाऊंगा अगर तुम मेरे लिए काम नहीं करोगे तो मैं तुम्हें नहीं सिखा हूँगा अगर तुम काम करते हो तो मैं तुम्हें ज्यादा तेजी से सिखा सकता हूँ और अगर तुम सिर्फ बैठ कर मेरी बाते सुनते हो जैसा कि तुम लोग स्कूल में करते हो तो इससे मेरा समय बरबाद होगा यह मेरा आफर है इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड जाओ क्या मैं आप से पहले एक सवाल कर सकता हूँ मैंने पूछा नहीं इसे या तो मान लो या फिर वापस लोड जाओ मेरे पास परबात करने के लिए फाल तू समय नहीं है अभी डेर सा काम पड़ा है अगर तुम में ततकाल फैसला करने की क्षमता नहीं है तो तुम कभी पैसा बनाना नहीं सीख पाओगे मोके आते हैं और चले जाते हैं इसलिए ततकाल निरने लेने की क्षमता एक मेहत्वपून कला है तुमने जैसा चाहा था वैसा एक मौका तुम्हारे सामने मौजूद है अगले दस सेगंड में या तो पड़ाई चलू हो जाएगी या पिर यह हमेशा के खतम हो जाएगी माइक के डेड़ी ने चिड़ने वाली मुस्कुराट्स के साथ कहा मनजूर हम दोनों ने कहा बहुत बढ़िया भाई के डेड़ी ने कहा दस मिनिट में मिसेज मार्टिन आ जाएंगी उनसे बाते करने के बाद मैं तुम्हें उनके साथ बेहश दूँगा और तुम लोगों का काम शुरू हो जाएगा मैं तुम्हें एक गंटे के दस सेंट दूँगा और तुम हर सेनिवार तीन गंटे काम करूँगे पर आज तो मेरा साथ बाल का मैच है मैंने कहा माईक के डेड़ी ने अपनी आवाज को दिल्मा पर अंतु कड़क करके कहा या तो मान लो या फिर वापस लोड़ जाओ मान लिया मैंने जबाब दिया साथ बाल खेलने के बज़ाए काम करने और सीखने का भी कल्प चुनने में ही समझदारी थी शनिवार की खुस तुमा सुबह नो बज़े माई और मैं मिसेज मार्टिन के साथ काम कर रहे थे वे एक दयालू और धहरेवान में ला थी वे हमेशा कहा करते थी कि माई को और मुझे देखकर उन्हें अपने दोनों बच्चों की यात आ जाती है और अब वे बड़े हो गए थी तदा दूर चले गए थी हालांकि वे दयालू थी परंतो वे कड़ी मेनत में बरोसा करते थी और इसलिए वे हमें हमेशा काम में जुटाई रखते थी वे बहुत कड़क मैनेजर थी हम तीन गंटे तक डिवाबन साबानों को सेल्प पर से उतारते थे उनकी दोल साफ करते और फिर उन्हें करेने से जमाते थे यह बड़ी मेहनत का काम था और बोरियत का भी माइक के डैड़ी को मैं अपना आमीर ठेरी कहता हूँ उनके पास इस तरह के नो सूपरेस्ट थे जहां पारकिंग के लिए बहुत सी जगह थे पे 7-11 convenience store के शुरुआती संसकर्ण थे पडोस के जनरल store जहां लोग दूद, प्रेड, बटर और सिगरेट चैज़े चीज़ें खरीते थे समझे यह थे कि हवाई में एर कंडिशनिंग नहीं थी और गर्मी के कार्ण stores अपना दर्वाजा बंद नहीं कर सकते थे store के दोनों और दर्वाजों को पूरा खुला रखा जाता था ताकि सड़क और पार्किंग की जगह सामने दिखती रहे जब भी कोई कार पार्किंग में आती तो उसके साथ धूल का गुबार भी आता जो store में गुषकर डिबों पर जम जाता इसलिए हम लोगों की नोगरी तभी तक चलती जब तक की एर कंडिशने नहीं हो जाती तीन हगतों तक माईक और मैं मिसेज मार्टिन के साथ जाकर तीन गंटे तक काम करते रहे दोपेर तक हमारा काम खतम हो जाता था और वे हम में से हर एक के हाथ में तीन चोटे सिक्के डाल देती थी उस समय पचास के दसक में नो साल की उमर में भी तीस सेंट कमाने में कोई खास कुशी नहीं होती थी तब कामिक्स की किमत दस सेंट हुआ करती थी इसलिए मैं अपनी कमाई को कमिक्स पर खर्च कर देता था और घर लोड जाता था चोटे हफते के बुद्वार तक मैंने काम चोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्प इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ था क्योंकि मैं माईक के डैड़ी से पैसा कमाना सीखना चाता था चोटे हफते के बुद्वार तक मैंने काम चोड़ने का मन बना लिया था मैं सिर्प इसलिए काम करने के लिए तैयार हुआ क्योंकि मैं माईक के डैड़ी के पास पैसा बनाना सीखना चाता था इसलिए मैं 10 सेंट परती गंटे के गुलामी कर रहा था और सबसे बड़ी बात तो यह है थी उस पहले सेनिवार के बाद से मैंने माईक के डेड़े को देखा तक नहीं मैं काम सोड़ रहा हूँ मैंने लंज के समय माईक से कहा स्कूल लंज बड़ा निरासा जनक था स्कूल भी उबाऊ था और अब तो मेरे पास सेनिवार भी नहीं थे इसलिए मैं इंतजार कर सकूँ परनतु 30 सेंट के कारण मुझे बहुत दख्का लगा है इस बार माईक मुश्कुराया तुम किस बात परांस रहे हो मैंने गुश्चे और खूंठा से पूछा डैडी ने कहा था कि ये साई होगा उन्होंने कहा था कि जब तुम काम छोड़ने का फैसला कर लो तब वे तुमसे मिलना चाहिने क्या मैंने आवेस में पूछा क्या वे मेरे उपता जाने का इंतजार कर रहे थे कुछ-कुछ एक ने कहा मेरे डैडी जरा अलग किसम के थे उनका सिखाने का तरीका तुम्हारे डैडी के पढ़ाने के तरीके से बिलकुल अलग है तुम्हारे ममी डैडी बहुत बाते करते हैं दूसरी तरफ मेरे डेडी बहुत कम बोलते हैं। तुम सिर्फ इस सनिवार तक इंतजार कर लो। मैं उन्हें बता दू कि तुमने काम सोड़ने का फैसला कर लिया है। इसका मतलब यह है कि मेरे साथ नाटक खेला गया है। नहीं ऐसा नहीं हुआ है पर शयद हो सकता है। डे गरीव डेडी कहता हूँ। यह मानते थे कि मेरे अमीर डेडी बाल स्रम कारूनों को लंगन कर रहे थे और इस पूरे मामले की जांच होनी चाहिए। मेरे पडेली के गरीव डेडी ने मुझसे यह कहा कि मैं अच्छी तनकुआ मांगू। कम से कम 25 सेंट परती गंटा। मेर गरीव डेडी ने जला कर कहा। शनिवार को सुब़े आठ बजे मैं एक बार फिर माइक के घर में उसी पुराने दरवाजे के अंदर गुसरा था। कुर्शी पर बैटो और लाइन में इंतिजार करो। माइक के डेडी मेरे गुस्ते ही कहा। फिर बे अंदर जाकर अपने छोटे से आफिस में बैट गए जो बेडरूम के पास था। मैंने कमरे के चारों तरफ देखा फरंतु मुझे माइक नहीं दिखा। अजीब सा महसूस करते हुए मैं उन्ही दोनों मैलाओं की बगल में बैठ गया जो मुझे चार अपते पहले वहीं पर मिले थी। वे मुस आफिस आदमी वहां 20 मिनिट तक बैठा और फिर वहे भी निकल गर चला गया। घर खाली था और हवाई में खुश नवास हुए को मैं सीलन बरे अंदेरे लिविंग रूम में बैठा हुआ था। और इस बात का इंतजार कर रहा था कि एक लालची और बच्चों का सोशन कर आदमी मुझसे बाते करें। मैं सुन सकता था कि वे फोन पर बाते कर रहे थे। आफिस में इधर उदर के काम कर रहे थे और मुझे नजर अंदास कर रहे थे। मेरी इच्छा तो हो रही थी कि मैं उस गभंडी आदमी से बिना मिले ही गर लोड़ जाओ। पर किसी वज़े से रुप गया। आखिर पंद्रह मिनट भाद ठीक नव जे अमीर डैडी अपने आफिस से बाहर निकले बिना कुछ कई उन्होंने हाथ से मुझे इसारा किया कि मैं उनके दर्वे नूँ आफिस में आ जाओ। अमीर डैडी ने आफिस की कुरसी में बैठते हुए कहा या त बहुत ज़्यादा डरा हुना था। आपने कहा था कि अगर मैं आपके लिए काम करूँगा तो आप मुझे पैसा कमाना सिखाएंगे। अपनी तरफ से मैंने आपके लिए काम किया है। मैंने कड़ी मेहनत की है। इस काम के लिए मैंने अपने बेसबाल गेम की भी कुरबा और अब आप अपने वादे से मुकर रहे हैं, आपने मुझे कुछ भी नहीं सिखाया, आप दोपे बाज़े, जैसा शायर के सभी लोग कहते हैं, आप लाल्ची हैं, आप के और पैसा कमाना चाहते हैं, और अपने करमचारियों का बिल्कुल ध्यान नहीं रखते, आपने पुर्सी में पीछे जुग गई, अपने हाथों को ठुड़ी तक लाकर उन्होंने मुझे बुरा, एसा लग रहा था, जैसे वे मेरा स्विशलेशन कर रहे हूं, बुरा नहीं है, उन्होंने कहा, एक महीने से भी कम समय में तुम वही बासा बोल रहे हूं, जो मेरे ज़्या रहे हैंगे, इसके बजाए आप तो मुझे पर अत्याजार करना चाहते हैं, यह तो जुल्म है, सरा सर जुल्म, मैं तुम्हें सिखा तो रहा हूं, डैडी ने धिमे से आवाज में कहा, आपने मुझे क्या सिखाया, कुछ भी नहीं, मैंने गुस्चे में कहा, एक बार मैं स आप तो जानते ही हैं, यह मेरे डैडी सरकार के लिए काम करते हैं, शबास, आपिर डैडी ने कहा, अब तुम उन जादातर लोगों भी बसा बोल रहे हो, जो कभी मेरे लिए काम करते थे, वे लोग जिनNे या तो मैंने नोकरी से नकल दिया, या जिननोंने खुद ही नोकर बोला मैंने आपके लिए काम किया और आपने वादा पूरा नहीं किया आपने मुझे कुछ भी नहीं सिखाया कौन कहता है कि मैंने तुम्हें कुछ नहीं सिखाया मेरे अमेरे डैड़ी ने शान्ती सिखा है मैंने तीन अफ़ते तक काम किया और इसी भी साब ने सिखाना तो दूर रा मुझसे कभी बात तक नहीं की मैंने ब्यंग बरेल अंदाज में कहा क्या सिखाने का मतलब क्यों बासन या बात्चीत ही होता है अमेरे डैड़ी ने पूछा और क्या मैंने चवाब दिया इस तरह से वे तुम्हें स्कूल में सिखाते हैं उन्होंने मुश्करा कर का परन्तु जिंदगी तुम्हें इस तरह नहीं सिखाती और मेरा यह मानना है कि जिंदगी सबसे बड़ी है टीचर होती है ज्यादातर वक्त जिंदगी आपसे बाते नहीं करती यहेह एक तरह से आपको धका देती है हर धक्के के जलिए जिंदगी आपसे कहती है जाग जाओ मैं तुमें कुछ सिखाना चाहती हूँ यहादमी किसी बेज सिर्पैर की बतें कर रहा था मैंने अपना आपसे प्उचा जिंदगी अगर मुझे धका देती है तो इसका मतलब है कि जिन्दगी मुझे बातें करती है अब मैं जान चुका था कि मुझे ये काम तद्काल छोड़ देना चाहिए मैं किसी ऐसे आदमी से बातें कर रहा था जो पागल था और जिसे ताले में बंद रखने की जुरूरत थी अगर तुम जिन्दगी के सबख सीखते हो तो इससे तुम्हें बहुत फाइदा होगा अगर तुम्हें ऐसा नहीं करते हो तो जिन्दगी तुम्हें लगातार दख्के देती रही लोग दो चीजें करते हैं कुछ लोग जिन्दगी के दख्के को सहन करते चले जाते हैं बाकि लोग गुसा हो जाते हैं और जिन्दगी को दख्का दे देते हैं परंतु वे दख्के देते हैं अपने बोस को, अपने काम को, अपने पत्नी या पती को वे यह नहीं जानते कि जिंदगी उन्हें धका दे रही है मैं नहीं जानता था कि वे किस बारे में बात कर रहे थे जिंदगी हम सब को धके मारती है कुछ लोग हर मान लेते हैं बाकी के लोग लड़ते हैं कुछ लोग सबक सीख लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं वे जिंदगी के दकों का स्वागत करते हैं इन गिने चुने लोगों के लिए इसका मतलब यह होता है कि उन्हें कुछ नया सीखना चाहिए वे सीखते हैं और आगे बढ़ जाते हैं ज्यादातर लोग छोड़ देते हैं और कुछ लोग तुमारी तरह लड़ते भी हैं अमीर डैड़ी खड़े होगे और उन्होंने टूटी फूटी खड़की को बंद कर लिया अगर तुम यह सबक्सी लेते हो तो तुम एक समझदार अमीर और सुखी युवक बन सकते हो अगर तुम यह नहीं सीखते तो तुम जिंदगी बेर अपनी समझदार वे लिए अपनी नोकरी, कम तनख्वा या अपने बोस को कोशते रहोगे तुम हमेशा ऐसे बड़े मौके की उमीद करते रहोगे जो आए और तुमारी आर्थिक समझदार वो सुल जा दे अमीर डेड़ी ने मेरी तरफ देखा कि क्या मैं अब भी उनकी बाते सुन रहा हूँ उनकी आँखे मेरी आँखों से मिली, हमें एक दूसरे की तरफ देखते रही और हमारी आँखों के बीच संप्रेशन की दरहें बहने लगी आखिर जब मैं उनके संदेश का मतलब समझ गया तो मैंने अपनी नजरें जुखा ली मैं जान गया था कि वे सही थी मैं उन्हें दोसी ठहरा रहा था जबकि सीखने के जित मेरी ही थी मैं फालतों में लड़ा था अमेर डेड़ी ने कहा अगर आप इस तरह के आदमी है जिसमें हिम्मत नहीं है तो आप जिन्दगी के हर थपेड़े के सावने हार मान जाते हैं अगर आप इस किस्म के आदमी है तो आप जिन्दगी वर सुरुक्षित खेल केलते रहेंगे सही चीज़ें करते रहेंगे और किसी ऐसे वक्त का इंतजार करते रहेंगे जो आने वाला नहीं है और फिर आप एक बोरिंग बुड़े की तरह मर जाएंगे आपके बहुत से दोस्त होंगे जो आपकी सिर्फ इसलिए तारिफ करेंगे क्योंकि आप एक मेहनती और भले आदमी थे आपने अपने जिन्दगी सुर्खषित खेल खेलने और सही चीज़ें करने में गुजार दे परंदो सच बात तो यह है आपने जिन्दगी के तपेड़ों के सामने उटने टेक दी आप खत्रा मौल लेने की कलपना तक से डरते थे हकीकत में तो आप जीतना चाते थे परंदो आपके लिए हारने का डर जीतने के रोमांच से ज़्यादा ताकत वर साबित हुआ अंदर से आप और के वलाब जान पाएंगे कि आपने कभी जीतने की कोशिस नहीं की आपने सुरक्षित खेल खेलने के विकल्प चुना हमारी नजरे एक बार फिर मिले दस सेकेंड तक हम एक दूसरे की तरफ देखते रहे और एक बार फिर मैंने तभी नजरे हटाई जब मैं उनकी बात समझ गया आप मुझे दक्का दे रहे थे मैंने पूछा कुछ लोग ऐसा कह सकते हैं हमेरी डैड़ी मुस्कुर है मैं तो यही कहूँगा कि मैं तुम्हें जिन्दगी का सवाद सखा रहा था कैसा सवाद मैंने कूछा मैं अब भी गुशा था परन्तु अब मेरे जी कैसा भी जाग गई थी अब मैं सीखने के लिए तयार भी था तुम दोनों ऐसे पहले लोग हो जिन्हों नो मुझसे पैसा बनाने की कला सीखने का आग रखिया मेरे पास डेट सो से भी जादा करमचारी है पर उन में ये एक नब मुझसे पैसा कमाने की कला सीखने के बारे में नहीं पूछा वे मुझे नोकरी मांगते हैं तंकवा मांगते हैं पर अंतु पैसा बनाने की कला नहीं सीखना चाते तो ज्यादातर लोग इस तरह अपनी जिंदगी के पैसे के लिए काम करने के लिए बर्बाद कर देते हैं और आखिर तक कि यह कभी समझ नहीं पाएंगे कि दरसल वे किस के लिए काम कर रहे हैं मैं पूरा ध्यान लगा कर उनकी बात सुनता रहा तो जब माईग ने मुझे कहा कि तुम पैसे कमाने की कला सीखना चाते हो तो मैंने एक ऐसा कोर्स तैयार किया जो असले जिन्दगी के करीब था मैं बोलते बोलते ठक जाता पर अंतु तुम कभी मेरी बात का मतलब नहीं समझ पाते इसलिए मैंने यह फैसला किया कि तुम्हें जिन्दगी के ठपेड़ों का सुआत सखा दिया जाए ताकि तुम मेरी बात सुन भी सको और समझ भी सको इसी कारण मैंने तुम्हें एक गंटे के दस सेंट दी तो दस सेंट परती गंटे काम करने के बाद मैंने क्या सबक सीखाया यही कि आप गटिया है और अपने करमचारियों का सोचन करते हैं अमीर डैड़ी अपनी कुर्सी पर पीछे की तरफ जुकते हुए जोर से हंसने लेगे जब उनकी हंसी बंद हुई तो उन्होंने कहा अच्छा होगा अगर तुम अपना सोचने का नजरिया बदल लो मुझे समझ या मत बनाओ मुझे दोस्त देना छोड़ दो अगर तुम सोचते हो कि तुम्हारी समझ या मैं हूँ तो तुम्हें मुझे बदलना चाहिए इसके बजाए अगर तुम्हें यह लगता है कि तुम्हारी समझ यह तुम खुद हो तो तुम खुद को बदल सकते हो सीख सकते हो और जाना समझतार बन सकते हो ज्यादातर लोग साते हैं कि दुनिया का हर आदमी बदल जाए बस हम खुद ही नहीं बदले मैं तुम्हें यह बता दूँ कि किसी दूसरे को बदलने से ज्यादा आसान है यह है कि खुद को बदला जाए मैं आपके बाद ठीक से समझनी पाया मैंने कहा अपने समझ्याओं के लिए मुझे दोस देना छोड़ दो अमीर डैड़ी ने अधिरता से कहा पर आपने मुझे सिर्फ दस सेंट का इवेतन दिया तो तुमने क्या सिखा अमीर डैड़ी ने मुस्करा कर पूछा यही कि आप गटिया है मैंने सरातवरी मुस्कान के साथ कहा अच्छा तो तुम यह सोचते हो कि समझ्या मैं हूँ अमीर डैड़ी ने कहा वो तो आप हैं ही खैर इसी तरीके से सोचते रहूँ और तुम जिन्दगी बर कुछ नहीं कर पाओगे अगर तुम्हारा नजरिया यही है कि समझ्या मैं हूँ तो तुम्हारे पास क्या विकल बढ़ा जाते हैं अगर आप मेरी तनक्वा नहीं बढ़ाते या मुझे ज़्यादा इज़त नहीं देते तो मैं काम चोड़कर चला जाँगा ठीक है अमिर डैड़ी नहीं कहा और ज़्यादा तर लोग यही करते हैं एक काम चोड़कर चले जाते हैं और दूसरी नोकरी की तलास करते हैं जहां उन्हें बेहतर मौके और ज़्यादा अच्छी तनक्वाइं मिलती है तुम्हें यह कलत फैमी होती है नई नोकरी या ज़्यादा तनक्वाइं से समश्या सोलच सकती है ज्यादा तर मामलों में इसा नहीं होता तो समश्या किस तरह सोलच सकती है मैंने पूछा 10 सेंट परती गंटे के इसाफ से तनक्वाइं लेकर मुस्कुराते हुए मैं मेरी डैड़ी मुस्कुराई यही बाकी लोग करते हैं वे यहाँ जानते हुए कि कम तनकुआ में काम करते हैं क्योंकि नोकरी छुट जाने पर उनका और उनके परिवार का पेट कैसे बरेगा इसलिए मन मसोश कर वे नोकरी करते हैं और यहाँ सोच कर तनकुआ बढ़ने का इंतजार करते हैं कि ज्यादा पैसा आने से समच्छा सुलत जाएगी ज्यादातर लोग ऐसा ही सोचते हैं और कड़ी मेहनत करते हुए दूसरी नोकरी भी करत लेते हैं पर अंतो उसमें भी उन्ने तनकुआ कमी मिलती है मैं फर्ष को गुटा रहा अब मैं अमीर डैडी के सबक को समझने लगा था मुझे यह एहाइसास हो गया था यह जिन्गी का स्वाद है आखिर कर मैंने उपर की और देखा और अपना सवाल दो रहाया तो पिर यह समच्छा कि इस तरह सुल जाएगी इस सवाल के जवाब में अमीर डैडी ने मुझे वह बेस किलमती नजरिया दिया जो उन्हें अपने करमचारियों और मेरे गरीब डैडी से अलग करता था और जिसके बदोलत वे हवाई के सबसे अमीर आदमी बनने जा रहे थी जबकि मेरे पड़े लिखे गरीब डैडी जिन्दगी पर पैसे की तंगी से जूजने माले थे यह एक अद्बूत नजरिया था जिसने मेरे जिन्दगी का नक्षा ही बदल दिया अमीर डैडी ने बार बार मुझे यह नजरिया याद दिलाया जिसे मैं पहला सबक करूँगा गरीब और मद्य उमर गिये लोग पैसे के लिए काम करते हैं अमीरों के लिए पैसा काम करता है मेरे गरीब डैडी ने जो मुझे सिक्षा दी थी शनिवार के उस खुशन वासुबै मैं उससे बिलकुल अलग नजरिया सीख रहा था 9 साल की उमर में मैं यह समझ गया था कि दोनों ही डैडी चाथे थे कि मैं सीखूं दोनों ही डैडी मुझे पढ़ने के लिए प्रेरित करते थे फरक सिर्फ इतना था कि दोनों के सुझाई वीशे अलग अलग थे मेरे पड़े लिखे डैडी चाथे थे कि मैं वही करूँ जो उन्होंने किया था बेटे मैं चाहता हूं कि तुम में एनद से पड़ो अच्छे नमर लाओ ताकि तुमें किसी बड़ी कंपनी में सुरक्षित नोकरी मिल सके और यह अच्छी तरह इस देख लो उसमें बहुत से दूसरे लाओ हो मेरे अमीर डैडी चाहते थे कि मैं सीखूं कि पैसा कैसे काम करता है ताकि मैं इससे अपने लिए काम करवा सकूं यह सबक मुझे जीवन बर उनके मारक दर्शन में सीखना था ने की किसी प्लासरोम में मेरे अमीर डैडी ने मेरा पहला सबक जारी रखा मैं खुश हों कि तुम दस सेंट परते गंटे की इसाफ से काम करने पर गुसा होगे अगर तुम गुसा नहीं होते और तुम्हें ऐसा कुशी कुशी करते रहते तो मैं तुम्हें साफ कह देता कि मैं तुम्हें नहीं सिखा सकता यह जान लो की सच्ची सिक्षा में उर्जा प्रवल वावना और जबरदस्त इच्छा की जरूरत होती है गुसा उसफार मेले का एक बहुत बड़ा इसा है क्योंकि प्रवल वावना में गुसा और प्रेम का समने में होता है जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोग सुरुच्छित रास्ता कोचते है इसलिए प्रवल वावना उन्हें राह नहीं दिखा पाती क्योंकि मैं उन्हें उतनी तनखवा नहीं देता जितनी उन्हें सुगर प्लान्टेशन या सरकार की तरफ से मिलती है मैं यही कहना चाता हूँ कि लोग खुद अपना शोशन करते हैं ढरते हैं भी मैं नहीं पर क्या आपको नहीं लगता कि आपको उन्हें ज़्यादा तनकवा देनी चाहिए मैंने पूछा मुझे ज़्यादा देने के जूर्ट नहीं आए और इसके अलावा ज़्यादा पैसा मिलने से उनकी समश्या नहीं सुल जाएगी अपने डैडी को ही देख लो वे बहुत सा पैसा कमाते हैं और फिर भी वे अपने बिलों का बुकता नहीं कर पाते दुनिया में इसे बहुत से लोग हैं जिने अगर ज़्यादा पैसा मिल जाए तो वे ज़्यादा करज में डूप जाएगी तो इसी करण आपने मुझे 10 सेंट परती गंटे की तंकवा दी मैंने मुस्कराते वे कहा यह सबक का इसा था बिल्कुल सही अमेरी डैडी ने मुस्करा कर कहा देखो तुमारे डैडी स्कूल गई और उन्होंने बहुत बड़ी असिक्षा इसलिए आसिल की ताकि उन्हें अच्छी तंकवा वाले नोकरी मिल सके जो उन्हें मिल गई फरंतून के पास आज भी पैसे की तंगी है इसा इसलिए है क्योंकि उन्हेंने स्कूल में पैसे के बारे में कुछ नहीं सीखा और सबसे बड़ी बात यह है और उन्हें पैसे के लिए काम करने में बरोसा करते हैं और आप नहीं करते हैं मैंने बुछा नहीं सत पुछा जाए तो नहीं हमें डैडी नहीं कहा अगर तुम पैसे के लिए काम करना सीखना चाते हो तो स्कूल में ही रहो यह सीखने के लिए उससे बढ़िया जगए और कोई नहीं है परन्तु अगर तुम यह सीखना चाते हो कि पैसा तुमारे लिए किस तरह काम करे तो यह मैं तुमें सिखा सकता हूँ परंतु तबी जब तुम सीखना चाहो क्या हर कोई यह नहीं सीखना चाहता मैंने पुछा नहीं अमेरे डैड़ी ने कहा सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के लिए काम करना ज्यादा आसान है खास तोर पर तब जब पैसे के बारे में आपकी मूल बाऊना दर हो मैं समझ नहीं पाया मैंने तियोरियां से डाकर कहा उसकी चिंता फिलाल मत करो अभी इतना ही समझ लोग कि डर के कारण ही ज़्यादा तर लोग अपने नोक्रिया करते हैं अपने बिलों का बुदान नहीं कर पाने का डर नोक्रे से निकाल दिया जाएगा इस बात का डर प्रयाप पैसा नहीं होने का डर एक बार फिर से शुरूब करने का डर यह किसी व्यवसाई को सीखने और पैसे के लिए काम करने की कीमत है ज्यादातर लोग पैसे के कुलाम बन जाते हैं और फिर वे अपने बोस पर अपने बढ़ास निकालते हैं तो आपकी नजर में पैसे से अपने लिए काम करवाना एक बिल्कुल अलग भी शेय है मैंने पूछा बिल्कुल हमें डेड़ी ने जवाब दिया बिल्कुल शनिवार के उस खुसनु वासुबै हवाई में हम लोग चुप-चाप बैठे रही मेरे दोस्त उसमें लिटिल लीग बेजबाल गेम शुरू करी रहे होंगे और किसी वज़य से मैं खुस था कि मैंने दस सेंट परती गंटे के हिसाब से काम करने का फैसला किया था मुझे लगा कि मैं कुछ हैसा सीखने जा रहा था जो मेरे दोस् अमीश डैडी ने पूछा बिलकुल मैंने दाथ निकल कर कहा मैंने अपना वादा निवाया है मैंने तुम्हें दूर बैठे बैठे ही सिखाया है अमीश डैडी ने कहा 9 साल की उमर में तुम्हें ये पता चल चुका है कि पैसे के लिए काम करना कैसा होता है अपने पिछले मिलने के लिए online में इंतजार कर रहे ते तो तुम्में कैसा लग रहा था एक बार नोकरी के लिए और दूसरे बार तन खोवरड़ वाने के लिए मैंने कहा अगर तुम पैसे के लिए काम करने का विकल्ब चुनते हो तो ज़्यादा दर लोगों के लिए जिन्दी का मतलब यही होता है हमीर डैड़ी नहीं कहा और तुम्हें तब कैसा लगा था जब मिसेज मार्टिन तुमारे हाथ में तीन गंटे के काम के लिए तीन सिक्के थमाई थे मुझे लगा था कि यह काफी नहीं है मुझे लग रहा था कि यह कुछ भी नहीं है मैं निरास हुआ था मैंने कहा और यही ज़्यातर करमचारियों को लगता है जब वे अपनी तनक्वा के चेक को देखते हैं खास कर तब जब उससे टेक्स और बाकी कटोतियां कर ली जाती है कम से कम तुम्हें पूरी तनक्वा मिले थी उन्हें तो पूरी तनक्वा भी नहीं मिलती आपका मतलब है ज़्यातर करमचारियों को पूरी तनक्वा नहीं मिलती मैं है हरान था नहीं हमेरे डेड़ी ने कहा सरकार हमेशा अपना इससा पहले ही ले लेती है सरकार इसा कैसे करती है मैंने पुछा टेक्स अमीर डेड़ी ने कहा जब आप कमाते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप खर्च करते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप बचाते हैं तो आप पर टेक्स लगता है जब आप मर जाते हैं तो भी आपड़ टेक्स लगता है, लोग सरकार को येसा क्यों करने देते हैं, अमीर लोग येसा नहीं करने देते, अमीर डेड़ी ने मुश्कुला कर कहा, परंतु गरीब और मद्ध उमर गिये लोग येसा करने देते हैं, मैं दावा करता हूँ, कि मैं तुम्हारे डेड़ी से ज्यादा कमाता हूं परंतु वे ज्यादा टेक्स देते हैं यह कैसे संभवगर मैंने पूछा नो साल का बच्चा इस जीव आंक्डे को समझ नहीं पा रहा था कोई आदमी सरकार को इसा करने की इजाज़त कैसे दे सकता है अमीर डेडी चुचप बैठे रहे मैं समझ गया क कि वे चाहते थे कि मैं सुनू ने कि उनसे फाल्त सवाल पूछू आखिर मैं शान्त हो गया जो मैंने सुना था वे मुझे अच्छा नहीं लगा था मैं जानता था कि मेरे डेडी हमेशा टेक्स का रोना रोते रहते थे परंतु दरसल इस बारे में वे कुछ भी नहीं कर पा मैंने अपना सिर्थी में से हिलाया जैसा मैंने कहा सीखने के लिए बहुत कुछ है पैसे से अपने लिए काम कैसे करवाया जाई यह जिन्दगी बर चलने वाली पढ़ाई है ज्यादातर लोग चार साल के लिए काले जाते हैं और उनकी पढ़ाई पूरी हो जाती है मैं पह ज्यादातर लोग इस वी चेक बुक कभी नहीं पढ़ते हैं वे नोकरी पर जाते हैं अपनी तनख्वा लेते हैं अपनी चेक बुक को बैलेंस करते हैं और बात खतम हो जाती है इसके बाद भी उन्हें अचरज होता है कि उनके जीवन में पैसे की समच्चा ही क्यों है फिर उन्हें पैसे की समझ नहीं है मैंने विचली तोकर पूछा देखो अमीर डैडी नहीं कहा पैसे के लिए अपने लिए कैसे काम करवाया जाए टेक्स तो उस सिख्षा का सिर्फ एक हिस्सा है आज जो मैं सिर्फ यह देखना चाता था कि तुम में अब भी पैसे के बारे में सीखने की प्रबल इच्छा बची है या नहीं ज्यादातर लोगों में सीखने की प्रबल इच्छा नहीं होती वे स्कूल जाना चाते हैं कोई वेवसाई सीखना चाते हैं अपनी नोकरी में मज़े करना चाते हैं और डेहर सारा पैसा कमाना चाते हैं एक दिन वे तब जाग न सीख लेते तो उनके सामने ये समस्या नहीं आती तो तुम में आप सीखने की जानने की जी गयसा है हमेरी डैड़ी ने पूछा अच्छा अभेर डैड़ी ने कहा अब काम पर वापस जाओ और इस बार मैं तुम्हें बिल्कुल तंक्वा नहीं दूँगा कि तुम पैसे के लिए काम करना नहीं सीखना चाते, इसलिए मैं तुम्हें बदले में कुछ भी नहीं दूँगा, मैंने माइक से पहले ही बात कर लिया, वह पहले से ही काम पर है, मुर्त में डिपो की सफ़ाई कर रहा है, और उन्हें करीने से जमा रहा है, अब तुम भी जल तुम भी उन्हीं दो मैलाओं और बुड़े आदमी की तरह बन जाओगे, जो मेरे लिविंग रूम में बैठे थे, ये लोग पैसे के लिए काम करते हैं, और डरते हैं, कि उन्हें मैं नोपरे से निकाल नहीं दूँ, या तुम अपने डेड़ी की तरह बन जाओगे, जो पैसा तो बहुत कमाते हैं, पर दुगले तक करज में डूबे रहते हैं, शायद उन्हें यह उमीद रहती है, ज्यादा पैसे जो उनकी समझे हैं सुझ जाएंगी, अगर तुम यही चाहते हो, तो मैं एक बार फिर 10 सेंट के अपने पूराने वादे पर लोटने को तयार या तुम वहे कर सकते हो, जो ज्यादातर लोग करते हैं, इस बारे में शिकायत करो, कितन ख़वा बहुत कम है, और तुम यह नोगरी चोड़कर दूसरे नोगरी तलास चुरू कर दो, मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ हूँ, मैंने पूछा, अमीर डैड़ तुम बहुत अमीर आदमी बन जाओगे, मैं वहाँ यह सोचते हुए खड़ा था, कि मुझे कितना गटिया फिकल्प दिया गया है, मैं यहाँ अपनी तनक्वा बढ़वाने आया था, और अब मुझे मुझे मुफ्त में काम करने के लिए का जा रहा है, अमीर डैड़ी ने उन्हें यह समझ में नहीं आता, मैं उन्हें इसकी वज़ा ठीक से इसलिए नहीं समझाओ सकता था, क्योंकि मैं खुद भी इसे ठीक से नहीं समझ पाया था, अगले तीन अपते माई को और मैं तीन गंटे तक हर शनिवार को काम करते रहे, मुफ्त में काम बहुत परेशनी वाला नहीं था, और वक्त गुजरने के साथ साथ यह ज़्यादा आसान होता जा रहा था, मुझे अफसोस था, तो अपने छुटे वे बेज़वाल गेम्स और कमिक्स का, अब मैं उनका मज़ा नहीं ले सकता था, तीसरे अपते दो पैर में, अमी डेड़ी आई, हमने उनक के ट्रक के पार्किंग में आने की आवाज सुनी, वे स्टोर में गुशे और उन्होंने मिसेज मार्टिन को गले लगा कर अबगांदन किया, स्टोर में क्या चल रहा है, यह जानने के बाद वे आईस क्रीम फ्रीजर के पास गाई, उसमें से दो आईस क्रीम निकाली, उनका दाम चुकाया, और इसके बाद मेरी और माईक की तरवी सारा करके कहा, चलो गुमने चलते हैं, हम सडक के पार गई, उसकारों को चक्मा दिया, और एक बड़े गास के मैदान में टहलने लगे, जहां कुछ व्यसक साफ्ट वाल खेल रहे थी, दूर की पिगनेक टेबल पर पैटकर उन्होंने माईक और मुझे आइसक्रीम दी, कैसा चल रहा है, बढ़िया माईक ने कहा, मैंने सेम्टी में से रिलाया, उस और सिखा, हमें डैड़ी ने पूछा, माईक और मैंने एक दूसरे एक तरफ देखा, उनने कंदे उचकाई, और अपने सिर को नहीं में एक सा हिलाया, अच्छा यह होगा, कि तुम बचपन से ही यह सोचना चालू कर दो, तुम अगर जिन्दगी के सबसे बड़े सबक को देख रहे हो, अगर तुम इस सबक को सीख लेते हो, तो तुम बहुत ज़्यादा आजादी और सुरक्षाबरी जिन्दगी का सुक ले सकते हो अगर तुम यह सबक नहीं सीख पाते हो, तो तुम भी मिसेज मार्टिन और इस पार्क में खेल रहे ज़्यादतर लोगों की तरह बन जाओगी, तुम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, पर उनके बदले में उन्हें बहुत कम पैसे मिलते हैं, पर नोकरी की सुरक्षा के म में तुम्हें सुख मिलता है, तो मैं तुम्हारी तन को अब ड़ाकर 25 सेंट परती घंटे कर सकता हूँ, परन्तो ये लोग अच्छे लोग हैं और मेंती भी हैं, फिर आप उनका मजा क्यों उड़ा रहे हैं, मैंने पूछा, हमें डेडे के चेहरे पर मुसकान आ गई, मिसे भी आसान सब्दों में, मैं तुम्हारे नजरियों को बड़ा करना चाहता हूँ, ताकि तुम कुछ आगे भी देख सको, दूर तक देख सको, जज़ातर लोगों को आगे देखने का फाइदा कई बार सिर्फ इसलिए नहीं मिल पा था, क्योंकि उनके देखने का दाइरा ब कड़वी लग रही थी, परंतु हम यह भी जानते थे, वे हमें कुछ सिखाने की काफी कोशिस कर रही थे, मुस्कराट के साथ हमेरी डेड़ी नहीं कहा, क्या 25 सेंट प्रती गंटे आप पर अच्छा नहीं लगा, क्या इससे दिल की दरकन थेज नहीं हुई, मैंने अपना स शरार्थ बरे मुस्कराट के साथ कहा, अब मेरा दिल तुफान मेल की तरह दोड़ रहा था, मेरा दिमाग चीख-चीख कर कह रहा था, इनकी बात मान लो, मान लो, मुझे अपने कानों पर बरोसा नहीं हो रहा था, परंतु फिर भी मैं चुप था, अच्छा दो डालर परत बना दे थी, मैं इतना सारा पैसा कमाने के गल्पनाए भी नहीं कर सकता था, मैं हाँ कहना चाहता था, मैं सोधा पका करना चाहता था, मुझे नई साइकल दिख रही थी, नए बेसबाल के कलप दिख रहे थे, मेरे पास कड़क नोट देखकर मेरे दोस्तों की जलन और तार लाने के कारण फ्यूज उड़ गया हूँ परन्तु मन इमन दो डालर पर ती गंटे का आप पर मानने के लिए बेताओ था आइस क्रीम पिगल चुकी थी और मेरे हाथ पर बहह रही थी आइस क्रीम की डंडी खाली थी जिसके नीचे वनिला और चाकलेट के टुगडे थे जिन मारे दिल का एक कोना उसाफर को मानने के लिए बेताओ हो रहा था वे जानते थे कि हर व्यक्ति की आत्मा का एक इसा कमजोर और जरूर्तमद होता है जिसे खरीदा जा सकता है और वे यह भी जानते थे कि हर व्यक्ति की आत्मा का एक इसा मजबूर तरड़ नीच्छी होता ह जिसे कभी नहीं खरीता जा सकता असली सवाल यह था कि इन में से कौन सा हिस्सा जाला तक्तवर है उन्होंने अपनी जिन्दगी में हजारों लोगों की परिक्षा ले थी जब वे नोकरी मागने के लिए आई लोगों का इंट्रिवू लेते थे तो वे हर बार आत्माओं की परिक्षा लेते थे अच्छा पांस डॉलर परती गंटे अचानक पेरे अंदर शान्ती छा गई कुछ था जो बदल गया था हाफर बहुत ही बड़ा था और मुर्क तापून लग रहा था उन्निस सो चपन में गिने चुने वेसकों को पांस डॉलर परती गंटे से जाता मिलता होगा लालच खतम हो गया था और इसकी जगए शान्ती ने ले ली थी धीमे से मैं अपने बाईं तरफ खड़े माईक की तरफ मूड़ा उसने मेरी तरफ देखा मेरी आत्मा का जो इसा कंजोर और जरुटबन था वह खामजो चुका था मेरा वह इसा जिसे खरीदा नहीं जा सकता था वह आगे आ चुका था मेरे दिमाग और आत्मा में पैसे को लेकर वोगे इस युद में शान्ती और विश्वास जीत चुके थे मैं जानता था कि माइक भी उसी बिंदू पर पूंच चुका था अच्छा अमीर डड़ी ने दिमे से खा ज्यादातर लोगों की एक किमत होती है और उनकी किमत इसलिए होती है क्योंकि हम सभी में दो बाउना ही होती है दर और लालच पहले वो पैसे के बिना रहने के डर से कड़ी मेंनत करते है इसके बाद जब हमें तनकुआ मिलती है तो हमें लालच या इच्छा की बाउना जाग जाती है पैसे होने पर हम उन बड़ी आचीजों के बारे में सोचने पर मजबूर हो जाते है जो उस पैसे से खरी दी जा सकती है इस तरह हमारी जिंदिगी का एक पैटर्न बन जाता है किस तरह का पैटर्न मैंने पूछा सुबह जागने, काम पर जाने, खर्च करने, सुबह उठने, काम पर जाने, खर्च करने लोगों के जिन्दगी हमेशा डर और लालच इनी दो बाउनों से चलती है उन्हें अगर ज्यादा पैसा दे भी थी तो वे इसी पैटरन पर चल कर अपना खर्च बढ़ा लेंगे इसी पैटरन को मैं चुहा दोड कहता हूँ क्या कोई दूसरा रास्ता भी है माईक ने पूछा हाँ अमीर डैडी ने दिमे से कहा परन तुझे बहुत कम लोग खोज पाते हैं और वह रास्ता क्या है माईक ने पूछा उसी रास्ते को तुम लोग काम करते वे और मेरे इसाब से सीखते वे खोज लोगे मैं यही उम्मीद करता हूँ इसी कारण मैंने तुम्हें पैसे देना बंद कर दिया इस बारे में कोई संकेत तो दीजिए पाइक ने कहा हम लोग मेनद से काम करते करते ठक चुके हैं खास कर तब जब इसके बदले में कुछ नहीं मिलाओ पहला कदम तो यह है इस बारे में कि तुम लोगों को कैसा लग रहा है अमेरी डैडी ने कहा तुमें यह किसी और से कहने की जुरूरत नहीं है सिर्फ अपने आप से सच बोलो आपके कहने का मतलब यह है कि इस पार्क में मौजूद लोग आपके लिए काम करने वाले लोग यह सब लोग ऐसा नहीं करते है मुझे ऐसा ही लगता है अमेरी डैडी नहीं कहा इसके बज़ाए उन्हें अमेशा पैसा नहीं होने का डर सता था रहता है उस डर का सामना करने के बज़ाए सोचने की बज़ाए लोग सिर्फ पर्तिक्रिया करते हैं इस दोरान वे दिल से काम लेते हैं, दिमाग से नहीं, अमीर डैडी ने अपने सिर पर उंगली ठोकते हुए कहा, फिर उनके हाथ में कुछ पैसे आ जाते हैं, और उनमें खुशी, इच्छा, लालच की भाउना आ जाती है, और एक बार फिर वे दिमाग से सोचने के बजाएं दिल से काम करने लगते हैं, तो वे दिल से अपनी बाउनाओं से सोचते हैं, माइक ने कहा, बिल्कुल ठीक, हमीर डैडी ने कहा, वे इस बारे में सच नहीं बताते, कि उन्हें कैसा लग रहा है, वे अपनी बाउना से काम करते हैं, और दिमाग से सोचने का कश्ट नहीं उ उन्हें फिर से सताने लगता है, वे फिर से नोकरी करने जाते हैं, और फिर आसा करते हैं कि पैसा उनके डर को कम करनेगा, पर उन्तो ऐसा नहीं होता, डर के ही कारण में नोकरी के जाल में फसे रहते हैं, पैसा कमाते हैं, पैसा कमाते हैं, और आसा करते हैं कि डर से उनका पी बहुत चिंता और परेशानी से गुजरती है इसलिए वे उठते हैं खाम पर जाते हैं और यह आसा करते हैं कि तनक्वा के चेक से उनके दिल को पुतरने वाले इस ड़र को वे मोत के गाट उतार देंगे सच बात तो यह है कि पैसा उनकी जिन्दगी को चला रहा है परंतु वे इस बारे में कभी सच नहीं बोलते पैसे ने उनके बहुनाओं पर कबजा कर लिया है और उनकी आत्माओं पर भी यह कहकर अमीर डैडी खामोस हो गए ताकि उनके शब्दों में छुपासंदेश हमारे अंदर चला जए माईक और मैंने उनकी बातें सुनी थी परंतु हम उनका मतलब पूरी तरह समझ नहीं पाई थी मुझे एकसर यह अरानी होती है कि लोगों को आफिश जाने के इतनी जल्दी क्यों होती है उन्हें अपनी नोगरे में खास मज़ा नहीं आता था और वे कभी खुश भी नहीं दिखते थे फिर क्या बज़े थी कि वे उन्हें जल्दी आफिज जाने के लिए प्रेडित करती थी जब अमीर डैडी ने देख लिया कि हम जितना समझ सकते थे हमने उतना समझ लिया तो उन्होंने आगे का मैं यह चाहता हूं कि तुम लोग इस जाल से बचो दरसल मैं तुमें यही सिखाना चाहता हूं मेरा मकसद सिर्फ अमीर बनना सिखाना नहीं है अमीर बनने से समझ नहीं सुझेगी मैंने अस्टेश से पुछा बिल्कुल नहीं मुझे दूसरी बहोना इच्छा के बारे में अपनी बात पूरी करने दो कुछ लोग इसे लालच कहते हैं पर दूमें इसे इच्छा कहना ज़्यादा पसंद करता हूँ यह बुरा नहीं है कि हम किसी बहतर ज़्यादा सुंदर ज़्यादा सुखर या रोमांसक चीज़ की इच्छा करें लोग इच्छा की वजएसे भी पैसे के लिए काम करते हैं उन्हें सुख के लिए भी पैसे की ज़रूरत होती है क्योंकि वे मानते हैं कि पैसे सुख खरीटा जा सकता है परंतु पैसा जो कुछी देता है वे एकसर पल बर्की होती है उन्हें ज़्यादा कुछी ज़्यादा अनंद ज्यादा आराम, ज्यादा सुरक्षा हसिल करने के लिए और ज्यादा पैसे की जरूरत होती है इसलिए वे काम करते रहते हैं और यह सूसते रहते हैं कि पैसा डर और लालक से परशान उनके आत्माउं को शांत कर देगा परन तु पैसा यह काम नहीं कर सकता अमीर होने के बाद भी नहीं माइक ने कहा हाँ अमीर होने के बाद भी नहीं अमीर डैडी ने कहा दरसल बहुत से अमीर लोग इच्छा के कारण नहीं बलकि डर के कारण अमीर होते हैं वे सचमुच सोचते हैं कि दोलत हो तो पैसे नय होने का डर गरीब होने का डर खतम हो जाता है इसलिए वे धेर सारी दोलत जमा कर लेते हैं और तब जाकर उन्हें पता चलता है कि उनका डर और बढ़ गया है उन्हें या वो इसके खोने की चिंता सताने लगी है मैं ये से दो जादा चिंतित और परेशान है जितने वे अपनी गरीवी के दिनों में थे उन्हें इस बात का डर है कि वे अपनी सारी दोलत खो देंगी अमीर बनने से पहले जो डर उन्हें सता रहे थे वे अमीर बनने के बाद और भी पड़ गई हैं दरसल उनकी आत्मा का कमजोर और दिगई है वे इसी चिंता में गुलते रहते हैं कि अगर बे कंगाल हो गई तो उनके दोस्त क्या कहेंगी इसी चिंता की वजए से कई लोग तो नियूरोटिक और कुंठी तक हो चुके हैं हालंकि वे अमीर दिखते हैं और उनके पास पहले से ज़्यादा पैसा है तो क्या अमीर आदमी ज़्यादा सुकी होता है मैंने पूछा नहीं मेरे इसाफ से तो ऐसा नहीं है था अमीर डैडी ने जवाव दिया पैसे से दूर रहना भी उतना ही बड़ा पागल पन है जितना कि उसके पीछे बागना उसी समय तरस्बे का एक पागला हमारी मेज के पास से गुज़रा और कुड़े दान के पास रुख कर उसने कुछ ढूनने लगा जैसे उसे किसी ने समझा कर बेजाओ चर्चा के इस मोड पर हम तीनों उसके अरकतों को दिल्चस्पी के साथ देख रहे थे जबकि इस से पहले हमने उसे नजर अंदाज कर दिया होता अमीर डैडी ने अपने पर्स में से एक डालर निकाला और उस पागल बुड़े को पास आने का इसारा किया पैसा देखते ही वे ततकाल चलाया उसने पैसे के लिए अमीर डैडी को ढहर सारी सुबकाम नहीं दी और अपने अच्छी किसमत पर खुश हो कर गया जल्दी से वहां से चला गया इसमें और मेरे ज्यादातर करमचारियों में बहुत सा अंतर नहीं है अमीर डैडी ने कहा मैं ऐसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो कहते हैं हरे मुझे पैसे में कोई रूची नहीं है फिर भी वे हर रोज आठ गंटे की नोकरी करते है यह है तो सचाई को न करना है अगर उन्हें पैसे में रूची नहीं है तो मैं नोकरी पर क्यों जाते हैं इस तरह का चिंतन पागलपन का चिंतन है उस कंजूसी वरे चिंतन से भी ज़्यादा पागलपन का है जिसमें कोई अमीर पैसे पर कुनली मारकर बैट जाता है जब मैं वहाँ पने अमीर डेड़ी की बात सुन रहा था तब मेरे दिमाग में यह ख्याल आ जाता था कि मेरे गरीब डेड़ी हजार बार कह चुके थे मुझे पैसे में कोई रूची नहीं है वह यह इसा अक्सर कहा करते थे वे खुद की असली बाउनाओं को चुपाने के लिए हमेशा यह भी कहा करते थे मैं इसलिए काम करता हूँ क्योंकि मुझे अपना काम बहुत पसंद है तो हमें क्या करना चाहिए मैंने बुचा यही कि हम पैसे के लिए काम नहीं करें जब तक कि हमारे मन से डर और लालच की बाउनाओं पूरी तरह जे निकल नहीं जाए उसमें तो बहुत से बरबाद हो जाएगा हमें यह डड़ी नहीं कहा भाउनाओं के कार्णी तो हम इंसान है इन्हीं के कार्ण हमारी हस्ती है भाउना सबत का मतलब है चलाई माण ओर जाओ अपनी भाउनाओं के बारे में इमानदार रहो और अपने दिमाग और बाउनाओं का इस्तेमाल अपने समर्थन में करो नैकी विरूद में आः माइक ने कह、 अगर तुम्हे मेरी बात समझ में नहीं आयियो तो इस बारे में चिंता मत करो आगे आने वाले सालों में तुम्हें इसका मतलब समझ में आएगा अपने बाउनाओं पर प्रतिकिरिया करने के बजाए उनका विसलेशन करने की कोशिश करो ज्यादातर लोग यह नहीं जानते कि वे अपने दिमाग से सोचने के बजाए अपने दिल की बाउनाओं से सोचते हैं आपकी बाउनाई तो आपकी रहेंगी, परंतु आपको अपने दिमाग से सोचना भी आना चाहिए, क्योंकि दिमाग को सोचने के लिए ही पनाया गया है, क्या आप मुझे इसका कोई उधान दे सकते हैं, मैंने पुछा, नहीं, क्यों नहीं, अमीर डैडी ने जवाब दिया, जब कोई आदमी कहता है, मुझे नोकरी खुजने की जरूर दे, तो इस बात की बहुत संभावना है, कि उसकी बाउनाई फैसला कर रही है, इस विचार का असले कारण है, पैसा नहीं होने का डर, परंतु अपनी जिंदगी चलाने के लिए लोगों को पैसे की जरूर तो प अमीर डेडी ने कहा, अगर आपके मन में पैसे की कमी का डर जाग जाए, तो ततकाल नोकरी ढूनने के लिए दोड़ मत लगाईए, ताकि कुछ पैसों के सारे उस डर को मार दिया जाए, इसके बज़ाए आप खुच से यह सवाल पूछिए, क्या लंबे समय में इस डर का स समाधान है, परंतु मेरे डेडी हम इसा कहा करते है, स्कूल में पढ़ो, अच्छे नमबर लाओ, ताकि तुम्हें एक सुरक्षित और अच्छी नोकरी मिल सके, मैंने हडबड़े में बोल दिया, हाँ मैं समझ सकता हूँ कि वे इसा क्यों कहते हैं, अमीर डेडी ने मुस्क अमें डेडी ने कहा, वे गवराई हुए हैं कि शायद तुम पैसा नहीं कमा पाओगे और समाज में फिट नहीं हो पाओगे, मुझे गलत मत समझना, वे तुम्हें प्यार करते हैं और तुम्हारा बला चाते हैं, और मैं सोचता हूँ कि उनके डर सही भी है, सिक्षा और न आपकी सला क्या है, मैंने पूछा, मैं चाहता हूँ कि तुम्हें पैसे की ताकत पर काबू पाना सिखाऊ, पैसे का डर तुम्हारे दिमाग से निकल जाना चाहिए, और यह स्कूल में नहीं सिखाया जाता, अगर तुम इसे नहीं सिखोगे, तो तुम पैसे के गुलाम बन देख सकते थे, या मेरे टेडी तक नहीं देख सकते थे, वह देखने की योगविता हम में आ जाए, उन्हों ने जो उतारन दिये थे, वे उस समय कठोर जरूर लग रहे थे, परंतो मैं उन्हें कभी नहीं मूला, मेरा नजरिया उस दिन बहुत बढ़ा हो गया था, जब मै टेडी ने कहा, मैं तुम लोगों से बस यही कहना चाहता हूँ, कि तुम लोग इस जाल से बचे रहो, डर और लालच, इन दो फंदों से बचने वाले जाल से, इनका इस्तेमाल अपने समर्थन में करो, अपने विरोध में नहीं, मैं तुम लोगों को यह नहीं सिखाना चा असलियत में तुम्हें एक बड़ी तनक्वा पाने वाले गुलामी रहोगे तो हम किस तरह से इस जाल से बच सकते हैं मैंने पूछा गरेबी या पैसे की तंगी का खास कारण डर और अग्यान होता है ने की अर्थवेवस्ता या सरकार या अमेर लो यह खुद का उड़ा हुआ डर या अग्यान होता है जो लोगों को इस जाल में फसाई रखता है इसलिये तुम बच्चों को स्कूल जाना चाहिए और अपने कालेज की पढ़ाई पूरी करनी चाहिए मैं तुम लोगों को यह जरूर सिखाऊंगा इस जाल से कैसे बचा जा सकता है पहले के टुकड़े अब सामने आ चुके थे मेरे पड़े लिखे डैडी के पास बड़ी डिगरियां थी और एक बड़ी आ करियर था परन्तु स्कूल में उन्हें ये कभी नहीं सिखाया कि धन्या आपके डर को किस तरह काबू में रखा जा सकता है अब मैं समझ सुका था कि मैं अपने दो डैडियों से अलग लग परन्तु मैं तो पूंज बाते सीख सकता हूँ तो आप पैसे नए होने के डर के बारे में बात कर रही थे पैसे की इच्छा किस तरह हमारे सोच पर असर डालती है माइक ने पूछा तुम्हें तब कैसे महसूस हुआ जब मैंने तुम्हारी तनकुआ बढ़ाने का लालस दिया था क्या तुमने यह देखा था कि तुम्हारी इच्छाएं किस तरह बढ़ रही थी हमने अपने सिर्वामि मे इलाए पर तुम्हें अपने बढ़ानों के सामने हार नहीं मानी और इस कारण तुम लोगों ने जल्दबाजी में काम नहीं लिया इस से तुम्हें सोचने का वक्त मिल गया यह सबसे मैतोपूर्ण है हमें हमेसा डर और लालच की बाउना ही होती है इसी क्षण से तुम लोगों के लिए सबसे मैतोपूर्ण है कि तुम इन बाउनाओं का इस्तेमाल अपनी समर्थन में करो और लंबे समय तक करते रहो अपनी बाउनाओं को अपने दिमाग पर हावी मत होने दो इस तरह अपने विचारों को दूसित मत होने दो जाज़ातर लोग डर और लालच का इस्तेमाल खुद के विरोध में करते हैं यह अग्यान की शुरुआत होती है डर और इच्छा की बाउनाओं के कारण ही ज़्यादातर लोग तनक्वा के चेक, तनक्वा की बड़ोतरी और नोकरी की सुरुक्षा के पीछे भागते भागते अपने पूरी जीकी निकाल देते है असल में मैं यह एसोसते ही नहीं है कि भावनों के अदार पर बने हुए यह विचार उन्हें किस तरफ ले जा रही है यह है तो वही बात हो गई जिसमें गाड़ी खिंजने वाले गड़े के सामने उसके मालिक गाजर लटकाई रखता है जो उसकी नाक के ठीक सामने उक्ती है गड़े का मालिक जहां जाना चाता है वहां जाता है पर अदू गड़ा तो लालच के कारण बाग रहा है कल गड़े के लिए दूसरी गजर आ जाएगी और गड़ा उसका पीछा करने लगेगा आपके कहने का मतलब यह है कि जिस समय मैंने एक पेसबाल कलबस, कैंडी योर्ट और खिलोनों के सपने देखना शुरू किया उस समय मेरी आलत उसक गड़े की तरह होगी थी जो गाजर के पीछे बागता है माइक ने पूछा हाँ और उमर के साथ-साथ तुमारे खिलोने भी ज़्यादा महंगे होते जाएंगे अपने दोस्तों पर रोब जाड़ने के लिए नई कार, एक नाव और एक अलिशन गर अमीर डेड़ी ने मुस्करा कर कहा डर आपको दर्वाजे से बाहर दख्का देता है इच्छा आपको अंदर बुलाती है आपको चटानों की तरह लल्चाती है यही जाल है तो इसकी काट क्या है? माइक ने पुछा डर और इच्छा अग्यान की वज़े से बढ़ते हैं इसलिए अमीर लोगों के पास जितना ज़्यादा पैसा होता है उनका डर भी उतना ही ज़्यादा बड़ा होता है धन ही गाजर है ब्रहम है अगर गदा पूरी तस्वीर देख सकता तो शायद वैगाजर का पीछा करने के अपने फैसले पर दुबारा सोचता अमीर डैडी ने आगे यह समझाया कि आदमी की जिन्दगी अग्यान और ग्यान के बीच होने वाला संगर्स है उन्होंने बताया कि एक बार को यह आदमी खुद के बारे में ग्यान की खोज करना बंद कर देता है तो उसकी जिन्दगी में अग्यान गुल जाता है यह संगर्स हर पल होता है इसलिए हमें ये फैसला करना है ये हैं सीखना है कि अपने दिमाग को खुला रखा जाई या इसे बंद कर लिया जाई देखो स्कूल बहुत बहुत ज़्यादा मैत्वरून है पर आप स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि आप वहां कोई कला या वेवसाई सीख सकें और इस तरह से आप समाज में योगदान दे सकें हर समाज में सिख्षकों, डोक्टरों, मेकैनिकों, कलाकारों, रस्वयों वेवसाईक लोगों, पुलिस अबसरों, आग बुजाने वालों और इसी भाईयों की जुरूरत होती है स्कूल उने यह सब सिखाते हैं ताकि हमारा समाज विक्सित हो सके और हमारी संस्कृति समर्द हो सके अमीर डेड़ी ने कहा दुरुबाग्य से कई लोगों के लिए स्कूल सिख्षा का अंत होना है शुरुवात नहीं उनके सब दी सी तरह से आज भी मेरे साथ है मैं आज थोड़ा निर्मम हुआ अमीर डेड़ी नी कहा मैं एक वज़े से निर्मम हुआ मैं चाहता था कि तुम लोगों को आज की यह चर्चाह हमेशा ह्याद रहे मैं चाहता हूं कि तुम लोग हमेशा उस गड़े के बारे में सोचो इन्हें कभी मत मुलना अगर तुमने अपनी समझधारी से उन्हें काबू नहीं किया तो डर और लालच की तुमारी दोनों बावनाई तुम्हें जिन्दगी के सबसे बड़े जाल में फसा सकती है अपनी जिंदगी को डरते डरते गुजारना, अपने सपनों को पूरा नै करना निर्ममता है यह भी निर्ममता है कि पैसे के लिए कड़ी मेनत की जाए और यह सोचा जाए कि पैसे से खरीदी की चीज़ें सुक दे सकती है बिल चुकाने के डर से गवरा कर आदी रात को जागना, जीने का एक पयानक तरीका है तनक्वा के इसाब से जिंदगी जीना भी कोई जीना है यह सोचना कि कोई नोपरी आपको सुरक्षा या एसास दे सकती है कुछ से जुट बोलना है, यह निर्मम्ता है और यही वह जाल है जिससे मैं तुमें बचाना चाता हूँ मैंने देखा है कि पैसा किस तरह लोगों की जिंदगीों को चलाता है इसा अपने साथ मत होने दो बगवान के लिए पैसे को अपने जिंदगी मत चलाने दो हमारी मेज के निचे साफट बाला आ गई अमीर डैडी ने उसे उठाया और वापस खिलाडियों के पास फैंक दिया तो अग्यान का लालच और डर से क्या तालूप है? मैंने पूछा, यह पैसे का अग्यान ही है जिसकी वज़ए से इतना लालच और इतना धर पैदा होता है अमीर डैडी ने कहा, मैं तुम्हें कुछ हुदान देता हूँ एक डोक्टर जो अपने परिवार को ज़्यादा खुशी देना चाता है अपनी फीस बढ़ा देता है उसकी फीस बढ़ने की वज़ए से स्वास्ते सुजदाई हर एक के लिए महेंगी हो जाती है अब इससे गरीब लोगों को सबसे ज़्यादा नुक्सान पहुंचता है इसलिए गरीब लोगों का स्वास्तिय अमिर लोगों से ज़्यादा बुरा होता है अब चुंकि डॉक्टर ने अपने फीज बढ़ा दी है इसलिए वकील भी अपने फीज बढ़ा दी है चुंकि वकिलों ने अपनी फीज बढ़ा दी है इसलिए स्कूल के टीचर भी अपनी तनकुआ बढ़ाना चाते है जिसके कारण हमारा टेक्स बढ़ता है और यह सिलसला अनंत काल तक यूँ ही सलता रहता है जल्द ही अमीर और गरीब लोगों के बीच इतना बहनक अंतर हो जाता है कि प्रले आ जाएगा और एक दिन महान सब्वेता दराशाई हो जाएगी महान सब्वेताई तभी दराशाई हुई है जब अमीरों और गरीबों के बीच का फासला बहुत ज़ादा हो गया है अमेरिका भी उसी रास्ते पर चल रहा है और इससे यह सावित होता है कि इतियास अपने आपको दोराता है क्योंकि हम इतियास से कुछ नहीं सीखते हम के उले इतियासिक तारिखें और नाम रखते है उनके सबक को बूल जाते है क्या किमते नहीं बढ़नी चाहिए मैंने पूछा अच्छी तरह से चल रही सरकार और एक सिक्षित समाज में तो नहीं किमते दरसल कम होनी चाहिए जहिर है कि ऐसा कैवल से दान्द में ही हो सकता है किमते अग्यान से पैदा हुई लालस और्डर के कारण बढ़ती है अगर स्कूल में दन के बारे में सिखाया जाता लोगों के पास ज़्यादा पैसा होता और बाजार की किमते भी कम होती परंतु स्कूलों में सिर्फ पैसे के लिए काम करना चिकाया जाता है पैसे की ताकत का इस्तेमाल नहीं चिकाया जाता परंतु हमारे यहां बिजनस स्कूल भी है माइक ने पूछा क्या आप मुझे अपनी मास्टर डिगरी के लिए बिजनेस स्कूल जाने के लिए प्रेट नहीं कर रहे हैं हाँ हम यह टेटी नहीं कहा परंद तो अक्सर ऐसा होता है कि बिजनेस स्कूले से करमचारियों को परशिक्षित करते हैं जो परिस्कृत बिजनेस संबाल ले वे सिर्फ संख्या को देखते हैं लोगों को निकालते हैं और बिजनेस का गला गोरते हैं मैं जानता हूँ क्योंकि मैं बिजनेस से काम लेता हूँ वे सिर्फ इतना ही सोचते हैं कि लागत कैसे कम की जाए और किमत कैसे बढ़ाई जाए इससे बहुत से समझाएं पैदा हो जाती है बीन काउंटर्स भी मैतवगून है मैं सोचता हूँ कि ज्यादा लोगों को इस बारे में जानना चाहिए परन तो यह भी पूरी तस्विर नहीं बताती अमेरी डैड़ी ने गुस्षे से कह तो फिर क्या कोई इसका हल है माइक ने कहा हाँ अमेरी डैड़ी ने कहा सोचने के लिए अपनी बाउनाओं का इस्तेमाल करना सिखो अपनी बहुनाओं के बहुँ में आकर मत सोचो जब तुम लोग मुफ्त में काम करने के लिए तैयार हो गई थे तो तुमने अपनी बहुनाओं को कबू में रखना सीख लिया था तब ही मैं समझ गया था कि तुम से उम्मिद की जा सकती है जब मैंने तुमें ज़्यादा तनक्वा खलालस दिया तब तुमने एक बार फिर बहुनाओं के बात नहीं मानी तुम ताक्तवर बहुनाओं के बावजूद सोचना सीख रही हो यह पहला कदम है यह कदम इतना मैत्वपूर्ण क्यों है? मैंने पुछा यह तुम अपने आप जान पाओगे अगर तुम सीखना ही चाते हो तो मैं तुम लोगों को ब्राइन पैच में ले जाऊँगा यह वह जगह है जिससे लोग बस्ते हैं मैं तुमें उस जगह पर ले जाऊँगा जहां जाने से ज़्यातर लोगों को डर लगता है अगर तुम मेरे साथ जाऊगे तो तुमारे मन से पैसे के लिए काम करने का विचार निकल जाएगा इसके बजाए तुम यह ऐसी कोगे कि पैसे से कैसे काम लिया जाता है और अगर हम आपके साथ जाते हैं मैंने पूछा हाँ हमेर डेड़ी ने कहा डर और लालच ही ब्राइर पैच है अपने डर से पीछा चुडा कर अपने लालच का सामना करके अपने कमजोजियों और जरूरतों को पहचान कर ही हम बाहर निकलने के रास्ते तक पहुंचते हैं और बाहर निकलने का रास्ता हमारे दिमाग से ओकर गुजरता है यही विचारों को चुनने से माइक ने अस्षरे से कितो कर पूछा हाँ इस विचार को चुन कर कि हम क्या सोचेंगे बजाए इसके कि हम अपने बहुनाओक में बैहकर लगातार परतिकिरिया करते रहें सुबह उठने और काम पर जाने से यह आपकी समस्या नहीं सुलच जाते क्योंकि बिल चुकाने के लिए परियाप्त पैसा नय होने के डर आपको सताता रहेगा सोचने से आपको एक खुद से सवाल पूचने का समय मिलता है इस तरह का सवाल क्या इस समस्या का सबसे बड़ी असमादान इस पर और ज़्यादा मेहनत करना है ज्यादातर लोग इतनी बूरी तरह गवराई होते हैं कि वे खुद अपने आपको असली बात नहीं बताते हैं कि डर हावी हो रहा है और नतिजा यह निकलता है कि वे सोच ही नहीं पाते और इसकी बजाए दरवाजे से बाहर दोड़ लगा देते हैं टारवे भी हावी हो जाती है अपने विचार चुनने से मेरा यही मतलब था पर हम एशा किस तरह करें है मैं पूछा यही तो मैं तुम एसे काना चाहता हूं मैं तुम एह सिकhआओ तुम भरे पास चुनने के लिए विचारों के विकल्प होने चाहिए ताकि तुम हड़ बड़ी में काम करने से बत सको, जैसे अपनी सुबह की काफी पीकर दर्वाजे से बाहर दोड लगाने की आदत से, मैंने तुमसे पहले कहा था, उसे याद रखो, नोकरी दिर्ग कालिन समश्या कालिन समादान है, ज्यादातर लोगों के दिमाग में सिर्फ एक समश्या होती है, और यह थोड़े समय और अज्यान उनकी जिन्दगी चलाते हैं, तो वे वही करते हैं जो उनके माता पिता ने किया था, सुबह उठो और पैसे के लिए काम करो, वे इतना समय भी नहीं निकाल पाते कि यह सोच सकें, क्या कोई दूसरा तरीका है, इस वक्त वे दिल से सोचते हैं, धिमाग से नह करता है, या अमीर लोग सोचक होते हैं, या मैं दूसरी नोगरी डून लोगा, मेरी तनक्वा बढ़नी चाहिए, आप इस तरह मेरा सोचन नहीं कर सकते, या मैं इस नोगरी को इसलिए पसंद करता हूं, क्योंकि यह सुरक्षित है, इसके बजाए हमें यह कहना चाहिए, क् मुझे मानना ही पड़ेगा, कि मेरे लिए यह सबक एक महान सबक साबित हुआ, यह जानना कि कब कोई आदमी दिल से बोल रहा है, और कब दिमाग से, किस के सब्दों में भावना ही चुपी हुई है, और किस के सब्दों में विचार, यह एक ऐसा सबक था, जो जिन्दगी मेरे काम आया, खास तोर पर तब जब मैं अपने दिल से यानि अपनी भावनाओं से बोल रहा था, नैकि अपने विचारों या दिमाग से, जब हम स्टोर की तरफ मुड़े, तो अमीर डेड़े ने यह कहा, कि अमीर लोग हकिकत में पैसा बनाते हैं, वे इसके लिए काम न पैसा करना गयर कानूनी था, सरकार और बैंकों के लिए इसका करना कानूनी था, परंतो हमारे लिए नहीं था, उन्होंने यह भी बताया, कि पैसा कानूनी और गयर कानूनी दोनों इंटरीके से कमाया जा सकता है, अमीर डेट ने बाद में हमें यह समझाया कि अमीर लोग जानते हैं कि धन एक ब्रहम है जो हकीकत में गड़े के सामने लिटकी गाजर की तरह होता है धन के ब्रहम के कारण जो डर और लालच पैदा होता है उसकी वज़े से ही अर्बों खर्बों लोग यह सोचते रहते हैं कि धन असली चीज है धन दर असल एक मया जाल है जनता के अग्यान और वरोशे के ब्रहम की वज़े से ही तास के पत्तों का यह महल खड़ा रह पाता है सच कहा जाए तो गदे की गाजर धन से ज़्यादा किमती है उन्होंने कहा उन्होंने अमेरिका के गोल्ड स्टंडर्ड के बारे में भी बात की और यह बताया कि हर डालर का नोट असल में चांदी का परमान पत्त्र है उन्हें इस अभवा से चिंता हो रही थी कि किसी दिन हम लोग गोल्ड स्टंडर्ड को छोड़ देंगे और हमारे डालर चांदी के परमान पत्तर नहीं रहेंगे जब ऐसा होगा बच्चो तो कया मता जाएगी गरीप मद्य उमर्गे और ना समझ लोगों के जिन्दगी सिर्फ इसलिए बरबाद हो जाएगी क्योंकि वे यह बरोसा करते रहते हैं कि धनी असली चीज है और वे जिस कमपनी के लिए काम करते हैं वे कमपनी या सरकार उनका ध्यान रखेगी उनकी बातें उस दिन हमारी समझ में नहीं आ रही थी परन्तु सालों बात जाकर मुझे यह समझ में आया कि यह बड़े पते की बात थी जब वे अपने पिक अप ट्रक में चड़े तो उन्होंने कहा काम चालू रखो बच्चो पर जितने जल्दी तुम तनक्वा की जरूरत को भूल जाओगे तुम्हारी आगे की जिंदगी उतनी आसान होती जाएगी अपने दिमाग का इस्तेमाल करो मुफ्त में काम करो और जल्दी तुम्हारा दिमाग तुमें पैसे कमाने के दूसरे तरिके बता देगा उन तरिकों से तुम इस नोक्री से ज़्यादा पैसा कमालोगे तुम ऐसी चीजें देख पाओगे जो दूसरे लोग कभी नहीं देख पाते मुखे उनकी नाक के नीचे होते हैं फिर भी ज़्यादा तर लोग इन मुखों को कभी नहीं देख पाते इसका कारणी यह है कि वे पैसे और सुरक्षा भूटते रहते हैं इसलिए उन्हें यहीं मिलते हैं जिस वक्त तुम एक मुखा बापने में काम्याब हो जाओगे उसके बाद तुम जिन्दगी वर्मों का बाप सकते हो जिस वक्त तुम एसा कर लोगे मैं तुम लोगों को कुछ और बातें सिखाऊंगा इस बात को ध्यान से समझ लो ताकि तुम जिन्दगी के सबसे वड़े जाल से बच सको वह है टार बेबी तुमें कभी हमने अगला हफता स्कूल में सोचते हुए और इसी बारे में बातें करते हुए बिताया दोस हफता तक हम लोग सोचते रहे बातें करते रहे और मुफ्त में काम करते रहे दूसरे सनिवार के आखिर में मैं मिसेज मार्टिन से दुबरा गुडबाई कर रहा था और कामिक बुक स्टंडर को लल्चाई नजर से देख रहा था हर शनिवार तीस सेंड ने मिलने से सबसे दुखत बात यह थी कि मेरे पास कामिक्स पढ़ने कामिक्स प्रिदने के लिए बिल्कुल इस पैसे नहीं रहते थे अचानक जब मिसेज मार्टिन मुझे और माई को गुडबाई कह रही थी मैंने उन्हें एक ऐसा काम करते वे देखा जो इससे पहले कभी नहीं देखा था मेरा मतलब है मैंने इसके पहले उन्हें इसा करते तो देखा था पर उस तरफ ध्यान नहीं दिया था मिसेज मार्टिन ने कमिस के पहले पेस को आदेज ने काटा और उसे संभाल कर अपने पास रख लिया भाकी की पुष्ट को उन्होंने एक बड़े से बुरे कार्डबोर्ड के बाक्स में डाल दिया जब मैंने उनसे पूछा कि वे इस कामिक्स का क्या करती है तो उन्होंने कहा मैं उन्हें फैंक देती हूँ जब वह नई कामिक्स लाता है तो मैं उपर के यादे कवर को क्रेडिट के लिए कामिक्स भुख डिस्ट्यूपिटर को दे देती हूँ वह एक गंटे में आने वाला है माईक और मैंने एक गंटे तक इनतजार किया जल्दी ही यह वादा करें, कि आप उसे दुबारा नहीं बेचेंगे, हमारी पार्टनर्शिप एक बार फिर कायम हो गई, माइक की मम्मी ने बेस्मेंट में हमें एक खाली कमरा दे दिया, जो उनके किसी काम का नहीं था, हमने इसकी सफाई करके, उसमें सैंकडो कामिक्स जमा कर ली, जल हम हर बच्चे से 10 सेंट लेते थे, स्कूल खतम होने के बाद, हर दोपैर रही से साड़े चार तक लाइवरेरी खुलती थी, पड़ोस के बहुत से बच्चे इसके गरहाग बन गई थे, और वे जितने कामिक्स पढ़ना चाहते थे, दो गंटे में पढ़ सकते थे, यह हैं उनके लिए बहुत बढ़िया सोदा था, क्योंकि एक कामिक्स की गिमत 10 सेंट होती थी, और दो गंटे में वे 5 या 6 कामिक्स पढ़ लेते थे, माईक की बहन लोटेज में बच्चों भी तलासी लेती थी, और यह देख लेती थी कि वे अपने कपड़ों में कामिक्स चुप इनो डालर का ओसत लाब हुआ, हमने उसके बहन को हर अपते एक डालर का बहुतान किया, और उसे मुफ्त में कामिक्स पढ़ने का फाइदा भी दिया, हालांकि वे कामिक्स कभी कभारी पढ़ती थी, जोगि वे हमें सापनी पढ़ाही में लगी रहती थी, माईक और मैं थे, हमने इसके एक साखा कोलने के भी कोशिस की, परन्तु हमें माईक की बहन की तरह में अन्ती और ब्रोसे मन लाइबरेरियन नहीं मिला, बहुत कम उमर में ही हमने यह जान लिया था कि अच्छे स्टाफ को खोजना कितना मुश्किल होता है, लाइबरेरी खुलने के तीन म बार बंद कर दें, तो इस तरह हमारा कामिक्स का दंदा बंद हो गया, और हमने कन्वेनियन स्टोर पर हर से निवर काम करना भी बंद कर दिया, फिर भी अमीर डेड़ी रोमांचित थी, क्योंकि उनके पास ऐसी बहुत सी नई बातें थी, जो भी हमें सिखाना चाते थे, व इसलिए हमें मजबूरन अपनी कलपना शक्ति पर जोड़ डालना पड़ा, ताकि हम पैसा कमाने का कोई दूसरा तरीका ढूंड सके, कामिक्स लाइबरेरी हमारा अपना वेवसाई था, हमारा धन हमारे काभू में था, और हम किसी मालिक के मौताज नहीं थे, इसमें सबसे अच्छे बात यह थी, कि हमारे वेवसाई से हमें तब भी पैसा मिलता था, जब हम वास्वें मुझूद नहीं होते थे, उस समय हम पैसे के लिए काम नहीं करते थे, बलकि हमारा पैसा हमारे लिए काम करता था, ज्यादा तनक्वा देने की बजाए, अमीर डैडी ने हमें इतने बढ़िया नसीर दे दी थी, धन्यवाद, अध्याए तीन, जो है, पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए, रिच डैड, पूर डैड, अध्याए तीन, पैसे की समझ क्यों सिखाई जानी चाहिए, 1990 में मेरे सबसे अच्छे दोस्त माईक ने, अपने डैडी का लंबा चोड़ा कारोबार संबाल लिया है, और उसे अपने डैडी से ज़्यादा काम्याभी मिल रही है, हम एक दूसरे से साल में, एक दो बार गोल्प कोर्स पर मिलते हैं, वह है और उसकी पतनी इतने ज़्या रहा है, जिस तरह से उसके डैडी ने हमें सिखाया था, 1994 में मैं 47 साल की उमर में रिटायर हो गया, और मेरी पतनी किम उस वक्त 37 साल की थी, रिटायर्मेंट का यह मतलब नहीं है, कि हम काम नहीं करते, या आगे काम नहीं करेंगी, इसका मतलब यह है, कि जब तक कोई चमतक रिटार ही नहीं हो जाई, तब तक हम काम करने या नहीं करने के लिए आजाद हैं, इसका कारणी यह है, कि हमारी दोलत अपने आप बढ़ती रहती है, मुद्रा स्पिति की तर से कहीं ज्यादा तेज रिटार से, मुझे लगता है कि आजादी इसी को कहते हैं, हमारी दोलत इतनी ज़्यादा है कि यह अपने आप बढ़ सकती है, यह पेड लगाने की तरह है, आप सालों तक इसे पानी देते हैं और एक दिन इसे आपकी जुरूर नहीं रह जाती है, इसके जड़े जमीन में काफी गहराई तक पहुंच जाती है, इसके बाद पेड आपके सुक के लि कि उन्हें क्या करना चाहिए, शुरुवात कहां और कैसे की जाई, आपकी नजर में कौन सी फुस्तक बढ़िया रहेगी, हम अपने बच्चों को यह सब कैसे सिखाई है, काम्याभी का रहषय क्या है, मैं किस तरह करोडों रुपे कमा सकता हूँ, एसे वक्त मुझे हमेशा एक लेक की यादाती है, जो यहां दिया जा रहा है, सबसे अमीर बिजनसमें, 1923 में हमारे सबसे महान नेता और सबसे अमीर बिजनसमें, शिकागो में, एजवाटर बीच पर इकटे हुए, ये लोग बहुत मशूर थे, चार्ल स्वाब, सबसे बड़ी स्टील कंपनी के मु सबसे बड़ी गैस कंपनी के मुख्या, आईवर क्रूजर, दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक इंटरनेशनल मैच कंपनी के अध्यक्स, लियान फ्रेजियर, बैंकोप इंटरनेशनल सेटलमेंट के अध्यक्स थे, रिचर्ड वाइटनी, न्यूव यार्क स्ट काडिंग के केविनेट के मंतरी थे, 25 साल बाद इन में से 9 लोगों का अंत इस्तरह हुआ, स्वाब 5 साल तक कर्जे में डूबे रहने के बाद गरीबी में मरे, इन्सुल की मोत विदेश में दिवालियपन की हालत में हुई, क्रूजर और काटन भी गरीबी में मरे, हापसन पागल हो गए, वाइटनी और अलबर्ट फॉल उस समय जेल से रिया हुए थे, फ्रीजियर और लिवरमोर आतमत्या कर चुके थे, शायद कोई भी ठीक से यह नहीं बता सकता, कि इन लोगों के साथ ऐसा क्यों हुआ, यह 1923 की बात है, हम इतना अंदाजा तो लगा सकते हैं कि यह 1939 के मार्केट क्रेश आर्थिक मंदी के ठीक पहले हुआ था, मंदी का इन लोगों पर निश्चित रुप से बहुत ज़्यादा असर हुआ होगा, देखने वाली बात यह है, आज हम इन लोगों से ज़्यादा मुश्किल समय में जी रहे हैं, परिवर्तन ज़्यादा तेजी से हो रहे हैं, और पूरी दुनिया में हो रहे हैं, मुझे लगता है कि आने वाले 25 सालों में बहुत से एसे उतार चड़ावा आएंगे, जो इन लोगों द्वारा जेले गए उतार चड़ाओं की तरह ही होंगे, मुझे यह चिंता है कि बहुत से लोग सिर्फ पैसे पर अपना ध्यान लगाई बैठे हैं, और अपनी सबसे बड़ी दोलत पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, जिसका नाम है सिक्षा, अगर लोग लचेले होने, दिमाग पुला रखने और सीखने के लिए तयार रही, तो इन परिवर्तनों के बावजूद वे बहुत अमीर बन सकत हैं, अगर लोग यह सोचेंगे कि पैसा ही उनकी समझ्याओं को सुलजा सकता है, तो ऐसे लोगों के लिए आगे आने वाला समय बहुत परेशानी बरहा होगा, बुद्धी से समझ्याओं सुलजती हैं और पैसा आता है, अगर आपके पास पैसे की समझ नहीं है, तो पैसा अचाए आ भी जाई, पर ज्यादा देर तक नहीं दिखता, ज्यादा तर लोग जिन्दगी भर यह नहीं समझ भाते कि असल बात यह नहीं है, कि आप कितना पैसा कमा पाते हैं, बल्कि यह है कि आप कितना पैसा रख पाते हैं, हमने लाटरी जीतने वाले उन गरीब लोगो कहानिये सुनी जो अचानाक अमीर बन जाते हैं पर कुछ समय बाद वें फिर से गरीब हो जाते हैं यह लोग लाकों करोडों जित्ते हैं फिर भी बे लोटकर अ ही आ जाते हैं जहां से उन्होंने शुरू किया था आपने उन्हें गशाइक एतलेक्टों की कानिया भी पढ़ी होंगी जो 24 साल की उमर में हर साल करोणों डालर कमाते हैं और 34 साल की उमर में उन्हें पुल के नीचे सोना पड़ता है आज ही के एगवार में एक युवा बास्केट बाल खिलाडी की खबर चपी है जो एक साल पहले करोणों का मालिक था आज वह यह करता फिर रहा है कि उसके दोस्तों वकीलों और अकाउंटेड ने उसके पैसे हडप लिए और इसी वज़ए से आज उसे बहुत कम मजदूरी पर कार्द होने का काम करना पड़ रहा है वह सिर्फ 29 साल का है उसे कार्द होने के काम से भी निकाल दिया गया है इसकी वज़ए यह थी कि उसने कार साप करते समय अपनी चैंपियंशिप रिंग उतारने से मना कर दिया और इसलिए उसकी खबर अखबार में छप गई वह अपने निकाले जाने का विरोध कर रहा था और कहता है कि यह बहुत बाव है अंगुठी ही तो उसकी महान जिन्दकी की क्लोती नि बचेगा और वह मर जाएगा कि 1997 में मैं यह से बहुत से लोगों को जानता हूं जो नए ने करोड़कुती बन रहे हैं एक बार फिर यह 1920 के उच्छाल वालिदसक की यादिल आता है हालांकि मैं खुश हूं कि इतने ज्यादा लोग अमीर बनते जा रही है परंतु मैं उन्ह दावने देना चाहता हूं लंबे समय में यह मैत्वपूर्ण नहीं है कि आपने कितना पैसा कमाया बलकि मैत्वपूर्ण यह है कि आपने कितना पैसा रखा और आपने कितने पीडियों तक उस पैसे को सहे जा तो जब लोग मुझे पूछते हैं हम किस तरह शुरू करें य बच्पन में कहा था अगर तुम अमीर बनना चाहते हो तो तुम्हारे पास पैसे की समझ होना चाहिए। जब भी मैं अमीर डेड़ी से मिलता था यह विचार मेरे दिमाग में हर बाट ठोका जाता था। तो सबसे पहले आपको एक गहरा खटा कोदना पड़ेगा और एक मजबूत नियू डालने पड़ेगी। अगर आप किसी उपनगर में एक घर बनाने जा रहे हैं तो आपको सिर्फ 6 इंच का कंक्रीट का स्लेब डालना होगा। करता है। दूल की फर्स आज भी लोग प्रिया है। इसलिए स्कूल से निकलने वाले बच्चों की कोई आर्थिक नीम ही नहीं है। एक दिन जब उन्हें नेंद नहीं आती और वे कर्ज में डूब जाते हैं तो वे अमेरिकी सपनों को देखते हैं और यहें फैसला करते हैं कि पैसे की जो समश्या उनके सामने खड़ी है उसे अमीर होकरी सुलजाया जा सकता है। इमारत बनना शुरू हो जाती है यह तेजी से उपर उठती है और जल्दी एमपाईर स्टेट फिल्डिंग के वजए हमारे पास सबर्बिया का लिनिंग टाउर होता है। हमारी रातों की नीदे एक बार फिर उड़ जाती है। माईक और मेरे लिए दोनों ही विकल्ब संभव थे। क्योंकि हमारी आर्थी गिनिव मजबूत थी और पैसे की समझ हमें बच्पन से सिखाई गई थी। देखा जाए तो अकाउंटिंग शायद दुनिया का सबसे बोरिंग विशे है। यह बहुत उलजन बरा विशे भी है। परन्तु अगर आप लंबे समय तक अमीर बने रहना चाते हैं तो यह सबसे मेत्पूर्ण विशे भी है। सवाल यह है कि आप इस बोरिंग और उलजन बरे विशे को अपने बच्चों को किस तरह सिखा सकते हैं। इस सवाल का जवाब है इसे आसान बना कर। पहले इसे तस्वीरों के जरिये सिखाईए। अमीर डैडी ने माईक और मेरे लिए एक मजबूत आर्थिक नियूम डाली थी। चूंकि हम लोग छोटे बच्चे थे। इसलिए उन्होंने हमें सिखाने का एक आसान तरीका इजाद किया था। सालों तक वेके उल्चित्र बनाते रहे और उनके साथ सब्दों का इस्तेमाल करके हमें समझाते रहे जब माईक और मैंने उन आसान डाइग्राम्स की मदद से आर्थिक शब्दावली और पैसे के खेल को समझ लिया तो इसके कई सालों बाद अमीर डैडी ने अंकों को दूरत है वह उससे भी कहीं सुक्षम और जटिल विशलेशन कर सकता है उसके पास 10 अरब डालर का समराज्य है मैं इतना ज्यादा जटिल विशलेशन नहीं करता क्योंकि मेरा समराज्य छोटा है परन्तु हम दोनों की ही निव आसान निव थी आगे आने वाले प्रस्टों म मैं आपके सामने वही आसान से चित्र खिंचूगा जो माइक के डेड़ी ने हमारे लिए खीचे थे हालांकि वे आसान है परन्तु इन चित्रों के सार है उन्होंने दो छोटे बच्चों को ठोस और गैरे निव पर दोलत का महल बनाना सिखाया था नियम एक आपको संपत्ति और दाइतों का अंतर पता होना चाहिए और हमेशा संपत्ति ही खरीदना चाहिए अगर आप अमीर बनना चाहते हैं तो आपको बस इतना ही जानने की जरूरत है यह पहला नियम है यही इकलोता नियम है यह बहुत आसान लगता है परन्तु ज्या पजातर लोग ऐसे की समश्याओं में सिर्व इसलिए उलजे रहते हैं क्योंकि उन्हें यह पता ही नहीं होता कि संपत्ति और दाइतों में क्या फर्क होता है। अमीर लोग संपत्ति कठी करते हैं, गरीब और मद्य उमर गे लोग दाइतों भी कठे करते हैं। और मज़े की बात यह है कि उन लोगों को यह लगता है कि वे संपत्ति कठी कर रहे हैं। अभी उस बारे में चिंता मत करो, अमीर डैडी ने कहा, अभी सिर्फ इस विचार को अपने दिमाग में घुष जाने दो, अगर तुम इसे आसाने से समझ सकते हो, तो तुम्हारे जिंदगी के की योजना होगी, और तुमें जिंदगी पर पैसे की कभी दिक्कत नहीं आए इसलिए इसे अंदेखा कर दिया जाता है, आपका मतलब है कि हमें बस इतना ही जानने की जुरूरत है, कि संपती क्या है, यह जानने के बाद हम उसे आसिल कर लें और अमीर बन जाए, मैंने पूछा, अमीर डैडी ने हामी बरी, हाँ, यह इतना ही आसान है, अगर यह इतना असान है, तो फिर हर आदमी अमीर क्यों नहीं बन जाता, मैंने पूछा, अमीर डैडी मुस्कुराई, क्योंकि लोग संपत्ती और दाइतों में फर्क नहीं कर पाते, मुझे याद है मैंने पूछा था, व्यसक लोग इतने मुर्ग कैसे हो सकते हैं, अगर यह इतना असान ह और इतना मैतोपूर्ण है, तो हर कोई इसे जानना या खोजना क्यों नहीं चाता, संपत्ती और दाइतों क्या होते हैं, यह समझाने में अमीर डैडी को बस कुछ ही मिनिट लगी, बड़े लोगों को यह नियम समझाने में बहुत कटनाई होती है, क्योंकि बड़े लोग ज्यादा स्मार्ट होते हैं, मैंने एकसर देखा है, कि ज्यादातर लोग आसान विचारों को नहीं समझ पाते, इसका कारण यह है, कि उनकी सिक्षा अलग तरह से हुई है, उन्हें दूसरे प्रोफेशनल्स ने पढ़ाया है, जैसे बेंकर्स, अकाउंटेंट्स, रियल इस को अकसर एसा लगता है कि आसान परिवासों पर ध्यान देना मुरकता है, अमीर डैडी के आई एसस सिधानत में यकीन करते थे, कीप इट सिंपल, स्टूपिड, मुरक इसे आसान ही रहने दो, इसलिए वेहम दो छोटे बच्चों के सबग को आसान बनाते थे, और इस तरह उन्होंने हमारी पैसे के निव को ज़्यादा मजबूत बना दिया, तो दिक्कत या उलजन किस बात से आती है, या इतनी आसान चीज किस तरह कठिन बन जाती है, कोई ऐसी संपत्ति क्यों खरीटता है, जो असल में दाईतो होती है, इसका जवाब हमें अपने बुनियादी शिक्षा में मिलता है, हम साक्षरता सबत पर ध्यान देते हैं, और पैसे की साक्षरता को अंदेका कर देते हैं, कोई वस्तु संपत्ति है या दाईतो, यह कैसे पता चलेगा, अगर आप सचमुच संकट में फसना चाहें, तो इन सब्दों को डिक्सेंटरी में देख लें, मैं जानता हूँ, कि वहाँ दियोई परिवासाएं किसी अकाउंटेंट को अच्छी लगती होंगी, परंतु दिक्कत यह हैं, कि आम आदमी उन्हें पूरी तरह से समझ नहीं पाता, फिर भी हम व्यसक लोग यह मानने में अपनी तोहिन समझते हैं, कि कोई चीज हमें समझ म नहीं आ रही है, छोटे बच्चों को समझाते समय, अमीर डैडी ने एक बार कहा था, संपत्ति को सब्द से नहीं, अंकों से पढ़ा जाता है, और अगर आप अंकों को नहीं पढ़ सकते, तो आपको संपत्ति और जमीन में खुदे गड़े में कोई फर्क मैसूस नहीं होते, मैं तुपोन वह बात होती है, जो सब्दों के जरीए बताई जाती है, कई लोग पढ़ते हैं, परन्तु ज़्यादा समझ नहीं पाते ही, यह रीडिंग कॉम्प्रियेंशन या पढ़े हुए को समझने की काबलियत होती है, और इस क्षेतर में हम सब की अलग अलग का किस तरह प्रोग्राम किया जाता है, मैं शुकरवार की शाम को आने वाले अपने फेवरेट शो को रिकार्ड करना चाता था, पर उस निर्देश पुस्तिका को पढ़ते पढ़ते मैं पागल हो गया, मुझे दुनिया में कोई भी काम इतना मुश्किल नहीं लग रहा था, परन्तु उन्हें समझने में मुझे एफ मिल रहा था, और यही ज़्यदातर लोगों के साथ पैसे के मामले में होता है, अगर आप अमीर बनना चाते हैं, तो आपको अंकों को पढ़ना और उन्हें समझना आना चाहिए, मैंने अपने अमीर डैडी से यह बात हजारों बार सुनिये, और मैंने यह भी सुना है, अमीर लोग संपत्ती कठी करते हैं, जबकि गरीब और मद्यमवरगिये लोग दाइतों भी कठी करते हैं, यहां पर यह बताया जा रहा है, संपत्ती और दाइतों में क्या फरक होता है, ज्यादातर अकाउंटेंड और फाइनेंशियल परिवासाओं पर आपस में सैमक नहीं होते हैं, परन्तु यह आसान चित्र या रेखा चित्र दो छोटे बच्चों के लिए मजबूत वितिय नेव डालने में काम आएं, बहुत छोटे बच्चों को सिखाने के इसाब से, अमीर डैली ने हर चीज को बहुत आसान बनाई र पिछले प्रस्ट पर दिया हुआ बोक्स, एक इंकम स्टेटमेंट है, जिसे एक सरलाव और रहानी का स्टेटमेंट भी कहा जाता है, यह आमदनी और खर्च बताता है, आने वाला पैसा और जाने वाला पैसा, नीचे का चित्र बैलेंस सीट है, इसे इसलिए यह कहा जाता ह क्योंकि इसमें संपत्ति और दाइतों को एक साथ मिला कर देखा जाता है, यानि उन्हें बैलेंस किया जाता है, कुछ लोग जिनमें पैसे की समझ नहीं होती, इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट के बीच के संबंद को नहीं जानते हैं, यह समझ जानना बहुत बहुत च अगर आपको दूविदा में पढ़ना अच्छा लगता है, तो आप संपत्ति और दाइतों सब्दों का मतलब देख लें, अब इन परिवासाओं का मतलब अकाउंटेंट को तो अच्छी तरह समझ में आ सकता है, परंतु आम आदमी के लिए यह वैसी ही बात हो गई, जैसी परिवासा का मतलब मेंडेरिन जैसी किसी बिदेशी बासा में लिखती आ गया हो, आप परिवासा के लिखियेवे शब्दों को पड़तो सकते हैं, परंत उन्हें अच्छी तरह समझना कठीन है, इसलिए जैसा मैंने पहले कहा था, मेरे अमीर डैडी ने हमेशा दोनों पोटे बच्चों को यह आसान परिवासाइं सिखाई, संपत्ती वह होती है, जो आपकी जेब में पैसा डालती है, अच्छी आसान और रुप्योग में आने वाली परिवासा, यह एक दाइत्तों का कैस्पलो पैटर्न है, अब चुंकि संपत्ती और दाइत्तों को चित्रो जानने में पैसा डालती हैं दाइत्तव वह चीज है जो आपकी जेव से पैसा निकालती है वास्तव में आपको नए जानने से ज़्यादातर लोग जीवन भर पैसे की तंगी से परिशान रहते हैं। पैसों के लिए आदमी इसलिए परिशान होता है। क्योंकि वह नए तो शब्दों को समझ पाता है। नहीं अंकों को। जिन लोगों के सामने पैसे की मुश्कले आ रही है। उन्हें यह समझ लेना चाहिए कि शब्दों या अंकों में इसा कुछ है जिसे वे पट नहीं पा रही है। कोई चीज ठीक से उनके समझ में नहीं आ रही है। अमीर लोग इसलिए अमीर होते हैं क्योंकि इस मामले में वे पैसे की तंगी से परिशान लोगों से ज़्यादा समझदार होते हैं। तो अगर आप अमीर बनना चाते हैं और अपनी दोलत को बनाई रखना चाते हैं तो पैसे की साक्षर्ता और समझदारी मैथोपूर्ण है। शब्दों भी और अंकों में भी। चित्रों में जो तीर लगे हैं वे पैसे के बहाओ याश्वलों को बताते हैं। ध्यानरकी, सिर्व अंकों से पूरी बात समझ में नहीं आती है, और सिर्व सब्दों से भी पूरी बात समझ में नहीं आती है, मैतव तो पूरी कहानी का होता है, किसी वित्य रिपोर्ट में अंकों को पढ़ना प्लाट या कहानी ढूनने की तरह ये, पैसा कहां जा रहा है, इस बात की कहानी, 80 फिजदी परिवारों की पैसे की कहानी, यह होती है कि वे अमीर बनने के लिए कड़ी मेनत करते जाते हैं, इसका कारण यह नहीं है कि वे पैसा नहीं कमाते, असली कारण यह है कि वे जिंदगी भर संपत्ति की जगए, उधारन के तोर पर यह है एक गरीव आदमी या घर पर रहने वाले नोजवान का कैस्पलो पैटर्न है यह है मद्यम वर्गी आदमी का कैस्पलो पैटर्न है यह है एक अमीर आदमी का कैस्पलो पैटर्न है जैसा कि आप देख सकते हैं, ये सभी चित्र बहुत ज़्यादा सरल बना दिये गई हैं हम में से हर एक को जिन्दा रहने के लिए खर्च करना पड़ता है हम सभी को रोटी, कपड़ा और मकान की जरूरत होती है चित्र ये हैं बताते हैं कि गरीब, मद्यम वर्गिये और अमीर आदमियों की जिन्दगियों में पैसा किस तरह आता जाता है कैस्पलो पूरी कहाने बता देता है, इस कहाने में ये हैं बताया जाता है कि वह आदमी अपने पैसे का किस तरह इस्तेमाल करता है एक बार पैसा हाथ में आ जाने के बाद वह है उस पैसे का क्या करता है मैंने अपनी कहानी अमेरिका के सबसे अमीर वेक्तियों से इसलिए शुरू की ताकि मैं यह बता सकूं कि इतने सारे लोगों की सोच में कहां गलती होती है गलती यह होती है कि वे यह मानते हैं कि पैसे से सारी समझे सुलज जाती है इसलिए जब लोग मुझे फटा फटा मेर बनने के नुक से पूछते हैं तो मैं काप जाता हूँ या यह है कि उन्हें कहां से शुरू करना चाहिए मैं एकसर सुनता हूँ मैं करज में हूँ इसलिए मुझे और ज़्यादा पैसा कमाना चाहिए परंदु यह देखने में आया है कि ज़्यादा पैसे समझ्चाएं नहीं सुलजती है सच कहा जाए तो इससे समझ्चाएं और अधिक बढ़ सकती है पैसा हमारी इंसानी कमजोरियों को अकसर ज़्यादा उबार देता है पैसा अकसर हमारे ऐसे पहलू पर रोशनी डालता है जिसके बारे में हम अंजान रहते हैं इसलिए अगर किसी आदमी को अचानक बहुत सी दोलत मिल जाए जैसे पैत्रक समपत्ती, तनखवा में भारी बड़ोतरी या उसके लाटरी लग याई तो पैसा मिलने के कुछ समय बाद ही वह अपने पूराने हाल में पहुन जाता है और कई बार तो उससे भी बुरे हाल में पैसा आपके दिमाग में चल रहे कैस पलो पैटर्न को उजागर करता है अगर यह पैटर्न ऐसा है कि अपनी पूरी कमाई खर्च करना है तो इस बात की बहुत संभावना है कि आपकी आमदनी पढ़ेगी तो आपका खर्च अपने आप बढ़ जाएगा इसलिए यह कावद सही है मूरक और उसके पैसे से शांदा दावते होती है मैंने यह कई बार कहा है कि हम स्कूल इसलिए जाते हैं ताकि हम सेक्षनिक और व्यवसाइक कावलियत हासिल कर सकें निश्चित रूप से यह दोनों ही मैं तकूर्ण है हमारी व्यवसाई काविलियत के कारण ही हम पैसा बनाना सीखते हैं 1960 के दसक में जब मैं हाई स्कूल में था यह माना जाता था कि अगर कोई पढ़ने लिखने में अच्छा है तो वह होना और विद्यार्थी आगे जाकर डोक्टर बनेगा अक्सर उस बच्चे से यह नहीं पूछा जाता था कि क्या वह डोक्टर बनना चाहेगा यह मान लिया जाता था इसका कारण यह है था कि इस दंते में सबसे ज़्यदा पैसा नज़राता था आज डोक्टरों के सामने पैसे के बहुत बड़े संकट हैं जो बगवान नहें करे किसी और के सामने हो बीमा कंपनिया इस वियवसाय पर काबू किये है सरकार भी दखल दे रही है और अदालतों में मुआउजे के केस दाइर हो रही है इत्यादी आज बच्चे बासकेट वाल स्टार बनना चाहते हैं टाइगर बूर्स की तरह गोलफर बनना चाहते हैं कम्प्यूटर विशेजर के बनना चाहते हैं मूवी स्टार रोक स्टार ब्यूटी क्वीन या वाल स्ट्रीट पर ट्रेडर बनना चाहते हैं इसलिए क्योंकि अब दोलत शोरत और इजद इन्हीं जगव में हैं इस कारण स्कूल में बच्चों को अच्छा पढ़ने के लिए प्रेडित करना मुश्किल हो गया है वे जानते हैं कि वेवसाइक सफलता का सेक्षने की सफलता के साथ कोई सीधा समझ नहीं है जैसा कभी हुआ करता था चूंकि विद्यार्थियों में स्कूल सोड़ते समय पैसे की कोई समझ नहीं होती है इसलिए करोडों पढ़े लिखे लोग अपने कारूबार में तो सफल हो जाते हैं परंतु बाद में वे पैसे की तंगी से जूझते रहते हैं वे और जदा मेंनत करते हैं परंतु अपने समझ्याओं से जीत नहीं पाते उनकी सिक्षा में कमी यह नहीं है कि उन्हें पैसा कमाना नहीं सिखाया गया है बलकि यह है कि उन्हें पैसा खर्च करने का तरीका नहीं सिखाया गया है पैसा बनाने के बाद उसका किस तरह इस्तेमाल किया जाए और उसे किस तरह समभाला जाए इसे पैसे की समझ कहते हैं पैसा एक बार कमाने के बाद उसका क्या किया जाए इसे अपने पास कितने लंबे समय तक रोका जाए और अपने पैसे से कड़ी मेहनत कैसे करवाई जाए ज्यादा तर लोग यह नहीं बता पाते कि उनकी पैसे की तंगी का कारण क्या है एसा इसलिए होता है क्योंकि उनमें कैस्पलो की समझ नहीं होती कोई आदमी बहुत पड़ा लिका हो सकता है अपने कारोबार में सफल हो सकता है परंतु हो सकता है कि उसमें पैसे की बिल्कुल भी समझ नहीं हो एसे लोग अक्सर जरूरत से ज़्यादा कड़ी मेहनत करते हैं क्योंकि उन्होंने कड़ी मेहनत करना तो सिखा है परन्तु पैसे से अपने लिए कड़ी मेंदन्द करवाना नहीं सिखा यह कहानी बताती है कि पैसे का सुख बरा सपना किस तरह दुख बरे सपने में बदल जाता है कड़ी मेंदन्द करने वाले लोगों की फिल्मी कहानी एक गिसे पिटे धर्रे पर चलती है हाली में शादी शुदा, खुश, बहुत पड़े लिखे पती बदनी साथ-साथ किराई के मकान में रहने लगते हैं जल्दी उन्हें यह लगने लगता है कि वे पैसा बचा रहे हैं, क्योंकि दो लोगों के साथ-साथ रहने का खरच भी लगबग उतना ही होता है जितना की अकेले आत्मी का समझ्षा यह है कि जिस अपार्टमेंट में वे रहते हैं वे है छोटा है वे अपने सपनों का खर करीदने के लिए पैसा बचाने लगते हैं ताकि वे बच्चे पैदा कर सके अब उनके पास दो तनक्वाई होती है और वे अपने करियर पर ज्यादा द्यान देने लगते हैं उनकी आमदनी बढ़ने लगती है जैसे जैसे उनकी आमदनी बढ़ने लगती है उनके खर्च भी वैसे ही बढ़ने लगते है ज्यादातर लोगों के लिए पहले नंबर का खर्च होता है टेक्स कई लोग सोचते हैं income tax परन्तु ज्यादातर लोगों के लिए सबसे बड़ा tax होता है social security tax करमचारी को एक सा लगता है कि social security tax Medicare tax को मिलाकर कुल tax लगवक 7.5 फिस्दी के करीब होता है परन्तु हकीकत में यह 15 फिस्दी होता है क्योंकि आपके boss को भी social security की उतनी रकम मिलानी पड़ती है मुद्दे की बात यह है कि यह वह पैसा है जो आपका boss आपको नहीं दे सकता इससे भी बड़ी बात यह है कि आपको अपने वेतन में से कटे social security tax की रकम पर income tax भी देना होता है और यह है एसी आमदनी होती है जो आपके हाथ में नहीं आई है बलकि सीध ही social security में चली गई फिर दाइतों बढ़ने लगते हैं इसे समझाने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि हम वापस युवापती बतने की कहानी के तरफ चलें उनकी आमदनी बढ़ने के कारण वे फैसला करते हैं कि अब वे किराय के मकान में नहीं रहेंगे बलकि अपने सपनों का घर करीदेंगे जब वे अपने घर में पहुंच जाते हैं तो उन पर एक नई टेक्स का बोज आ जाता है जिसे property tax कहते हैं फिर वो लोग नई कार करीदते हैं नया फर्निचर और नया सामान खरीदते हैं ताकि उनका घर आलिशान लगे। अचानक वे अपने सपने से जागते हैं और देखते हैं कि उनके दाइत्तों का कालम बढ़ गया है। वे करजे में हैं और उन्हें बहुत से मार्ट गेज गरिन और क्रेडिट कार रिन चुकाने हैं। अब वे चुहा दोड में फस चुके हैं एक बच्चा भी पैदा हो जाता है। वे और कड़ी मेहनत करते हैं पर किरिया फिर दो रही जाती है। ज्यादा पैस आता है। उस पर ज्यादा टेक्स लगता है जिसे ब्रेकेट क्रीप्स भी कहा जाता है। तभी उनके पास डाक में एक और क्रेडिट कार आजाता है। वे इसका इस्तेमाल करते हैं। वह खत्म हो जाता है। तभी एक लोन कंपनी का आदमी आ करूनें बताता है। कि उनकी सबसे बड़ी संपत्ती उनके घर की कीमत बढ़ गई। कंपनी उने एक बिल कंसालीडेशन लोन देने का आफर देती है। क्योंकि उनकी क्रेडिट बहुत अच्छी है, कंपनियों उन्हें यह भी बताती है, कि समझदारी इसे में होगी, कि वे अपने उन्ची ब्याजदर पर लिए गए, कंजूमर लोन को उनके क्रेडिट कार्ड से चुका दें, और इसके अलावा, उनके घर पर लगने वाले ब्य अब उन्होंने अपने उब उगतारेन को होम मौट केज में बदल दिया है, उनका बुगतान भी कम हो जाता है, क्योंकि उन्हें अपने कर्ज को 30 साल की आसान किस्तों में चुकाना होता है, समझ चासे निपनने का यही स्मार्ट तरीका है, उनके पड़ोसी आते हैं, और उ सिर्फ देखने जा रहा हूं, परन्तु अगर कोई चीज जम जाई, तो उसे खरीदने की उम्मीद में भी अपने क्रेडिट काड को ले जाना नहीं बूलते हैं, मैं एक युवा दमपती से हर समय ठकराता हूं, उनके नाम बदलते रहते हैं, परन्तु उनके पैसे की तंग और ज्यादा कमाने के लिए मजबूर कर दिया है, पर इतना भी नहीं जानते कि दरसल समच्चा पैसा कमाने की नहीं, पैसा सही तरीके से खर्च करने की है, और यही पैसे की तंगी का कारण है, यह समच्चा इसलिए पैसे की समझ नहीं होती, यह समच्चा इसलिए भी और बेयानक हो जाती है क्योंकि बेसंपत्ति और दाइतों में फर्क को नहीं समझवाते मेरा मानना है कि ज़्यादा पैसे से शाइद ही कभी किसी की पैसे की समझें सूझती हूं समझें समझदारी से सूझती हैं मेरा एक दोस्त बार बार कर्ज में फसे लोगों को यही सला देता अगर आपको लगता है कि आपने अपने आपको किसी कड़े में फसा लिया है तो कड़ा को ना बंद कर दो मेरे डेड़ी बच्पन में हमें बताया करते थे कि जापानी तीन ताक्तों को मानते हैं तलवार की ताकत, रतनों की ताकत और दर्पन की ताकत तलवार हत्यारों की ताकत का प्रतीक थी अमेरिका ने हत्यारों पर खर्बों डोलर खर्च कर दिये और इसी कारण वह आज विश्व में सबसे ताकत वर्देश है रतन पैसे की ताकत का प्रतीक है इस कावत में कुछ तो सचाई है यह स्वर्णिम नियम याद रखो जिसके पास स्वर्ण है वही नियम बनाता है दरपण आतम ग्यान का प्रतीक है जापानी दंद कता के अनुसार यह आतम ग्यान इन तिनों में से सबसे कीमती वस्तु थी गरीब और मद्यम वरगिया लोग अक्सर धन की ताकत से नियंत्रित होते हैं वे सुबह सुबह उठकर कड़ी मेनत करने यानि नोकरी करने चले जाते हैं और खुझ से यह तक नहीं पूछते कि क्या ऐसा करना समझदरी है पैसे की समझने होने के कारण जादातर लोग पैसे की डगावनी ताकत का यह इजाज़त दे देते हैं कि वह उन्हें काबू में कर ले पैसे की ताकत उनके विरोध में इस्तिमाल होती है अगर वे तरपन की ताकत का इस्तिमाल करते तो वे खुझ से यह सवाल पूछते क्या इसमें समझदारी है बहुत बार अपनी अंदरुनी समझदारी पर बरोसा करने के बज़ाए लोग बीड के साथ साथ चलने लगते हैं वे कोई काम इसलिए करते हैं क्योंकि सभी लोग ऐसा करते हैं वे सवाल पूछने के बज़ाए नकल करने लगते हैं अक्सर वे नासमजी के कारण वही दोराते हैं जो उन्हें सिखाया गया है इस तरह के विचार कि आपका घर आपकी सबसे बड़ी पूंजी है आपका घर आपका सबसे बड़ा निवेस है अगर आप ज़्यादा करज लेते हैं तो आपको टेक्स में ज़्यादा छूट मिलेगी सुरक्षित नोकरी खोजो गलतियां मत करो खत्रे मत उठाओ एसा कहा जाता है कि ज़्यादातर लोगों के लिए मोच से भी डरावनी चीज होती है बीड के सामने बोलने का डर मनोव एकैनिक कहते हैं कि ज़्यादातर लोग सारवजनिक मन्स पर बोलने से इसलिए खत्राते हैं क्योंकि उन्हें यह डर होता है कि उनकी बुराई हो भी लोग बाग उनकी हासी उड़ाएंगे वे अकेले रह जाएंगे सबसे कट जाएंगे और बिरादरी से अलग थलग कर दिये जाएंगे सबसे अलग होने का डर या अकेले रह जाने का डर ही वह सबसे बड़ा कारण है जिस वज़े से ज़्यादातर लोग अपनी समश्या हल करने के लिए नई तरीके नहीं ढूनते इसलिए मेरे पड़ेल के डेड़ी काहा करते थे कि जापानी लोग दरपन की ताकत को सबसे ज़्यादा मेहतो देते थे क्योंकि जब इंसान दरपन में खुद को देखता है तब ही उसे सच्चाई का पता चलता है और ज्यादातर लोग खत्रे मत उठाओ इसलिए कहते हैं क्योंकि वे खुद डरे वे होते हैं यह किसी भी चीज के बारे में कहा जा सकता है जैसे खेल में, संबंदों में, करियर में या धन में इसी समाज से कड़ जाने के डर के कारण लोग लिक पर चलते हैं और समाज की स्विकरत मानेताओं या लोग प्रिय प्रवर्तियों के खिलाप नहीं जाते आपका घर एक संपर्ती है बिल कंसोलिडेशन लोन लो और कर्द से बाहर निकल जाओ कड़ी में इनत करो प्रोमोशन का सवाल है एक दिन में वाइस प्रेजिनेट बन जाओंगा पैसे बचाओ जब मेरी तनक्वा बढ़ेगी तो मैं एक बड़ा घर खरीद लूँगा म्यूचिल पंड सुरक्षित है टिकल में एलमो डोल्स अभी स्टोक में नहीं है परन्तु मेरे पास एक डोल रखी है जो दूसरा गराक अब तक लेने नहीं आया है बीड के साथ चलने और पडोशियों के एशो और आम की नकल करने के कारण पैसे की बहुत सी समझाएं पैदा होती है कई बार हम सभी को दरपड में देखने की जरूरत होती है और हमें अपने डर्ग के बजाए अपनी अंदरुनी समझदरी से सोचना चाहिए जब माईक और मैं सोल आके हुए तो हमें स्कूल में समझाएं आने लगी थी हम बुरे बच्चे नहीं थे हम के अवल अपने आपको भीड से अलग कर रही थे स्कूल के बाद और सनिवार रविवार को हम माईक के डैड़ी के लिए काम करते थे माईक और मैं एक्सर गंटों तक हूँ उसके डैड़ी के पास बैठे रहते थे जब वे अपने बेंकर्स, वकीलों, अकाउंटेंड, ब्रोकर्स, निवेसकों, मैनेजर और करमचारियों के साथ चर्चा करते थे माईक के डैड़ी ने तेरह साल की उम्र में स्कूल छोड़ दिया था अवे पडेली के लोगों को रास्ता दिखा रहे थे उन्हें आदेश और निदेश दे रहे थे उनसे सवाल पूछ रहे थे पडेली के लोग उनकी एक आवास पर दोड़े चले आते थे और उनके गुसे से डरते थे यह है आदमी कभी भीड के साथ नहीं चला इस आदमी ने खुद की दम पर सोचा और फैसला लिया उन्हें इन सब्दों से चिड़ोती थी हमें इसे इस तरह से इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि सभी लोग इसे इस तरह करते हैं वे नहीं हो सकता से भी बहुत चिड़ते थे अगर आप उनसे कोई काम करवाना चाते थे तो आपको बस इतना ही कहना था मुझे लगता है कि आप इसे नहीं कर सकते माईक और मैंने उनके साथ रहकर जितना सीखा उतना आमने स्कूल में बिताई सालों में कभी नहीं सीखा कालेज में भी नहीं माईक के डैड़ी के पास स्कूल की सिक्षा तो नहीं थी परंतु उनके पास पैसे की सिक्षा थी और इसी कारण में सफल भी थे वे हमें बार बार बताया करते थे एक समझदार व्यक्ति अपने से ज्यादा समझदार लोगों को नोकरी पर रख सकता है इसलिए माईक और मुझे समझदार लोगों की बातें सुनने और उनसे सिखने का लाब मिला परन्तु इसके कारण माईक और मैं दोनों ही उन समझदार लोगों के साथ नहीं चल पाई जो हमारे सिख्षक हमें बताते थे और इस वज़े से कई समझदार पैदा हो गई जब कोई टीचर कहता था अगर तुम्हें अच्छे नमर नहीं मिलते हैं तो तुम दुनिया में कुछ नहीं कर सकते तो माईक और मैं अपनी बोहें चड़ा लेते थे जब हमें गिसे पिटे ड़ले पर चलने को कहा जाता था और नियमों का अक्षर से पालन करना सिखाया जाता था तो हमें यह लगता था कि स्कूली सिक्षा दरसल रचनात मक्ता का गलागोंट देती है हम अमेर डेड़ी की यह बात समझने लगे थे कि स्कूलों को इसलिए बनाए गया है ताकि वहां अच्छे करमचारी तयार हो ने की अच्छे मालिक कभी कबार माईक यहां मैं टीजर से पूचते थे कि हम जो पढ़ रहे हैं उनकी असली जिन्गे में क्या उप्यों बिता है या यह है कि हमें पैसे के बारे में जितना ज़्यादा जानते थे अपने सिक्षकों और सैफार्टियों से उतना ही दूर होती जाते थे मेरे पढ़ेल के डैड़ी ने कभी मुझ पर अच्छे नंबरों के लिए दवाव नहीं डाला मुझे इस बात पर हैरानी होती है कि उन्होंने इसा क्यों नहीं किया परन्तु हम लोगों में पैसे को लेकर अक्सर वाद विवाद होने लगे थे जब मैं 16 साल का हुआ तो मेरी पैसे की बुनियाद मेरे ममी डैड़ी से अच्छी हो चुकी थी मैं हिसाब किताब रख सकता था मैं टैक्स अकाउंटेंड्स, कार्पोरेट्स, अटारनी, बैंकर्स, रियल इस्टेट ब्रोकर्स, निवेश को इत्यादी की बाते सुनता था मेरे डैड़ी सिक्षिकों की बातें करते थे एक दिन मेरे डैड़ी मुझे बता रहे थे कि हमारा गर हमारे लिए सबसे बड़ा निवेश क्यों है इस बात को लेकर हम दोनों में बहस हो गई जब मैंने उन्हें यह बताया कि गर हमारे लिए अच्छा निवेश क्यों नहीं है आगे आने वाले चित्र से यह साफ हो जाता है कि अपने अपने गरों को लेकर मेरे अमीर डैडी और मेरे गरीव डैडी के विचारों में कितना अंतर था एक डैडी के इसाफ से उनका गर एक संपत्ती थी जबकि दूसरे डैडी के इसाफ से यह एक दाइक्तो था मुझे याद है मैंने नीचे वाला चित्र खींच कर अपने डेड़ी को कैश फलो की दिशा समझाने की कोशिस की थी मैंने उन्हें यह भी बताया था कि घर के साथ साथ उनसे जुड़ी कुछ दिगार खर्च भी बढ़ जाते हैं एक ज़्यादा बड़े घर का मतलब था और ज़्यादा खर्च और इसका मतलब यह था कि कैश फलो खर्च के कालम से उपर गुजरता रहता था आज ही लोग बाग मुझे इस बात पर बहस करते हैं कि उनका घर समपतिक क्यों नहीं होता मैं जानता हूँ कि बहुत से लोगों के लिए खुद का अगर उनका सबसे बड़ा सपना होता है और इसलिए वे इसे अपना सबसे बड़ा निवेस मानते हैं अपने घर के मालिक होने से ज़्यादा अच्छा कुछ भी नहीं है मैं इस लोग प्रियमानता को देखने का एक और नजरिया सुजाना चाहता हूँ अगर मैं और मेरी पतनी एक ज़्यादा बड़ा और आलिशान मकान खरीदने की बात सोचते हैं तो हम जानते हैं कि यह एक संपत्ती नहीं होगी बलकि एक दाइत्त होगा क्योंकि इससे हमारी जेब से पैसा निकल जाएगा तो यह है रहा मेरा तर्क हालांकि ज्यादातर लोग मुझसे सहमत नहीं होगी क्योंकि घर एक भावनात्वक चीज होती है और जब पैसे का सवाल आता है तो भावनाई पैसे की समझ को हरा देती है मुझे व्यक्तिकत अनुवा उसे पता है कि पैसा हर फैसले को बावनात्वक बना देता है नमबर एक जब घर की बात आती है तो मैं यह है बताना चाहता हूँ कि ज़्यादातर लोग उस घर की किमत चुकाने के लिए जिन्दगी भर काम करते हैं जिसके वे कभी पूरी तरह मालिक नहीं होते दूसरे शब्दों में ज़्यादातर लोग एक घर करीदने से कुछ सालों बार दूसरा घर करीदते हैं और हर बार अपने पहले मकान के लिए जो कर्ज बे लेते हैं उस पर उनके पास हर बार सिर्फ फिर से तीन साल का नया खर्ज होता है नमबर दू हालांकि लोगों को माटगेज पेमेट पर ब्याज के लिए टेक्स में छूट मिलती है पर उन्तूबे अपने दिगर खर्चों के लिए टेक्स के साथ मिलने वाले डालरों का उप्योग करते हैं अपनी माटगेज को पूरी तरह चुकाने के बाद भी नमबर तीन प्रोपर्टी टेक्स मेरी पतनी के में में डेडी को धक्का लगा जब उनके घर का प्रोपर्टी टेक्स एक अजार डॉलर परती महा तक पहुंच गया यह तब हुआ जब वे रिटाइर हो चुके थे और इस बड़ोत्री से उनका रिटाइर्मेट के बाद का बजट गड़ बढ़ा गया और उन्हें मजबूरन मकान बदलना पड़ा नमबर चार घर के कीमत हमेशा नहीं बढ़ती मेरे कुछ दोस्त हैं जिन्हों ने अपने घर के लिए कर्ज लिया था उन्हें तस लाग डालर से भी ज़्यादा का कर्द चुकाना है पर आज उस घर की कीमत साथ लाग डालर से ज़्यादा नहीं है नमबर पांस सबसे बड़े नुकसान अवसर गमाने की बज़े से होते हैं अगर आपका सारा पैसा मकान में फसा रहता है तो आपको ज़्यादा कड़ी मेंनत करनी पड़ती है ताकि आपका खर्ट चलता रहे है इस दोरान आपके संपत्ती वाले कोलम में कोई बड़ोतरी नहीं होती है अगर एक युवापती बदने शुरुआत में ये अपना पैसा संपत्ती वाले कोलम में लगाई तो उनके आगे के साल आराम से गुजरेंगे खास कर उस समय जब वे अपने बच्चों को कॉलेज में भेजेंगे इस दोरान उनकी संपत्ती भी बढ़ जाएगी और उनके खर्चें भी आराम से निकलते लएगे अक्सर एसा होता है कि आपका घर आपके बढ़ते हुए खर्च के बुगदान के लिए होम एक्विटी लोन का सालन बन जाता है संक्षेप में अपना घर खरीदने का फैसला बहुत खर्चिला पड़ता है इसके बज़ाई बेहतर यह होगा कि जल्दी ही इन्वेस्टमेंट पॉटफोलियो पना लिया जाए किसी आदमी पर इसका आसर कम से कम तीन तरह से पड़ता है समय की बरवादी क्योंकि इस दोरान दूसरी संपतियों का मुल्य बढ़ गया होता है अतिरिक पूंजी की बरवादी जैसे दुबारा निवेस किया जा सकता था जबकि घर खरीदने के बाद आपको घर से सीधे जुड़े बहुत से खर्चेप उठाने पड़ते हैं अक्सर ऐसा होता है कि लोग यह मानते हैं कि उनकी संपति वले कोलम में उनका घर बचत और रिटायर्मेंट प्लान आते हैं चुकि उनके पास निवेस करने के लिए पैसा नहीं होता इसलिए वे बिल्कुल भी निवेस नहीं करते हैं इस कारण उने निवेस का अनुवा कभी नहीं मिल पाता ज्यादातर लोग कभी एक समझदार निवेसक नहीं बन पाते और सबसे बड़िया निवेस सामान्य तोर पर सबसे पहले समझदार निवेसकों को बेचे जाते हैं जो बाद में उन्हें सुरक्षित खिलने वाले लोगों को बेचते हैं मेरे पड़े लिके डैडी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट चुहा दोड में फसे वेक्ति का सबसे अच्छा उधारन है उनके खर्चा मेंसा उनकी आमदनी से ज़्यादा होते थे इसलिए उन्हें समप पड़े लिके डैडी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट दूसरी तरफ मेरे अमीर डैडी का फाइनेंसियल स्टेटमेंट यह दिखाता है कि वे जी जान लगाकर निवेस कर रही थे और उन्होंने अपने दाइत्वों को कम से कम रखा था अमीर डैडी का फाइनेंसियल लोग और जन्वीं क्यों बनते हैं संपत्थी वाले कोलम से इतने जादा आमदनी कि खर्च अराम से चल जाता है उसका बच भी जाता विए अमीर लोग और ज्यादा आम jiR जाते हैं अमीर लोगों और ज्यादा आमीर होते हैं यहहरा financial statement मद्यावर्क के लोग हमेंसा पैसे की तंगी से जुछते रहते हैं 개인िता ख्वासे होती है और जैसे जैसे उनकी तन्खवा बढ़ती है उनके टेक्स भी बढ़ते जाते हैं इसके साथ ही आमदनी बढ़ने पर उनके खर्च भी बढ़ जाते हैं इसलिए इसे चुहा दोड कहा जाता है ये लोग मानते हैं कि उनका घर उनकी मूल संपत्ती है और इसलि वे आमदनी दिलाने वाली संपत्ती में निवेस नहीं करते हैं मद्यां वर्ग को पैसे की तंगी क्यों होती है यह रहा आज की कर्जदार सोसाइटी दो बाते मानती हैं पहली यह है कि खुद का गर एक निवेस होता है और दूसरी यह है कि तंखवा बढ़ने पर खर्च भी बढ़ना चाहिए या एक ज्यादा बढ़ा घर खरीद लेना चाहिए बढ़ते वे खर्च के कारण परिवार ज्यादा कर आज में फस जाते हैं और उन्हें पैसे की और ज्यादा तंगी का सामना करना पड़ता है हालांकि वे अपनी नोक्रियों में लगातार तरक्की कर रही है और उनकी तंखवा लगातार बढ़ती जा रही है इसे हाई रिस्क लिविंग या बहुत जोखिम बढ़ी जीवन्श चली कि मद्यम वर्ग पैसे के मामले में कितना एसुरक्षित है अचानक कंपनी पेंशन प्लान की जगह पर फोटीवन के प्लान आ गए है सोसल सिक्रोटे निश्चित रूप से संकट में है और इसे रेटायर्मेंट का सारा नहीं बनाया जा सकता मद्यम वर्ग में गवराह प्रत्री के कारण ही हमने स्टोक मार्केट में इदनी तेजी देखी है आज मद्यम वर्ग की बढ़ती होई मांग को पूरा करने के लिए नए नए म्यूच्वल फंड बनते जा रहे हैं म्यूच्वल फंड इसलिए लोग प्रिये हुए क्योंकि वे सुरक्षा के प्रतीक है होसत म्यूच्वल फंड खरीदने वाले आदमी नोकरी में टेक्स और मार्केट चुकाने में अपने बच्चों की सिक्षा की फीज के लिए पैसे बचाने में और अपने क्रेडिट कार्ड का इसाप साप करने में बहुत ज़्यादा व्यस्त है उनके पास इतना समय नहीं है कि वे निवेश करने की कला सीख सकें इसलिए वे म्यूच्वल फंड के मेरेजर की कावलियत पर भरोसा करते हैं चुकि म्यूच्वल फंड कई तरह के निवेश करता है इसलिए उन्हें यसा लगता है कि उनका पैसा ज़्यादा सुरक्षित है क्योंकि यह टुकडों में बं असली तराजदी यह है कि पैसे की समझने होने के कारण वोसत मद्दम वर्गे लोग खत्रों का सामना करते हैं उनके सुरक्षित खेलने का असल कारण यह होता है कि उनके पास पैसे की तंगी होती है उनकी बैलेंस सीट में बैलेंस नहीं होता उनका संपत्ती वाला कॉलम तो खाली ही रहता है जहां से आमदनी आती है जबकि उनके दाइतों वाला कॉलम पूरा भरा रहता है समान्य तोर पर उनकी आमदनी का इकलोता साधन उनका वेतन होता है उनका जीवन वे आपन पूरी तरह से उनके बोस पर निर्वन करता है और जब सचमुद जिन्दगी में एक बार आने वाला मोका आता है तो ये लोग उस मोके का फाइदा नहीं उठा पाते क्योंकि वे इतनी कड़ी मेनत करते हैं इसलिए वे सुरक्षित खेल खेलते हैं सबसे ज़्यादा टेक्स चुकाते हैं और कर्ज के बोच से दवे रहते हैं जैसा मैंने इस खंड में शुरू में कहा था सबसे महत्वपोन नियम यह है कि संपत्ती और दाइतों के बीच के अंतर को पैचाना जाए एक बार आप इसमें फर्क समझ ले इसके बाद आप आमदने देने वाली संपत्ती खरिदने की लगातार कोशिस करते रहें यह हैं अमीर बनने की रहा पर चलने का सबसे लोगप्रिया और बढ़िया तरीका है इसे करते रहें और आपका संपती वाला कोलम बढ़ाते रहें अपने दाइत और खर्च को कम करने की कोशिस भी करते रहें इससे पैसा आपके संपती वाले कोलम में आता रहेगा जल्द ही आपकी संपती वाला कोलम इतना ज़्यादा मजबूत हो जाएगा कि आप और ज़्यादा जोखिम वाले निवेश कर सकेंगे एसे निवेश जिनमें सो फिजदी से अनंत तक फाइदा हो सकता है एसे निवेश जिनमें 5000 डोलर की रखम जल्दी ही 10 लाख डोलर या इससे ज़्यादा हो जाती है एसे निवेश जिने मद्यम वर्ग बहुत जोखिम्बरा मानता है निवेश जोखिम्बरा नहीं है यह उस व्यक्ति की पैसे की ना समझी है वित्य निरक्षर्ता है जो उसे बहुत जोखिम्बरा बना देती है अगर आप वही करते हैं जो सभी लोग करते हैं तो आपको यह चित्र मिलेगा एक करमचारी होने के नाति जो घर का मालिक भी है आपकी नोकरी का पैटरन सामनेत है यह होता है नमबर एक आप किसी के लिए काम करते हैं तनकवा पर काम करने वाले ज़्यादातर लोग मालिक को या शेर होल्डर्स को ज़्यादा आमिर बना रही है आपकी कोशिशों मेहनत और सफलता से दरसल आपका मालिक सफल होता है और उसके रेटाइर्मेंट में मदद मिलती है नमबर दू आप सरकार के लिए काम करते हैं आप इसे देख पाएंगे इसके पहले कि सरकार आपकी तंकुआ में से अपना इसाल ले लेती है ज़्यादा कड़ी मेहनत करके आप सरकार को देने वाले टैक्स में बढ़ोतरी करते हैं ज़्यादा दर लोग जनवरी से मई तक सिर्फ सरकार के लिए काम करते हैं नमबर तीन आप बेंक के लिए काम करते हैं टेक्स चुकाने के बाद आपका सबसे बड़ा खर्च आम तोर पर आपका मोर्केज क्रेडिट कार्ट कार्च चुकाना होता है अगर आप सिर्फ ज्यादा कड़ी मेनत से काम करते जाएं तो समझ चाहिए यह है कि तीनों ही मामलों में आपके ज्यादा मेनत से किसी और को ज्यादा फाइदा होता है आपको यह सीखना चाहिए कि आपकी ज़्यादा मेनत से किस तरह आपको और आपके परिवार को सीधा फाइदा मिल सकता है अगर आप यह फैसला कर भी लें कि आप अपने काम से काम रखेंगे तो फिर आपको यह नहीं पता दोता कि आपके लक्षों को किस तरह से निर्दारित किया जाई ज़्यादातर लोग अपने प्रोफेशन को बनाई रखना चाहते हैं और अपने तनक्वा के सारे ही संपत्ति बनाना चाहते हैं जब उनकी संपत्ति बढ़ती है तो वे किस तरह अपनी सफलता का अंकलन करते हैं। कब कोई व्यक्ति यह मैसूस करता है कि वह अमीर है, कि उसके पास दोलत है। संपत्य और दाइतों की मेरी अपनी परिवासाओं की ही तरह दोलत के बारे में भी मेरी अपनी परिवासा है दरसल मैंने इसे मकमिन्स्टर फुलर नामक व्यक्ति से सिखा है कुछ लोग उसे नीम हकिम कहते हैं और कई लोग उसे एक जीता जागता जीनियस कहते हैं सालों पहले सभी वास्तों भी इसलिए हैरान हो गए थे क्योंकि 1961 में उसने जियोडेसिक डॉम के पेटेंट के लिए आवेदन किया था और उस आवेदन में फूलर ने दोलत के बारे में भी कुछ कहा था पहले तो उसका ठेक ठेक मतलब समझ में नहीं आया था परंतु उसे कई बार पढ़ने के बाद इसका मतलब समझ में आने लगा दोलत किसी आदमी की वह योग्यता है जिसके सारे वह आगे आने वाले दिनों में जिन्दा रह सकता है यानि अगर मैं आज काम करना बंद कर दूँ तो मैं कितने दिनों तक जिन्दा रह सकता हूँ यह नेट वर्थ की तरह नहीं है जो आपकी संपत्य और दाइतों के बीच का अंतर है हर व्यक्ति को लगता है कि उसके पास जो सामान है वह बहुत कीमती है परन्तों इस परिवासा से सच्मुच सही आंकलन नहीं किया जा सकता मैं अब आंकलन कर सकता हूँ और सच्मुच चांदा हूँ कि आप थी ग्रूप से आजाद होने के लिए मेरे लक्षय के संदर्म में मैंने कितनी तरक्की कर ली है अलंकि नेट वर्थ में एसी चीज़ें भी आ जाती है जिन से पैसा नहीं आता जैसे वह वस्तू जो आपके गैरेज में खड़ी है दोलत का सिधा सा इसाव यह है कि आपका पैसा कितना पैसा बना रहा है और इसलिए आप आर्थी ग्रूप से कितने दिनों तक जिंदा रह सकते हैं दोलत दरसल संपत्ति के कोलम के कैस्फ़लो का दाइत्तो वाले कोलम के साथ तुलना है एक उधारन ले यह कहें कि मेरे पास हर मैने में संपत्ति वाले कोलम से 1000 डालर का कैश्वलो है और मेरा खर्च हर मैने 2000 डालर है मेरे पास कितनी दोलत है अब हम बक्मिन्स्टर फूलर की परिवासा की तरफ चलें उसकी परिवासा के इसाब से मैं कितने दिनों तक जिंदा रहे सकता हूँ अगर हम एक महीने में 30 दिन माल ले तो इस परिवासा के इसाब से मैं 15 दिन तक जिंदा रहे सकता हूँ जब मैं अपनी संपत्ति से हर महीने 2000 डालर का cash flow वासिल करने लग जाओंगा तो मैं दोलतमन्द हो जाओंगा हालांकि मैं अमीर नहीं हूँ परंतो मैं दोलतमन्द जरूर हूँ हर महीने मेरी संपत्ती से मुझे जो आमदनी मिलती है वह है मेरे महीने बर के खर्च के लिए काफी होती है अगर मैं अपने खर्च को बढ़ाना चाता हूँ तो मुझे इसके पहले अपने संपत्ती से आने वाले cash flow को बढ़ाना होगा यह ध्यान रखें कि इस बिंदू पर मैं अपनी तनक्वा पर बिल्कुल भी निर्वन नहीं मैंने संपत्ती वाले कालम को परने में जी तोड कोशिस की थी और मैं इसमें सफल भी हुआ था जिसके कारण आज मैं आर्थिक रूप से आजाद हो गया हूँ अगर मैं आज अपने नोकरी छोड़ भी दूँ तो भी मेरी संपत्तियों से इतना cash flow आता रहेगा कि मेरा खर्च असाने से चलता रहेगा मेरा अगला लक्षय यह होगा कि मेरी संपत्तियों से आने वाले अतिरित cash flow फिर से संपत्ति वाले कालम में निवेश कर दिया जाएगा मेरी संपत्ति वाले कालम में जितना ज़्यादा पैसा जाता है मेरा संपत्ती वाला कालम उतना ही बढ़ता रहता है मेरा संपत्ती वाला कालम जीतना ज़्यादा बढ़ता है वहां से उतना ही ज़्यादा कैस्फलो आता है और जब तक मैं अपने खर्च को आने वाले कैस्फलों से कम रखता हूँ तब तक मैं और ज़्यादा अमिर बनता रहूंगा और ध्यान देने वाली बात यह है कि मेरी आमदनी शारिरिक मेनद से नहीं बलकि दूसरे जर्यों से आ रही है जब तक पुनर निवेश की यह परक्रिया चलती रहती है मैं अमीर बनने की रहा पर तेजी से चलता रहूंगा अमीर की असली परिवासा देखने वाले की निगा में होती है आप कभी अत्यदीक अमीर नहीं हो सकते इस आसान सबक को याद रखें अमीर संपत्ती खरीदते हैं गरीब केवल खर्च करते हैं मद्यमवर्ग दाईतों खरीदता है परंतु यह सोचता है कि वह संपत्ती खरीद रहा है तो किस तरह मैंने अपने काम से काम रखा इस सवाल का जवाब क्या है मैक डूनाल्स के मालिक की बातें सुने धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई च्यार की दरफ जो है अपने काम से काम रखो आपका दिन शुब हो रिच डेड पूर डेड अध्याई च्यार अपने काम से काम रखो उनीसो चुएत्र में मैक डूनाल्स के मालिक रे क्रोक से अग्रे किया गया कि वे आस्टिन में टेकसासी उनिवेस्टी में एम्बिय की कक्षिया में व्याख्यान दे मेरा एक करीबी दोस्त कीथ कनिंगम वहाँ एम्बिय कर रहा था बहुत अच्छी और प्रेणा डाइक चर्चा के बाद कक्षिया खतम हो गई और विद्यार्थियों ने रे से पूछा कि क्या वे बियर के लिए उनकी फेवरेट बार में चलेंगे रे तयार हो गई जब सब लोगों के हाथ में बियर आ गई तब रे ने पूछा मेरा असली बिजनेस क्या है हर कोई हंस पड़ा ज़्यादा तर एम बियर विद्यार्थियों को यह सा लगा जैसे रे मजाग कर रहे थे किसे ने जवाब नहीं दिया इसलिए रे ने दुबारा यही सवाल पूछा आप लोगों की नजर में मेरा बिजनस क्या है विद्यार्थी दुबारा हंस दिए और अखिर कार एक बहादूर विद्यार्थी ने जोड़ से कहा रे दुनिया में सा कौन है जो यह है नहीं जानता कि आप हेंबर्ग बिजनस में है रे हंस दिए मुझे मालूम था कि आप लोग यही कहेंगे वे एक पल के लिए रुके और इसके बाद उन्होंने कहा लेडिज एंड जेंटलमेंट मैं हैंबर्ग बिजनस में नहीं हूँ मेरा आसली बिजनस है रियल इस्टेट कीथ ने कहा कि रे ने अपने नजरियों को समझाने के लिए काफी समय लिया अपने बिजनस प्लान में रे जानते थे कि बिजनस का मूल लक्षे हेंबर्ग फ्रंचाइजी बेचना था परनतु वे कभी भी हर फ्रंचाइजी की लोकेशन को नहीं बूले वे जानते थे कि रियल इस्टेट और इसकी लोकेशन हर फ्रंचाईजी की सबलता में सबसे मेत्वपून तक तो है मुलते वह है आदमी जो फ्रंचाईजी खरीद रहा था और रेक राक के संग्टन की फ्रंचाईजी चेन का सदश्य बनता था वह है भी उस जमीन के लिए पैसे दे रहा था और उसे खरीद रहा था आज मेकडोनाल्ड दुनिया में रियल इस्टेट का सबसे बड़ा केला मालिक है जिसके पास कैथोलिक चर्च से भी बड़ा जाना रियल इस्टेट है आज मेकडोनल्ड के पास अमेरिका और दुनिया के दूसरे देसों में सबसे किमती चुराई और नुकड़ हैं कीत ने कहा कि यह उनके जिंदगी का बहुत बड़ा सा बक्ता आज कीत के पास कार दोने का बिजनस है परनतो उसका असली बिजनस है कार दोने के घरेज के नीचे का रियल एस्टेट फिशल एध्याई के अंद में हमने यह बताया था कि ज़्यादातर लोग दूसरों के लिए काम करते हैं बस अपने लिए काम नहीं करते वे पहले तो कंपनी के मालिकों के लिए काम करते हैं फिर टेक्स के कारन सरकार के लिए काम करते हैं और आखिर कार बैंक के लिए काम करते हैं जो उनके मार्क गेज का मालिक होता है जब हम छोटे थे तो हमारे आसपास मैकडोनाल्ड का कोई फ्रंचाइज ये आउटलेट नहीं था परन्तु मेरे अमीरी डैड़ी ने माईक और मुझे वही सबक सिखा दिया जो टेकसास यूनिवेस्टि में रेक राकने सिखाया था यह अमीरों का रहशे नमबर तीन है रहशे है अपने काम से काम रखो लोगों के जिंदगी में पैसे की तंगी इसलिए आती है क्योंकि वे अपनी सारी जिंदगी दूसरों के लिए काम करते रहते हैं कई लोगों के पास तो जिंदगी भर काम करने के बाद भी अपने लिए कुछ नहीं बच पाता एक बार फिर एक चित्र एक हजार सब्दों के बराबर है यहां एक इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट का चित्र दिया गया है जो रेक राकी सला का सबसे अच्छा उधारन है हमारी वर्तमान शिक्षा पद्धती आज के युवाओं में अकादमी कुछ लताएं विक्षित करूने अच्छे नोकरियां दिलाने के लिए तैयार करती है उनकी जिंदगी उनकी तनक्वाओं के चारों तरफ गूमती है हासिल करते हैं वे इंजिनियर, वे ग्यानिक, रसोई, पुलिस अबसर, कलाकार, लेखा की ज्याती बनने के लिए पढ़ाई करते हैं उनकी वे अवसाई की होगे था हैं उन्हें काम करने और पैसा कमाने का मुका देती हैं परंतु ध्यान रही, वे पैसे के लिए काम करते हैं आपके प्रोफेशन और आपके बिजनस में बहुत बढ़ा अंतर है मैं एक सर लोगों से पूस्ता हूँ आपका बिजनस क्या है? और वे कहते हैं मैं एक बैंकर हूँ फिर मैं उनसे पूस्ता हूँ कि क्या वे बैंक के मलिक हैं? और समाने ता उनका जवाब होता है नहीं, मैं वहाँ काम करता हूँ इस तरह उन्होंने अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस को एक ही समझ लिया है उनका प्रोफेशन एक बैंकर का हो सकता है परन्तु उनका अपना बिजनस कुछ भी नहीं है रेक राक अपने प्रोफेशन और अपने बिजनस के बीच के अंतर को बहुत अच्छी तरह जानते थे उनका प्रोफेशन हमेशा वही था वे एक सेल्जमेन थे एक समय वे मिल्क शेक के लिए मिक्सर बेशते थे और कुछ ही समय बाद वे हैंबर्ग फरंचाईजी बेशने लगे आलांकि उनका प्रोफेशन हैंबर्ग फरंचाईजी बेशना था परन्तु उनका बिजनस आई दिलाने वाले रियल एस्टेट को इकठा करना था स्कूल के साथ एक समस्या यह है कि आप जो विशे पढ़ते हैं आप वही बन जाते हैं उधारण के लिए अगर आप कुकिंग का अध्यान करते हैं तो आप शेप बन जाते हैं अगर आप कानून का अध्यान करते हैं तो आप वकील बन जाते हैं और अगर आप आटो मेकेनिक का द्यान करते हैं तो आप मेकेनिक बन जाते हैं जो पढ़ा जाई वही बन जाने में गलती यहां होती है कि लोग अपने काम से काम रखना भूल जाते हैं वे अपना सारा जीवन दूसरों के काम पर ध्यान देने में लगा देते हैं और इस तरह उन्हें अमीर बनाते हैं आर्थे ग्रूप से सुरुक्षित बनने के लिए किसी आदमी को अपने काम से काम रखने की जरूरत है आपका बिजनस आपकी संपत्ती वाले कालम के चारों तरफ गुमता है जो आपकी आमदनी वाले कालम के प्रीपरीत होता है जैसा पहले बताया जा चुका है नमबर एक नियम यह जानना है कि संपत्ति और दाइतों के बीच अंतर होता है और इसलिए हमें संपत्ति ही खरीदना चाहिए अमीर लोग अपने संपत्ति वाले कालम पर ध्यान देते हैं जबकि बाकी सभी लोग बाकी सभी लोग अपने इंकम स्टेट्मेंट कर ध्यान देते हैं इसलिए हमें यह बहुत सुनने में आता है मुझे ज्यादा तनकवा की जरूरत है कास कि मुझे प्रमेशन मिल जाए मैं एक बार फिर स्कूल जाकर कुछ और प्रशिक्षन लेने वाला हूं ताकि मैं बेहतर नोकरी पास हूं मैं और टाइम करने वाला मैं दो सब्ता में नोकरी छोड़ रहा हूं मुझे एक नई नोकरी मिल गई है जिसमें तनकवा जा रहा है कई समूओं में ये समझदारी के विचार हैं परंतु अगर आप रेक राक की बात समझ लेते हैं तो एसा करके आप अपने काम से काम नहीं रख रहे हैं ये सभी वि अभी वैया आदमी आर्थी ग्रूप से सुरक्षित हो सकता है गरीब और मद्यम वर्ग के ज्यादातर लोग पुरातन पंती होते हैं यानि मैं जोखिम नहीं उठा सकता यानि कि उनका आर्थी कादार नहीं होता वे अपनी नोकरीयों से चिपके रहते हैं वे खेल को सुरक वह उन्हें जिन्दा मार रहा है उनकी घर नमक संपती हर माँ उनकी जेव से पैसे निकलवा रही है उनकी कार उनकी दूसरी संपती उन्हें जिन्दा मार रही थी गैरेज में रखे एक जार डालर में खरीदे गई उनकी गुल्फ कलब अब एक जार डालर के नहीं रह गई थी नोकरी की चुरुक्षा ने होने के कारण अब उनके पास जीवन या पन का कोई यादार नहीं बचा था उनके विचार में जो संपतियां थी पैसे के संकट के समय में वे उनकी कुछ भी मदद नहीं कर सकती थी मैं यहे मान कर चल रहा हूँ कि हम में से ज्यादातर ने मकान खरीदने या कार खरीदने के लिए बेंकर से लोन के लिए आविदन फार्म बरा है नेट वर्थ, खंड पर नज़र डालना हमेशा रोचक रहता है यह है रोचक इसलिए होता है क्योंकि इससे हम जान पाते हैं कि बैंकर और अकाउंटिंग में बैंकिंग और अकाउंटिंग में किन चीजों को संपतिया माना जाता है एक दिन करज लेने के लिए मेरी माली आलत बहुत अच्छी नहीं लग रही थी इसलिए मैंने अपने नईव गोल्फ कलब, मेरे आर्ट कलेक्शन, पुस्तगें, स्टीरियो, टेलिवजन, अर्मानी सूट्स, कलाई गडियां, जूते और दिगर चीजों को संपत्ति वाले कालम में दिखा दिया मेरे लोन के आवेदन को एस्चुक्यार कर दिया गया क्योंकि मेरा बहुत जाला निवेस रियल इस्टेट में था लोन कमेटे को यह पसंद नहीं आया कि मैं अपार्टमेंट हाउसे से इतने ज़्यादा पैसे कमा रहा था वे यह जानना चाते थे मेरे पास एक सामान या नोगरी क्यों नहीं है जिसमें बेतन मिलता हूँ उन्होंने मेरे आर्माने सूट्स, गोल्ट कलब या आर्ट कलेक्शन के बारे में कोई सवाल नहीं कि जिन्दगी कई बार कठिन हो जाती है जब आप स्टेंडर्ड परफाइल में फिट नहीं होते है मैं हर बार चोंग जाता हूँ जब मैं किसी को यह कहते वे सुनता हूँ कि उनकी नेट वर्त दस लाग डालर है या एक लाग डालर है या एसा ही कोई और आंकड़ा नेट वर्त के सटीग नहीं होने का एक खास कारण यह है कि जिस पल आप अपने संप्रतियों को बेचना शुरू करते हैं आपकी प्राप्तियों कर टेक्स चुकाना पड़ता है इतने सारे लोग अपने आपको पैसे के गहरे संकट में डाल लेते हैं जब उनकी आमदनी कम हो जाती है पैसा जुटाने के लिए वे अपने संप्रतिया बेचते हैं पहले तो उनके व्यक्तिकत संप्रतियां शामाने ते उस मुल्या से बहुत कम में बिचती है जो उनकी बैलेंस सेट में दिखाया गया है या अगर संपतियों को बेजने से कोई फायदा होता है तो उस पर टेक्स लगा दिया जाता है तो एक बार फिर सरकार फायदे में से अपना हिस्सा ले लेती है और इस तरह कर्द से उबरने के लिए जुटाई जाने वाली रखम को कम कर देती है अपने काम से काम रखना शुरू कर दें दिन में नोकरी को करते रहें परन्तु अपने संपतियों को खरीद रावी चालू कर दें ऐसे दाईतों या वेक्तिकर चीजों से बचें जिनकी कीमत एक बार घर लाने पर कम हो जाई आप जिस क्षण एक नई कार को शोरूम से बाहर निकाल कर ले आते हैं उसकी कीमत 25 फिस्दी कम हो जाती है यह सची संपत्ती नहीं है हालांकि आपके बैंकर भी इसे संपत्ती मानते है मेरा 400 डालर का नया टाइटेनियम ड्राइवर खरीदे के कुछी मिन्टों बाद 1500 डालर मुल्यका हो गया था व्यसकों के लिए यही सही है कि वे अपने खर्च कम कर ले अपने दाइतों को गटा ले और मेनत से ठोज संपत्तियों का आधार बना ले उन यूवा लोगों को जिनोंने अभी घर नहीं छोड़ा है यह ऐसी खाया जाना चाहिए कि संपत्ति और दाइतों के बीच क्या फार्क होता है घर चोड़ने से पहले यूने संपत्ति वाले कालम को बनाने की प्रेणा दी जानी चाहिए इसके पहले की वे घर चोड़ें, शादी करें, घर खरीदें, बच्चे पैदा करें, खतरनाकार्तिक स्थिति में फसें नोकरी को कसकर पकड़े रहें और हर चीज को उधार खरीदें मैं बहुत सारे यूग अदमपतियों को देखता हूँ, जो शादी कर लेते हैं और अपने आपको एक ऐसे जाल में फसा लेते हैं, जिससे वे अपने नोकरी के बहुत सालों तक कर्द से बाहर नहीं निकल पाते हैं जब आखरी बच्चा घर चोड़ कर चला जाता है, तब ज्यादा तर लोगों को यह है एसास होता है कि उन्होंने रिटाइर्मेंट की परियाप तैयारी नहीं की है, और वे थोड़ा पैसा अलग रखना शुरू कर देते हैं मैं तो आपको या आपके बच्चों को किस तरह की संपतियों के संग्रहन की प्रेणा दे रहा हूँ मेरी दुनिया में असली संपतिया कई तरह की होती है नमबर एक, एसी बिजनस जिसमें मेरे होने की जरूरत नहीं हो, मैं उनका मालिक जरूर हूँ परन्तु उन्हें दूसरे लोग चलाते हैं, अगर मुझे वहाँ काम करना पड़े तो यह बिजनस नहीं होगा, यह मेरी नोकरी होगी नमबर दो, स्टोप, नमबर तीन, बांड, नमबर चार, म्यूचल पंड, नमबर पांस, आमदनी देने वाला रियल एस्टेट, नमबर छे, नोट्स, आई ओ यू नमबर साथ, बोधिक संपता, जैसे संगीत, पढ़कता आप एटेंटी दियाती से, मिलने वाली रोयलिटी नमबर आठ, और एसी हर चीज़ जो कीमती है, जो आमदनी देती है, और जिसका मुल्य बढ़ जाता है, और जिसका बाजार तैयार है जब मैं छोटा था, तब मेरे पडेली के डैडी ने मुझे एक सुरक्षित नोबरी डूनने की सला दी, दूसरी तरफ, मेरे अमीर डैडी ने मुझे इसी संपतियों को विकठा करने की सला दी, जिने मैं पसंद करता था, अगर तुम उन्हें पसंद नहीं करते होगी, तो मैं सारा दिन उन्हें निहार सकता हूँ, जब समश्य होती है, तो वे उतनी बुरी नहीं होती कि उनके कारण, रियल इस्टेट के लिए मेरा प्यार कम हो जाई, एसे लोग जो रियल इस्टेट से नफरत करते हैं, उन्हें इसे नहीं करीदना चाहिए, मुझे चोटी कंपन में मैं बड़े संग्ठनों में काम कर चुका हूँ, जैसे कैलिफोर्निया के स्टंडर्ड में, यूएस मारीन कार्प्स और जेराक्स कार्परेशन में, मैंने इन संग्ठनों में बिताई समय का मजा लिया, और मेरे पास कई सुख दिया दे हैं, परंतु बीतर से मैं कमपनी में काम करने वाला आउद भी नहीं हूँ, मुझे कमपनी चालू करना अच्छा लगता है, परंतु उन्हें चलाना मुझे उतना अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैं जो शेर खरीदता हूँ, वहे भी सामाने तेर छोटी कमपनियों के होते हैं, और कई वारतों मैं कमपनी और उसे सारुजनिक बना देता हूँ, नए स्टोक के शेर में कीमत चमक सकती है, और मुझे यह खेल पसंद है, कई लोग कम पुझी वाली कमपनियों से टरते हैं, और उन्हें खतरना कहते हैं, और वे खतरना कहें भी, परंतु खत्रा हमेसा कम हो जाता है, अगर आप निव फिर बेज किये जाएं, दूसरी तरब में रिष्टीती रियल एस्टेट की रन निती होती ही, छोटी प्रोपर्टी से शुरू करने की होती है, फिर मैं उस छोटी प्रोपर्टी को बेज कर उसे थोड़ी बड़ी प्रोपर्टी ले ले लेता हूँ, और इस तरह आपने फा और जिरेक्स में था, तब भी मैंने वही किया जो मेरे अमीर डैडी ने मुझे सिखाया था, मैं अपनी दिन की नोबरी करता, परन्तु मैं अपने काम से काम भी रखता था, मैं अपनी संपति वाले कालम में कुछ ने कुछ करता रहता था, मैं रियल एस्टेट और छोटे स स्टोक्स की खरीद प्रोट भी करता था अमीर डेडी ने हमेशा पैसे की समझ के मैंतों पर जोड दिया जितनी अच्छी तरह मैं काउंटिंग और कैश मेनेजमेंट को समझ सकता था उतनी ही अच्छी तरह मैं निवेसों का विशलेशन कर सकता था और आखिरकार खुद की कंपनी शुरू कर सकता था और उसे सफल बना सकता था जब तक कि कोई पहले से यह साने सोच रहा हो मैं किसी को भी अपनी कंपनी बनाने के लिए प्रोट साइट नहीं करता मैं जानता हूं कि कंपनी चलाने में कितना जंजट होता है और मैं नहीं चाहता कि आप उस जंजट अवसर बहुत कम है दस में से नो कमपनियां पांच सालों में लूप जाती है पहले पांच सालों में जो कमपनियां बची रहती है उन में से भी दस में से नो कमपनियां बाद में बंद हो जाती है तो अगर आपकी पहले से अपनी कमपनी शुरू करने की इच्छा हो तभी मैं इसकी सला दूँगा अन्य था अपने दिन की नोपरी करते रहे और अपना काम से काम रखे जब मैं कहता हूँ कि अपने काम से काम रखे तो मेरा यह मतलब है कि आप अपनी संपत्ति वाले कालम को ज़्यादा मजबूत बनाते रहे एक बार इसमें एक डालर जाए तो वह कभी बाहर ने निकल पाई इसे इस तरह सोचें कि जब एक डालर आपकी संपत्ती वाले कालम में जाता है तो वह आपका करमचारी बन जाता है पैसे के बारे में सबसी अच्छी चीजी यह है कि यह हर दिन 24 गंटे काम करता है और इसा पीडियों तक कर सकता है अपनी दिन की नोकरी को चालू रखें एक अच्छे मेहनती करमचारी की तरह काम करें परंतु अपनी संपत्ति वाले कालम को बढ़ाते रहें जब आपका कैश फ्लो बढ़ता है तब आप कुछ विलासिता की चीजें खरीट सकते हैं इस बारे में एक मैत्वण तक्या यह है कि अमीर लोग विलासिता की चीजें सबसे बाद में खरीटते हैं जबकि गरीब और मद्यमर गिये लोग विलासिता की चीजें सबसे पहले खरीटते हैं गरीब और मद्यमर गिये लोग अक्सर बड़े घर, हीरे, फर, जुएलरी जैसी विलासिता की चीज़ें इसलिए खरीद लेते हैं ताकि वे अमीर दीख सकें वे अमीर दीखते हैं परंत वसल में वे उदार के दलदल में गहरे दस्ते चले जाते हैं वे लोग जिनके पास फीडियों से फैसा है जो लंबे समय से अमीर हैं वे अपने संपत्ती वाले कालम को सबसे पहले बनाते हैं फिर संपत्ती वाले कालम से होने वाले आम्दनी उनके लिए विलासिता की चीज़ें खरीद लेती हैं गरीब और मद्य उमर के लोग अपनी खून पशेने की कमाई और बच्चों की विरासत की कीमत पर विलासिता की चीज़ें खरीदते हैं सच्ची विलासिता असली संपत्ती में निवेश करने और उसे विक्षित करने का प्रोट साहन है उधारन के लिए जब मेरी पत्नी और मेरे पास हमारे अपार्टमेंट हाउसे से अतिरिक पैसा आने लगा तो वह बजार गई और अपने लिए मर्सिडेज खरीद लाई इसमें ज़रा सी भी मेहनत या जोखिम्द नहीं था क्योंकि अपार्टमेंट हाउस के कारण उसने कार खरीदी थी परन्तु मर्सिडेज की यह विलासिता दरसल एक सचा पुरुसकार है क्योंकि उसने यह साबित कर दिया था कि वह अपनी संपत्ती वाले कालम को सही तरह से बढ़ाना जानती है अब उसके लिए उस कार की किमत सामान्य रूप से खरीदी गई कार से कहीं ज़्यादा है ज्यादातर लोग अक्सर इच्छा जागने पर बिना सोचे समझे जाते हैं और कर्ज पर कार या विलासिता की कोई चीज खरीद लेते हैं हो सकता हो कि वे जिन्दगी से उप चुके हो या उन्हें सिर्फ एक नए खिलोने के ज़रूत हो कर्ज पर विलासिता की चीज खरीदने से तेर सवीर वह आदमी उस चीज से चिडने लगता है क्योंकि उसके कारण जो कर्ज लिया है वह एक बाहर बन गया एक बार आपने अपने बिजनस को बनाने उसमें निवेश करने का समय निकाल लेते हैं तो फिर आप उसमें जादू की चड़ी खुआ सकते हैं जो अमीरों का सबसे बड़ा रहश्य है यह है रहसे अमीरों को भीड में सबसे आगी रखता है अपने काम से काम रखने का इनाम जो आपको उस रहा पर चलने के लिए मिलता है जिस पर अमीर लोग चलते हैं धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई 5 की तरफ जो है टेक्स का इतियास और कॉर्परेशन्स की ताकत आपका दिन शुब होई रिच डेड पूर डेड अध्याई 5 टेक्स का इतियास और कॉर्परेशन्स की ताकत मुझे याद है हमें स्कूल में राबिन हुड सो और उसके सुखी गिरो की कहानी बताई गई थी मेरे स्कूल के टीचर का मानना था यह केविन कोसनर की तरह के एक रोमांटिक हीरो की अद्गुत कहानी है जो अमीरों को लूटता था और गरिबों में बांट देता था मेरे अमीर रेडी की नजर में राबिन हुड हीरो नहीं था वे उसे बदमास मानते थे राबिन हुड को गुजरे हुए तो लंबा समय गुजर चुका है परंतुस के अनुनाई आज भी जिंदा है कितनी बार मैंने लोगों को यह कहते सुना है इसके लिए अमीर लोग पैसे क्यों नहीं देते या अमीरों को और ज़्यादा टेक्स देना चाहिए और उन्हें गरीबों में बांट देना चाहिए राविन होड का यह विचार कि अमीरों से लेकर गरीबों में बांट दिया जाए गरीब और मद्यम वर्ग के लोगों के लिए सरवादी कष्ट का कारण है इसी रोविन होड आदर्स के कारण मद्यम वर्ग पर टेक्स का इतना भारी बोज लगा हुआ है सचाही तो यह है कि अमीरों पर टेक्स लगता ही नहीं है गरीबों की बलाई के लिए जो पैसा लगता है वह मद्यम वर्ग से आता है खास कर शिक्षित और उंची आमदनी वाले वर्ग से टेक्स के बारे में पूरी तरह से समझने के लिए हमें इसकी इतियासिक प्रस्ट वूमी को समझने की जरूरत है हमें टेक्स के इतियास को जानने की जरूरत है हलांकि मेरे पडेल के डैडी सिक्षा के इतियास कमाल का ग्यान रखते थे परन्तु मेरे अमीर डैडी टेक्स के इतियास पर विशे सक्गे थे अमीर डेडी ने माईक और मुझे यह समझाया कि इंग्लेंड और अमेरिका में सब से पहले कोई टेक्स नहीं लगते थे कभी कभार युद का खर्ज उटाने के लिए कुछ समय के लिए टेक्स जरूर लगा करते थे राजा या राश्टबती मुहें से कह भर देता है इंग्लेंड ने इंकम टेक्स को अपने नागरिकों पर स्थाई रूप से लगू कर दिया 1913 में समिधान के सोनवे सरसोधन के साथ अमेरिका में भी आईकर स्थाई रूप से लगू किया गया एक समय था जब अमेरिकी लोग टेक्स विरोधी हुआ करते थे चाई पर बहुत ज़्यादा टेक्स लगने के कारण ही बोस्टन हर्बर पर प्रसीद टी पार्टी की गटना हुई थी जिससे करांतिकारी यूद को ताकत मिली इंग्लैंड और अमेरिका दोनों को इन नियमित इंकम टेक्स के विचार को जन्ता के गले उतारने में लगवग पचास साल का समय लगा इन एतियासिक दित्यों से हमें यह पता नहीं चल पाता कि दोनों इमामलों में टेक्स शुरू में केवल अमेरों पर लगाए गए थी अमीर डेड़ी चाहते थे कि माई को और मैं इस बात को कभी नहीं मूले उन्होंने सपष्ट किया कि टेक्स का विचार लोग पर यह बना और उसे ज्ञादतर लोगों ने सिर्फ इसलिए माना क्योंकि उन्हें यह बताया गिया कि टेक्स अमीरों को सजा देने का और मध्यम बर रखता गरीबों को मदद देने का साधन है इसी कारण जन्ता ने टेक्स कानून के समर्थन में वोट दिये और यह वैदानिक बन गया हालांकि इसका मकसद अमीरों को दंड देना है फरंतु दरसल यह उनी लोगों को दंड देता है जिन्नों ने इसका समर्थन किया था यानि गरीब और मत्यमवर्ग एक बार सरकार ने पैसे का स्वाथ चक लिया तो उसकी भूक बढ़ती गई अमीर डैडी ने कहा तुम्हारे डैडी और मैं पूरी तरह विरोथ करते हैं वे एक सरकारी ब्यूर्ट हैं और मैं एक पूंजी पती हूँ हमें विपरित व्यवार के कारण पैसे मिलते हैं और हमारी सफलता अलग-अलग मावदन्डों पर तोली जाती है उन्हें पैसा खर्च करने और लोगों को काम देने के लिए पैसे दिये जाते हैं वे जितना ज़्यादा खर्च करते हैं और जितने ज़्यादा लोगों को काम परक रखते हैं उनका संगठन उतना ही बड़ा होता जाता है सरकार में जितना बड़ा उनका संगठन होता है उतना ही ज़्यादा सम्मान उन्हें दिया जाता है दूसरी तरफ, मेरे संगठन में, मैं जितने कम लोगों को रखूँ और जितना कम पैसा खर्च करूँ, मेरे टिवेसेक मेरा उतना ही ज़्यादा सम्मान करते हैं इसलिए मैं सरकारी आदमियों को पसंद नहीं करता हूँ उनके लक्षे बिजनस के ज़्यादा तर लोगों से हट कर होते हैं जैसे जैसे सरकार के करमचारी बढ़ते हैं, उन्हें तनकवा देने के लिए उतने ही ज़्यादा टेक्स की जरूरत होती है मेरे पढ़ेले के डेड़ी इस बात में बरोसा करते थे कि सरकार को लोगों की मदद करनी चाहिए वे जान अप कैनेडी से प्रेम करते थे और खासकर पीस कार्प्स के विचार से वे इस विचार को इतना ज़्यादा पसंद करते थे कि वे और मेरी माँ दोनों ही पीस कार्प्स में के लिए काम करते थे और मलेसिया, थाईलेंड और फिलिपिन्स जाने वाले से उन्चे वोगों पर सिक्षित करते थे वे हमेसा आतरिक तनुदान और वजट में बढ़ोतरी की कोसिस करते थे ताकि वे ज़्यादा लोगों को बढ़ती कर सके एसा वेसिक्षित वाकिया अपनी नोकरी में भी करते रहे और पीस कार्प्स में भी, यह है उनका काम था जब मैं दस साल का था, तब से मैं अबने अमीर डेड़ी से यह सुनता आया हूं कि सरकारी करमजारी आल सी चोरों का गिरुवा है और मेरे गरीब डेड़ी से मैं यह सुनते आया हूं कि अमीर लोग लाल्ची और बद्वास होते हैं जिन से सरकार को ज़्यादा टेक्स लेना चाहिए दोनों ही वीचारों के पक्स में तरक दिये जा सकते हैं मेरे लिए यह बहुत मुश्किल था क्योंकि एक तरफ तो मैं शेहर के सबसे बड़े फुंजी पतियों में से एक के लिए काम करता था और दूसरी तरफ जब मैं घर आता था तो वहां मेरे डेड़ी होते थे जो एक नामी सरकारी नेता थे यह तै करना असान नहीं था कि कौन सही बोल रहा है और किस की बात पर मुझे बरोसा करना चाहिए परन्तों जब आप टेक्स के इतियास काद्यन करते हैं तो एक दिल्चस पहलो सामने आता है जैसा मैंने कहा कि टेक्सों का लागू होना सिर्फ इसलिए संबग हो सका क्योंकि जन्ता राभी नूट के अर्थ सास्त्रे से दांत में बरोसा करती थी जिसमें अमीरों से लेकर बाकी सब में बाट दिया जाता है समझ्चा यह थी कि सकार की पैसे की भूक इतनी बढ़ गई कि जल्दी मद्यम वर्ग पर भी टेक्स लगाने की नोग बता दी और वहां से धीरे धीरे टेक्स का बोज नीचे की तरफ आता गया दूसरी तरफ अमीरों नीचे एक मोके की तरह देखा वे उन्हे नियमों से नहीं खेलते हैं जिन से जन्ता खेलती है जैसा मैंने बताया है अमीर पहले ही कार्पोरेशन के बारे में जानते थे जो पानी के जहाजों के जमाने में लोग प्रिय हुई थे अमीरों ने हर समुंदरी यात्रा की संपती की जोखिम को सीमित करने के लिए कार्पोरेशन का उप्योग किया अमीर लोग हर समुदरी यात्रा के लिए पैसा जुटाने के लिए कार्पोरेशन में अपनों पैसा डामते थे फिर यह कार्पूरेशन न्यू वर्ल्ड के घजाने की पोज के लिए नाविकों की बरती करता था अगर जहाज डूब जाता तो नाविकों की जान जाती ही परंदो अमीर लोगों के सिर्फ इतना ही नुक्सान होता था कि उनका वह पैसा डूब जाता था जो उन्होंने उस समूंदरी यात्रा के लिए दिया था आगे आने वाला चितर दरसाता है कि किस तरह कार्पूरेशन स्ट्रेक्चर आपके इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट के बाहर बैठता है अमीर लोग किस तरह खेल को खेलते हैं कार्पूरेशन के कानूनी डांचे की ताकत का ग्यान ही अमीरों को गरीबों और मद्यों मर्क की तुलना में बहुत ज़्यादा देता है मुझे दो डैडियों ने सिक्षा दी थी जिसमेंचे एक समाजवादी थे और दूजरे पूंजी पती मुझे जल्दी यह मैसूस हुआ कि पूंजी पती में पैसे की ज़्यादा समझ है मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी आखिरकार खुद को ही सजा देते हैं मुझे इसा लगा कि पैसे की ना समझी के खारण समाजवादी जितना जोड लगा ले अमीर लोग उनसे जीतने का रास्ता हमेशा डूंड निकालते हैं इसी कारण टेक्सा किरकार मद्य उमर्ग पर लगे अमीरों ने बुद्धी जीवियों को अपनी बुद्धी से हरा दिया सिर्फ इस कारण क्योंकि वे पैसे की ताकत को जानते थे और यह विशे स्कूलों में नहीं पढ़ाया जाता अमीर लोगों ने बुद्धी जीवियों को किस तरह हराया एक बार अमीरों से वसोलों का कानून पारिद हुआ तो सरकार की तीजोरी में पैसा आने लगा पहले तो लोग इस बात से खुश हुए यह पैसा सरकारी करमचारियों और अमीरों को दिया जाने लगा सरकारी करमचारियों के पास यह पैसा नोकरियों और पैंशनों के रूप में गया अमीरों के पास यह पैसा उनकी फैक्टरियों के जड़िये मिले सरकारी कॉंट्रेक्ट से आया सरकार के पास धेर सारे पैसे थे परंतो उस पैसे के मेनेजमेंट की समश्या थी उसमें कोई recirculation नहीं था दूसरे सब्दों में सरकारी नेती में अगर आप एक सरकारी ब्यूरोक्रेट है तो आप पैसा बचाना पसंद नहीं करते अगर आप अपने लिए आमंटित फंड को खर्च नहीं कर सकते तो आपको अगले बजट में उतनी राशिन नहीं मिलेगी और निश्चित रूप से आपको युग्या तो माना ही नहीं जाएगा दूसरी तरफ बिजनस में पैसे बचाने के लिए इनाम मिलता है और ऐसा करने पर आपको काबिल बना जाता है जब बढ़ते हुए सरकारी खर्चों का यह चकर चलता है तो पैसे की मांग बढ़ी और अमीरों से टेक्स वसूलों के विचार में अब कम अमीर लोगों को भी शामिल कर लिया गया और इस तरह सरकार इतनी नीचे आ गई कि वे करीब और मद्यमर गया लोग भी टेक्स के दाइरे में आ गई जिन्हों नों इसके लिए वोट दिया थे सच्चे पुझी पतियों ने बचने का तरीका खोजने के लिए अपनी पैसे की समझ का प्रियोग किया वे कर्परेशनों की सुरक्षा में चले गए कर्परेशन अमीर लोगों को सुरक्षा देता है परंतु कई लोग जिन्होंने कभी कर्परेशन नहीं बनाया यह नहीं जानते कि कर्परेशन जैसी कोई चीज नहीं होती कार्पुरेशन के विल एक फाइल का पॉल्डर होता है जिसमें कुछ कानूनी दस्तावेज लगे होती है और जो रज्य सरकार की एजेंसी में दर्ज होकर किसी वकील के आफिस में रखा जाता है यह कोई बड़ी फिल्डिंग नहीं होती जिसके बाहर कार्पुरेशन का नाम लिखा होता है यह कोई फेक्टि या लोगों को समुवे भी नहीं होता कार्पुरेशन के वले कानूनी दस्तावेज है जो एक ऐसी कानूनी देव बना देता है जिसकी कोई आत्मा नहीं होती अमीरों की संपती एक बार फिर सुरुक्षित हो गई एक बार फिर कार्पुरेशन का परियोग लोगप्रिया हो गया यह स्ताई इंकम टेक्स कानूनों के पारित होने के बाद हुआ क्योंकि कॉर्परेशन के लिए इंकम टेक्स की दर्वियक्तिकत इंकम टेक्स की दर्व से कम है इसके अलावा जैसा पहले बताया जा चुका है कॉर्परेशन दुवारा कुछ खर्च टेक्स चुकाने से पहले किये जा सकते है अमीरों और गरीबों के बेज़ यह लड़ाई सदियों से चली आ रही है अमीरों से वसूर लोग अमीरों की हमेशा खिलाव रही है यह लड़ाई तब छिटती है जब कानून बनते हैं और यह लड़ाई अनंत काल तक चलती रहती है समझ चाहिया है कि जो लोग हारते हैं उनमें समझ की कमी है हारने वाले लोग वे हैं जो हर सुबह उटकर तयार होते हैं और अपनी नोकरी में कड़ी मेनत करते हैं और उस पर टेक्स देते हैं अगर वे यह समझ पाते कि अमीर लोग किस तरह से पैसे का खेल खेलते हैं तो वे भी इस बीड़ को उसी तरह से खेल सकते हैं फिर वे भी पैसे से आजाद हो सकते हैं और अमीर बन सकते हैं इसलिए मैं हर बार शेयर जाता हूँ जब भी मैं किसी को अपने बच्चे को यह सला देते हुए सुनता हूँ कि स्कूल जाओ ताकि सुरक्षित नोकरी मिल सके जिस करमचारी में पैसे की समझ नहीं है वह बच नहीं सकता चाहे उसकी नोकरी कितने भी सुरक्षित क्यों नहीं हो वोसत अमेरिकी वेक्ति आज सरकार के लिए 5-6 महिने तक काम करता है ताकि वह टे टेक्स देना होता है इसलिए मेरा मानना है कि अमीरों से वस्वलों का नारा उनी लोगों पर बाही पड़ गया जिन्हों ने इसके लिए वोट किया था हर बार लोग अमेरों को सज़ा देने की कोशिस करते हैं अमीर लोग सचमुच उसका पालन नहीं करते बलकि वे पलटक करवार करते हैं उनके पास पैसा ताकत और इरादा होता है जिन के दम पर वे चीज़ें को बदल सकते हैं वे सचमुस बैट कर सुच्छा से ज्यादा टैक्स नहीं चुकते वे ऐसे तरीके खोचते हैं जिन से उन पर टैक्स का कम से कम बोज़ पड़े इसके लिए वे चतूर और स्मार्ट वकीलों तता काउंटेंट्स की सेवाई लेते हैं और राजनेताओं को मनाते हैं कि वे कानून बदले या कानून ही बचाओ के रास्ते बनाएं जिनके पास परिवर्थन करवाने के लिए जरूरी संसादन होते हैं अमेरिका का टेक्स कानून भी टेक्स बचाने के कई रास्ते प्रदान करता है इसमें से ज़्यादातर रास्ते हर एक के लिए खुले हैं परंतुर इनका फाइदा सामान्य तोर पर अमीर लोग ही उठाते हैं क्योंकि वे इनकी खोज करते हैं और इसा इसलिए होता है क्योंकि वे अपने काम से काम रखते हैं उधारन के तोर पर लोगप्रियस अब 1031 इंटरनेशनल रेवेन्यू कोड के अनुशेद 1330 का संक्षिप्त रूप है जिससे रियल इस्टेट बेजने वाले को टेक्स चुपाने में देरी करने का मौका मिलता है अगर वे ज़्यादा महेंगे रियल इस्टेट को खरिगता है और सोदेवाजी में फाइदा नहीं लेता रियल इस्टेट एक एसा पुझे निवेस है जो बहुत ज़्यादा टेक्स लाब देता है जब तक आप कम कीमत की प्रोपर्टी बेच करूंची कीमत की बड़ी प्रोपर्टी खरिगते रहते हैं तो आपको तब तक टेक्स नहीं देना पड़ता जब तक कि आप उसे नगद ही नहीं रखना चाहिए जो लोग कानून द्वारा दी गई इन टेक्स की छुटों का लाब नहीं उठाते वे अपनी संपती वाले कालम को बनाने का एक बहुत बड़ा मौका खो देते हैं गरीबों और मद्यावर्ग के पास इतने संसादन नहीं होते वे चुप चुप बैटे रहते हैं और सरकार की सुजियों को अपनी बाहा पर लगने देते हैं और बलड डोनेशन की अजाज़त दे रहते हैं आज मैं ज़्यादा टेक्स चुकाने वाले या कम छूट लेने वाले लोगों की संख्या से लगाता रस्तब्द होता रहता हूँ और वे एसा सिर्वे इसलिए करते हैं क्योंकि वे सरकार से डरते हैं और मैं जानता हूंगी सरकार टेक्स एजेंट कितना डराऊना होता है, मेरे कुछ दोस्त हैं जिनके बिजनस बंद होगे और इसके लिए सरकार दोसी थी, मुझे यह सब पता है, मुझे यह सब पता है। मैं खेल को चतुराई से खेला और उन्होंने इसा कोर्परेशन के बाद हम से किया, जो अमेरों का सबसे बड़ा रहश्य है। मैं जितने भी समय तक मैंने उनके मार्क दर्सन में पढ़ा और सीखा, उन्होंने मुझे हमेशा याद दिलाया कि ग्यान ही ताकत है और पैसे के साथ तो बड़ी ताकत होती है। उसे बनाई रखने के लिए और उसे कई गुना आगे करने के लिए सही ग्यान की जरूरत होती है। उस ग्यान के बिना संसार आपको इदर उतर धक्ये मारता रहता है। अमेर टेडी हमेशा माइक और मुझे यह याद दिलाते कि सबसे ज़्यादा नरावना वेक्ति बोस या सुपरवाजर नहीं होता बलकि टेक्समेन होता है। अगर आप उसे मुखा देते हैं तो टेक्समेन हमेशा आप से ज़्यादा से ज़्यादा वसूद कर सकता है। पैसा मेरे लिए काम करें। मैं पैसे के लिए काम ने कुरूँ। मेरा यह पहला सबक दर असल ताकत के बारे में हैं। अगर आप पैसे के लिए काम करते हैं, तो आप ताकत को अपने बोस के हाथ में देते हैं, अगर आपका पैसा आपके लिए काम करता है, तो आप ताकत को अपने पास रखते हैं और उसे काबू में रखते हैं, एक बार हमें हमारे लिए काम करने वाले पैसे की ताकत का ग्यान हो जाई फिर हमें पैसे के लिए आसे स्मार्ट हो जाना चाहिए और हमें डराने वाले लोगों से निपटने का रास्ता ढूनना चाहिए इसके लिए आपके पास कानून की समझ होनी चाहिए और इस बात की भी कि सिस्टम कैसे काम करता है अगर आप पज्यानी है तो आपको आसानी से डराया जा सकता है अगर आप जानते हैं कि आप क्या बात कर रहे हैं तो आपके पास बजने का मुका है हाँ इसलिए मेरी डेड़ी स्मार्ट टेक्स का काउंटेंट्स और वकीलों को इतना ज़्यादा वेतन देते थे वकीलों को वेतन देना सरकार को टेक्स देने से सस्ता था मेरे लिए उनका सरवसरे सबक था स्मार्ट बनो ताकि तुम्हें इदर उदर धक्य नहीं दिये जा सकी और मैंने जिंदगी बरी से अपनाया है वे कानून जानते थे क्योंकि वे कानून का आदर करते थे वे कानून क्योंकि नहीं जानना बहुत महिंगा साबित हो सकता था अगर आप जानते हैं कि आप सही हैं तो आप किसी से भी उलजने से नहीं डरेंगी चाहिए आपका मुखावला रोबिनोड और उसके गिरों से ही क्यों नहीं हो जाएंगी मेरे पड़ेली के डैड़ी मुझे हमेसा प्रोटसाइट करते थे कि मैं किजी बड़े अच्छे कॉर्परेशन में बड़ी असी नोपरी ढूंड लूँ वे मुझे हमेसा उन अच्छाईयों के बारे में बताते थे जो कॉर्परेट सीडी पर चड़ने से आसिल की जा सकती थी वे यह नहीं समझ पाते थे कि कॉर्परेट नी अवक्ता से मिलने वाले वेतन के चेक पर पूरी त्रेनिर बर रहने उसे मैं एक एसी दुधारूगाय बन जाता जिसे दुधा जा सकता था जब मैंने अपने अमीर डैडी को अपने डैडी की सलाव बताई तो वे केवल हंसे उन्होंने सिर्फ यही कहा सीडी के मालिक ही क्यों ने बना जाई बच्पन में मुझे यह समझ में नहीं आया था कि अपने कॉर्कुरेशन के मालिक होने से अमीर डैडी का क्या मतलब था यह एक ऐसा विचार था जो असंबव और डरावना लग रहा था हलांकि मैं इस विचार से रोमान्चित था परन्तो मेरी कम उमर में मैं इस अमवना पर विचार ही नहीं कर पा रहा था कि ऐवे ऐसक लोग किसी दिन मेरी कमपनी में काम करने लगें मुद्दे की बात यह है कि अगर अमीर डैडी नहीं होते तो मैं अपने पड़े लिके डैडी की सलाखा पालन कर रहा हुता अमीर डैडी ने बार बार याद दिलाने की कारण ही मेरे अपने कोर्परेशन का विचार जीवित रहा और यह मुझे एक तरह पर चलाता रहा जब मैं पंद्रह या सौला साल का था तो मैं जानता था कि मैं उस रापर नहीं चलने वाला जो मेरे पड़े लिके टैडी ने बताई है मैं नहीं जानता था कि मैं इसा किस तरह करूँगा परंतु मैंने दरड निश्चे कर लिया था कि मैं फीट के साथ नहीं चलूँगा और उस दिशा में नहीं जाओंगा जिस तरफ मेरे सैपटी जा रही है इस फैसले ने मेरी जिन्दगी बदल दी जब तक मैं 25 साल का हुआ तब तक अमीर डैडी की सला मुझे पूरी तरह समझ में नहीं आई थी मैंने हाल ही में मेरिन काप शोड़ी थी और जेरक्स के लिए काम कर चुँडा हा था मुझे बहुत पैसा मिल रहा था परन्तु हर बार जब भी मैं अपनी तंकुआ के चेक को देखता था तो मुझे हमेशा निरासा होती थी कोटोटी बहुत ज़्यादा थी और जितना ज़्यादा मैं काम करता था प्टोतियां उतनी ही ज़्यादा होती थी जब मैं ज़्यादा सपल होने लगा तो मेरे वरिष्ट बोस मेरे प्रमोशन और तंकवा बढ़ाने की बातें करने लगी यह सुनने में तो अच्छा लगता था परंतो मैं अपने कानों में अपने अमीर डेडिक ही आवाज भी सुन सकता था तुम किसके लिए काम कर रहे हो तुम किसे अमीर बना रहे हो 1974 में जराक्स के करमचारी के रूप में ही मैंने अपना पहला कॉर्परेशन बनाया और अपने काम से काम रखना शुरू कर दिया पहले से ही मेरे संपती वाले कालम में खुछ संपतिया मौजूद थी परंतो अब मैंने ठान लिया था कि उन्हें ज़्यादा बढ़ाया जाए कटोतियों वाले थनकुआ को देख देखकर मुझे अमिरी डेडी की सला में समझदारी दिखने लगी थी अगर मैं अबने पडेली के डेडी की सला बर चलता तो मुझे अपना वविश्या साफ नजर आ रहा था कई नियुकता यह अनुबव करते हैं कि अगर करमचारी अपने काम से काम रखे तो यह उनके बिजनस के लिए बुरा होता है मुझे विश्वास है कि ऐसा कुछ लोगों के साथ हो सकता है पर अन्तु मेरे साथ ऐसा नहीं था एक बार मैंने अपने काम से काम रखने के ठान ली और अपने संपतियां बढ़ाना चालू कर दिया तो मैं एक बेतर करमचारी बन गया मेरे पास अब एक लक्षय था मैं सुबह जल्दी आ जाता था और मेहनत से काम करता और इस तरह ज़्यादा से ज़्यादा पैजा कमाता था ताकि मैं उसे रियल स्टेट में निवेस कर सकूँ हवाई में उसक मैं कीमते तेजी से बढ़ रही थी और वहां किसमत चमकाई जा सकती थी जितना ही ज़्यादा मुझे यह लगा कि वहां निवेस की सम्भावनाई है उतनी ज़्यादा जेराक्स मेशीने मैंने बेची मैंने जितनी ज़्यादा मेशीने बेची मुझे उतना ही ज़्यादा पैसा मिला और हाँ मेरी तनक्वागे चेक से उतनी ही ज़्यादा क्टोट्या हुई यह परेना दाइक था मैं करमचारी होने के जाल से बाहर निकलना जाता था और इसलिए मैं कम मेहनत करने के बज़ाई जादा कड़ी मेहनत करता था 1978 तक मैं सेल्ज में चोटे के पांच लोगों में से एक था प्राइन नमबर वन मैं चुहा दोड़ से बहुत जल्दी बाहर निकलने के लिए भिताव था तीन साल से भी कम समय में मैं जेरक्स की तुलना में अपने छोटे से कॉर्परेशन से कहीं ज़्यादा कमा रहा था जबकि मेरा कॉर्परेशन रियल इस्टेट में निवेश करने वाली कमपनी थी और वह पैसा जो मैं अपने कॉर्परेशन से अपने संपती वाले कालम में बना रहा था वह पैसा मेरे लिए काम कर रहा था मुझे कोपियर बेशने के लिए धरवाजे खटखटाने के जरूरत नहीं थी अमीर डेड़ी की सला में मुझे ज़्यादा समझधरी दिख रही थी यानि कि मेरे प्रोपर्टी से आने वाला कैश पलो इतना ज़्यादा हो गया कि मेरी कंपनी ने मेरे लिए पहली कार खरीद जराज के लोगों को लगा कि मैं अपने कमिशन बेज रहा हूँ पर तुम्हें इसा मैं नहीं कर रहा था मैं अपने कमिशन को संपत्यों वाले कालम में निवेश कर रहा था मेरा पैसा और ज़्यादा पैसा कमाने के लिए कड़ी मेनत कर रहा था मेरी संपत्ती वाले कालम का हर डोलर एक बड़ी अकरमचारी था जिसकी कड़ी मेनत के कारण और ज्यादा करमचारी तयार होते थे और वे सब मिलकर अबने बोस को एक नई कार्टोपे के रूप में दे देते थे और वह भी टेक्स चुकाने के पहले मैंने जेराक्स के लिए जाराकड़ी मेनत करना चालू कर दिया मेरी योजना सही तरह से चल रही थी और मेरी कार इसका जीता जाकता सबूत थी अपने अमीर डेड़ी से सीके गए सबक के खारण उस चुहाद और मिथक से बाहर निकलने में सफल हो जगा था और कम उमर में ये एक नियुकता बन गया यह पैसे की समझ से ही कुछ संबग हुआ था इस विद्धिय ग्यान के बिना जिसे मैं फाइनसियल आईक्यू को हूँगा आर्थिक सोतंतरता के मेरी रहा में बहुत ज़्यादा मुस्किले आई होती अब मैं फाइनसियल सेमिनारों में दूसरों को इस आसा के साथ सिखाता हूँ ताकि मैं उनके साथ अपना ग्यान बाढ़ सकूं जब भी मैं लेक्षर देता हूँ तो मैं लोगों को यह याद दिलाता हूँ की financial IQ इसे सग्गेता के चार बड़े शक्षेत्रों से आने वाले ग्यान से बनता है नमबर एक है accounting जिसे मैं financial साक्षता कहता हूँ अगर आप सामराज्य नमबर दो है निवेस जिसे मैं पैसे से पैसे बनाने का विग्यान कहता हूँ इसमें तक्निकों, रन नीतियों और फरमलों की जरूरत हुरती है यह मस्तिस्क का दाया पैलु आ Hello यारी रचनात्मक पैलु नमबर 3 है बाजार की समझ मांग और पूर्टी का विग्यान बाजार के तक्निकी पहलों को जानने की जरूरत है जो कि बावनाओ द्वारसंसालित होता है 1996 में क्रिसमस के दोरान टिकल मी एलमो डॉल का परकर्ण भी तक्निकी या बावनाओ द्वारसंसालित बाजार का उधरन है बाजार का दूस्ता अत् zasad तो निवेस की मूलभूत या आर्थिक समझ है क्या किसी निवेस में समझदारी है या वरतमान बाजार की परिश्थितियों के साब से इसा करना ना संज़ी है कई लोग यह थोजते हैं कि बाजार को समझना या निवेस की अफ़दा हडाई बच्चों को समझ में नहीं आएगी क्योंकि वेजटिल होती है वे यह नहीं देख पाते कि बच्चे इन विशों को अनुपूती से समझ लेते हैं जो लोग इलम और डोल से परिचित नहीं होंगे उनके लिए है एक सीसस चीट करेक्टर थी जिसे क्रिस्मस से पहले बच्चों में कूप परचारिप किया गया था लगवक सभी बच्चे इसे खरीदना चाहते थे और अपनी क्रिस्मस की सुची में उनोंने इसे सबसे उपर रखा था परंतो क्रिस्मस के लिए इसका विग्यापन करने के बाद जब यह बाजार से गायव हो गई तो कई लोग यह सूचने लगे कि कहीं कमपने ने चानबूज़ कर तो इसे बाजार से गायव तक बन गया। स्टोर्स में जब खरीदने के लिए कोई डॉल नहीं बची तो दुकानदारों और दूसरे खिलोने वालों में इसमें मुनाफ़ा कमाने का मुखा देखा। जिने डॉल नहीं मिल पाई थी वे दुरवाग्या साली ममी डेडी क्रिस्मस के लिए कोई दूसरा खिलोना करीदने के लिए मजबूर हो गई। टिकल मी एलमोंडोल की एविश्वस्ने लोग प्रियता मेरी समझ में नहीं आई। परंतु यह मांग और पूर्ति के अतसास्तर का बड़िया उधारन है। यही बात स्टोक, मॉन्ट, रियल इस्टेट और वेस्वाल कार्ड बाजारों पर लागू होती है। नमबर चार है कानून। उधारन के तोर पर अकाउंटिंग, निवेस और बाजारों की तक्निकी दक्स तागे सारे कार्पोरेशन का परियोग। इस्पोर्टक वुरत भी प्रदान कर सकता है। कोई भी आदमी जिसे कॉर्परेशन दवारा दिये जाने वाले टेक्स फाइदों और सुरक्षागा ग्यान हो, वह बहुत ज़्यादा तेजी से तरक्की कर सकता है। और अमीर बनता है, जो किसी करमचारी या चोटे बिजनस के मालिक के लिए संभव नहीं है। उसमें उतना ही अंतर है, जितना पैदल चलने वाले और उड़ने वाले में होता है। यह अंतर बहुत ज्यादा हो जाता है, जब हम इसे दिर्क कालिन संपक्ति के संदर्व में देखते हैं। नमबर एक है टेक्स लाव। एक कॉर्परेशन कई ऐसी चीजें कर सकता है, जो एक आदमी नहीं कर सकता। जैसे की यह टेक्स देने से पहले खर्च कर सकता है। यह विशे सग्याता का एक एस अक्षेत्र है, जो बहुत रोमान्चक है। परंतो इसमें अंदर गुसना तब तक जुरूरी नहीं जब तक कि आपका बिजनस या संपती बहुत बड़ी नहीं हो। करमचारी कमाते हैं और टेक्स चुकाते हैं और फिर वो बचाता है, उससे अबना खर्च चलाते हैं। एक कर्परेशन कमाता है जितना खर्च कर सकता है करता है और फिर बची हुई रकम पर टेक्स चुकाता है। यह अमीरों द्वारा इस्तेमाल किये जाने वाला सबसे बड़ा कानूनी बचाओ का रास्ता है। उन्हें बनाना आसान है और बहुत ज़्यादा मेंगा नहीं है। बसरते कि आपके पास अपने खुद के निवेस हो जो अच्छा कैस्वलो दे रहे हो। उधारण के तोर पर अपने कॉर्परेशन का फाइदा यह है। गूमने जाने का करेकरम हवाई में बोर्ड मीटिंग बन जाता है। कार का भूटान, भीमा, रिपे, रित्यादी कंपनी खर्च में डाल दिये जाते हैं। हेल्थ कलब की सबस्यता भी कंपनी खर्च है। जादातर रेस्टूरेंट, डीनर भी अंसिक भी हैं। और भी यह से बहुत से खर्च हैं जो टेक्स चुपाने के पहले किये जाते हैं। हम एक कानूनी समाज में रहे रहे हैं। हर आदमी आपसे फाइदा चाता है। अमीर लोग अपने क्रेडिटर से अपनी जादातर संपत्ती को चुपाने के लिए कोर्पोरेशन्स और ट्रस्ट का सारा लेते हैं। जब भी कोई किसी अमीर आदमी पर दावाट होकता है तो उसे यह पता चलता है कि यह कानूनी कवज से गिरा हुआ है। और दरसल उस अमीर आदमी के पास कोई संपत्ती है ही नहीं। वे हर चीज़ पर नियंतरन रखते हैं परंतु वे किसी चीज़ के मालिक नहीं होते। गरीब और मद्य वर ये लोग हर चीज़ के मालिक बनने की कोशिस करते हैं और इसलिए जब उन पर दावाट होगा जाता है तो वे सरकार या आपने साथी नागरिकों के हाथों अपनी संपत्ती खो बैठते हैं। उन्होंने रावे नूट के कानिज़ यह सिखा है कि आमीरों से वसुलो गरिबों में बांडो। इस पुस्तक का लक्षा यह नहीं है कि कार्परेशन बनाने का तरीका बताया जाए। परंतु मैं कहूंगा कि अगर आपके पास किसी तरह की वैद संपत्तियों हो तो आप ज जरूरी सीडियों को भी समझाती हैं। एक पुस्तक खास तोर पर बहुत अच्छी है जिसका सिरसक है इंक एंड ग्रोरिच। यह पुस्तक कोर्परेशन की ताकत का बखुबी वर्मन करती है। फानेंसियल आईक्यू दरसल कई कुसलताओं और गुनों का मेल है। मैं तो य लक्षताओं के समझे में ऐसे आपका फानेंसियल ग्यान बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। आपकी महतुपून फानेंसियल रणने इते के लिए हम आपकी संपतियों के चारों तरफ कोर्परेशन का कवच लपेटने की बहुत ज़्यादा सला देते हैं। धन्यावाद आईए चलते हैं अध्याइच्छे की तरफ जो है अमीर लोग पैसे का विष्कार करते हैं। आपका दिन शुब हूँ। पिछली रात मैंने लिखना बंद किया और एलेकजन्रव ग्राहम बेल के जीवन पर आधारित एक टीवी करिकरम देखा। बेल ने टेलिफोन का पेटेंट करवाया था और उनकी नई खोज की बहुत मांग थी। चुकि उन्हें एक बड़ी कमपनी की जुरूरत थी। इसल वेस्टन यूनियन के अग्जेक्स ने यह सुनते ही तियोरियन से डाली और परस्ताव को यह कह कर ठोगरा दिया कि मांगी जाने वाली कीमत बहुत ज्यादा है। बाकी इतियास है आर्बों डालर के उध्योग का जनम हुआ और एटी एंटी का जनम हुआ। अलेक्जेंडर ग्राहम बेल की कहानी खत्म होने के बाद श्याम के समाचार आ रहे थे। समाचारों में एक स्थानिया कमपनी के स्टोक में कटोती के बारे में एक ख़बर थी। करमचारी नाराज थे और शिकायद कर रहे थे कि कमपनी के मालिक जाज़तिया कर रहे हैं। कि उन्हें नोपरी से ने निकाला जाए उसने हाली में एक मकान खरीदा था और उसे डर था कि उसे मकान बेशना पड़ेगा कैमरा उसके अनुने विने पर नजरें गड़ाए था और पूरी दुनिया देख रही थी यह कहने की जुरूरत नहीं कि इसने मेरा ध्यान खेंच लिया मैं 1984 से विवसाइग रूप से पड़ा रहा हूँ यह एक बहुत अच्छा नुओ और पूरुसकार रहा है यह एक विचलित करने वाला काम भी है क्योंकि मैंने हजारों बच्चों को पड़ाया है और मैंने सभी में एक बात देखी है जिसमें मैं भी शामिलू हम में बहुत ज़्यादा संभावना ही होती है और हमें परकर्तिन ने बहुत से उपार दिये होते हैं परंतु जो चीज हम सभी को पीछे दकेलती है वह है कुद के बारे में शंका तकनिकी जानकारी की कमी के कारण हम पीछे नहीं रहते बल्कि आता हुए स्वास की कमी के कारण पीछे रहते हैं कई लोगों पर इसका अधर ज़्यादा होता है एक बार हम स्कूल छोड़ देते हैं कालेज डिगरी के होने या अच्छे नमबर आने का कोई खास मैतव नहीं होता सेक्षन एक माहूल के बाहर असली जिन्दगी में अच्छे नमबरों से ज़्यादा मैतव पून चीज़ की जरूरत होती है इसे गड़्स बहादुरी चाला की साहस परतिबा जोखिम लेने की एक्षमता इत्यादी के नाम से पुकारा जाता है यह तक्तुर सहाई इसे किसी भी नाम से पुकारा जाए पुल मिलाकर हमारे वेविशे पर स्कूल के नमबरों से ज़्यादा आसर डालता है हम सभी के वीतर एक बहादुर पुल्टिबा शाली और जोखिम लेने वाला चरितर मौजूद होता है परन्तु हम सभी के वीतर चरितर का एक दूसरा पैलू भी होता है जो अपने गुटने टेकर जरूर पढ़ने पर भीग भी मान सकता है मेरे इन कार्प्स के पाइलेट के रूप में वीतनाम में एक साल रहने के बाद मुझे अपने वीतर चुप इन दोनों चरितरों के बारे में अंतरंग जानकारी मिली दोनों में से किसी को भी बुरा नहीं कहा जा सकता परन्तु एक अध्यापक के रूप में मैंने यह जाना की व्यक्तिकी पृतिबा के सबसे बड़े ही दुश्मन है बहुत ज्यादा डर और खुद की इक्षमताओं के बारे में शंका यह देखकर मुझे दुख होता था कि कई विद्यारती जवाब जानते थे परन्तु उन में जवाब देने की हिम्मत नहीं थी असली जिन्दगी में स्मार्ट लोग आगे नहीं बढ़ पाते बहादूर लोग आगे बढ़ जाते हैं मेरे अपने अनुभव में आपके फाइनन्सियल जीनियस के लिए तकनिकी ग्यान में ज़रूरी है और साहस भी अगर आपको बहुत ज़्यादा डर लगता है तो आपकी प्रतिबा का दमन होता है मेरी कक्षाओं में में विद्यार्चियों को बहुत प्रेरित करता हूँ कि वे खत्रे लेना सीखें बहादूर बने और अपने प्रतिबा के दौर अपने डर को ताकत और सतुराई में बदल ले उस लोगों के लिए ऐसे डांत काम करता है जबकि कईयों को यह डराम ना लगता है मैंने यह भी जाना है कि ज़्यादा तर लोग पैसे के बारे में बहुत सुरक्षित के लिखेलना पसंद करते है मैंने ऐसे सवाल भी चुने है जो किम क्यों लिये जाएं अपने फैनेंसियल आईक्यू को विक्षित करने की जंजट क्यों उठाई जाए मैं पैसे की समझ क्यों विक्षित करूँ और मैं जवाब जानता हूँ केवल इसलिए तकि आपके पास ज़्यादा विकल्प होँ हमारे आगे बहुत से परिवतन खड़े हैं जिस तरह मैंने इस अध्याई के शुरू में युवाव इसका अलेकजेंडर ग्राहम बेल की कहनी बताई थी आगे आने वाले सालों में उनकी तरह के कई और लोग होंगे बिल गेट्स की तरह के सेंकड़ों लोग होंगे और दुनिया भर में हर साल माइक्रोसोफ जैसे बहुत सी अत्यदिक साफल कंपनियां बनेंगी और दिवालिया पन कंपनी बंध होने स्टाफ निकालने की बहुत सी घटना ही होगी तो आपको फाइनन्सियल आईक्यू विक्षिट करने की जंजट में क्यों पढ़ना चाहिए इसका जवाब कोई और नहीं दे सकता आप खुद दे सकते हैं परुर्टो मैं आपको बता दूँ कि मैं इसा क्यों करता हूँ मैं इसलिए इसा करता हूँ क्योंकि आज का यूग सबसे ज़धा रोमांच काड़ी यूग है मैं चाहता हूँ कि कि मैं परिवरतन से डलने के बजाए उसका स्वागत करूँ मैं चाहता हूँ कि मैं लाकों करोणों बनाने के बारे में रोमांचित रहूँ ने की सिर्फ अपनी तनखा बढ़ाने के बारे में आज का यूग सरवादिक रोमांच कारी समय है जो दुनिया के इतियास में अबुत पुरू है कई फीडियों के बाद लोग इस यूग याद करते हूए यह कहेंगे कि यह कितना ज्यादा रोमांच कारी रहा होगा इसे पुराने की मौत नए का जनम का यूग कहा जाएगा इस यूग में बहुत उतल उतल थी और रोमांच भी था तो अपने फाइनन्सियल आईको को विक्सित करने की जंजट क्यों उठाई जाए क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आप ज़्यादा अमीर हो जाएंगे और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आगे आने वाला समय आप के लिए डरावना होगा उस समय में आप बहुत दूरी से आगे बढ़ने वाले लोगों को सफलोते देखी ने और पुराने सिदान्तों से जगड़ी रहने वाले लोगों को ऐस सफलोते देखी ने 300 साल पहले जमीन ही समपत्ती थी इसलिए जिस आदमे के पास जमीन थी उसके पास समपत्ती थी फिर फैक्टरियां आई उत्पादन शुरू हुआ और अमेरिका में अपना दबदबा बना लिया उत्द्योगपती के पास समपत्ती आ गई आज सुचना का यूब है इसलिए जिस आदमे के पास जितनी ज़्यादा और जल्दी सुचना आ जाती है वह है अमीर हो जाता है समझ्या यह है कि सुचना दुनिया भर में परकास की गती से उड़ रही है इस नई समपत्ती को सीमा और दाइर हो में नहीं बाला जा सकता जिस तरह जमीन और फेक्ट्यों को बाला जा सकता हुआ परिवरतन ज्यादा तेजुर ज्यादा नटकिये होंगी नई करोण पुतियों लिश्किया में नटकिया बडोत्री होगी एसे भी लोग होंगे जो पीछे छूट जाएं आज मैं इतने सारे लोगों को संगर्स करते देखता हूँ और ज्यादा प्राए ज्यादा कड़ी मेनत करते देखता हूँ तो एसा सिर्भी इसलिए होता है क्योंकि वे पुराने विचारों को कसकर पकड़े रहते हैं वे चाते हैं कि चीज़ें उनके हिसाब से हो वे परिवर्तन का विरोध करते हैं मैं एसे लोगों को जानता हूँ जिनकी नोकरित सूट गई है गर बिग गया है और वे इसके लिए टेक्नोलजी आर्थवे उस्ता या अपने बोस को दोस्त लेते हैं दुरभागे से उन्हें यह मैसूस ही नहीं होता कि वे भी समश्या का कारण हो सकते हैं पुराने विचार उनके सबसे बड़े विरोधी बन जाते हैं और इसा इसलिए होता है क्योंकि वे यह नहीं जान पाते की जो विचार पुराने जमाने में समपत्ती था वे आज इसलिए नहीं है क्योंकि जमाना आगे बढ़ चुका है एक दोपेर मैं अपने दोबारा इजाद किये के बोर्ड गिम कैश्फलो से सिख्षा दे रहा था मेरा एक दोस्त किसी को अपने साथ लेकर आया ताकि वे भी सीख सकी दोस्त की के दोस्त का हाली में तलाक हुआ था तलाक के मुगदूएं में उसके हाथ बुरी तरह जल गए थे और वहे आपको कुछ जवाब ढून रही थी उसके मित्र को लगा कि शायद इस खेल से उसे कुछ चिखने को मिलेगा इस खेल को इस तरह से बनाया गया है ताकि लोग यह सीख सकें कि पैसा किस तरह काम करता है खेलने के दोरान वे इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट के आपसी संबन के बारे में सीखते हैं वे सीखते हैं कि किस तरह दोनों के भी इस कैस का फ्लो होता है और किस तरह पैसे की रहा में आपको अपनी संपत्ति वाले कालम से निकलने वाले मासिक गैसों लोगों बढ़ाना होता है ताकि यह आपके मासिक खर्च से ज़्यादा हो जाए एक बार आप इसे आसिल कर लेते हैं तो आप सुआद और से बाहर निकल जाते हैं और तेज रहा पर चल पड़ते हैं जैसा मैंने कहा है कुछ लोगी स्केल से नफरत करते हैं कुछ इससे प्रेम करते हैं और कुछ इसका मतलब ही नहीं समझ पाते हैं एक महिला ने कुछ शीखने का बहुमली अफसर खो दिया शुरुवती राउंड में उसने एक डूडेट काड़ खींचा जिस पर एक नाव बनी होई थी पहले तो वह खुश हुई अरे मेरे पास तो एक नाव है फिर जब उसके मित्र ने यह बताया कि किस तरह आंकड़े उसके इंकम स्टेट्मेंट और बैलेंस सीट पर काम करते हैं तो वह एक उन्ठी तो हो गई क्योंकि उसे एक निप चरावी पसंद नहीं था बाकी के खिलाड़ियों ने शान्ति पुरूप इंतिजार किया जब उनका दोस्ति इंकम स्टेट्मेंट बैलेंस सीट और मासी कैस फ्लो के बारे में उसे समझाता है अजानक जब उसने यह जान लिया यह आंकडे किस तरह काम करते हैं तो उसे यह जानकल जटका लगा कि उसकी नाओ उसे जिन्दा खा रही है बाद में वह डाउन साइज हो गई और उसे एक बच्चा भी हो गया यह उनके लिए एक बहयानक खेल साबित हुआ कक्षा के बाद उसका दोस्त आया और उसने मुझे बताया कि वह बहुत विचलित है वह कक्षा में निवेस के बारे में सीखने के लिए आई थी और उसे यह बहुत मुर्गता पूम लगा था कि इतने बेकार खेल को खेलने में इतना जारा समय बरबाद किया जाई उसके मित्र ने उसे यह समझाने की कोशिस की कि वह बने बित्र जांक कर देके क्या यह खेल उसके किसी अंदरूनी फैलो को उजागर कर रहा है इस सुजाओ पर उस महिला ने अपना पैसा वापिस मांग लिया उसने कहा कि यह विचार मुर्गता पूर्ण है कि कोई खेल किसी के अंदरूनी फैलो को उजागर करता है उसका पैसा ततकाल वापिस कर दिया जाई और वह वापिस चली गई 1984 से मैं करोडों कमा रहा हूँ और सिर्फ इसलिए कमा रहा हूँ क्योंकि स्कूल सिस्टम वह नहीं सिखा था जो मैं सिखा रहा हूँ स्कूल में ज़्यादा तर्शिक्षक वासन देते हैं अपने चातर जीवन में मुझे वासनों से चिर थी मुझे बहुत जल्दी गोरियत हो जाती थी और मेरा दिमाग इधर उधर बठकने लगता है 1984 में मैंने खेल खेल में सिख्षा देना चालू किया मैंने व्यासक विद्यार्थियों को परोफसाइद किया कि वे इन खेलों को ज्यान बढ़ाने के इस प्रेलू से देखें कि वे क्या जानते हैं और उन्हें क्या सीखना चाहिए सबसे मैतुपोन बात यह है सबसे मैतुपोन बात यह है कि इस खेल में आदमी के विवार पर भी प्रकास पड़ता है यह एक तत्काल फीड़बेक सिस्टम दिये टीचर लेक्चर दे इसके बजाए खेल एक वेक टिगत लेक्चर बन जाता है जो आप के लिए बनाया गया है उस मैला के मित्र ने बाद में मुझे पूरी बात बताने के लिए उसने कहा कि उसकी मित्र अब शान्त है शान्त होने के बाद उसने खेल और अपने जीवन के वीच में कुछ आप से सम्मन्द की मैसूश की है हालांकि उसके और उसके पती के पास नाओ नहीं थी परन्तो उसके पास बाकी सब चीजे थी वह अपने तलाक के बाद बहुत नाराज थी उसका पती एक कम उमर की महिला के साथ बाग गया था और 20 साल के वे भाई जीवन के बाद उसके पास दोलत के नाम पर बहुत कम सामान था उसके बीच बांटने के लिए लगवग कुछ भी नहीं था 20 साल के उनकी शादी सुदा जिन्दगी में मज़ा बहुत आया था परन तो उन्होंने केवल डेडू डेकर ठेकिये थे उसने यह मैसूस किया कि आंकडों पर उसका गुस्सा इंकम स्टेटमेंट और बैलेंस सीट पर इसलिए था क्योंकि वे उन्हें समझ नहीं पा रही थी उसका यह मानना था कि पैसे देलेगा इसाब किताब रखना पूर उसका काम है वह घर संबालती थी और उसका पती पैसों को संबालता था उसे अव यह पक्का बरोसा हो चुका था कि उनकी शादी के आखरी पांच सालों में उसके पती ने उससे पैसे चुपाई थे वह इस बात पर खुच से नाराज थी कि उसे यह पता ही नहीं चला था कि पैसा कहा गया है और यह भी पता नहीं चला था कि उसका किसी दूसरी औरत के साथ संबन्द बन चुका है बोर्ड गेम की यह तरह दुनिया भी पतकाल फीड़ बैक देती है अगर हम ज़्यादा ध्यान दें तो हम ज़्यादा सीख सकते हैं कुछ समय पहले की बात है मैंने अपनी पतनी से का कि दोवी ने मेरी पेंट को सिकोड दिया मेरी पतनी दीवे से मुस्पुर आई और उसने मेरे पेट में उंगले गडाते हुए मुझे बताया कि पेंट नहीं सिर्कुडी है बल्कि कोई और चीज फैल गई है कैश पलो ना मगिया है खेल हर किलाड़ी को विर्तिकत फीड़ बैक देने के इसाब से तैयार किया गया है इसका लक्ष है आपको विकल्ब परदान करना है अगर आप नाव वाला कार्ड निकालते हैं और यह आपको करज में डाल देता है तो सवाल यह उठता है अब आप क्या कर सकते है आपके पास कितने फाइनाशियल विकल्ब मौजूद है यही खेल का लक्ष है कि लड़ियों को सोचना सिखाना ताकि वे नए और बहुत से फाइनाशियल विकल्ब बना सकें मैंने एक अजार से ज़्यादा लोगों को यह खेल खेलते देखा है वे लोग जो इस खेल की चुहा दोड़के सबसे जल्दी निकल जाते है उन्हें अंकों की समझ होती है और उनके पास रचनात्मक फाइनाशियल दिबाक होता है वे बहुत से फाइनाशियल विकल्बों को देख सकते हैं जिन लोगों को सबसे ज़्यादा समय लगता है वे एसे लोग होते हैं जिने अंकों की समझ नहीं होती और जिने प्राइन निवेस की ताकत का एसास नहीं होता अमेर लोग प्राइन रचनात्मक होते हैं असली जिन्दगी में भी आर्थी ग्रूप से सबल नहीं होते हर कोई उन से आगे निकल जाता है इस तर्थे के बावजूद कि उनके पास पैसा होता है और यही असली जिन्दगी में भी होता है यसे बहुत से लोग है जिनके पास बहुत सा पैसा होता है और फिर भी वे आर् 20 है प्राटियों में सबसे अमीर हुआ करता था जब स्थानिय शुगर प्लांटेशन बंद हुआ तो वह जिस कमपनी के लिए काम करता था वह भी बंद हो भी उसके दिमाग में केवले एक विकल्ब था और वह पुराना विकल्ब था कड़ी में इनत करो समश्या यह थी कि उसे कोई बराबरी की नोकरी नहीं मिल पाई जो पुरानी कमपनी में उसकी वरिष्टा को मने इसका परेणाम यह हुआ कि वह आभी जो काम कर रहा है उसकी योग गिता के बहुत नीचे के काम है और इसलिए उसकी तनक्वा कम है उसे जिन्दा रहने के लिए जितना पैसा चाहिए इतना कमाने के लिए उसे तीन नोकरियां करनी पढ़ रही है मैंने कैश प्रो खेलने वाले लोगों को यह शिकायत करते सुना है कि सही मौका देने वाले कार्ड उनके पास नहीं आ रही है इसलिए वे जहां के तहां बैठे रहते है मैं इसे लोगों को जानता हूँ जो असली जिन्दगी में भी एसाई करते है वे बैठकर सही मौके के आने का इंतजार करते है मैंने लोगों को सही मौके वाले कार्ड का इंतजार करते देखा है और फिर उनके पास परियाप्त पैसा नहीं होता फिर वे यह ऐसी कायद करते हैं कि अगर उनके पास ज़्यादा पैसा होता तो वे चुहाद ओड़ के बाहर निकल सकते थे इसलिए वे वे वहीं बैटे रहते हैं मैं असले जिन्दगी में भी ऐसे लोगों को जानता हूँ जो यही करते हैं वे महान आउसर देखते हैं परंट उनके पास पैसा नहीं होता और मैं देखता हूँ कि लोग एक महान आउसर वाले काड को खिंशते हैं उसे जोर से पढ़ते हैं और उन्हें यह पता ही नहीं होता कि यह एक महान आउसर है, उनके पास पैसा भी होता है, समय भी होता है, कार्ड भी होता है, परन्तों वे आउसर को नहीं देख पाते हैं, वे यह देखने में ऐसा खल हो जाते हैं, कि चुहादोर से बच निकलने के लिए यह किस तरह उनके फ सामने पढ़ा हुआ मिलता है पर उसे नहीं धेक पाते एक साल बाद उन्हें इसका पता चलता है जब बाकी सबी लोग अमीर बन जाते हैं financial बुद्धी का मतलब है ज़्यादा विकल्ब होना अगर आउसर आपके सामने नहीं आ रही है तो आप अपनी आर्थिक्स्टित इस उधारने के लिए क्या कर सकते हैं अगर कोई आउसर आपकी गोद में आ रहा है और आपके पास पैसा नहीं है और बैंक वाले आपको उधार नहीं दे रही है तो आप उस उसर से कैसे लाव उठा सकते हैं अगर आपका अनुमान गलत है और अगर आप इसके उमीद करते हैं कि वह नहीं होता है तो आप किस तरह एक निम्बू को लाकों में बदल सकते हैं यह financial बुद्धी है इसका मतलब है कि आप अपनी पैसे की समश्या गोच सुल जाने में कितने रचनात्मक है ज्यादातर लोग के विलेक समादान जानते हैं कड़ी मेनत करो, बचत करो और उधार लो तो आपको अपनी financial बुद्धी क्यों पढ़ानी चाहिए क्योंकि आप उस तरह के इनसान होना चाहते हैं जो अपनी किसमत खुद बनाता हो आप जो होता है उसे होने देते हैं और उसे बेहतर में बदलने की क्शमता रखते हैं बहुत कम लोग यह समझ बाते हैं की किसमत भी हमी बनाते हैं जिस तरह की पैसा बनाया चाता है अगर आप जिए आप जड़ा किसमत वाले होना चाहते हैं और जड़ा पैसा बनाना चाहते हैं तो कड़ी मेनब करने के अलावा आपकी financial वुद्ध में तो क्हों है अगर आप उस तरह के आदमी है जो सभी चीज होने का इंतजार करता है तो शायद आपको बहुत लंबे समय तक इंतजार करना पड़ेगा यह है तो उसी तरह की बात हो गई कि आप गैरेज से गाड़े निकालने से पहले यह है पक्ता करना चाहें कि अगले पांस मिल तक भी सभी स्ट्रिट लाइटें हरी हो जब हम छोटे थे तो अमेर डैड़ी माईक और मुझे लगाता यह है बताते थे पैसा असल ही नहीं है अमेर डैड़ी हमें बार बार यह है याद दिलाया करते थे कि जब हमने प्लास्टर आप एर इसके सिक्षे डाले थे तो हम पैसे के रह الس सबसे करीब आ गई थे क्योंकि हम पैसा बना रही थे गरीब और मद्यमर पैसे के लिए काम करते हैं उनका कहना है अमीर लोग पैसे बनाते हैं आप धन को जितना असली समझेंगे आप उसके लिए उतनी ज्यादा मेनत से काम करेंगे अगर आप इस विचार को मन में उतार लें कि पैसा असली चीज नहीं है तो आप ज़्यादा तेजिसे अमीर बन सकते है अगर पैसा असली चीज नहीं है तो फिर क्या है माई कोर में उनसे यह सवाल पूस्ते थे पैसा वह है जिसके बारे में हम सहमत हो जाए अमेर डेडी इतना ही जबाब देते थे हमारे पास जो इकलोती सबसे शक्ति साली पुन्जी है वह है हमारा दिवार अगर इसे अच्छी तरह प्रसिक्षित कर दिया जाई तो यह एक पल में धेर सारी दोलत बना सकता है इतनी दोलत कि तीन सो साल पहले के राजाओं और रानियों ने सपने में भी नहीं देखी होगी एक एपर सिक्षित वेक्ति बहुत ज़्यादा गरीबी भी बना सकता है जो पीडी दर पीडी चलने के कारण कई पीडियों तक बनी रह सकती है सुचना के ECU में पैसा मिनिटों में बन जाता है कुछ लोग तो जीरो से शुरू करके एविश्वसनिया रूप से अमियों हो जाते हैं और इसके लिए वेकेवल कुछ विचारों और अन्मंदों का सारा लेते हैं आपको यह बात वे लोग असानी से बता सकते हैं जो स्टोक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं या दूसरे निवेस करते हैं क्योंकि वहां अक्सर रेसा होता रहता है कुछ नहीं से तदकाल करोडों मनाई जा सकते हैं और कुछ नहीं से मेरा मतलब है बिना पैसे के लेंदेन की यह अनुमंद के द्वारा किया जाता है ट्रेडिंग पीट में हाथ के एक संकेट से टोरंटों के ग्रहाक के आदेश पर लिस्बन के ट्रेडर्स की स्क्रीन पर बत्ती जलती हैं और शेर पलवर में टोरंटों पहुंच जाते हैं एक मिनट बाद शेर बेचने का आदेश दिया जाता है और वे पलवर में बिख जाते हैं इस पूरे मामले में धन का लेंदेन नहीं हुआ अनुमंदों का हुआ था तो अपनी फाइनशियल परतिवा क्यों विक्सित करें इसका जवाब के वला आप ही दे सकते हैं मैं आपको बता सकता हूँ कि मैं क्यों इसे विक्सित कर रहा हूँ मैं इसा इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं तेज इसे दन कमाना चाहता हूँ इसलिए नहीं कि मुझे इसकी जुरूरत है बलकि इसलिए क्योंकि मैं इसकर करना चाहता हूँ यह सीखने के दिल्चस्प पर किरिया है मैं अपना फाइनास से लाइक यू इसलिए विक्षिट करता हूँ क्योंकि मैं दुनिया के सबसे तेज और सबसे बड़े खेल में भाग लेना चाहता हूँ और अपने छोटे तरीके से मैं मानवता के अबूत्पुरु विकास का हिस्सा होना चाहता हूँ एक एसे यूप का जहां इनसान विशुद रूप से केवल अबने दिमाग से काम करते हैं शरीर से नहीं इसके अलावा यहां ज्यादा रोमांच है यहां पैसा है यहां डर है यहां आनंद है इसलिए मैं अपनी फाइनेंशियल बुद्धी में निवेश करता हूँ और अपनी सबसे शक्ति साली संपत्ति को विक्सित करता हूँ मैं बहादुरी से आगे बढ़ने वाले लोगों के साथ होना चाहता हूँ मैं पीछे रह जाने वाले लोगों के साथ नहीं होना चाहता हूँ मैं पैसे बनाने वाला एक आसान उगान देना चाहता हूँ 1990 के दसक की सुरुवात में फिनिक्स की अर्थ्वे वस्ता बहुत बुरी थी, मैं गुड मॉर्निंग अमेरिका टीवी सीरियल देख रहा था, जब एक फाइनेंसियल प्लानर आया, और उसने निरासवादी बविशयवाणी करना शुरू कर दिया, उसकी सला थी, पैसे बचाओ, हर मेने सो डालर बचाओ और 40 सालों में आप भी करोण भी बन सकते हैं, खैर हर मेने निश्ची तरकम बचाना भी एक अच्छा विचार है, यह एक विकल्ब है, एक एसा विकल्ब जिसे बहुत से लोग मान लेंगे, समश्या यह है कि एसा करने से आदमी यह नहीं जान पाता, कि उसके आसपास क्या ह हो रहा है, फिर अपने पैसे में ज़्यादा मैत्रपौन बडोदरी के बड़े मुकों का फाइदा नहीं उठा पाते, दुनिया उनके पास से प्रूजरकत आगे बढ़ जाती है, जैसा मैंने कहा, अर्थवे उस्ता उसमें बहुत बुरे आल में थी, निवेसकों के लिए एक आदर्स बादार्स दिती थी, मेरा काफी पैसा उस समें स्टोप मार्केट और अपार्टमेंट आउसेज में पसा हुआ था, मेरे पास नगत पैसा नहीं था, चुंकि हर कोई बेच रहा था, इसलिए मैं खरीद रहा था, मैं पैसे बचा नहीं रहा था, मैं निवेस कर वयानक थी, मैं बहुत चोटे-चोटे निवेसों को तो बढ़न नहीं कर सकता, परंतु कई बड़ी बातें जरूर बताना चाओंगा, वे घर जिनकी कीमत कभी एक लाग डालर होती थी, अब पिछे तरसो डालर के रह गए थी, परंतु स्थानिया रियल इस्टेट आफिस म पर खरीदारी करना शुरू कर दिया, इन जगों पर पिछे तरह जार डालर का अगर बीस जार डालर या इस से भी कम में खरीदा जा सकता था, मैंने अपने मित्तर से दो जार डालर का लोन लिया, नबे दिनों में एक लोन पर ब्यास दो सो डालर था, मैंने वकील को कैशिय वेस्त हो गया और लगातार बजने लगा संभावित खरीदारों को छाटा गया और एक बार मकान कानूनी रूप से मेरे नाम हो गया तो सभी संभावित खरीदारों को कर देखने की इजाज़त दी गई अत्यांत रुत्मांचकारी गठना करम के बीच घर कुछी मिंटों में बिग गया मैंने प्चीस सो डालर की प्रसेसिंग फीस मांगी जो मुझे खुशी खुशी दे दी गई और इसके बाद कानूनी नमांतरन की कारवाई चलू होगी मैंने अपने मित्र के दो जार डालर के करज में दो सो डालर ब्याज मिला कर उसे देते हैं वह खुश था वह में संपत्ती वाले कालम में 40,000 डालर जमा कर दिये थे इस पूरी कारवाई में मुझे 5 गंटे लगे थे तो अब जबकि आप में पैसे की समझा आ चुकी है और आप अंक बढ़ सकते हैं मैं आपको दिखाऊंगा कि यह किस तरह पैसे का आविसकार करने का उधारन है मंदी के बाजार में अपने खाली समय में मैंने और मेरी पत्नी ने इस तरह के 600 दे निफटाई जबकि हमारा ज्यादातर पैसा बड़ी प्रोपर्टी और स्टाक मार्केट में फशा हुआ था हम खरीदने और बेशने के सोदे में अपनी संपत्ती वाले कालम में 1,90,000 डालर से ज ज्यादातर भाग हमारे प्राइवेट कोर्परेशन दवारा सुर्क्षित था इस 19,000 डालर परतिवर्स का बड़ा हिस्सा हमारी कंपनी की कारों पेट्रोल ट्रिप्स भी में इंगराहकों के सारदी नरित्यादी चीज़ों पर खर्च हो सकता था जब तक सरकार को सामदनी पर टेक्स लगाने का मोखा मिलता तब तक यह कानूनी रूप से खर्च हो चुका होता है अपनी फाइनेंसियल गुद्धी के इस्तिमाल से पैसा किस तरह पुजा जा सकता है बनाया जा सकता है और सुरक्षित किया जा सकता है यह इसका एक आसान उधारण है खुद से पूछें एक लाग नब्यजार डालर बचाने के लिए आपको कितना समय लगेगा क्या बैंक का आपके पैसे बर दस फिस के ब्यास देगा और सपत वतर तिस सालों तक वैब था मुझे आसा है कि वे मुझे कभी एक लाग नब्यजार डालर नहीं देंगी मुझे टैक्स देना पड़ेगा और वे मुझे मूल दन देते हैं और इसके अलावा तिस साल के समय में एक लाग नब्यजार डालर दिये जाने से कुल आम्दनी पांस लाग डालर से ज्यादा कि क्या होगा अगर कोई वेक्टी पैसे नहीं चुकाई ऐसा होता है और यह एक अच्छी ख़बर है 1994 से 97 तक फिनिक्स रियल इस्टेट बाजार देश में सबसे ज्यादा गरम बाजार सावित हुआ उस 60,000 डालर के गर को दुबारा 70,000 डॉलर ने बेचा जा सकता है और एक ब जब मैंने पहली बार घर बेचा था तो मैंने केवल 2000 डालर खर्च किये थे तकनिकी द्रिस्टे से इस सोदे में मेरा एक भी पैसा खर्च नहीं हुआ था निवेस पर मेरी वसूली अनंत थी यह एक उधारन है कि पैसा पास में नहीं होने पर भी बहुत सा पैसा किस तरह कम आ रेता हूं निवेस पर मेरी वापसी क्या होगी अगर मैं बिना पैसे के पैसे बनाता हूं मैं नहीं जानता पर तो यह सो डालर हर मेंने बचाने से बेथर तो है ही सो डालर हर मेंने दरशल देड़ सो डालर पर ती मां की रकम है क्योंकि 40 सालों तक इस पर पांस पिस्दी का टेक्स लग चुका है और एक बार फिर आई पर पांस पिस्दी टेक्स लगता है यह करना बहुत बुद्धिमाने की बात नहीं है यह सुरक्षित हो सकता है पूरे अमेरिका की इर्शागा के अंदर बना हुआ है जो गर उस समय मने साथ हजार डॉलर में बेचे थे आज उनकी किमत एक लाग दस हजार डॉलर हो चुकी है अब भी यह से मौकी है परंतु अब उनकी खोज करने में मुझे बहुत समय और पैसा कर्च करना पड़ेगा वे दुरलब है परंतु आज हजारों खरीदार इन सोदों की तलास में बठक रहे हैं और बहुत कम समझदारी वेरे मौके मौझे मौझे बाजार बदल चुका है यह आगे बढ़ने का समय है और संपत्री वाले कालम में दूसरे मौके डूमने का समय है आप यहां इसा नहीं कर सकते यह कानून के खिलाफ है आप जोट बोल रहे हैं मैं इस तरह की परतिक्रिया हूँ को ज़्यादा सुनता हूँ और क्या आप मुझे इसा करने का तरीका बता सकते है यह आगर है कम सुनता हूँ गनीत असाल है आपको इसमें पीज गनीत या कैल्कुलेशन की जुरूरत नहीं है मैं ज़्यादा इसलिए नहीं लिखता क्योंकि एस्क्रो कमपनी का नूनी सोदों को संबालती है और बुगतान की सेवा को भी मुझे चत ठीक करवाने अटाइलेक ठीक करवाने में जंजट भी नहीं उटानी परती क्योंकि यह कामगर के मलिक का है यह उनका घर है कभी गवार कोई पैसा नहीं चुकाता और यह भी अच्छा होता है क्योंकि उसके विलम शुल्क मिलता है यह वेगार छोड़ कर चले जाते हैं और प्रोपरटी एक बार फिर से बेश दी जाती है पोर्ट सिस्टम यह ऐसर संभाल लेता है और हो सकता है यह आपके इलाके में काम नहीं करें बाजार के स्थितिया अलग हो सकती है पर तो यह उदारन दरसाता है कि किस तरह एक आसान वित्यपर करिया कुछी समय में लाकों डाना बना सकती है जिसे बनाने में आपका ज़्यादा पैसा भी नहीं लगता और आपको जोखिम भी कम होता है यह अनुबंद से बनाए जाने वाले पैसे का उधारन है जिसके पास भी हाई स्कूल तक की सिक्षा है वह इसा कर सकता है परन्तु ज़्यादातर लोग इसा नहीं करते ज़्यादातर लोग मेहनत करो और पैसे बनाओ कि पुरानी सला सुनते है लग वक 30 गंटे की मेहनत के बाद एक लाग 90 जार डालर संपत्ती वैले कलों में आगे और इसके लिए टेक्स भी नहीं देना पड़ा इन में से कौन से सला आपको ज़्यादा कठिन लगती है नमबर एक कड़ी मेहनत करो पचास विजदी की दर से टेक्स चुको और फिर जो रकम बचती है उसमें से बचत करो आपकी बचत पर आपको पांस विजदी ब्याज भीता है जिस पर एक बार फिर टेक्स लगता है या नमबर दो पैसे की समझ विक्सित करने का समय निकाले और अपने दिमाग और समपती वाले कालम की ताकत का इस्तेमाल करें इसमें वह समय भी जोड़ ले जो आपको विकल्प नमबर एक के परियोग द्वारा एक लाख नबे जार डालर बचाने में लगता है क्योंकि समय आपकी सबसे बड़ी समपती है अब आप समझ सकते हैं कि मैं क्यों चुप चाबा बना से रेलाता हूँ जब मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ मेरा बच्छा स्कूल में अच्छी बढ़ाई कर रहा है और उसे अच्छी सिख्षा मिल रही है यह अच्छी हो सकती है परन्तु क्या यह प्रियाप्त है मैं जानता हूँ कि उप्यूप निवेस टकनीक एक छोटी टकनीक है इसे यह बताने के लिए लिखा गया है कि किस तरह एक छोटी सी रकम बड़ी रकम में बदल सकती है एक बार फिर मेरी सफलता यह बताती है कि मजबूत विटिया निव कितनी मेतवकून होती है जो मजबूत विटिया सिक्षा से शुरू होती है मैंने इसे पहले कहा है और यह एकदम मेतवकून है और यह इतना मेतवकून है कि मैं इसे एक बार फिर दो रहना चाओंगा वित्य गुदी चार मुख्य तकने की तक्ष्टाओं से मिलकर बनती है नमबर एक वित्य साक्षरता अंकों को पढ़ने की योगेता नमबर दो निवेश की रननेती धन दवारा धन बनाने का विग्यान नमबर तीन बाजार मांग और पूर्थी ग्राहम बेल ने बाजार को वह दिया जो इसे चाहिए था यही बिलगेट्स ने भी दिया यह मुका भी बाजार ने दिया था 20,000 डालर ने कोई मकान खरीट कर उसे 60,000 डालर में बेच दिया जाई जबकि उसके असली किमत पीछे 30,000 डालर थी कोई खरीद रहा था, कोई बेच रहा था नमबर 4, कानून अकाउंटिंग, कार्पोरेट, स्टेट और नेशनल कानून और नेतियों के बारे में जाग डुकता मैं नियमों के बितर रहकर खोल मैं नियमों के बितर रहकर खेलने की सला देता हूँ अगर आप पैसे काविस्कार करना चाहते हैं तो आप में या मूल गूतादार सिला होना चाहिए या इन दक्षताओं का समन्वे होना चाहिए चाहिए आप इसा छोटे घर, बड़े अफ़र्टमेंट, कमपनिया, स्टो, बांड, विच्वल फंड, मुल्यवान दातुएं बेसबाल कार्ड खरीद कर करें या इसी किसम का कोई दूसरा काम करें 1996 तक डियल एस्टेट मार्केट सुर्खियों में था और हर कोई इसमें जा रहा था स्टोक मार्केट में भी बूम हो रहा था और हर कोई इसमें जा रहा था अमेरिका की अत्वे उस्तावने पैरों पर खड़ी हो रही थी मैंने 1996 में में बेसना सालो कर दिया और अब मैं पेरू, नारवे, अलेशिया और फिलिपिन्स की यात्रा कर रहा था निवेश बढ़ गए थे जहां तक खरिदारी का सवाल था अब हम रियल एस्टेट बाजार बेजे पाहर थे मैं आसा करता हूँ कि 6 छोटे गरों के सोधे को बेज दूँगा और 40,000 डॉलर के नोट को धन में बदल लूँगा मुझे अपने अकाउंटेंट को बुला कर उसे कहना पड़ता है कि वह इतनी रकम के लिए तैयार हो जाए और इसे टेक्स से बचाने के लिए तरीकिक होजे मैं आपको सिर्फ इतनी सी बात बताना चाहता हूँ कि निवेस आते जाते रहते हैं मार्केट गड़ता और बढ़ता रहता है अर्थ वेवस्ताइं सुदरती और बिगड़ती रहती है दुनिया आपको हर दिन जिन्दगी यानूठे अउसर देती रहती है आपकी जिन्दगी के हर दिन परंतुपराई हम उन्हें देख नहीं पते हैं परंतुबे वहा होते हैं और टेक्नोलजी जितनी ज़्यादा बदलती है आपके और आपके परिवार के लिए स्थाई आर्थिक सुरुक्षा के लिए उतने ही ज्यादा मोखे होते हैं तो अपनी financial बुद्धी को विक्षित करने की जंजट क्यों उठाई जाई एक बार फिर मैं यही कहूंगा कि आप यह इसका जवाब दे सकते हैं मैं जानता हूँ कि मैं क्यों इसे सीखता हूँ और विक्षित करता हूँ मैं इसा इसलिए करता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि परिवर्थन हो रहे हैं और होने वाले हैं मैं परिवर्थनों का स्वागत करता हूँ और अतीज से चिपका नहीं रहना चाहता मैं जानता हूँ कि मार्केट में जुआर आएगा और मार्केट में बाटे भी आएगा मैं लगातार अपने फाइनन्सियल गुद्धी को विक्सित करना चाहता हूँ क्योंकि मार्केट में हर परिवतन पर कुछ लोग अपने नोकलियों के लिए अपने गुपने टेक कर भीख मांगेंगे इसी समय कई दूसरे लोग जिंदगी द्वारा दिये गए निम्बूओं को लेकर उन्हें करोडों में बदल लेंगे और हमें यह नहीं बूलना चाहिए यह हमें कभी कबार जिंदगी निम्बूद ही देती है यही फाइनेशल बूदी है मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि मैंने निम्बूओं को किस तरह करोडों में बदला व्यक्तिकत रूप से मैं व्यक्तिकत निवेसों के कई और उदान देने से जिजगता हूँ मैं इसलिए जिजगता हूँ क्योंकि मुझे डर है कि मुझे बड़ बोला या अपनी सेखी बगारने वाला कहा जाएगा यह मेरा इरादा नहीं है मैं सिर्फ इसलिए उदान देता हूँ ताकि उसके अंकों और समयावद्दी से सच्ची और सामान गड़ताओं को बताया जा सके मैं उदारन इसलिए देता हूँ ताकि आपको यह बता सकूँ कि यह आसान है यह ज़दा आसान है अगर आप फाइनेंशियल बुद्धी के चार स्थम्भों के जानकार है वेक्टिकत रूप से फाइनेंशियल बुद्धी के लिए दो मुखे सादनों का इस्तेमाल करता हूँ रियल इस्टेट और सोटे स्टोप्स मैं रियल इस्टेट को अपने नीव की तरह इस्तेमाल करता हूँ हर दिन मेरी प्रोपर्डी कैश्फ लोग पुदान करती है और उनका मुल्य बढ़ता जाता है सोटी पुझी के स्टोप्स को तेज बढ़ोतरी के लिए इस्तेमाल किया जाता है मैं अपने द्वारा की गई हर चीज की अनुसंसान नहीं करता दारण केवल उधारणी है अगर आउस्टर बहुत जटिल है और मैं निवेस को नहीं समझ पाता हूँ तो मैं निवेस नहीं करता हूँ पैसे के बारे में निरने लेने में हमें केवल साधारन गनीत और कमन सेंस की दूरत होती है उदारनों का प्रियोग निमन पांच कारणों से किया जाता है नमबर एक, लोगों को ज़्यादा सीखने के लिए प्रेयरित करने के लिए नमबर दो, लोगों को यह बताने के लिए कि अगर नहीं मलगूत है तो पैसे का महल बनाना असान है नमबर तीन, यह बताने के लिए कि कोई धेर सारा पैसा बना सकता है नमबर चार, यह दिखाने के लिए कि आपके लक्षों को हासिल करने के करोड़ों तरीकी है नमबर पांस यह बताने के लिए कि यह कोई राकेट विक्यान नहीं है 1989 में मैं ओरेगन के पोर्टलेंड में एक खूपसूर। जगह पर जोगिंग किया करता था यह एक उपनगर था जहां छोटे छोटे गर्वने हुए थे वे छोटे और सुन्दर थे हर कई मुझे विकाओ है के बौड दिखते थे लिंबर मारकेट का बुरा हल था स्टोक मारकेट में क्रैश हुआ था और अर्थ लेस्ता में मन्दी थी एक सरक पर मैंने विकाओ है का बौड देखा काफी लंबे समय से महां लगा हुआ था वे पुराना दिख रहा था एक दिन इसके पास से जोगिंग करते समय मेरी मुलाकात इसके मालिक से हो गई जो परिशान दिखा था मैंने पूछा आपने अपने घर की क्या किमत लगाई है मालिक गुमा और फिकी मुस्कुराड के साथ कहा आप किमत लगा ले यह एक साल से ज़्यादा समय से विका हुए और अब तक कोई इसे देखने तक नहीं आया मैंने कहा और आदे गंटे बाद मैंने इसे 20,000 डालर में खरीब लिया जो उसके द्वारा मांगी के लिए किमत से कम थी यह दो बेटरूम का छोटा सा सुन्दर घर था मैंने मालिक को 45,000 डालर के घर के लिए पांस अजार डालर नगर दिये जिसकी असरे किमत 65,000 डालर होगी परंत दिक्कत सिर्फ इतनी थी कि इसे कोई खरीदना नहीं चाहता था मालिक ने एक अपते मेजे खाली कर दिया और वहे इससे पीछा चुड़ा कर खुश हुआ मेरा पहला किराएदायर वहां आ गया जो एक स्थानिय कालेज में प्रोपेसर था मार्टगेज, खर्थ और मैनेजमेंट फिस चुपाने के बाद हर महिने के आकिर में मेजीजे में 40 डालर आते थे जो बहुत बड़ी रकम नहीं थी एक साल बाद औरेगन का रियल इस्टेट बाजार मंदी से उबर गया और बढ़ने लगा कैलिफोर्निया के निवेसकों के बास अपने रियल इस्टेट मार्केट की तेजी का बहुत साफ फैसा था और अवे उत्तर दिशा में आकर ओरेगन और वासी गिटन में खरिदारी कर रही थे मैंने उस चोटे गर को कैलिफोर्निया से आये कि युवा दमपती को 95,000 डालर में बेश दिया जिने यह बहुत सस्ता सोदा लग रहा था इस सोदे में मुझे लगबग बीवर्टन औरेगन में इंटेल प्लांट के पास 12 यूनिट का एक अपार्टमेंट मिल गया उसके मालिक जर्मनी में रहते थे और उन्हें इसके किमत का अंदाजा ही नहीं था और यह एक बार फिर वे उसका पीछा चुडाना चाहते थे मैंने साड़े चार लाग डॉलर की मार्ट के लिए दो लाग पीछे तर अजार डॉलर का परस्ता हो दिया वे तीन लाग डॉलर पर मान गई मैंने इसे खरीद लिया और इसे दो साल तक हमने पास रखा फिर उसी यून जिरो त्री यवन एक्सचेंज पर किरिया का फाइदा उठाते हुए मैंने उसी मारत को चार लाग पीछानुए अजार डॉलर में बेस दिया और एरिजोना फिनिक्स में एक तीस यूनिट का अपार्टमेंट खरी लिया तब तक हम फिनिक्स चले गए थे हमें वैसे भी इसे बेचना था पहले जो हाल ओरेगन के बाजार का था वही मंदी का मावल फिनिक्स के रियल इस्टेट मार्केट में देखने खुट मिला फिनिक्स में 30 यूनिट की अपार्टमेंट बिलिंग की किमत 8,5,000 डॉलर थी इस में से 2,25,000 डाउन पेमेंट थी 30 यूनिट से आने वाला 5,000 डॉलर परती महा से कूच जा रहा था एरिजोना का बाजार भी बढ़ने लगा और 1996 में एक कोलोरेडो के निवेशक ने हमें उस प्रोपर्टे के लिए 12,000 डॉलर देने का परस्ताव रखा मेरी पतनी और मैं बेचने पर विचार कर रहे थे परन्तु हमने यह देखने का इंतजार किया कि क्या कांग्रेस कैपिटल गेन कानूनों में परिवर्तन करेगी अगर वह परिवर्तन करती है तो प्रोपर्टे की किमत 15 से 20 परतिसर तक बढ़ जाएगी इसके अलावा हर मैंने 50,000 डालर मिलते रहना अच्छा लगता था इस उदारन में मुद्दे की बात यह है कि किस तरह एक छोटी रकम एक बड़ी रकम में बदली जा सकती है एक बार फिर मैं यह कहना चाहता हूँ कि इसके लिए financial statement निवेस की रननेती बाजार की समझ और कानून की जानकारी होनी चाहिए अगर लोग इन विशों के बारे में जानकारी नहीं रखते हैं तो स्पस्ट रूप से वे standard सलागा पालन करेंगे जो कहती है सुरक्षित खेलो और सुरक्षित निवेसों में पैसा लगाना चाहिए सुरक्षित निवेसों के साथ समझ चाहिए है कि वे अक्सर बहुत कम मुनाफ़ा देते हैं उन्हें इतना सुरक्षित बना दिया जाता है कि उनसे मिलने वाला मुनाफ़ा कम हो जाता है ज्यादातर बड़े ब्रोकरे जाउसे जो खिम्बरे सोदों से बस्ते हैं ताकि वे खुद की और अपने ग्राकों की सुरुक्षा कर सके और यह निती समझदारी की भी है असली गर्म सोदे नोसिक्षियों को नहीं दिये जाते फ्राइस सरवसरे सोदे उन लोगों के लिए सुरुक्षित रखे जाते हैं जो इस खेल को अच्छी दरह समझते हिं और यह सोदे अमीरों को और बी अमीर बना देते हैं वैसे भी इस तरहे के जो खिम्बरे सोदे नोसिक्षियों के सामने रखना तकने की रूप से गैर कानूनी माना जाता है पर अब यह सा कभी कभार होता भी है मैं जितना ज़्यादा प्रिसकरत होता जाता हूँ उतने ही अवसर मुझे मिलते जाते हैं जिन्दगी में फाइनशियल बुद्धी विक्सित करने का एक और फाइदा यह होता है कि इससे हमारे सामने ज़्यादा तरफसर आखते हैं और आपकी फाइनशियल बुद्धी जितनी ज़्यादा वड़ती है आपके लिए यह बताना असान होता है कि कोई सोदा अच्छा है या बुरा आपकी बुद्धी ततकाल एक बुरे सोदे को पैचान सकती है या एक बुरे सोदे को अच्छे सोदे में बदल सकती है मैं जितना ज़्यादा सीखता हूँ और सीखने के लिए भी बहुत कुछ बाकी है मैं उतना ही ज़्यादा पैसा सिर्फ इसलिए कमाता हूँ क्यों भी समय के साथ-साथ मेरा अनुभव और बुद्धी बढ़ती जाती है मेरे कुछ दोस्त अब भी सुरक्षित खेल खेल रही है और अपने प्रोफेशन में कड़ी मेनत कर रहे है परन्तुन की फाइनेशियल बुद्धी विक्सित नहीं हो पाई है जिसे विक्सित होने में बहुत समय लगता है मेरी कुल जमा फिलोस्पी है अपने संपत्ति वाले कॉलम में 20 होना यह है मेरा फार्मूला है मैं छोटे फ्हमाने पर शुरू करता हूँ और 20 गोता हूँ कुछ 20 उग जाते हैं और कुछ नहीं उगते हमारे रियल इस्टेट कोर्परेशन में हमारे पास करोडों डालर की प्रोफर्टी है यह हमारा अपना REIT याने रियल इस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है अब मैं आपको यह पते की बात बताना चाहता हूँ कि इन करोडों में से कई प्रोफर्टी तो 5000 डालर से 10,000 डालर के निवे से शुरू हुई थी नगत पैसे से खरीदी गई यह प्रोफर्टी उस किस्मती से तेजी से बढ़ते बाजार में ज़्यादा किमती हो गई थी और टेक्स से मुक्त रहते हुए उन्हें खरीदा और बेचा गया था और इसा कई सालों तक किया गया था हमारा एक स्टोक पोर्टफोलियो भी है जिसे मैं और मेरी पत्नी हमारा परसनल म्यूचिल फंड कहते हैं हमारे कुछ दोस्त हमारे जैसे निवेसकों के साथ ही बिजनस करते हैं जिन के पास हर महिने निवेस करने के लिए कुछ अतिरी धन होता है हम ज्यादा जोखिम वाली प्राइविट कंपनियों के शेयर करीदती हैं जो अमेरिका या कैनेडा में स्टोक एक्सचेंज पर सारुजनिकोंने जा रही है कितनी तेजी से धन बढ़ता है इसका उदारने इस तरह देखे हमने कंपनिके सारुजनिकोंने से फेली 25 सेंट परती शेयर की दर पर एक लाग शेयर खरीदे चाह महीने बाद जब कंपनी शेयर बाजार में दर्ज हो गई तो उसके शेयर कबाओ दो डालर परती वर्स हो गया अगर कंपनी का प्रबंदन अच्छा है तो कीमते बढ़ती रहेंगी और स्टोक 20 डालर परती शेयर या इससे भी ज़्यादा होगा ऐसे भी कई वर्स रहे हैं जब हमारे 25 अजार डालर एक लाग से भी कम समय में 10 लाग डालर बन गई है यह जुआ नहीं है अगर आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे है यह जुआ है अगर आप सोदे में अपना पैसा फैंक रहे है और बगवान से सफल होने की दुआ कर रहे है आपको अपनी तक में केगियान, मुद्धी और खेल के प्रतिप्रेम की जरूरत होगी ताकि जोखिम कम से कम रहे वैसे जोखिम तो होता ही है यह financial गुद्धी होती है जिससे आपकी सबलता के अफसर बढ़ जाते हैं इसी कारण जो चीजे एक आदमी के लिए जोखिम बरी होती है वह दूसरे आदमी के लिए उतनी ही जोखिम बरी नहीं होती यह वह मूल कारण है जिसकी वज़े से मैं लोगों को लगातार प्रेडित करता हूँ कि वे स्टोक रियल स्टेट या दूसरे बाजारों में निवेश करने के बजाए फैनन्सिल बुद्धी में निवेश करें आप जितने ज़्यादा स्मार्ट होंगे आपके सफल होने के अफसर उतने ही ज़्यादा होंगे मैं व्यक्तिकत रूप से जिन स्टोक में निवेश करता हूँ उनमें बहुत ज़्यादा जोखिम होता है और इसलिए मैं उनके अंसंसा नहीं करता मैं इस खेल को 1989 से केल रहा हूँ और मैंने इसमें काफी अनुववासिल किया है परंतो अगर आप दुबारा पढ़ेंगे कि इस तरह के निवेश ज़्यादातर लोगों वे लिए जोखिम बरे क्यों होते हैं तो आप अपने जिन्दिगी को अलग तरह से निधरित कर सकेंगे जिसमें 25,000 डालर से एक साल में 10,000,000 डालर बनाना आपके लिए कम जोखिम बरा होगा जैसा पहले ही कहा जा चुका है मैंने जो लिखा है मैं आपको वैसा करने की सलान नहीं देता हूँ मैं सिर्फ आपको यह समझाना चाहता हूँ कि यह आसान है और संभव है बात इतनी सी है कि वोसत आदमी के लिए एक लाग डालर से ज़्यादा की परतिवर्साई अच्छी होती है और इसे असिल करने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगते बाजार कैसा है और आपकी इतनी स्मार्ट है इस बात पर निर्वर करता है कि आप पांच से दस सालों में इसा कर सकते हैं अगर आप अपने खर्च को कम रख सकते हैं तो एक लाग डालर की अतिरिक काई आपको सुखद लगेगी चाहे आप काम कर रहे हूं या नहीं आप चाहें तो काम कर सकते हैं या चाहें तो काम सोड़ सकते हैं और सरकारी टेक्स सिस्टम को अपने विरोध के बजाई अपने समर्थन में भी परियुक्त कर सकते हैं मेरा बेक्तिकत अदार रियल एस्टेट है मैं रियल एस्टेट से प्रेम करता हूँ क्योंकि यह स्थाई और धिमी गती से चलने वाली होती है मैं ठोस आदार को पसंद करता हूँ कैश फलो भी आम तोर पर स्थाई ही होता है और अगर इसे अच्छी तरह मैनेज किया जाए तो इसकी कीमत बढ़ने की भी समावना होती है रियल एस्टेट की ठोस आदार से लाओने के कारण मैं जोखिम मेरे स्टोक्स करीदने का खत्रा मोल ले सकता हूँ अगर मुझे स्टोक मार्केट में खासा मुनापा होता है तो मैं मुनापे पर कैपिटल गेंस टेक्स देता हूँ और बची होई रकम को रियल एस्टेट में लगा देता हूँ ताकि मेरी संपत्ती की नीव और जड़ा मजबूत हो जाए रियल एस्टेट पर एक और बात है मैं दुनिया वर में घूमाऊं और मैंने हर जगे निवेस करना सिखाया है हर सेर में मुझे यह सुनने में आया है कि रियल एस्टेट को सस्ते में नहीं खरीदा जा सकता यह मेरा अनुव नहीं है निव यार्क या टोकियो में या सेर से थोड़ी सी दूर इसे शांदार मोके हैं जिने ज़्यादातर लोग नज़र अंदास कर देते हैं सिंगापूर में जहां भी रियल एस्टेट की किमते बहुत ज़्यादा चल रही है ऐसी बहुत सी प्रोफर्टीज हैं जो चंद मिनटों की ड्राइविंग की दूरी पर हैं इसलिए जब भी मैं किसी को यह से कहते सुनता हूं आप यहाँ इसा नहीं कर सकते तो मैं उने यह याद दिलाता हूं कि शायद आपको यह कहना चाहिए मैं नहीं जानता कि यहाँ इसा कैसे किया जा सकता है महान असरों को आपकी आँके नहीं देख सकती उन्हें आपके दिमाग से देखा जा सकता है ज्यादातर लोग सिर्फ इसलिए अमीर नहीं बन पाते क्योंकि उन्हें यह जानने के लिए financial perception ही नहीं मिला होता है कि वे अबने सामने पड़े वे उसरों को देख सकें और उन्हें पैचान सकें मुझसे एकसर पूछा जाता है मैं शुरुआत कैसे करूँ पिछले अध्याई में मैंने आर्थिक सुतंतरता की रहा पर चलने हुए वाले दस कदमों का उलेक किया है परंतु यह हमेसा याद रखें कि आपको मजा आना चाहिए यह केवल एक खेल है कई बार आप जीत जाते हैं और कई बार आप कोन वो मिलता है परंतु हमेसा आनंद ले ज्यादातर लोग कभी नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें हार का डर लगा रहता है इसलिए मुझे स्कूल मुर्ख का पूर्ण लगता है स्कूल में हम सीखते हैं कि गलतियां बुरी बात होती है और गलतियां करने के लिए हमें सजा दी जाती है परंतु अगर हम इंसानों को सीखने के पर करिया पर नज़र डाले तो हम पाएंगे कि इंसान गलतियां करके ही सीखते हैं हम गिर गिर कर ही चलना सीख पाते हैं अगर हम कभी नहीं गिरे तो हम कभी चल भी नहीं पादेंगे यही मोटर साइकल चलाने के बारे में भी सही है मेरे गुटने पर आप भी चोटके निसान है परंतु आज मैं बिना सोचे मोटर साइकल चला सकता हूँ यही अमीर बनने के बारे में भी सही है दुर्बाग्य से ज्यादातर लोगों के अमीर नए बन पाने का मुख्य कारण यह है कि वे हारने से ड़ते हैं जीतने वाले हारने से नहीं ड़ते परंतु हारने वाले ड़ते हैं सफलता की प्रक्रिया का एक वाग ऐसे बलता भी है जो लोग ऐसे बलता से ड़ते हैं सफलता हूं से बचती है मैं पैसे कमाने को टेनिस के खेल की तरह मानता हूं मैं मेहनत से खेलता हूं, गलतियां करता हूं, गलतियां सुधारता हूं और ज्यादा गलतियां करता हूं, सुधारता हूं और इस तरह से मेरा खेल सुदरता जाता है अगर मैं खेल में हार जाता हूँ तो मैं नेट के पास जाकर अपने विरोधी से हाथ मिलाता हूँ मुस्कुराता हूँ और कहता हूँ अगले शेनिवार को मिलेंगे निवेसक दो तरह के होते हैं पहले और सबसे आम तरह के निवेसक वे लोग होते हैं, जो एक package में निवेस करते हैं, वे retail outlet में phone करते हैं, जैसे एक real estate company या stock broker या financial planner को और फिर वे कुछ खरीदते हैं, यह है एक mutual fund, stock या bond हो सकता है, यह है निवेस का एक अच्छा, साप सुत्रा और आसान तरीका है, यह है खरिददारी हो गई, जैसे कोई रहाब computer store में जाकर cell पर रख़े computer को खरीद ले, दूसरी तरह के निवेसक वे होते हैं, जो निवेसों को बनाते हैं, इस तरह के निवेसक आम तोर पर GB को asemble करते हैं, जिस तरह computer engineer computer के पर्जों को основ ल करते हैं, मैं यह है तो नहीं जानता क कि कंप्यूटर के पूर्जों को किस तरह असेंबल किया जाता है परंतु मैं यह जानता हूँ कि आर्थिक अफसरों के पूर्जों को किस तरह असेंबल किया जा सकता है या मैं यह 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 जानता हूँ जो इसा करते है दूसरी किस्म का निवेसकी प्रोफेशनल निवेसक होता है कई बार तो पुर्जों को इकठा करने में सालो लग जाते और कई बार वे कभी इकठे नहीं हो पते मेरे अमेरी डेड़ी ने मुझे दूसरी किस्म का निवेसक बनने के लिए प्रोचाइट किया यह सीखना मैत्वकूर्ण है कि फुर्जों को किस तरह आसे बिल किया जाए क्योंकि यहीं पर भारी जीत का मुका होता है और अगर किस्मत आपके साथ नया हो तो यहीं पर भारी नुकसान का खत्रा होता है अगर आप दूसरी किस्म के निवेसक बनना चाहते हैं तो आपको मुख्या रूप से तीन मुख्या दक्षताईं विक्सित करने की जुरूरत है फाइनेंशियल बुद्धी के अलावा इन दक्षताओं की जुरूरत होती है नमबर एक किस तरह ऐसे मुख्यों को कोजे जो दूसरों को दिखाई नहीं देता हो दूसरे लोग अपनी आँखों से उस मुख्य को देख नहीं पाएंगे पर आप अपने दिमाग से उस मुख्य को देख सकते हैं उधारन के लिए मेरे एक दोस्त ने एक तुराना गर खरीदा यह दिखने में बुरा सा था हर एक को हैरत थी कि उसने इसे क्यों खरीदा परन्तु दूसरे जो देख नहीं पाए थे और जो उसने देख लिया था वह है यह था कि उस गर के साथ चार खाली जमीन के टुपड़े भी थी उसने यह कंपनी जाकर पता कर लिया था गर खरीदने के बाद उसने उसे तोड़ दिया और उन पांसो पलाटों को बिल्टर को बेश दिया इस सारे सोदे में उसे अपने मूल निवेस से तीन गुना रकम मिली उसने दो मैने के काम में पिछे तरहजार डालर का माली में यह बहुत ज़्यादा रकम तो नहीं है परंटो यह जन्यूनतम वेतन से तो ज़्यादा ही है और यह तकनी की रूप से कठिन भी नहीं है नमबर दो पैसा किस तरह जुटाया जाए ओसत आदमी बैंक जाता है परंटो इस दूसरे किसम के निवेस सरक को यह पता होना चाहिए कि पूंजी किस तरह जुटाई जाए और बिना बैंक जाए कितने तरीकों से पैसा जुटाया जा सकता है मैंने यह सीखा कि बिना बैंक की मदद लिए घर कैसे खरीदा जा सकते है घर करीदना मैं तो को नहीं है परंटो पैसा ही कठा करना मुल्यवान कला है अक्सर मैं लोगों को यह कहते सुनता हूँ बैंक मुझे कर्ज नहीं दे रही है या मेरे पास यह खरीदने के लिए पैसे नहीं है अगर आप दूसरी किसम के निवेसिक बनना चाहते हैं तो आपको यह सीखने की ज़रूरत है क्योंकि इसी कारण ज़्यादातर लोग की योजनाई ठप हो जाती है दूसरे सब्दों में ज़्यादातर लोग सिर्फ इसलिये सुदे नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास पैसा नहीं होता अगर आप इस बादा को पार कर सकते हैं तो आप एसे लोगों से मिलो आगे होंगे जिनोंने इन दक्षतां को नहीं सिכा एसे कई मोके आई हैं जब मैंने घर या स्टोग या अपार्टमेंट बिल्डिंग को खरीदा है जबकि मेरे पास बैंक में एक भी पाई नहीं थी मैंने एक अपार्टमेंट हाउस को बारा लाख में खरीदा मैंने इसके लिए एक अनुमंद किया जो खरीदार और बेचने वाले के बीच में लिखित अनुमंद था फिर मैंने एक लाग डालर का डिपोजिटी कटा किया जिससे मुझे बाकी पैसे के जुटाने के लिए 90 दिन की मौलत मिल गई मैंने ऐसा क्यों किया क्योंकि मैं जानता था कि इसके असली किमत 20 लाख डालर थी मैंने इस पैसे को कभी नहीं जुटाया इसके बजाए जिस आदमी ने मुझे 1 लाख डालर दिये थे उसने मुझे 50,000 डलर दिये ताकि यह मेरी जगह पर आ जाए और इस तरह वह मेरी जगह पर आ गया और मैं इस निवेश से बाहर निकल गया और इस काम में मेरे कुल जमा तीन दिन लगे एक बार फिर मैं यह कहना चाहता हूँ कि आप क्या खरीदते हैं यह मेत्वपूर्ण नहीं है मेत्वपूर्ण यह है कि आप कितना जामते हैं निवेश करना खरीदना नहीं है यह एक ग्यान है इस तरह समार्ट लोगों को संगिठित किया जाए ऐसे लोग समझदार होते हैं जो या तो अपने से ज़्यादा समझदार लोगों कोई साथ काम करते हैं या उन्हें काम पर रखते हैं जब भी आपको सला की जरूर दो तो यह सुनिश्चित कर लें कि आपका सलागार समझदार हो सीखने के लिए बहुत कुछ है परन्तो इसके पुरुषकार भी बहुत किम्ती हो सकते हैं अगर आप इन दक्षताओं को नहीं सीखना चाते हैं तो आपको पहली किस्म का निवेसक बनने की सला दी जाती है आप जो ज़नते हैं वही आपकी सबसे बुड़ी पूंजी है आप जो नहीं जानते हैं वही आपका सबसे बड़ा जोखिम है जो किम्दो हमेशा रहता है इसलिए इसे बचने के बजाए इसे मैनेज करना सिखें धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई साथ की तरफ जो है सीखने के लिए काम करें पैसे के लिए काम ने करें रिच डैड, पूर डैड अध्याई साथ सीखने के लिए काम करें पैसे के लिए काम ने करें 1995 में मैंने सिंगापूर के एक अख़वार में एक इंट्रिव दिया युवा महिला रिपोर्टर समय पर आगी और इंट्रिव ततकाल सुरू हो गया हम एक आलिशान होटल की लोबी में काफी की चुस्कियां ले रहे थे और मेरी सिंगापूर यात्रा के उदेशे पर चर्चा कर रहे थे मैं प्लेट फार्म पर जिग जिगलर के साथ पैठने वाला था वे प्रेना पर चर्चा करने वाले थे और मैं अमीरों के रहे पर बोलने वाला था एक दिन मैं भी आपकी तरह बेस्ट सेलिंग लेखक बनना चाती हूँ उस मैईला ने कहा मैंने उसके कई लेख पड़े थे और मैं उससे परवावित भी हुआ था उसकी लेखन शैली दमदार और सपस्ट थी उसके लेखों में पाटकों की रूची जगाने की एक्षमता थी आपकी शैली बहुत बढ़ी है मैंने जवाब दिया कौन सी चीज आपको अपने सपनों को हकीकत में बदलने से रोक रही है मेरा काम कहीं का कहीं जाता है उसने शान्ति पूर्वक कहा हर आदमी कहता है कि मेरा उपनियास बहुत पढ़िया है परन्तु कुछ नहीं होता इसलिए मैं अख़वार के लिए काम कर रही हूँ कम से कम इससे मेरा खर्श तो चल जाता है क्या आप इस बारे में कोई सुजाओ देना चाहेंगे हाँ बिलकुल मैंने उत्सा से कहा सिंगापूर में मेरा दोस्त है वहे एक स्कूल चलाता है जहां लोगों को बेजने का परशिक्षन दिया जाता है वहे सिंगापूर में कई चोटी के कॉर्परेशन के लिए सेल्स ट्रेनिंग कोर्स चलाता है और मैं समझता हूँ कि उसके कॉर्स में शामिल होने से आपका करियर बहुत ज़़ा विक्सित हो जाएगा उसका सरीर शक्त हो गया आप यह कहना चाहते हैं कि बेजना सीखने के लिए में ज़े स्कूल जाना पड़ेगा मैंने सेम्टी में सीरे लाया आप सच मुच ज़ेसा कह रहे हैं या मजाक कर रहे हैं एक बार फिर मैंने सेम्टी में सीरे लाया इसमें गलत ही क्या है मैं अब अपने सब्द वापस लेना चाहता था उसे मेरी किसी बात से बुरा लग गया था और अब मैं सोच रहा था कि कितना अच्छा होता अगर मैंने उसे कोई भी सुजाओं नहीं दिया होता उसकी मदद करने की कोशिस में अब मैं खुद के सुजाओं की रक्षा करता नगर आ रहा था मेरे पास अंग्रेजी साइटे में मास्टर डिग्री है मैं सेल्जमेन बनना सीखने के लिए स्कूल जाओं क्या मैं एक प्रोफेशनल हूँ मैं एक प्रोफेशन में प्रशिक्सित होने के लिए स्कूल गई थी ताकि मुझे सेल्जमेन नहीं बढ़ना बढ़े मैं सेल्जमेन उसे नफरत करती हूँ उन्हें के वल पैसा चाहिए होता है तो आप मुझे बताएं कि मैं सेल्स गाते हैं क्यों करूँ अब वह अपना ब्रीफ के स्ताकत से बंद कर रही थी इंट्रिव्यू खतम हो गया था कोफी टेवल पर मेरी एक बेस चेलिंग पुस्तक रखी हुई थी मैंने इसे उठाया और उसके द्वारा लिखे गए नोट्स को भी अपने दूसरे हाथ में रखा क्या आप इसे देख सकती हैं मैंने उसके नोट्स की तरफ इसारा किया उसने अपने नोट्स पर नजर डाली क्या उसने उलजन में कहा एक बार फिर मैंने उसके नोट्स की तरफ जान बूज़ कर बिशाम की उसके पैड पर उसने लिखा था रावट कियोसाकी बेस्ट सेलिंग लेकर यहाँ पर बेस्ट सेलिंग लेकर लिखा हुआ है नहीख बेस्ट राइटिंग लेकर उसकी आंखे तत्काल फैल गई मैं बहुत पुरा लेखक हूँ आप बहुत बढ़िया लेखक है मैं सेल स्कूल गया हूँ आपके पास मास्टर डिग्री है दोनों को इकठा कर ले और आप एक बेस्ट सेलिंग लेखक और एक बेस्ट राइटिंग लेखक बन सकती है उसकी आंखों में गुसा था मैं कभी इतनी नीचे नहीं गिरूँगी कि बेचना सीखने के लिए परसिक्षन लू आप जैसे लोगों को तो लिखना ही नहीं चाहिए मैं एक प्रोफेशनल लेखक हूँ और आप एक सेल्जमेन है यह सही नहीं है उसने अपने बाकी के नोट्स भी समेट लिये और वे सिंगापूर की उस नम सुबह में तेजी से बाहर निकल गई कम से कम उसने अगले दिन मुझे एक अच्छा कवरेश दिया दुनिया स्मार्ट, गुनी सिक्षित और परतिवासंबल लोगों से भरी हुई है हम उनसे हर दिन मिलते हैं वे हमारे चारों तरफ है उस दिनों पहले मेरी कार में कुछ गड़वड हो गई थी मैं एक गैरेज में गया और यूवा मेकैनिक ने उसे कुछ मिंटों में ठीक कर दिया इंजन की आवाज सुनकर यूवसे समझ में आ गया था कि गड़वड कहां थी मैं हैरान देखता रहा दुखत सस्तो यह है कि परतिवाई प्रयाप्त नहीं होती मुझे लगातार यह देख देखकर जटका लगता है कि परतिवासंपन लोग कितना कम-कम आजबाते है मैंने अभी हाल ही सुना है कि पांस पिस देजे भी कम अमेरिकी एक साल में एक लाग डालर से ज़्यादा कम आपाते है मैं इसे परतिवासाली और उत्षिक्षित लोगों से मिला हूँ जो एक साल में 20,000 डालर से भी कम-कमाते है मेडिकल वेवसाई में विशे सग्यता रखने वाला एक वेवसाईक सलाकार कि कितने डोक्टर, दंद चिकित सब और दूसरे लोग पैसे की समस्या से जूज रही है और मेरी सोच यह थी कि एक बार डाक्टर बनने के बाद तो पैसा उनके घर परसने लगता है इस वेवसाईक सलाकार ने मुझे एक बड़ी अवाक्य दिया तो वे भारी दोलत से सिर्फ एक दक्सता दूर है इस वाक्य का यह मतलब है कि ज्यादातर लोगों के वल एक और दक्सता सीखने की जरूरत होती है और इसके बाद उनके अबंदनी अपने आप बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी मैं यह पहले ही बता चुका हूँ कि फाइनांसियल गुद्धी, अकाउंटिंग, निवेस, मार्केटिंग और कानून का सम्नुए है इन चार तक्निकी दक्सताओं को मिला दें और पैसे से पैसा बनाना ज़्यादा असान हो जाएगा जब पैसे की बात आती है तो ज़्यादातर लोगों में केवल ज़्यादा कड़ी मेनद करने की दक्सता होती है दक्सताओं के समन्नुए का एक अच्छा उदारन अकबार की उस रिपोर्टर का है अगर वैं सेल्ज और मार्केटिंग के क्षेतर में दक्सता हासिल कर ले तो उसकी आमदनी हवा से बातें कर सकती है अगर मैं उसकी जगह होता तो मैं एड़टाइजिंग, कॉपी राइटिंग और सेल्ज के पॉर्स में शामिल हो जाता फिर अगबार में काम करने के बज़ाए मैंने किसी एड़टाइजिंग एजेंसी में नोपरी कोजी होती चाहे इस काम में वेतन कम ही मिलता पर अंतुई से वह यह सीख जाती कि सफल एड़टाइजिंग में परियुक्त होने वाले शोटकट का परियुक किस तरह किया जाई उसे अपना कुछ समय जन संपर्ग में भी देना होता जो एक मैत्तपुम दक्षता है वह यह भी सीखती कि मुख्त परचार के लिए किस तरह लाकों कमाई जाए फिर रातों में और सब्तान्तों में वह अपना महान उपन्यास पूरा करती जब वह पूरा हो जाता तो वह अपनी पुस्तक को बेशने के लिए ज़्यादा अच्छी स्थिति में होती फिर कुछ ही समय में वह एक बेस्ट सेलिंग लेखी का हो सकती थी जब मैंने अपनी पहली पुस्तक इफ यू वान्ट तो बी रीच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल छपवाई तो एक परकासक ने मुझे यह सुजाओ दिया कि मैं सिर्शक को बदल कर दा इकोनुमिक सोफ एजुकेशन कर दू मैंने परकासक से साफ कह दिया इस तरह के सिर्शक से उस तक कि कुल दो परतियां भी खेनी एक तो मेरा परिवार करी देगा और दूसरा मेरा सबसे अच्छा दोस्त दिक्कत यह है कि वे दोनों ही से मुफ्त में पाने की आसा करेंगे इफ यू वांट टू बी रीच एंड हैपी डॉंट गो टू स्कूल सिर्शक को जान भूज कर चुटिला बनाया गया था क्योंकि मैं जानता था कि ऐसा करने से इसे हजारों टन परचार मिलेगा मैं सिक्षा का समर्थक हूँ और सिक्षा के सुधार में विश्वास करता हूँ अन्य था मैं अपने पुरातन 35 शिक्षा तंतर को बदलने की बार-बार मांग क्यों करता इसलिए मैंने एक ऐसा टाइटल चुना जो टीवी और रेडियो शोग पर ज़्यादा परचारित हो सकता था सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं विवादास पद होने से नहीं ड़ता स्टेंडर्ड आईल आउड कैलिफोर्निया ने मुझे अपने आईल टेंकर फलीट में काम दे दिया मैं थर्ड मेट था और हलानकी मेरी तनकुआ मेरे साइपाटियों की तुलना में कम थी परन्तु कालेस के बाद पहले काम के इसाब से ठीक थी मेरी शुरुवाती तनकुआ 42,000 डालर परती वरस थी जिसमें और टाइम भी शामिल था और मुझे केवल साथ महीने काम करना पड़ता था बाकी के पांच महीने मेरी चुट्टी थी अगर मैं चाहता तो मैं एक सायक शिपिंग कमपनी के साथ वियतनाब जा सकता था और अपनी पांस महीनों की चुट्टियों के बदले अपनी तनकुआ दुगनी कर लेता मेरे सामने एक बहुत बढ़िया करियर था परंदो मैंने च्छे महीने बाद ही इस्तिपा दे दिया और मरीन कार्स तुम्हें बरती हो गया ताकि मैं हवाई जास उडाना सीख सकूँ मेरे पढ़े लेके डैडी का दिल तूर गया अमेरे डैडी ने मुझे पताईया दे स्कूल और नोपरी में विशेशग्यता का विचार एक लोप्रिय विचार है यानि कि ज़्यादा धन कमाने के लिए या प्रमोशन आसिल करने के लिए आपको विशेशग्यता आसिल करने की जरूरत है इसलिए मेडिकल डॉक्टर्स ततकाल बाल रोग विशेशग्य या अस्ति रोग विशेशग्य जैसी विशेशग्यता आसिल करने में जुब जाते हैं यही अकाउंटेंट्स, आर्किटेक्ट्स, वकीलों, पाइलेटों और बाकी लोगों के बारे में सही है मेरे पढ़ेले के डैड़ी इसी विचारदारा में विश्वाद रखते थे इसलिए वे डॉक्टरेट मिलने के बाद रोमान्चित हो गए थे वे अक्सर यहे मानते थे कि स्कूल में ऐसे लोगों का सम्मान किया जाता है जो कम से कम चीजों के बारे में ज़्यादा है ज़्यादा पड़ते है अमीर डैडी मुझसे इसके अठीक उल्टा करने के लिए प्रोचसाइब करते थे आपको हर चीज के बारे में थोड़ा थोड़ा पता होना चाहिए यह हैं उनका सुजाओ था इसलिए मैंने उनकी कंपनियों में कई विवागों में सालों तक अमीर डैडी जानते दे कि मैं वहाँ की सबदावली को पकड़ लूँगा और यहे बी समझ लूँगा क्या मैं तो पूंट था और क्या नहीं मैं एक बस बॉय और कंस्ट्रक्शन वर्कर के रूप में भी काम कर चुका हूँ और सेल्ज, रिजर्वेशन और मार्किटिंग मेंडर। वे मुझे और माइक को PD दर PD सिखा रहे थे इसलिए वे चाते थे कि हम लोग उनके बेंकर्स, वकीलों, अकाउंटेंट्स और ब्रोकर्स के साथ बैटकों में भाग लें वे चाते थे कि हम लोग उनके सामराज्य के हर पैलू के बारे में थोड़ी बहुत जानकरी रखे हैं जब मैंने स्टेंडर्ड आईल की अच्छी तनकवावली नोकरी छोड़ी तो मेरे पढ़ेली के टेड़ी ने मुझे दिल खोल कर बाते ही उन्हें कुछ समझ में नहीं आ रहा था वे मेरे निर्ने के पिछे के कारण को नहीं समझभा रही थे क्योंकि जिस नोकरी से मैंने इस्तिवा दिया था उसमें तनकवाव अच्छी थी फाइदे बहुत थी खाली समय भी बहुत मिलता था और उसमें तनकवाव और प्रमोशन के अच्छे अवसर थे जब एक शाम को उन्होंने मुझसे पूछा तुमने नोकरी क्यों चोड़ दी तो मैं लाग कोशिश करने के बाद भी उन्हें इसका कारण नहीं समझा सका मेरे तर्क उनके तर्क के दाइरे में फित नहीं हो पा रहे थे समझा यह थी कि मेरे अमीर डैडी का तर्क था मेरे पडेल के डैडी के लिए नोकरी की सुरुख शाही सब कुस थी मेरे अमीर डैडी के लिए सीखना ही सब कुस था मेरे पडेल के डैडी का विचार था कि मैं शिप का अफसर बनने के लिए चिक्षा ग्रेंड करने स्कूल गया था अमीर डेड़ी जानते थे कि मैं अंतरास्टेव्यापार के अध्यन के लिए स्कूल गया था तो एक विद्यार्थी की तरह मैं सुदूर पूरू और साउथ पैसिफिक जाने वाले जाजों पर बड़े फ्रेट्स पर आयल टैंकरों पर और यात्री जाजों पर काम करता रहा अमीर डेड़ी इस बात पर जोर देते थे कि वे यूरोप की तरफ जाने वाले जाजों के बजाए परसांद महासागर पर अपना ध्यान के अन्दिलिप करूँ क्योंकि बवश्य के देश एसिया में है यूरोप में नहीं जब कि मेरे ज्यादातर साइबाटी जिसमें माईक भी शामिल था अपने गरों पर पार्टी और मोजबस्ती करते थे तब मैं जापान, ताइवान, थाइलेंड, सिंगापूर, होंग कोंग, वियतनाम, कोरिया, ताहिती, समोवा और फिलिपिन्स में व्यवसाए लोगों बिजनस की सेलियों और संसक्र्टियों का अध्यन करता था मैं भी पार्टी कर रहा होता, परन्तु अपने गर पर नहीं, मेरा ज्यान बहुत तेजी से बढ़ रहा था पड़े लिके डैडी कभी नहीं समझ सके, मैंने यह एनोगर क्यों छोड़ी और इसके बाद मरीन कार्प्स में क्यों सामिल हुआ मैंने उन्हें बताया कि मैं जहाज उड़ाना सीखना चाहता हूँ परन्तु वास्तों में मैं टूप का नेता बनना सीखना चाहता था अमीर डैडी ने मुझे बतला रखा था कि कमपनी चलाने का सबसे कठीन काम था अमीर डैडी ने मुझे बताया कि खतरना क परिस्टितियों में किस तरह लोगों का नेतरतों किया जाई तुमें जो अगली चीज़ सीखनी चाहिए वह है नेतरतों उन्होंने कहा अगर आप एक अच्छे नेता नहीं है तो आप पर पीछे से गोलियंच लाई जा सकती है जैसा बिजनस में किया जाता है वियत नाम से उमने सो त्येटर में लोटने पर मैंने कमिशन से इस्तिपा दे दिया हलांकि मैं हवाई जाज उड़ाना पसंद करता था मैं जेराक्स कंपनी में काम करने लगा मैंने इसमें एक वज़े से नोकरी की थी और नोकरी के फाइड़े वह वज़े नहीं थी मैं एक शर्मिल आदमी था और बेचने का विचार मुझे दुनिया का सबसे डरावना विशे लगता था जेराक्स अमेरिका में सेल्स ट्रेंनिंग प्रग्राम में एक बुद्धी जी वह थी होने के ना थे वे सौचते थे कि सेल्ज मेन उनके निचले स्तरके होते है मैंने जेराक्स में चार साल तक काम किया जब तक कि मुझे दरवाजे खट-कटाने और ऐस विकार कर दिया जाने के डर से मुक्किन नहीं मिल गई एक बार मैं विक्रिया में चोटी के पांस लोगों में लगा तार आने लगा तो मैंने एक बार फिर इस्तिवा दे दिया और आगे बढ़ गया एक बार फिर मैंने एक अच्छी खासी कंपणी के साथ अपना बड़िया करियर छोड़ दिया था 1977 में मैंने अपनी पहली कंपणी खुली अमीर डैड ने मुझे और माईक को कंपणीया चलाने का प्रशिक्षन दे रखा था तो अब मुझे उन्हें स्ताफित करना ही सीखना था मेरा पहला उत्वाद था नाइलोन और वेल्क्रो का वैलेट जो फार एस्ट में बनता था और समुदरी जहाद से न्यू यार्क में एक वेयर आउस सकता आता था मेरी उप्चारिक सिक्षा पूरी हो चुकी थी और अब मेरे पंकों की मजबूती की परिक्षा का समय आ गया था अगर आप मैं ऐसे पल होता तो मैं दिवालिया हो गया होता अमीर डेडी का मानना था कि 30 साल से पहले दिवालिया होना सबसे अच्छा होता है आपके पास संबलने का मोका होता है उनकी सला थी मेरे 30 में जनम दिन की शाम को मेरा पहला सिप्मेंट पूरिया से निवयर्क के लिए रवना हुआ आज मैं अंतरास्ट यस्तर पर बिजनस करता हूँ और जैसा मेरे अमीर डेड़ी मुझे प्रोचसाइट किया करते थे मैं विकास से इल डेसों पर ध्यान के निरित करता हूँ आज मैं इवेश कंपनी दक्षिन अमेरिका एसिया, नारवे और रूस में इवेश करती है एक कहावत है जोब एक संक्षित रूप है जस्ट ओवर ब्रोग का और दुरवागे से यह करोडों लोगों के लिए सही साबित होता है चुकि स्कूल यह है नहीं समझता कि फाइनेंशियल बुद्धी भी बुद्धी का एक रूप है इसलिए ज्यादातर करमचारिया मजदूर अपने सादनों के बीतर रह रहे है वे मेनत करते हैं और अपने बिल चुकाते हैं एक और ड्रावनी मैनेजमेंट ठोड़ी है काम करने वाले इसलिए कड़ी मेनत करते हैं ताकि उन्हें नोकरी से ने निकाला जाए और मालिक उन्हें केवल इतना देते हैं ताकि काम करने वाले छोड़ करने चले गए और अगर आप ज़्यादातर कंपनियों की तनकुएं देखे तो आप आएंगे कि इस बात में थोड़ी बहुत सचा ही तो है इसका कुल परिणाम यह होता है कि ज़्यादातर करमचारी आगे नहीं बढ़ताते वे वही करते हैं जो उन्हें सिखाया जाता है सुरक्षित नोकरी खोजलो ज़्यादातर काम करने वाले कम समय के फुरुषकारों से से वेतन और दूसरे फाइदों के लिए काम करते हैं परन्तु दिर्ग काली इंद्रिष्टी से यह उनके लिए गाटे का सोदा सावित होता है इसके बजाए में युवा लोगों को यही सला दूँगा कि नोकरी खोजते समय वे इस बात का द्यान दे कि वे कितना कमा रही है और इस बात पर भी ज़्यादा द्यान दे कि वे कितना सीख रही है रास्ते बर आगे की तरव देखते ही है कि किसी खास प्रोबेशन को चुनने के पहले और चुहा दोड़ में पसने इसे पहले वे कितने दक्षताओं में परंगत होना चाहते है एक बात लोग बिल चुकाने के आजीवन पर किरिया में फस जाते है तो वे छोटे हैंस्टर्स की तरह दातु के छोटे पईयों के चारों तरव गुंते रहते हैं उनके छोटे पैर तेजी से गुंते हैं परंटु आने वाले कल में भीवे उसी पिंजरे में रहेंगे नोकरी जैरी मैगवायर नाम की फिल्म में टाम क्रूज का बहुत बढ़िया रोल था और इस फिल्म में कई बहुत जोरदार समवाद थे शायद सबसे यादगार लाइन थी मुझे पैसा दिखाओ परंटु एक और लाइन थी जो मेरे इसाव से ज़्यादा सच्ची थी यह उस द्रेश्य में थी जहां टॉम क्रूज फरम छोड़कर जा रहा है उसे नोकरी से निकाल दिया गया है और वह पूरी कंपनी से पूस्ता है मेरे साथ कौन आना चाहता है और सब लोग मौन और स्तब्ध है केवल एक औरत बोलती है मैं आना तो चाहती हूँ परंटु मेरा तीन महिने में प्रमोशन होने वाला है यह वाक्या शायद पूरी फिल्म का सबसे सचा वाक्या है यह उस तरह का वेक्टव गया है जो बिल्चुकाने के लिए मेहनद करने वाले लोग हमेसा इस्तेमाल करते है मैं जानता हूँ कि मेरे पडेलिके डेडी हर साल तनक्वा बढ़ने की आशा लगाई रखते हैं और हर साल उन्हें निरासा होती थी इसलिए वे फिर से स्कूल जाकर और जाड़ा योकेता हैं हासिल करते थे ताकि उन्हें एक और वेतन वरदी मिल सके पर उन्हें एक बार फिर उन्हें निरासा ही हाथ लगती थी मैं अक्सर लोगों को यह सवाल पूसता हूँ रोज मर्रा की यह गतिविदी आपको कहां ले जा रही है सोटे हैंस्टर की तरह लोगों को यह देखना चाहिए कि उनकी कड़ी मैनत का नतीजा क्या निकल रहा है उनका भविश्य कैसा होगा सीरिल बिट फिर्ड दे अमेरिकन एसोसेशन आप रिटायर्ड प्यूपिल्स के भूतपुर्व एक्जिगूटिव डारेक्टर का कहना है कि प्राइवेट पेंशन की हालत भहुत कराब है पहली बात तो यह है कि आज काम करने वालों में से 50 फिजदी को कोई पेंशन नहीं मिलेगी इसी बात से चिंता होना चाहिए और बाकी बचे 50 फिजदी में से पिछे 30 से 80 फिजदी लोगों को नामातर की पेंशन मिलेगी जो 55 डालर या 500 डालर या 300 डालर परतिमा होगी अपनी पुस्तक दे रिटायर्मेंट मित में क्रैक एस कारपिल लिखते हैं मैं एक बड़ी राष्टिय पेंशन सलाकार फर्म के मुखैले में गया और मैनेजिंग डारेक्टर से पूछा जिसकी विशे सगे था बड़ीया रिटायर्मेंट योजनाई तयार करने में थी जब मैंने उनसे पूछा कि छोटे आफिसों में काम करने वाले लोगों को पेंशन से कितनी आमदनी की उमीद करनी चाहिए तो उसने विश्वास वरी मुस्कुराट के साथ कहा सिल्वर बुलेट सिल्वर बुलेट का क्या मतलब होता है मैंने पूछा उसने वने कंदे उचकाई अगर बुजर्गों को लगता है कि गुड़ापे में उनके पास जिन्दा रहने के लिए प्रियाप्त दन नहीं है तो वे अपने आपको गोली मार सकते हैं कारपेल इसके बाद पुराने रिटाइर्मेंट प्लान को ज़्यादा खतरनाक नए 401G प्लान के अंतर को स्वस्ट करते हैं ज्यादातर काम करने वालों के लिए यह कोई सुख़त तस्वीर नहीं है और यह है तो हुई रिटाइर्मेंट की बाद जब इस तस्वीर में मेडिकल फीज और दिर काली नर्सिंग होम सुईदा को जोड़ा जाता है तो तस्वीर डरावनी हो जाती है उनके 1995 की पुस्तग में वे बताते हैं कि नर्सिंग होम की फीज 30,000 डालर परती साल से 1,25,000 डालर परती वर्स है वे अपने इलाके के साब सुत्री परंतु सादार नर्सिंग होम में गई और उन्होंने 1995 में चीमत को 88,000 डालर पाया आज भी समाजबादी चिकित्सा वाले देश्टों के कई अस्पितालों में कई कड़े फैसले लेने होते हैं जैसे कौन जीएगा और कौन मरेगा वे यह फैसले विशोद रूप से इस आधार पर लेते हैं कि उनके पास कितना पैसा है और मरीज कितने व्रद है अगर मरीज व्रद है तो वे एकसर मेडिकल केर अपिक शाकरत युवा आदमी को दे देते हैं बुड़ा गरीब मरीज लाइन में सबसे पीछे खड़ा रहता है तो जिस तरह अमीर लोग बेतर शिक्षा हासिल कर सकते हैं उसी तरह अमीर लोग अपने आपको जिन्दा भी रख सकते हैं जबकि जिन के पास दोलत नहीं है वे मर जाएंगे तो मैं हैरान हो जाता हूँ कि क्या करमचारी बविशे में देख पा रही है या उनकी बविशे की द्रिस्टी केवल उनकी अगली तनकवा तक ही जाती है और वे अपने आप से कभी दूरगामी बविशे के बारे में सवाल ही नहीं करते जब मैं ज़्यादा पैसा कमाने की इच्छा रखने वाले बैसकों के सामने बोलता हूँ तो मैं हमेशा एक ही चीज की सला देता हूँ मैं यह सुझाओ देता हूँ कि वे अपने जीवन के बारे में एक लंबा द्रिस्टिकों रखें केवल पैसे और सुरक्षा के लिए काम करने की बजाए जो हालां कि मैं तुकूर्ण है मैं सुझाओ देता हूँ कि वे एक और काम करने लगे जो उन्हें एक और दक्षता सिखा दे अगर वे सेल्स टक्निक सिखना चाते हैं तो अक्सर मैं उनसे किसी नेटवर्क मार्किटिंग में शामिल हो जाने के लिए कहता हूँ जिसे मल्टी लेवल मार्किटिंग भी कहा जाता है इन मेंसे कुछ कमपनियों के पर सिक्षन कारेगा हम बहुत पढ़िया होते हैं जो लोगों के मन से जिजग और ऐस बलता का ड़न निकाल देते हैं जो लोगों के ऐस अफल होने का मुख्या कारण होते हैं लंबे समय में शिक्षा धन्स से ज़्यादा मुल्यवान है जब मैं यह सुझाओ देता हूं तो अक्सर लोगों की परतिकिरिया होती है पर इसमें बहुत जंजट है या मैं केवल वही करना चाहता हूं जिसमें मेरी दूची है इसमें बहुत जंजट है के जवाब मैं पू मेरी रूची है के जवाब मैं कहता हूं मैं जिम जाने में बिल्कुल रूची नहीं रखता परंतु मैं वहाँ इसलिए जाता हूं ताकि मैं ज़्यादा फिट हो सकूं और ज़्यादा समय तक जिन्दा रह सकूं दुर्बागे से उस पुरानी कावत में कुछ सचाई है जाते हैं और दोराए पर खड़े हैं मेरा सुझाव यही है जिन्दगी बहुत घठ तक जिम जाने की ही तरह है इसमें सबसे दर्द वराई सा वहाँ जाने का फैसला लेना है एक बार आप यह फैसला कर लेते हैं तो बाकी सब आसान हो जाता है यह से कई दिन आई जब मैं जिम जाने के नाम से काम जाता हूँ परन्तु एक बार मैं वहाँ पूम जाता हूँ तो काम शुरू कर देता हूँ और मुझे इसमें मजा आने लगता है जब मैं वहाँ से निकलता हूँ तो मुझे हमेशा कुशी होती है कि मैं वहाँ गया था अगर आप उस नया सीखने के प्रती अनिच्छुक हों और इसके बजाए आप अपने ख्षेतर में बहुत विशे सग्यता हासिल करने पर जोर देते हों तो यह सुनी सिद कर लेंगे जिस कंपनी के लिए आप काम करते हैं वहाँ यूनियन हो लेवर यूनियने विशे सग्योपी रक्षा के लिए बनाई जाती है मेरे पडेल के डैडी जब गवर्नर की करपा दरस्टी से तूर हो गई तो वे हवाई में टीचस यूनियन के अत्यक्स हो गई उन्होंने मुझे बताया कि यह उनके द्वारा किया गया सबसे कठिन काम था मेरे अमीर डैडी ने दूसरी और जिंदगी बरी एकोसिस की कि उनकी कंपनी में यूनियन ने बनस पाई वे सबहल हुए हालांकि यूनियन काफी करीब आ गई थी पर तो अमीर डैडी हमेशा उन्हें दूर रखने में कामियाब हो जाते थी व्यक्तिगत रूप से मैं किसी का पक्ष नहीं लेता क्योंकि मुझे दोनों इंबातों में फाईदे दिखते हैं और उनकी जुरूरत दिखती है अगर आप स्कूल द्वारा सुजाई रास्ते पर चलते हैं उच में से सग्यता हसिल करते हैं तो फिर आप यूनियन की सुरुक्षा में चले जाएंग उधारन के लिए अगर मैं अपने हवाई जाज उड़ाने के करियर में गया होता तो मैंने ऐसी कंपणी पसंद की होती जिसकी पाइलेट यूनियन बहुत तगड़ी होती क्यों? क्योंकि मेरी जिन्दगी केवल एक दक्स्ता को सीखने के लिए समर्पित होती जिसका मुल्य केवल एक उध्योग में ही हो सकता था अगर मुझे उस उध्योग से निकाल दिया गया होता तो मेरे जिवन की दक्स्ताई किसी दूसरे उध्योग में उतनी मुल्यवान नहीं होती अगर किसी वरिष्ट पाइलेट को निकाल दिया जाए जिसके पस हावाई उडान का एक लाग गंटे कानुग हो हो और जो हर साल डेड़ लाग डालर कमा रहा हो तो उसे स्कूल टीचिक में इतनी ज़्यादा कमाई वाला बराबरी का काम ढूनने में बहुत दिक्कत आए गी दक्स्ताई एक उध्योग से दूसरे उध्योग में ट्रांसफर नहीं होती क्योंकि एरलाइन और दियोग में जिन दक्स्ताओं की जरूरत होती है और जिसके लिए पाइलेटों को ज़्यादा वेतन दिया जाता है तो वे स्कूल सिस्टम में उतनी मेत्वपोन नहीं होती आज डोक्टरों के लिए भी यही सही है चिकित सागेख छेतर में इतने परिवर्थन हो रहे है कई मेडिकल विशे सग्या मेडिकल संग्टनों जैसे एम एचो से जुड़ना पसंद करते है स्कूल के सिक्षकों को यूनियन का सब अश्या होना पड़ता है आज अमेरिका में टीचर्स की यूनियन सबसे बड़ी और अमीर लेवर यूनियन है ENA यादि National Education Association के पास बहुत ज़्यादा राजनितिक प्रभाव है सिक्षकों को अपनी यूनियन की सुरक्षा की बहुत जरूरत होती है क्योंकि सिक्षा के बहार उनकी दक्षताओं का मुल्य अप्रेक्षा करत काफी कम होता है तो नियम यह है है उच विशे जगता हासिल करो और यूनियन बना लो स्मार्ट लोग यही करते है जब मैं अपनी कक्षा में पूस्ता हूँ आप मेंसे कितने मैकडोनाल्ड से अच्छा हैंबर्ग बना लेते हैं तो लगबग सभी भी द्यारती अपने हाथ खड़े कर देते हैं मैं फिर पूस्ता हूँ अगर आप मेंसे ज़्यादा तर बेतर हैंबर्ग बना लेते हैं तो ऐसा क्यों होता है कि मैक डूनाल्ड आपसे ज़्यदा पैसा बना लेते हैं? जवाब साफ है मैक डूनाल्ड बिजनस सिस्टम में आपसे अच्छा है ज़्यादातर परतिवासाली लोग शिर्फ इसलिए गरीब होते हैं क्योंकि वे अपना सारा ज्यान बेतर हैंबर्ग बनाने में लगाते हैं और बिजनस सिस्टम के बारे में कुछ नहीं जानते हुआई में मेरा एक दोस्त है जो एक महान कलागार है वह काफी पैसा कमा लेता है एक दिन उसकी मा के वकील ने उसे बताया कि उसकी उसने अपने पुत्तर के नाम पर 35,000 डालत छोड़े हैं यहे रकम सरकार और वकीलों दोरा अपना हिस्सा लेने के बाद बची थी ततकाल उसने इस पैसे जे विग्यापन करके अपने व्योसाई को बढ़ाने की सोची दो महीने बाद उसका पहला पूरे पेज का विग्यापन चार रंगों में एक महेंगी पत्रिका में प्रकासित हुआ जिसके पाटक बहुत अमीर लोग थे यह विग्यापन तीन महीने तक चला उसे विग्यापन के परति उत्तर में कोई जवाब नहीं मिला और उसकी सारी पूंजी इस विग्यापन में ख़त्म होगी अब वह पत्रिका पर दावा ठोगना चाहता था यह एक ऐसे आदमी का सामाने उदारने जो एक बेतरी नहेंबर्ग बना सकता है परन्तु बिजनस की बिल्कुल समझ नहीं रखता है जब मैंने उससे पूछा कि उसने क्या सिक तो उसका जवाब केवल यही था कि विग्यापन करने वाले लोग दोखेवाज होते हैं मैंने फिर उससे पूछा कि क्या यह सेल्ज में या डिरेक्ट मार्केटिम में कोई कोर्स करना जाता है तो उसका जवाब था मेरे पास समय नहीं है और मैं अपना पैसा प्रवाद नहीं करना जाता दुनिया परतिवा संपन गरीब लोगों से भरी पड़िये अक्सर वे या तो गरीब हैं या फिर पैसे की समझे से जूज रही है या अपनी ड़क्स्ताओं से कम पैसा व कमा रही है और इसका बेतरी नुदारन और इसका जिम्मेदार उनके ग्यान का विश्य नहीं है बलकि उनका ग्यान है वे एक बेतर हैंबर्ग बनाने की दख्षता को पैना करने में ही लगी रहती हैं और हैंबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुंचाने की दख्षता पर बिल्कुल विध्यान नहीं देते शायद मैक्टोडाल सबसे अच्छे हैंबर्ग नहीं बनाते थे पर अच्छे हैंबर्ग को बेचने और उसे घर तक पहुंचाने में सर्वस रेस्ट हैं गरीब डेड़ी चाते थे कि मैं विशे सगेता हासिल करूँ उनका विचार था कि अगर मैं यह सा करूँगा तो मुझे ज़्यादा वेतन मिलेगा हलांकि उन्हें हवाई के गवर्नर्ट ने साफ कह दिया था कि वेराजय सरकार के लिए अब काम नहीं कर सकते फिर भी मेरे पडेली के डेड़ी मुझे विशे सगेता हासिल करने के लिए प्रोटसाइट किया करते थे पडेली के डेड़ी ने टीचर्स यूनियन का काम संभाल लिया था और वे उच सिक्षित और निपून प्रोफेशनल्स के लिए और ज़्यादा सुरक्षा और फाइदों के लिए वियान छेड़ रहे थे हमें इस बात पर काफी बहस हुई पर अंतु मैं जानता हूँ कि वे इस बात पर कभी सहमत नहीं हुए कि ज़्यादा विशे सगेता के खरणी यूनियन के सरेंशन के जरूरत होती है यह कभी नहीं समझबाई कि आप जितने ज़्यादा विष्यस अगयता आसिल कर लेते हैं उतने ही ज़्यादा आप जाल में फस जाते हैं और आप अपने विष्यस अगयता पर निर्वर हो जाते हैं अमीर डेड़े की सलाह यह थी कि माई को और मैं खुद विकास करें कई कार्पोरेशन्स यही करते हैं वे बिजनस स्कूल के किसी युवा पृतिवासाली विद्यार्थी को चुन लेते हैं और फिर उस आदमी को इस तरह विक्षित करते हैं ताकि एक दिन वह कंपनी की जिम्मेदारी समाल सके और यह पृतिवासाली युवा करमचारी किसी एक डिपार्टमेंट में विशेश सग्याते नहीं होते वे बिजनस सिस्टम के सभी पहलगों की जानकरी लेने के लिए इस डिपार्टमेंट से उस डिपार्टमेंट तक काम करना सीखते हैं अमेर लोग अक्सर अपने बच्चों या दूसरों के बच्चों को इसी तरह विक्षित करते हैं एज़ा करने से उनके बच्चों को बिजनस की पूरी प्रकिरिया अच्छी तरह समझ में आ जाती है और वह यह है भी समझ जाते हैं कि किस तरह भी विन डिपार्टमेंट में तालमेल होता है दूसरे विशु यूद की पीडी में एक कमपनी से दूसरी कमपनी में जाना बुरा समझा जाता था आज इसे स्मार्ट समझा जाता है चुँकि लोग ज़्यादा विश्य सब्गेता आसिल करने के बजाई इस कमपनी को बदल कर दूसरी कमपनी में जाना पसंद करेंगी तो क्यों ने कमाने के बजाई सीखने पर द्यान के निरित किया जाए कम समय में हो सकता है कि आपकी आमदनी कम हो फरंतों लंबे समय में इस से आपको बहुत फाइदा होगा सफलता के लिए जिन मुख्य मेनेजमेंट दक्स्ताओं की जुरूरत होती है वे हैं नमबर एक कैश फलो का मेनेजमेंट नमबर दो सिस्टम का मेनेजमेंट आपको और आपके परिवार के साथ समय को मिलाकर नमबर तीन लोगों का मेनेजमेंट सबसे मेनेजमेंट विसे सगिये दक्स्ताओं सेल्ज और मार्केटिंग की समझ है बेचने की योग बेता ही प्यक्टिकट सबलता की आदारबूत कुशलता है इसलिए आपको दूसरे आदमी के साथ समप्रेशन में कुसल होना चाहिए साहिव है कोई गरहा को, करमचारी हो, बोस हो, पतनी हो या बच्चे हो कमिनकेशन स्किल जैसे लिखना, बोलना और सोदेवाजी करना सफल जीवन के लिए बहुत जरूरी है यह है एक एसी कला है, जिस पर मैं लगातार मेहनत करता हूँ और अपने ज्यान को बढ़ाने के लिए पाठे करमों में भाग लेता हूँ या सेक्शन टेप खरीदता रहता हूँ जैसा कि मैंने बताया, मेरे पड़े रिखे टेड़ी ने जितने ज़्यादा मेहनत की वे उतने ज़्यादा काबिल बने उन्होंने जितनी ज़्यादा विशे सक्गे ताहजिल की वे उतने ज़्यादा फंसते चले गई हलांकि उनकी तनक्वा बड़ी परंदों उनके विकल्प कम होते चले गए जब उन्हें सरकारी नोगरी से हटा दिया गया तब ही उन्हें पताचला की वेवल्षाई की द्रस्टी से कितने जोखिम में थे यह तो उसी तरह का मामला हो गया जैसे प्रोफेशनल एथलीट को अचानक चोट लग जाई या वैखेलने के लिए ज़्यादा बुड़ा हो जाई उनकी उन्ची तनक्वा वाली स्थित चली जाती है और वे अपने सीमी तक्स्ताओं के सारे जीवने आपन करते हैं मैं सोसता हूँ कि इसलिए मेरे पड़ेल के डैड़ी बाद में यूनियनों के इतने समर्थक बन गई थे उन्होंने यह महसूस कर लिया था कि यूनियन ने उन्हें कितना ज़्यादा दिलाया होता अमीर डैड़ी माईक और मुझे सभी चीज़ों के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकरे रखने के लिए प्रोटसाइट करते थे वे हमें ऐसे लोगों के साथ काम करने के लिए प्रेकित करते थे जो हमसे ज़्यादा स्मार्ट थे और वे हमसे यह भी चाहते थे कि हम स्मार्ट लोगों से एक टीम के रूप में काम करवाई आज इसे प्योसाइक विसे सग्यताओं का समन्वे कहा जाएगा आज मैं बूटपूर उस्कूल टीचर से मिलता हूँ जो हर साल लाखों डालर कमा रही है वे इतना ज़्यादा इसलिए कमा रही है क्योंकि उनके पास अपने ख्यत्र की विसे सग्यताओं के अलवा भी दक्स्ताओं हैं वे सिखा भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं और मार्केटिंग भी कर सकते हैं बेचने और मार्केटिंग की दक्षताइं ज्यादातर लोगों को इसलिए इकठिन लगती है क्योंकि उनमें नकारे जाने या एस विकार किये जाने का डर होता है आप संप्रेशन, सोदेवाजी और अपने नकारे जाने के तरका सामना करने में जितने बेतर होंगी आपके लिए जिन्दगी उतनी ही आसान होगी जिस तरह मैंने अख़वार की लेखिका को सला दी थी जो बेस्ट सेलिंग लेखिका बनना चाहती थी मैं किसी को भी वही सला देना चाहूँगा तकनिकी रूप से विशे सगता हासिल करने के कुछ मजबूत पहलू होते हैं और कुछ कमजोर पहलू होते हैं मेरे कुछ दोस्तें जो जीनियस हैं परंतो वे दूसरे लोगों के साथ प्रवावी डंग से बात नहीं कर पाते और परेणाम सोरूप उनके आमजनी बहुत कम है मैं उन्हें सला देता हूँ कि वे एक साल तक बेचने की कला सिखें चाहे वे कुछ भी ने कमाएं परंतो उनकी कमिनकेशन स्किल्स दर जाएगी और यह अनमोल है अच्छे सीखने वाले, बेचने वाले और मार्केटिंग करने वाले वेक्ति होने के अलावा हमें अच्छे सिख्षक और अच्छे विद्यात्य होने के भी ज़रूरत है दरसल अमीर होने के लिए आपने लेने के साथ ही देने की कावलियत भी होनी चाहिए आर्थिक या प्रोफेशनल संगर्स के मामलों में देने और लेने में बहुदा कमी देखी गई है मैं एसे कई लोगों को जानता हूँ जो सिर्फ इसलिए गरीब है क्योंकि वे नय तो अच्छे विद्यात्ती हैं नहीं अच्छे सिक्षन मेरे दोनों डेड़ी उदार थे दोनों ने पहले देने के सी दांत का पालंग किया था सिक्षा देना उनके लिए देने का एक परकार था जितना ज़्यादा उन्होंने दिया उतना ही उन्हें मिला पैसे देने के मामले में जरूर उन दोनों में अंतर था मेरे अमीर डेड़ी ने बहुत सा पैसा दां दिया उन्होंने अपनी चर्च को दां दिया समाच से वी संस्ताओं को दां दिया और अपने फाउंडेशन को दान दिया वे जानते थे कि पैसा आसिल करने के लिए पैसा देना होता है पैसा देना ज्यादातर अमीर परिवारों का रहशे है इसलिए राकफेलर फाउंडेशन और फोर्ड फाउंडेशन जैसे संगठन काम कर रही है यह संग्ठन उनकी संपत्वी को लेते हैं उसे बढ़ाते हैं और लगाता देते रहते हैं मेरे पडेल के डैड़ी हमेशा कहते थे जब मेरे पास अतरिक पैसा होगा मैं उसे दान कर दूँगा समझे यह थी कि उनके पास कभी अतरिक पैसा नहीं आया इसलिए वे ज़्यादा पैसा कमाने के लिए ज़्यादा मेनद करते रहे और पैसे के सबसे मेतबों नियम को खुल गए दो और आपको मिल जाएगा इसके बज़ाए वे यह यकीन करते रहे लो और फिर दो निसकर्स में मैं यही कहना चाहता हूँ जो पैसे से पैसा कमाने के खेल से प्रेम करता है मेरा दूसरा इससा एक सावाजी ग्रूप से जिम्मेदार सिक्षक का है जो गरीबों और अमीरों के भीस बढ़ती आर्थिक खाई से बहुत ज़्यादा चिंतित है मैं इस बढ़ती ओई खाई के लिए मून रूप से दक्यानों से सिक्षयात अंत्र को जिम्मेदार मनता हूँ धन्यवाद आईए अब चलते हैं अद्याए आठ की तरब जो है बादाओं को पार करना आपका दिन सुब हो रिच डेड पूर डेड अध्याए आठ बादाओं को पार करना एक बार लोग अध्यान कर लें और उनमें पैसे की समझ भी आ जाई तो भी आर्थिक आजादी हासिल करने के लिए उन्हें कई बादाओं और अवरोदों का सामना करना पड़ सकता है ये से पांच कारण है जिनके कारण पैसे की समझ रखने वाले लोग अपने संपत्ती वाले कोलम को ज्यादा नहीं बढ़ा पाते संपत्ती वाला कोलम जिसमें बहुत सारा कैश्प लोगता है संपतिवाला कोलम जो उन्हें अपने सपने के जिन्दगी जीने का मुका देता है और अपने बिल चुकाने के लिए हर काम करने की जंजट से मुक्ति दे सकता है ये पांच कारण है नमबर एक डर नमबर दो सनकीपन नमबर तिन आलश्य नमबर च्यार बुरी आदते और नमबर पांच है जिद पैसा कोने के डर से पार पाना मैं कभी किसी ऐसे वेक्ति से नहीं मिला जिसे पैसे का नुक्सान अच्छा लगता हो और मेरी जिन्दगी में मैं कभी किसी अमीर आदमी से नहीं मिला जिसे पैसे का नुकसान ने हुआ हूँ परंतु मैं ऐसे बहुत से गरीब लोगों से जरूर मिला हूँ जिनोंने एक दमड़ी भी नहीं खोई है निवेस में पैसे के नुकसान का डर असली है यह हर व्यक्ति को होता है अमीरों को भी परंतु समझ्षा डर नहीं है समझ्षा यह है कि आप इस डर का सामना किस तरह से करते हैं पैसा खोने के बाद स्थिति से किस तरह नी पड़ते हैं आप ऐस वलता को किस तरह से लेते हैं यह आपके जीवन में बहुत मैतोपूर्ण है यह जिन्दगी में केवल पैसे के बारे में ही नहीं बलकि हर चीज के बारे में सही है एक अमीर व्यक्ति और एक गरीब व्यक्ति में मूलबूत अंतर यह होता है कि वे इस पैसे से किस तरह मुकाबला करते हैं डरने में कोई बुराई नहीं है पैसे के मामले में डर पोक होना भी कोई बूरी बात नहीं है आप अब भी अमीर हो सकते हैं हम सभी कुछ मोकों पर बादूर होते हैं और कुछ मोकों पर डर पोक मेरे दोस्त की पतनी एक एमेरजेंसी रूम की नर्स है जब भी वहे खुन देखती है वहे ततपरता से काम में जुड जाती है जब भी मैं निवेश का जिक्र करता हूँ वहे भाग जाती है जब मैं खुन देखता हूँ तो मैं नहीं भागता मैं बेहोस हो जाता हूँ मेरे अमीर डैडी पैसे के नुकसान के डर या फोबिय को समझते थे कुछ लोग सांपोसे डरते है कुछ लोग पैसा गवाने से डरते है दोनों ही फोबिया है उनका कहना था पैसा गवाने के बारे में उनका सुजाव ये चोटी पंक्ती थी अगर आप जोखिम से गवराते हैं और चिनता करते हैं तो जल्दी शुरू कर दें, इसलिए बैंके तभी बचत की आदर डालना चाहती है, जब आप छोटे होते हैं, अगर आप कम उमर में शुरू करते हैं, तो आपके लिए अमीर होना ज्यादा असान होता है, मैं इस बारे में ज्यादा विस्तार से कुछ नहीं कहूंगा, परंत जाता है कि विस्व के अजूबों में से एक है चकरवर्दी ब्याज की ताकत, मैंहटन आईलेंड की खरीद दुनिया के महांतम शोदों में से एक मानी जाती है, नियुयार्क को 24 डॉलर में खरीदा गया था, परंतो अगर उस 24 डॉलर को 8 फिजदी सालाने ब्याज पर जिम्तों पर दुबारा खरीदा जा सकता था, और इसके बाद भी इतना पैसा बच जाता कि लास एंजलेस का ज्यादातर हिसा खरीदा जा सकता था, मेरा पडोसी एक बड़ी कंप्यूटर कंपनी के लिए काम करता है, वह 25 सालों से वहां पर है, अगले 25 सालों में वह कंपन में निवेस किये गए हैं, जो बाद में बॉंड और गवर्रमेंट सिक्यूरिटीज में बदल लिये जाएंगे, नोकरी छोड़ते से मैं उसकी उमर केवल 55 साल होगी और उसके पास 3 लाख डालर से ज़्यादा की निसकरिया आई होगी, जो कि उसके वेतन से ज़्यादा और एक रिटाइर्मेंट प्लान तो बनाना ही होगा, और आपको निवेस करने से पहले एक बरोसे मन फाइनेंसियल प्लानर की सेवाई लेनी होगी, परन्तो अगर आपके पास समय नहीं है, या आप जल्दी रिटाइर होना चाते हैं, तो आप किस तरह पैसे खोने के डर का सामना करते हैं, मेरे गरीब डैडी ने कुछ नहीं किया, वे केवल इस विशे को टालते रहे और इस बारे में चर्चा करने के लिए तैयार नहीं हुए, दूसरी दरफ मेरे अमीर डैडी का सुझाओ था, कि मैं टेकसास के लोगों की तरह ही मान सिकता रखूं, मैं टेकसास तो वेहार भी अदबुत होती है, वेहार ना भी पसंद करते हैं, मैंने पूछा, मेरे कहने का यह मतलब नहीं है, कोई वेहार ना पसंद नहीं करता, मुझे एक खुश आरा हूँ अव्यक्ति दिखा दो, और मैं तुम्हें बता दूँगा कि हार ऐसी होती है, अमीर डैडी ने कहा, मैं जोखिम, पुरुशकार और ऐस वल्दा के बारे में टेकसास के लोगों के नजरिये के बारे में बात कर रहा हूँ, वे जिन्दगी के बारे में इसी तरह से सोचते हैं, वे बड़े पैमाने पर जीते हैं, वे यहां के ज्यादातर लोगों की तरह नहीं जीते ह जो पैसे के मामले में बिल्कुल काक्रोच की तरह होती है जब कोई उन पर रोशनी डालता है तो कोक्रोच गबरा जाती है जब किराने वाला उनकी चिलर में से चवणनी कम कर देता है तो वे शोर मचाने लगती है अमीर डेडी समझाते रही मुझे टेकसास का नजरिया सबसे ज़्यादा पसंद है जब वे जीतते हैं तो उन्हें खुद पर गरव होता है और जब वे हारती हैं तो वे सेखी बगारती है टेकसास में एक कहावत है अगर आपको दिवालिया होना है तो बड़े पैवाने पर हुआ जाई आप डुपलेकस के लिए दिवालिया हो जाएं इसकी सेखी नहीं बगारी जा सकती यहाँ पर ज़्यादातर लोग हारने से इतना डरते हैं कि उनके लिए दिवालिया होने के लिए डुपलेकस भी नहीं होता वे माईक और मुझे यह लगातार बताया करते थे कि आर्थिक एसफलता का सबसे बड़ा कारण यह होता है कि लोग खेल को बहुत ज़्यादा शुरुक शात्मक तरीके से खेलते हैं लोग हारने से इतना ज़्यादा डरते हैं कि वे हार जाते हैं यह उनके शब्द थे फ्रेंट आरकेंटर ने जो एक वक्त का महान एन एफल क्वाटर बेंक था इसी बात को दूसरी तरह से कहा है जीतने का मतलब है हारने से ने डरना मेरी अपनी जिन्दगी में मैंने यह पाया है कि जीत हमेसा हार के ठीक बाद आती है जब मैंने आखिर कार मोटर साइकल चलाना सीखा तो इससे पहले मैं कई बार गिरा मैं आज तक किसी गोलफर से नहीं मिला हूँ जिसने कोई गोलफ बाल ने गुम की हो मैं आज तक ऐसे प्रेमियों से भी नहीं मिला हूँ जिसका दिल ने तूटा हो और मैं आज तक कभी ऐसे अमीर व्यक्ति से भी नहीं मिलाऊं जिसने कभी पैसा नहीं खोया हो तो ज़्यादातर लोग आर्थी ग्रूप से इसलिए नहीं जीत पाते क्योंकि उन्हें अमीर होने की खुशी से पैसा खोने का दर्द कहीं ज़्यादा होता है टेकसास में एक और कहवत है हर व्यक्ति स्वर्ग जाना चाता है परंतु कोई मरना नहीं चाता ज़्यादातर लोग आमीर होने का सपना देखते हैं परंतु पैसा खोने के विचार से कांप जाते हैं इसलिए वे कभी स्वर्ग नहीं पहुंच पाते अमीर डेडी माइक और मुझे टेकसास में अपनी यात्राओं के बारे में कहानिया सुनाया करते थे अगर आप वास्तों में यह सीखना चाते हैं कि जोखिम को हार और ऐस सपलता को किस तरह से संभाला जाए तो सैन एंटेनियो जाकर अलेमो को देखो अलेमो उन बादूर लोगों की महान कथा है जिन के पास सपलता की कोई उमीद नहीं थी फिर भी यह जानते हुए कि उन्होंने लड़ने का विकल्प चुना उन्होंने समर्पन करने के बज़ाए मरने का विकल्प चुना यह पढ चिलाते हैं अलेमो को याद रखो माईक और मैंने यह कहानी कई बार सुनी जब भी हमें डैडी किसी बड़े सोदे को करने वाले होते थे और वे नर्वस होते थे तब वे हमें यह कहानी सुनाया करते थे जब भी वे प्रियाप्त मेंनत कर चुके होते और या तो मामला सही ह जाता या बिगड़ जाता तब वे हमें यह काहनी सुनाया करते थे हर बार जब वे गलती करने या पैसा गवाने से डरते थे तब वे हमें यह काहनी सुनाया करते थे इससे उन्हें ताकत मिलती थी क्योंकि यह काहनी उन्हें याद दिलाती थी कि किस तरह पैसे के नुकसान को अर्थिक विजय में बदला जा सकता है अमीर डेटी जानते थे कि ऐस बलता उन्हें ज़्यादा मजबूत और ज़्यादा स्मार्ट बनाएगी ऐसा नहीं था कि उन्हें हारना पसंद था या वे हारना चाते थे वे केवल इतना जानते थे कि वे कौन थे और वे किस तरह हार का सामना करेंगी वे नुकसान उठा लेंगे और फिर उसे जीत में बदल लेंगे यही उन्हें एक विजयता बनाता था और दूसरों को पराजित इसे उन्हें जोखिम उठाने के लिए सीमा लांदने का सास मिलता था जबकि बाकी लोग उस सीमा के पार नहीं जा पाते थे इसलिए मैं टेकसास के लोगों को इतना पसंद करता हूँ उन्होंने एक बड़ी ऐस अफलता को लिया और उसे परेटन स्थल के रूप में बदल लिया जिससे करोडों की आमदनी हो रही है परंतो उनके सबसे अर्थपूर्ण सब्द शायद ये है टेकसास के लोग अपनी ऐस अफलताओं को दखनाते नहीं है वे उनसे परेड़ना लेते हैं वे अपनी ऐस अफलताओं को लेकर उन्हें नारों में बतल देते हैं ऐसा वल्दा टेकसास के लोगों को जीतने के लिए प्रेरित करती है परन्तु यह फार्मूला के लिए टेकसास के लोगों का इफार्मूला नहीं है यह सभी जीतने वलों का फार्मूला है जैसा मैंने अभी कहा मोटर साइकल से बार बार गिरना गाड़ी चलाना सीखने की पर नहीं हुआ था मैंने यह भी कहा कि मैं कभी किसी ऐसे गोलफर से नहीं मिला जिसकी बाल कभी गुब नहीं हो किसी चोटी के प्रोफेशनल गोलफर के लिए बाल खोना या टूर्नामेट हारना उसे ज्यादा बेतर बनने कड़ी मेनत करने और ज्यादा ध्यन करने के लिए प्र हार प्रेणा दायक बन जाती है, हारने वालों को हार बरबाद कर देती है, जोन डी रेक फेलर के शब्दों में मैं हमेशा हर संकट को आउसर में बदलने की कोशिश करता था, और जापानी अमेरिकी होने के नाते मैं भी यही कह सकता हूँ, कई लोग कहते हैं कि परल हार्बर गलती थी, मैं कहता हूँ कि यह जापानी गलती थी, टोरा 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 फिलम में एक संयमित जापानी एड्मिरल खुश्या मना रहे, अपने अधिनस्तों से कहता है, मुझे डर है कि हमने एक सोते वेराक्षस को जगा दिया है, परल हार्बर को याद करो, एक नारा बन गया यह अमेरिका की सबसे बड़ी हारों में से एक थी, फिर भी इसके कारणों से जीतने के प्रेणना मिली, एक बड़ी हार से अमेरिका को ताकत मिली और अमेरिका जल्दी दुनिया में एक बहुत बड़ी ताकत के रूप में उबर कर सामने आया, ऐस अभलता जीतने वालों को प्रेणना देती है और ऐस वलता हारने वालों को बरबाद कर देती है यह जीतने वालों का सबसे बड़ा रहशे और सुत्र है यह वह रहशे है जिसे हारने वाले नहीं जानते जीतने वालों का महानतम रहशे यह है कि ऐस वलता जीतने की प्रेणना देती है इसलिए उन्हें ह मैं फ्रेंक टार्केंटन के शब्दों को एक बार फिर से दोराना चाता हूँ, जीतने का मतलब है हार से नहीं डरना, फ्रेंक टार्केंटन जैसे लोग हारने से इसलिए नहीं डरते, क्योंकि वे जानती हैं कि वे कौन हैं, वे हारने से नफरत करते हैं, इसलिए वे जानती है कि हार केवलों ने बैतर बनाने के लिए प्रेरित कर सकती है हारने से डरने और हारने से नफरत करने में बहुत बढ़ा अंतर होता है ज्यादातर लोग पैसा गवाने से इतना डरते हैं कि वे हार जाते हैं वे डुपलेक्स के कारण ही दिवालिया हो जाते हैं आर्थिक रूप से वे जीवन में बहुत ज़्यादा सुरक्षात्मक खेल खेलते हैं और बहुत छोटे पैमाने पर खेलते हैं वे बड़े घर और बड़ी कारें तो खरीद लेते हैं परन्तु वे बड़े निवेस नहीं करते वह प्रमुक कार्ण जिसके कार्ण 90 फिजदी अ प्रोकर्स के पास जाते हैं और एक संतुलित पॉर्टफोलियो करीत लेते हैं ज्यादातर के पास सीडी कम आमदनी वाले बौन्ड मिचल फंड और बहुत कम स्टोक में बहुत सा नगत जमा होता है यह एक सुरक्षित और समझदारी पूरण पॉर्टफोलियो होता है परन् और यह बयानक है क्योंकि पॉर्टफोलियो नए होने से बेतर है सुरक्षित पॉर्टफोलियो होना यह किसी ऐसे वेक्ति के लिए बहुत बढ़िया पॉर्टफोलियो होता है जो सुरक्षित खेल खेलने और संतुलित निवेस पॉर्टफोलियो वह बेतर तरीका नहीं है जिससे सफल निवेसक अपना खेल खेलते हैं। अगर आपके पास कम पूंजी है और आप अमीर होना चाहते हैं, तो पहले तो केंदरित हो जाएं, संतुलित नहीं। अगर आप किसी सफल व्यक्ति को देखेंगे, तो शुरुवात में वे संतुलित नहीं होते। संतुलित लोग कहीं नहीं जा पाते। वे एक ही जगे पर बने रहते हैं। प्रगति करने के लिए आपको पहले ऐ संतुलित होना पड़ता है। इसे देखने के लिए आप अपने चलने की प्रगति को देखें। थामस एडिशन संतुलित नहीं थे, वे केंदरित थे, बिल गेट्स संतुलित नहीं थे, वे केंदरित थे, डोनाल्ड ट्रम्प केंदरित थे, जार्ज सोरोस केंदरित थे, जार्ज पैटन ने अपने टैंकों को फैलाया नहीं, उन्होंने उन्हें केंदरित किया और जर्मन पंक्ती के कमजोर ठीकानों को उड़ा डाला फ्रांसिसियों ने मेजनोट लाइन में अपने सेन अबल को फैलाया था और आप जानते हैं कि उनके साथ क्या हाथसा हुआ था अगर आप में अमीर होने की इच्छा है तो आप केंदरित कर लें संतुलित नीवेस का रास्ता चुनी अगर आपकी उम्र 25 साल से ज्यादा है और आप जोकिम उठाने से डरते हैं तो बदले नहीं सुरक्षित खेलें परंटो इसकी शुरुवात जल्द करें अपने अगले अंडे को जल्दी इकठा करना शुरू कर दें क्योंकि इसमें लगेगा परंटो अगर आपके पास आजादी के सपने हैं चुहा दोड़ से बाहर निकलने का इरादा है तो आपको खुद से यह सवाल पूछना चाहिए मैं किस तरह ऐस वल्दा का सामना करूंगा अगर ऐस वल्दा से आपको जीतने की प्रेड़ना मिलती है तो शायद आपको कोशिस करना चाहिए परंटो केवल शायद अगर ऐस वल्दा आपको कमजोर बना देती है परन्तु याद रखें कि इन में भी खत्रा होता है, हालांकि तुलनात्मक रूप से वे ज़्यादा सुरक्षित होते हैं, मैं यह सब इसलिए कह रहा हूं और टेक्सास तता फ्रेंक तारकेंटन का जिक्र कर रहा हूं क्योंकि संपति वाले कालम को बढ़ाना आसान है, यह एक कम बुद्धी का खेल है, इसमें बहुत ज़्यादा शिक्षा के जरूरत नहीं है, पांचमें कक्षा का गणित का विद्यार्थी भी यह कर सकता है, परन्तु संपति वाले कोलम को तेजी से बढ़ाना बहुत ज़्यादा बुद्धी का खेल है, इसमें हिम्मत, धीरज और ऐसबलता जेलने की ताकत की जरूरत है, हारने वाले ऐसबलता से बस्ते हैं, जबकि ऐसबलता हार को जीत में भी बदल सकती हैं, अलेमों को याद रखिए, कारण नमबर तो, संकी पन से पारपाना, आसमान गिर रहा है, आसमान गिर रहा है, हम में से ज़्यादातर लोग उ तरवी एक एसा ही छोटा मुर्गा होता है और मैंने जैसे पहले ही कहा है संकी व्यक्ति दरसल छोटे मुर्गे की तरह नहीं है हम सभी में एक छोटा मुर्गा होता है जो तब उबर कर सामने आता है जब हमारे विचारों पर डर और शंका हावी हो जाती है हम सभी के मन में शं खेलते हैं क्या होगा अगर मेरे निवेस के बाद अर्थ व्यवस्ता धरासा ही हो जाई या क्या होगा अगर मेरा नियंतरन खो जाई और मैं पैसा वापस ने चुका सुकूं क्या होगा अगर गटनाए मेरी यूजना के इसाब से ने हो या हमारे कईये से दोस्त या प्रेजन तो हर कोई ऐसा क्यों नहीं कर रहा है या यह कभी सफल हो ही नहीं सकता तुम्हें पता ही नहीं है कि तुम किस बारे में बात कर रहे हो शंका के ये तीर कई बार इतने तीखे होते हैं कि हम काम करना चालू ही नहीं कर पाते हमारे दिल में डर बैढ़ जाता है कई बार हम सो भी नहीं पाते ही हम आगे बढ़ने में ऐस भल होते हैं तो हम सुरक्षित चीजों के साथ ही बने रहते हैं और आवसर हमारे पास से उकर गुजर जाता है हम जिन्दगी को अपने पास से गुजरते हुए देखते रहते हैं और हम अपने सरीर में जकडन के कारण बिना हिले डूले बैठे रहते हैं हमने इसे अपने जिन्दगियों में कभी ने कभी इस तरह से महसूस किया होगा और कई लोगों के साथ यह बहुत बार हुआ होगा फाइडलिटी मेगलिन मुचल फंड के पीटर लिंच आसमान गिरने के चेताउनियों को शोर कहकर पुकारते हैं और हम सभी इसे सुनते हैं शोर या तो हमारे दिमाग में सुनाई देता है या फिर या बाहर से आता है प्राइड दोस्तों से, परिवारों से, सहे कर्मियों से और मेडिया से लिंच 1950 के दसक के दोरान का एक अनुवफ बताते हैं जब परमाने युद का खत्रा समाचार पत्रों में इतना ज़्यादा परचारित किया गया था कि लोगों ने फाल आउट सेल्टर बना लिये थे और अनाज पानी कठा करना चालू कर दिया था अगर उन्होंने फाल आउट सेल्टर बनाने के बज़ाई इस पैसे को समझदारी पूरोग बाजार में निवेस कर दिया होता तो शायद आज वे आर्थिक रूप से आजाद होते जब कुछ साल पहले लास एंजलेस में दंगे बढ़के तो सारे देश में बंदूकों की बिक्री बढ़ गई वासिंगेटन राज्या में एक वेक्ती हेंबर्ग के मास के कारण मर जाता है और एरिजोना हेल्थ डिपार्टमेंट सभी रेस्तराओं को आदेश देता है कि बीव को अच्छी तरह से पकाया जाई एक दवाई की कमपनी राश्ट्रिय टीवी विग्यापन में लोगों को सर्दी होते हुए दिखाती है विग्यापन फरवरी में दिखाया जाता है सर्दी से ग्रस्त ओने बालों की संक्या बढ़ जाती है और उस दवा की बिक्री भी ज़्यादातर लोग गरीब होते हैं क्योंकि जब निवेस की बात आती है तो संसार में एसे छोटे मुर्गों की संक्या बहुत है जो यह चिलाते हुए गूम रही है आसमान गिर रहा है और छोटे मुर्गे इसलिए प्रवावी होते हैं क्योंकि हम सभी के अंदर एक छोटा मुर्गा होता है विनास की अफ़वाँ और बुरे समय की कल्पना से आपके मन में शंका और डर पैदा नहीं हो इसमें बहुत ज़्यादा बादुरी की जरूरत होती है 1902 में मेरा रिचर्ड नाम का दोस्त मुझसे मिलने फिनिक्स आया वह स्टोक और रियल स्टेट में हमारे दोरा की ये काम किसे बहुत परवावित था फिनिक्स में रियल स्टेट की कीमतों में मंदी चल रही थी हमने उसके साथ दो दिन गुजारे और उसे बताया कि कैस पलो और पूंजी बढ़ाने के बहुत बढ़िया मोके है मेरी पतनी और मैं रियल स्टेट में एजेंट नहीं है हम विशुद निवे सके हैं एक रिजार्ट कम्यूनिटी में एक यूनिट तै करने के बाद हमने एक एजेंट से बात की जिसने उस दो पैर को उस यूनिट को बेश दिया दो बेडरूम के लिए उस गर की कीमत केवल 42,000 डालर थी इसी तरह के यूनिट उस समय 55,000 में बिक रहे थे उसे यह बहुत फाइदे का सोदा लगा रोमान्चीत होकर उसने इसे खरीद लिया और बोस्टन लोट गया दो सपता बाद एजेंट ने हमें उसे कहा था कि यह एक बुरा सोदा था क्योंकि वह ज्यादा मह Benjamin खरीद रहा था मैंने रिचर्ड से पूचा कि क्या उसका पडोसी निवेशिक है रिचर्ड ने कहा नहीं फिर मैंने उस से पूचा कि उसने उसकी सला क्यों मनी तो रिचर्ड सुरक्षात मक हो गया और उसने बस यही कहा कि वह बड़ी अजांस परताल करता रहता है फिनिक्स में रियल इस्टेट बाजार के दिन पल्टे और 1994 में उस छोटे से यूनिट के एक अजार डालर परतिमा किराया मिल रहा था जाड़े के पीक सीजन में डाही हजार डालर परतिमा हा 1995 में यूनिट की कीमत बढ़कर 95,000 डालर हो गई थी रिचर्ड को इतना ही करना था कि वह शुरुआत में पांस हजार डालर चुका दे और चुहादोड से बाहर निकलने की परक्रिया शुरू हो जाती आज तक वह कुछ नहीं कर पाया और फिनिक्स के सोदे जैसे मोके अब भी मौजूद है बस आपको उन्हें कुछ ज़्यादा गोर से देखना पड़ेगा रिचर्ड के पीछे हटने से मुझे ताजूब नहीं हुआ था इसे खरिदार का पस्तावा कहा जाता है और यह हम सबको प्रवावित करता है यही संकाई हमें ले डूपती है छोटा मुरगा जीच जाता है और हम आजादी का मौका गवा देते हैं दूसरे उदाण में मैं CD के बज़ाए टेक्स लियेन सर्टिविकेशन में अपनी संपती का कुछ हिसा रखता हूँ मैं अपने पैसे पर 16 फिजदी प्रतीक वर्स कमाता हूँ जो बैंकों दुआरा दिये जाने वाले 5 फिजदी से निश्चित रूप से काफी ज़्यादा है यह परमान बतर रियल एस्टेट द्वारा सुरक्षित होते हैं और राज्या के कानून द्वारा सुरक्षित होते हैं जो निश्चित रूप से ज़्यादातर बैंकों से ज़्यादा बेतर होते हैं जिस आदार पर उन्हें खरीदा जाता है वह भी काफी सुरक्षित फार्मूला है उनमें सिर्फ एक दिक्कत यह होती है कि उन्हें बुनाया नहीं जा सकता तो मैं उन्हें दो से साथ साल की सीड़ी मान लेता हूँ हर बार जब भी मैं किसी को बताता हूँ खास कर उसे जिसके पास पैसा सीड़ी में रखा हुआ है कि मैं अपने पैसे को इस तरह रखता हूँ तो वे मुझे बताते हैं कि यह खतरनाक है वे मुझे बताते हैं कि मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था मैं उनसे पूछता हूँ कि उन्हें यह ग्यान कहां से मिला तो वे कहते हैं कि उनके दोस्त या निवेस की पत्रिका से उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया और वे दूसरी वेक्ति को जो ऐसा कर रहे हैं यहें बता रहे हैं कि उसे ऐसा क्यों नहीं करना चाहिए मैं जिस सबसे कम आमदनी की उम्मीद करता हूँ वहे 16 फिजदी होती है परंतु जिन लोगों के मन में शंका होती है वे केवल 5 फिजदी से ही संतूस्ट हो जाते हैं शंका बहुत महिंगी साबित होती है मेरा मानना है कि यही संदे और संकीपन ज्यादातर लोगों को गरीब बनाई रखता है और उनसे सुरक्षित खेल खिलवाता है असली दुनिया इंतजार कर रही है कि आप अमीर बने केवल आपके संदे ही आपको गरीब बनाई हुए हैं जैसा मैंने कहा चुभा दोड से बाहर निकलना तकनिकी रूप से आसान है इसमें ज्यादा शिक्षा के जुरूरत नहीं होती परन्तो इन सोदों के कारण ज्यादातर लोग इससे बाहर नहीं निकल पाते संकालू लोग कभी नहीं जीत पाते अमीर डैडी का कहना था संका और डर के कारण व्यक्ति संदे वादी बन जाता है शंकालू व्यक्ति आलोचना करते हैं जबकि जीतने वाले लोग विशलेशन करते हैं यह उनकी एक और पसंदिदा कावत थी अमीर डैडी ने यह इसपस्ट किया कि आलोचना से दिमाग बंद जाता है जबकि विशलेशन से आंखे खुल जाती है विशलेशन से जीतने वाले यह देख सकते हैं कि आलोचक अंदे हैं और वे उन मौकों को भी देख सकते हैं जो और किसी को नहीं दिख रहे हैं और दूसरे लोग जिन मौकों को नहीं देख पाते हैं उन्हें देखने की किशमता किसी भी तरह की सफलता की कुंजी है जो लोग पैसे की आजादी ढूंड रही है उनके लिए रियल एस्टेट निवेस का एक दमदार तरीका है यह निवेस का एक अद्वू तरीका है परन्तु जब भी मैं रियल एस्टेट का जिक्र करता हूं तो मुझे यह सुनने को मिलता है मैं टाइलेट नहीं सुदारना चाता इसी को पीटर लिंच शोर कहते है इसी को मेरे अमीर डैडी संकालो लोगों के बहाने कहते है यह से लोग जो केवल आलोचना करते हैं विशलेशन नहीं करते एसे लोग जिनके दिमाग पर उनकी शंकाओं और डरों का परदा पड़ाओ रहता है वे अपनी आँखें नहीं खोलते तो जब कोई कहता है मैं टाइलेट नहीं सुधारना चाहता तो मैं जवाब देता हूँ आपको ऐसा क्यों लगता है कि मैं यह करना चाहता हूँ वे यह कह रही है कि जो उने चाहिए टाइलेट उससे ज़्यादा मैत्व पूर्ण है मैं चुहा दोड से बाहर निकलने के आजादी के बारे में बात करता हूँ और उनका पूरा ध्यान टाइलेट पर लगा रहता है इसी तरह के विचार ज़्यादा तर लोगों को करीब बनाई रखते हैं वे विसलेशन करने के बजाए अलोचना करते हैं मैं नहीं करना चाहता आपकी सबलता की कुंजी को अपने अंदर समाई रहते हैं अमीर डेटी का कहना था चुंकि मैं भी टाइलेट ठीक करने में ज़्यादा रूची नहीं रखता इसलिए मैं एक प्रोपर्टी मैनेजर की तलास कर लेता हूँ जो टाइलेट ठीक करने का ध्यान रखता है घरों या अपार्टमेंट को चलाने के लिए एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को ढूढने के बाद मेरा कैस्ट लोग बढ़ जाता है परन्तु इससे भी ज़्यादा मैतोपूर्ण यह है कि एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर मुझे और ज़्यादा रियल इस्टेट खरीदने का मोका देता है क्योंकि मुझे टाइलेट का ध्यान नहीं रखना पड़ता एक बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर रियल इस्टेट में सफलता की कुणजी है मेरे लिए रियल इस्टेट से भी ज़्यादा मेतोपूर्ण है एक अच्छा मैनेजर खोजना प्राइ किसी बड़ी अप्रोपर्टी मैनेजर को अच्छे सोदे के बारे में पहले से पता चल जाता है जबकि रियल इस्टेट एजेंट को बाद में पता चलता है जिसके कारण में और भी ज़्यादा मुल्यवान हो जाते हैं मैं नहीं करना चाता को सफलता की कुणजी कहने के पीछे अमीर डेडी का यही मतलब था चुकि मैं भी टाइलेट ठीक नहीं करना चाता इसलिए मैंने यह विचार किया कि किस तरह ज़्यादा रियल इस्टेट खरी दी जाई और चुहा दोड़ से बाहर निकलने की परकिरियत तेज की जाई जो लोग यह कहना चारी रखते हैं मैं टोईलेट नहीं सुधारना चाता वे अक्सर इस सक्त निवेस माद्यम से खुद को बंचित रखते हैं उनके लिए टोईलेट उनकी आजादी से जड़ा मैतुपूर्ण होता है स्टोक मार्केट में मैं अक्सर लोगों को यह कहते हुए सुनता हूँ मैं अपने पैसे नहीं गवाना चाता उन्हें ऐसा क्यों लगता है कि मैं या कोई व्यक्ती पैसे गवाना पसंद करते हैं वे सिर्फ इसलिए पैसा नहीं बना पाते क्योंकि वे पैसा गवाने के लिए तैयार नहीं होते विसलेशन करने के बज़ाए वे एक और ससक्त निवेस के माद्यम यानि स्टोक मार्केट की तरब से अपने दिमाग को बंद कर लेते हैं दिसंबर 1996 में मैं अपने एक दोस्त के साथ नजदी की गए स्टेशन के पास से गुजर रहा था उसने देखा और अनुमान लगाया कि तेल की किमते बढ़ जाएंगी मेरा दोस्त बहुत चिंता करता रहता है या छोटा मुरगा है उसके इसाब से आसमान हमेशा गिरने वाला होता है और अक्सर आसमान उसी के सिर पर गिरता है जब हम घर पहुंचे तो उसने मुझे वे तमाम आंगडे बताए जो अगले कुछ सालों में तेल की किमते क्यों बढ़ेंगी ये आंगडे मुझे पहले पता नहीं थे हालंकि मैंने वरतमान आईल कंपनी में बहुत से शेर खरीदे थे उस सुचना के अदार पर मैंने ततकाल एक नई आईल कंपनी की खोज शुरू कर दी जिसे उसके वास्तिक मुल्या से कम आंका गया हो मुझे ऐसी आईल कंपनी मिल गई जो तेल के कुछ बंडारों को खोजने वाली थी मेरा ब्रोकर इस नई कंपनी को लेकर खासा रोमान चित हो गया और मैंने 65 सेंट परती शेर की दर्से 15,000 शेर खरीद लिए फरवरी 1997 में मैं उसी दोस्त के साथ उसी गैस स्टेशन के पास से गुजर रहा था और कीमत परती गैलन पंदरा फिस दी बढ़ चुकी थी एक बार फिर छोटा मुर्गा चिंता करने लगा और शिकायत करने लगा मैं मुस्कराया क्योंकि जनवरी 1997 में उस छोटी आईल कंपनी ने तेल खोज लिया था और वह 15,000 शेर अब बढ़कर 3 डालर परती शेर हो गए थे और मेरे दोस्त के अनुसार गैस की किमते लगातार बढ़ती रही विशलेशन करने के बजाई ये चोटे मुर्गे अपने दिवाग को बंद कर लेते हैं अगर ज़्यादातर लोग यह समझ लें कि स्टोक मार्केट निवेस में स्टोप किस तरह काम करते हैं तो ज़्यादातर लोग हार से बचने के बारे में अपना ध्यान नहीं लगाएंगे और जीतने के लिए निवेस करेंगे स्टोप एक कंप्यूटर निवेस है जो भाव गिरने पर आपके शेर को अपने आप बेस देता है ताकि आपका कम से कम नुक्सान हो और आपको ज़्यादा ज़्यादा फाइदा मिल सके जो लोग हारने से गबराते हैं उनके लिए यह एक बहुत अच्छा तरीका है तो जब भी मैं लोगों को मैं नहीं चाहता पर द्यान के अंदरित करते हुए देखता हूँ और वे क्या चाहते हैं इस पर द्यान के अंदरित करते हुए नहीं देखता हूँ तो मैं समझ लेता हूँ कि उनके दिमाग में शोर की आवाज बहुत तेज होगी चोटा मुर्गा उनके दिमाग पर हावी होगा तभी वे चीख रही हैं आसमान गिर रहा है और टाइलाइट तूट रही हैं इसलिए वे अपनी अंचाई चीजों से बचते हैं परंतो वे इसकी भारी कीमत चुकाते हैं वे जिंदगी से जो चाते हैं वे शायद उन्हें कभी नहीं मिल पाई अमीर डेड़ी ने मुझे छोटे मुर्गे को देखने का एक तरीका सुझाया वही करो जो करनल सेंडर्स ने किया था 66 साल की उमर में उनका वे अफसाई चोपट हो गया था और वे अपनी सोशल सिक्योरिटी के चेक पर गुजर बसर कर रहे थे इतना ही नहीं वे फ्राइड चिकन की अपनी रेसिपी के साथ पूरे देश में इसे बेचने की कोशिस कर रहे थे किसी के हां कहने से पहले इस रेसिपी के लिए एक अजार नो बार नहीं का गया और वे उस उमर में करोड़पती बने जिस उमर में लोग काम छोड़कर आराम करना चाते हैं वे एक बाधूर और जिद्धी व्यक्ती थी अमीर डेडी हारले सेंडर्स के बारे में कहा करते थे जब भी आप शंका में हो और थोड़े डरे हुए हो तो वही करें जो करनल सेंडर्स ने अपने छोटे मुर्गे के साथ किया उसे फ्राई कर लें कारण नमबर तीन आलस्य व्यस्त लोग अक्सर बहुत आलसी होते हैं हम सभी ने उस व्यवसाई की कानी पड़ी है जो पैजे कमाने के लिए कड़ी मेनत करता है वहे अपनी पत्नी और बच्चों की सुक सुविदा के लिए काफी मेनत करता है वहे आफिस में बहुत देर तक काम करता है और सब्तांद में भी आफिस में काम को घर ले आता है एक दिन जब वहे घर लोड़ता है तो उसे घर सुना मिलता है उसकी पत्नी अपने बच्चों के साथ घर छोड़ कर चली जाती है उसे पता था कि उसके और उसकी पत्नी के बीच में मतबेद हैं परन्तो उस रिष्टे को ज़्यादा मजबूत बनाने के बजाए वह काम में ही विस्त रहता था निरास होकर वह अपने काम के पर तिल्लापरवा हो जाता है और उसके काम पर इतना ज़्यादा असर पड़ता है कि उसकी नोकरी चली जाती है मैं बहुदा एसे लोगों से मिलता हूँ जो इतने व्यस्त हैं कि उन्हें अपनी संपत्ति की प्रवा करने के भी फिक्र नहीं है दोनों का कारण एक ही है वे व्यस्त हैं और वे व्यस्त बने रहना चाते हैं क्योंकि वे किसी चीज का सामना नहीं करना चाते उन्हें यह बताने की जुरूरत नहीं है अंदर से वे खुद जानते हैं वास्तव में अगर आप उन्हें याद दिलाएं तो वे गुसा हो जाते हैं और चिड़ जाते हैं अगर वे नोकरी में या बच्चों के साथ व्यस्त नहीं है तो वे टीवी देखने, मचली पकड़ने, गोल खेलने या शोपिंग करने में व्यस्त होते हैं परन्तु अंदर से वे जानते हैं कि वे किसी मेत्वपूर्ण चीज़ का सामना करने से कत्रा रहे हैं यह आलच्च्य का सबसे आम रूप है यहां आलच्च्य का मतलब है व्यस्त बने रहना तो आलच चे का इलाज क्या है? जवाब है थोड़ा सा लालच. हम में से ज़्यादा दर लोगों का लालन पालन इस तरह से किया गया है कि हम लालच या इच्छा को बुरा समझते हैं. मेरी मा कहा करती थी लालची लोग बुरे लोग होते हैं परन्तु हम में से हर कोई अच्छी चीज़ें, नई चीज़ें, रोमांचक चीज़ें आसिल करना चाहते हैं. तो उस इच्छा की बावना को काबू में रखने के लिए प्राई मावाब इच्छा को अपराद बोच से जोड़ देते हैं. तुम हमेशा अपने बारे में ही सोचते हो, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि तुम्हारे भाई बेन भी हैं? यह मेरी मा की फेवरिट कावथी या तुम क्या खरीदना चाहते हो मेरे डैडी की फेवरिट कावथी तुम ऐसा सोचते हो जैसे हमारे पास बहुत पैसा है क्या तुम सोचते हो कि पैसा पेड़ों पर लगता है हम अमीर नहीं है तुम तो जानते ही हो मुझ पर शब्दों का तो इतना असर नहीं पड़ा परन्तु उन शब्दों में गुसा और अपराद बोद का जो समिशन था उसका मुझ पर बहुत ज़ाद असर पड़ा या इसका विपरित अपराद बोद का जाल यह था मैं तुम्हारे लिए याए खरीद कर अपने जीवन का बलिदान दे रहा हूँ मैं तुम्हारे लिए याए इसलिए खरीद रहा हूँ क्योंकि जब मैं छोटा था तो मेरे माबाबने मुझे खरीद कर नहीं दिया था मेरा एक पडोसी है जो पूरी तरह दिवालिया है परंतु वह अपनी कार को अपने गैरेज में पार्क नहीं कर सकता गैरेज में उनके बच्चों के खिलोने बढ़े पड़े हैं उन बिगडे वे बच्चों को मुँ मांगी चीज मिल जाती है उस पडोसी के शब्द है मैं नहीं चाहता कि उन्हें किसी चीज की कमी हो उसने उनके कालेज के लिए या अपने रिटायरमेंट के लिए कुछ भी अलग से बजा कर नहीं रखा है परंतु उसके बच्चों को हर खिलोना मिल जाता है उसे डाक में एक नया क्रेडिट कार्ड मिला और वह अपने बच्चों को गुवाने के लिए लास विकास ले गया मैं यह अपने बच्चों के लिए कर रहा हूँ यह उसके महान बलिदान के सब्द थे अमीर डेडी इस वाक्या से चिड़ते थे मैं इसे नहीं खरीच सकता मेरे असले गर में मुझे यही वाक्या एक्सर सुनने को मिल जाता था इसके बजाए अमीर डेडी चाते थे कि उनके बच्चे यह कहें मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ उनका तर्क था कि मैं इसे नहीं खरीच सकता इस वाक्य से आप अपने दिमाग का दर्वाजा बंद कर लेते हैं इसे अब और ज़्यादा सोचने के जुरूरत नहीं होती मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से आपके दिमाग के दर्वाजे खुल जाते हैं इससे यह सोचने पर दिमाग मजबूर होता है और जवाब ढूनता है परन्तु सबसे मैतोपुन बात तो यह है कि मैं इसे नहीं खरीच सकता है यह वाक्यत जूटा होता है और इंसान की आत्मा यह बात जानती है इंसान की आत्मा बहुत बहुत तक्तवर होती है उनका कहना थ यह जानती है कि यह कुछ भी कर सकती है जब एक आलसी दिमाग कहता है कि मैं इसे नहीं करीज सकता तो आपके भी तरेक युद चिखड जाता है आपकी आत्मा गुसा हो जाती है और आपके आलसी दिमाग को अपने जूट पर इड़े रहना पड़ता है आत्माच चीखती है चलो भी हम जिम चलकर कसरत करते हैं और आलसी दिमाग कहता है परंतु मैं ठका वगा हूँ आज मैंने सच मुछ बहुत काम किया है या इनसान की आत्मा कहती है मैं गरीबी से ठक गई हूँ चलो इस दलदल से निकलते हैं और अमीर बनते हैं इस पर आलसी दिमाग कहता है अमीर लोग लाल्ची होते हैं इसके अलावा इसमें जंजट और तकलिफ बहुत है यह सुरक्षित नहीं है मेरा पैसा डूब सकता है वैसे भी मैं बहुत मेनत कर रहा हूँ मेरे पास पहले से ही बहुत काम है देखो आज रात कोई मुझे कितना काम करना पड़ेगा मेरा बास कह रहा है कि यह काम सुबह तक पूरा हो जाना चाहिए मैं इसे नहीं खरीच सकता यह वाक्य दुख से बरा है इससे लाचारी की बहुना आती है जिससे निरासा और इसके बाद अवसाद पैदा हो जाता है इसके लिए एक और शब्द है उदासिंता मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से संभावनाओं, रोमांच और सपनों की दुनिया खुल जाती है इसलिए मेरे अमीर डेड़ी इस बात से ज़्यादा चिंतित नहीं होते थे कि आप क्या खरीदना चाते हैं परंतु वे यह जानते थे कि मैं इसे किस तरह खरीच सकता हूँ वाक्य से एक ज़्यादा मजबूत दिमाग और एक ज़्यादा परतिबा साली आत्मा का निर्मान होता है इसलिए उन्होंने माई किया मुझे शायद ही कभी कुछ दिया हो इसके बजाएवे हमसे कहते थे तुम इसे किस तरह खरीच सकते हो और यह हमारे कालेज के बारे में भी सही था जिसे हमने अपने खर्चे से पूरा किया है वह हमें लक्षा को आसिल करना नहीं सिखा रही थे वे तो हमें लक्षा को आसिल करने की प्रकिरिया का ग्यान दे रही थे मेरी समझ में आज समझा यह है कि करोडों लोग अपने लालच को लेकर अपराद बोच से ग्रस्त है यहे उनके बच्पन से बुड़ापे तक चलता है वे जिन्दगी में मिलने वाली अच्छी अच्छी चीज़ें चाते हैं ज्यादातर लोगों के आउचेतन में यहे विचार मौजूद रहता है आपको य नहीं मिल सकती या आप इसे कभी नहीं खरीद पाएंगे जब मैंने चुहा दोड़ से बाहर निकलने का फैसला किया तो मेरे दिमाग में एक सवाल आया मैं किस तरह इस चुहा दोड़ से बाहर निकल सकता हूं ताकि मुझे दोबारा काम नहीं करना पड़े और मेरे किसरों के बारे में क्यों नहीं सोचते और इसी तरह के शब्द जो मेरे लालच को दबाने के लिए मुझे अपरादबोद बढ़ते थे तो आप किस तरह अपने आलच चेक से जित सकते हैं इसका जवाब है थोड़े से लालच से यह डबलू आई आई एफम रेडियो स्टे अगर मुझे फिर कभी काम नहीं करना पड़े या मैं क्या करूँगा अगर मुझे मनचा पैसा मिल जाए इस थोड़े से लालच के बिना कुछ बेतर आसिल करने की इच्छा के बिना प्रगतिन नहीं हो सकती हमारे दुनिया इसलिए तरक्की करती जा रही है क्योंकि हम सभी एक बेतर जिन्दगी जीना चाते हैं हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए नए आविश्कार होते हैं हम स्कूल जाते हैं और मेनत से पढ़ते हैं क्योंकि हम कुछ बेतर चाते हैं इसलिए जब भी आप किसी ऐसी चीज़ से कत्रा रहे हैं जो आपके इसाब से आपको करना चाह तो आपको खुद से केवल यही पूछना चाहिए कि इसमें मेरे लिए क्या है थोड़े लालची बने यह आलस्या का सबसे बड़िया इलाज है परन्तु बहुत ज़्यादा लालच भी अच्छा नहीं होता क्योंकि हर चीज की अतिव बुरी होती है परन्तु वह याद रखो जो वाल स्ट्रीट फिलम में माइकल डगसल ने कहा था लालच अच्छा होता है अमी डड़ी से अलग तरह से कहते हैं अपराद बोध लालच से ज़्यादा बुरा होता है क्योंकि अपराद बोध के कारण सरीर में से आत्मा निकल जाती है और मेरे लिए एलिनोर रुजवे कारण नमर 4 आदतें हमारे जिंदगी पर हमारे शिक्षा से ज़्यादा असर हमारी आदतों का पड़ता है अरनौल्ड स्वार्जनेगर की फिलम कानन देखने के बाद मेरे एक दोस्त ने कहा मैं चाहता हूं कि मेरा शरीर स्वार्जनेगर जैसा हो ज्यदातर साथियों ने स एक और दोस्त ने कहा, मैंने सुनाए कि वह हर रोज जिम जाता है और उसने वहां कसरत करने की आदत डाल ली। हाँ मुझे भी लगता है, वह इसा करता होगा। समू के संकलू व्यक्ति ने कहा, मुझे तो लगता है कि वह इसी तरह पैदा होगा। इसके अलावा हम अरनोल्ड की बातें क्यों कर रही हैं, चलो बियर पीएं, यह एक उधारन है कि किस तरह से आदतें व्यवार को नियंतरित करती हैं। मुझे याद है कि मैंने एक बार अपने अमीर डेड़ी से अमीर लोगों की आदतों के बारे में पूछा था, सिधे जवाब देने के बजाए, वे चाते थे कि इसे मैं अधारन से सीखूँ। अमीर डेड़ी ने पूछा, तुम्हारे डेड़ी अपने बिल कप चुकाते हैं। मैंने कहा, हर महीने के पहली तारिक हो। क्या उनके पास कुछ बाकी बचता है, उन्होंने पूछा। थोड़ा बहुत मैंने कहा, यही वे खास कारण है, जिसके कारण उन्हें संगर्ष कर अमीर डेड़ी ने कहा, उनकी आदतें बुरी हैं। तुम्हारे डेड़ी सब को पहले पैसे देते हैं, वह खुद को सबसे आखिर में पैसे देते हैं। और ऐसा भी तबी करते हैं, जब उनके पास कुछ बचा होता है। सामान्य तोर पर उनके पास कुछ नहीं बचता। म अमीर डड़ी ने कहा मैं समय पर अपने बिल चुकाने में पूरी तरह विश्वास करता हूँ मैं केवल खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ सरकार को पैसे देने से पहले परन्तु तब क्या होगा जब आपके पास परियाप्त पैसा नहीं हो मैंने पूछा एस स्थिति में आप क्या करते है मैं यही करता हूँ अमीर डड़ी ने कहा मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ साहे मेरे पास कम पैसा हो मेरे लिए सरकार से ज़्यादा मैत्वकूर्ण है मेरा संपत्ति वाला कोलम परंतु क्या सरकार के लोग आपके पीछे नहीं पढ़ते मैंने कहा हाँ अगर मैं उन्हें बुगतान ने करूँ तो अमीर ड़ी ने कहा देखो मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि सरकार को पैसा ने दिया जाए मैं केवल यह कह रहा हूँ कि खुद को सबसे पहले बुगतान किया जाए चाहे मेरे पास पैसा कम ही हो परंतु आप ऐसा कैसे कर सकते हैं मैंने जवाब दिया सवाल कैसे का नहीं है सवाल क्यों का है अमीर ड़ी ने कहा अच्छा आप ऐसा क्यों करते हैं प्रेरणा अमीर ड़ी ने कहा अगर मैं उनका बुगतान नहीं करूँ तो कौन ज़्यादा जोर से सिकाइट करेगा मैं या मेरे लेंदार आपकी बजाए आपके लेंदार ज़्यादा जोर से चिलाएंगे मैंने सपस्ट भी खल्ब को चुनते हुए कहा अगर आप खुद को पैसे नहीं देंगे तो आप कुछ भी नहीं कहेंगे तो अब तुम देख सकते हो कि खुद को पैसे देने के बाद मेरे पास टेक्स चुकाने और दूसरे लेंदारों को पैसे देने का इतना ज़्यादा दबाव होता है कि मुझे आमदनी के दूसरे रास्ते खुजने ही पड़ते है पैसे चुकाने का दबाव मेरे प्रेड़ना बन जाता है मैंने अतिरिक्त काम किया है दूसरी कमपनिया शुरू की है स्टोक मार्केट में शेयर खरीदे और बेचे हैं हर तरह के काम शिर्फ इसलिए किये हैं ताकि ये लोग मुझे पर नैचिल लाई इस दबाव के कारण मैंने ज़्यादा कड़ी मेनत की है और मैं ज़्यादा सोचने पर मजबूर हूँ कुल मिलाकर इसने मुझे पैसे के मामले में ज़्यादा स्मार्ट और फूर्तिला बना दिया है अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता तो मुझे पर कोई दवाव नहीं पड़ता परन्तु मेरे पास कभी पैसा भी नहीं होता तो सरकार या दूसरे लोगों को पैसे चुकाने का दवाव आपकी प्रेड़ना बन जाता है बिल्कुल ठीक अमीर टेड़ी ने कहा देखो सरकारी पैसा वसूलने वाले लोग बहुत डरावने होते हैं वैसे समान्य तोर पर पैसा वसूलने वाले लोग डरावने ही होते हैं ज्यादातर लोग इन से डर जाते हैं वे इन लोगों को पैसा दे देते हैं और खुद को कभी पैसा नहीं देते तुमने उस च्छानमे पाउंड के अकमजोर वेक्ति की कानी तो सुनी ही होगी जिसके चेहरे पर लोग बालू उसालते हैं मैंने सिरह लाया मैंने कामिक्स में वेट लिफ्टिंग और बाडी बिल्डिंग के बारे में दिया गया यह विग्यापन देखा है तो ज़्यादातर लोग इन डरावने पैसे वसूलने वालों को अपने चेहरे पर बालू उसालने देते हैं मैंने डरावने लेंदारों के डर को खुद को ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए इस्तिमाल किया है बाकी लोग ज़्यादा कमज़ूर हो जाते हैं खुद को यह सोचने के लिए मजबूर करना कि अतिरिक्त धन कहां से आएगा जिम जाने की तरह है और वहाँ बजन उठाने की तरह है मैं अपने दिमाग की मास्पेशियों से जितना काम करता हूँ मैं उतना ही ज़्यादा मजबूत होता जाता हूँ अब मैं इन डरावने लेंदारों से जरा भी नहीं डरता हूँ मुझे अमीर डेड़ी की बाते पसंद आ रही थी तो अगर मैं पहले खुद को पैसे देता हूँ तो मैं आर्थिक और मानसिक द्रिष्टी से ज़्यादा मजबूत हो सकता हूँ अमीर डेड़ी ने सैम्ती में सी रिलाया और अगर मैं खुद को सबसे आखिर में पैसे देता हूँ या बिलकुल भी पैसे नहीं देता हूँ तो मैं कमजोर हो जाता हूँ इसलिए बास, मैनेजर, टेक्स वसूलने वाले, बिल चुपाने वाले और मकान मालिक जैसे लोग मुझे जिन्दकी बर इदर उदर ठोकर मारते रहेंगे सिर्फ इसलिए क्योंकि पैसे के बारे में मेरी याद्टे अच्छी नहीं है अमीर डेड़ी ने सीरे लाया 96 पाउंड के कमजोर विक्ति कीते रहे कारण नमर पांस, जिद जिद या हट दर्मिता एंकार और अग्यान का पिलाचुला रूप है जो मैं जानता हूं उससे पैसा आता है जो मैं नहीं जानता उसके कारण में पैसा खोता हूं हर बार जब मैंने जिद की है, मैंने पैसा गवाया है वहे इसलिए क्योंकि जब मैं जिद करता हूँ तो मैं दरसल यह बरोसा करता हूँ कि जो मैं नहीं जानता वह मैतोबूर्ण नहीं है अमीर डेडी मुझे अक्सर पताया करते थे मैंने पाया है कि कई लोग जिद का प्रयोग अपना अग्यान छुपाने के लिए भी करते हैं जब मैं फाइनेंसियल स्टेटमेंट पर लेखा पालो या निवेशकों से चर्चा करता हूँ तो इस अक्सर होता है वे चर्चा में अपनी जिद के एक आधार पर जीतना चाते हैं मैं समझ जाता हूँ कि जिस मुद्धे पर बात हो रही है उसके बारे में उन्हें परियाब्द ग्यान नहीं है वे जुट नहीं बोल रहे होते हैं परंतो वे सच भी नहीं बोल रहे होते हैं धन, फाइनांस और निवेस की दुनिया में ऐसे कई लोग हैं जिनें यहे पता ही नहीं होता कि वे किस बारे में बात कर रही हैं। पैसे के उद्ध्योग में ज्यादातर लोग सेकंड हैंड कार के सेल्जमेन की तरह विवार करते हैं। जब आप जानते हों कि आप किसी विशे में अज्यानी हैं तो उस क्षेतर में किसी विशे सग्य को ढूंड कर या उस विशे पर कोई अच्छी पुस्तक पढ़कर अपना ज्यान बढ़ाना शुरू कर दें। धन्यवाद। आइए चलते हैं अध्याइन नो की तरफ जो है शुरू करना। आपका दिन शुब हो। रिच डैड, पूर डैड, अध्याइन नो, शुरू करना। कास ऐसा होता कि मैं कह सकता कि दोलती कठी करना मेरे लिए आसान रहा है। परन्तु ऐसा नहीं था। तो इस सवाल के जवाब में मैंने किस तरह शुरू किया। मैं दिन प्रति दिन के हिसाब से अपने विचार प्रगिरिया को बताना चाहता हूँ। बड़े सोदों को खोजना सच मुच असान है। मैं आप से यह वादा कर सकता हूँ। यह मोटर साइकल बेचने की तरह है। थोड़ी से अभ्यास के बाद आपको इसका पता ही नहीं चलता। जब पैसे की बात आती है तो आप अगर संकल्ब कर लें तो थोड़ी देर डगमगाने के बाद आप संबल जाते हैं। जिन्दगी में एक वार आने वाले करोड़ों डालर के सोदों को खोजने के लिए हम में फाइनेशियल परतिबा होना जरूरी है। मुझे वरोसा है कि हम सभी के बीतर एक financial genius होता है अगर यह है कि हमारी financial genius सोया होता है और उसे जगाने के जरूरत होती है यह सोया रहता है क्योंकि हमारी संसक्रती ने हमारे बीतर यह संसकार डाल रखे है कि पैसे कामो सभी बुराईयों की जड़ है इस संसक्रति ने हमें प्रोफेशन सीखने के लिए तो प्रोचसाइट किया है ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें परंतु हमें यह नहीं सिखाया कि पैसे से किस तरह अपने लिए काम करवाया जाई इसने हमें अपनी फाइनन्सियल ऐस बलता के बारे में चिंता नहीं करना सिखाया है जब हमारे काम के दिन खत्म होंगे तो सरकार या हमारी कंपनी हमारी जिम्मेदारी संभाल लेगी परंतु इसके लिए हमारे बच्चों को पैसा चुकाना होगा जो उसी स्कूल सिस्टम से सिख्षित होते है संदेश यह है कि कड़ी मेनत करो पैसा कमाओ और इसे खर्च कर दो और अगर हमारे पास पैसा कम हो तो हम हमेशा कर्च तो लही सकते है दुर्भागय से पास्चात्य समाज के 90 फिजदी से ज़्यदा लोग इस से दांत का पालन करते है और इसा केवल इसलिए होता है क्योंकि नोपरी ढूनना और पैसे के लिए काम करना ज़्यदा आसान होता है अगर आप इस बीड में से एक नहीं है तो मैं आपके Financial Genius को जगाने के लिए नीचे लिखे 10 कदम दे सकता हूँ मैं आपको केवल वही कदम बता रहा हूँ जिस पर मैं चला हूँ अगर आप इस में से कुछ पर चलना चाते हैं तो बहुत अच्छा अगर आप इन पर नहीं चलना चाते तो आप खुद के कदम बना ले आपका financial genius इतना smart होता है कि आप अपनी खुद की सुची बना सकते है जब मैं पेरू में था तो 45 वर्स के सोने की खुदाई करने वाले से मैंने पूछा कि उसे इतना बरुसा क्यों है कि उसे सोने की ख़दान मिल जाएगी उसने जवाब दिया सोना तो हर जगए है ज़्यादा तर लोगों की आँखें से देख नहीं सुआती और मैं कहुँगा कि यह सच है रियल स्टेट में मैं बाहर जा सकता हूँ और चार या पांच संबाउना बरे सोदेख कर सकता हूँ जबकि ओसत व्यक्ति बाहर जाकर खाली हाथ लोट सकता है जबकि हम दोनों एक ही इलाके में जाते हैं इसका कारण यह है कि उन्होंने अपने फाइनेंसियल जीनियस को विक्सित करने के लिए समय नहीं दिया है मैं आपको नीचे दस कदम बता रहा हूँ जो इस वर द्वारा दीगी ताक्तों को विक्सित करने की पर किरिया है यह ऐसी ताक्ते हैं जिनका नियंतरन केवल आप कर सकते हैं नमबर एक मुझे हकिकत से ज़्यादा बड़ा कारण चाहिए परंतु फिर हकीकत हावी हो जाती है यह सड़क बहुत लंबी नजर आती है और इस पर बहुत सी टेकरियां भी दिखती है जिनें पार करना होगा इसकी तुल्ना में यह ज़्यादा आसान लगता है कि आप पैसे के लिए काम करें और बचे हुए पैसे अपने ब्रोकर को दे दें मैं एक बार एक युवा मैला से मिला जिसने अमेरिका की ओलंपिक टीम में तैरने के सपने देखी थे हकीकत यह थी कि उसे हर रोज सुबह चार बजे उठना पड़ता था ताकि स्कूल जाने से पहले वह तीन गंटे तक तैर सके शनिवार की रात को वह अपने दोस्तों के साथ पार्टी में भी नहीं जाती थी उसे हर एक की तरह पढ़ाही करके अपने परिक्षा परिनाम पर भी ध्यान देना होता था जब मैंने उससे पूछा कि उसकी अती मानुए मैतव कांग्षा और बलीदान के पीछे क्या कारण है तो उसने यही कहा मैं इसे अपने लिए करती हूँ और उन लोगों के लिए जिन से मैं प्रेम करती हूँ प्रेम ही मुझे सबी बादाओं और बलीदानों के लिए तैयार करता है हम क्या चाहते है और हम क्यों नहीं चाहते इनका तालमेल भी एक कारण या लक्षे हो सकता है जब लोग मुझे से पूछते है कि अमीर होने की इच्छा के पीछे मेरा कारण क्या था तो यह है गहरी बावनात्मक इच्छाओं और अनिच्छाओं का संयोग है मैं कुछ की सूची बताऊंगा पहले तो अपनी अनिच्छाओं की क्योंकि उनी के कारण इच्छाएं पैदा होती है मैं सारी जिन्द की नोकरी नहीं करना चाहता था मैं वहें नहीं चाहता था जो मेरे माता पिता चाहते थे यानि नोकरी की सूर्कशा और उपनगर में एक घर मैं एक करमचारी नहीं बने रहना चाहता था मुझे इस बात से बहुत नप्रत होती थी कि मेरे डैड़ी अपने करियर में इतने वेस्ट रहते थे कि वे मेरे फुटबाल महस देखने भी नहीं आपाते थे मेरे डैड़ी सारी जिन्दगी कड़ी मैंनत करते रहे और सरकार ने उनकी मौत पर उनकी कमाई का ज़्यादा तर हिसा ले लिया मुझे इस बात से भी नफरत होती थी अपनी मोत के बाद वे अपनी मेंनत की कमाई को अपने वारिसों के लिए नहीं छोड़ पाई हमीर लोग ऐसा नहीं करते वे कड़ी मेंनत करते हैं और अपने बच्चों के लिए ढेर सारा पैसा छोड़ जाते हैं अब इच्छाओं की बात मैं दुनिया गुमना चाहता हूँ और जिन्दगी को मंचाई तरीके से जीना चाहता हूँ मैं ऐसा अपने जवानी में ही कर लेना चाहता हूँ मैं केवल आजाद होना और अपने समय और अपने जिन्दगी पर नियंतरन करना चाहता हूँ मैं चाहता हूँ कि पैसा मेरे लिए काम करें ये मेरे गहरे भावनात्मक कारण है आपके पास क्या कारण है अगर वे परियाप ताकतवर नहीं है तो रास्ते में आगे आने वाली हकीकत आपके कारणों पर हावी हो जाएगी मैंने कई बार पैसा गवाया है और कई बार फिर से शुरू किया है परन्तों कि मेरे पास गहरे भावनात्मक कारण थे इसलिए मैं हर बार उठ खड़ा हुआ और आगे बढ़ चला मैं 40 साल की उमर तक आजाद होना चाहता था परन्तों इसमें मुझे 7 साल ज़्यादा लग गई और मैं आखिर कर 47 साल की उमर में आजाद हो सका और बीच में मुझे कई सीखने वाले अनवव मिले जैसा मैंने कहा है काश मैं कह सकता कि यह असान था यह बिलकुल असान नहीं था परन्तों यह कठिन भी नहीं था परन्तों बिना दमदार कारण या लक्षे के जिंदगी में हर चीज गठिन होती है अगर आपके पास कोई दमदार कारण नहीं है तो आगे पढ़ने में कोई समझदारी नहीं है इसमें बहुत ज़्यादा मेनत लगेगी नमबर दो मैं हर दिन विकल्प चुनता हूँ विकल्प चुनने की ताकत यह मुख्या कारण होता है कि लोग एक आजाद देश में रहना चाहते हैं हमें चुनने का अधिकार चाहिए आर्थिक ग्रूप से जब हमारे हाथ में एक भी डालर आता है तो यह हमारे हाथ में होता है कि हम भवीशे में अमीर गरीब या मद्यमरगिया बनने का विकल्प चुने हमारे खर्च करने की आदतें बताती है कि हम कौन है गरीब लोगों की खर्च करने की आदतें गरीबी की होती है बच्पन में मुझे यह फाइदा मिला कि मुझे लगातार मोनोपली खेलना बहुत पसंद था किसी ने मुझे यह नहीं बताया था कि मोनोपली केवल बच्चों के लिए है इसलिए बड़े होने के बाद भी मैं इसे खेलता रहा मेरे पास एक अमीर डेड़ी भी थे जो मुझे संपत्ति और दाइतव में फर्क को समझाते रही तो बहुत समय पहले अपने बच्च्वन में ही मैंने अमीर बनने का विकल्ब चुना और मैं जानता था कि मुझे केवल इतना ही करना था असली संपत्तियों को इकठा करना था मेरे सबसे अच्छे दोस्त माईक को संपत्ति वाला कॉलम विरासत में मिला था परंतु उसे इसे बनाई रखना सीखना था कई अमीर परिवार अपनी संपतियों को अगली पीडी में सिर्फ इसलिए खो देते हैं क्योंकि उन संपतियों की देख रेक करने के लिए किसी को पर्शिक्षन नहीं दिया जाता ज्यादातर लोग अमीर नहीं बनने का भी खल्ब चुनते हैं 90-60 लोगों के लिए अमीर बनना बहुत जंजट का काम है तो वे इस तरह की काहुतें इजाद कर लेते हैं पैसे में मेरी कोई रूची नहीं है या मैं कभी अमीर नहीं बनूँगा या मुझे चिंता करने की जुरूर्ट नहीं है अभी तो मैं जवान हूँ या मेरे पती या मेरी पतनी फानेंसियल पहलोगों संभालते हैं या संभालती हैं इन वक्तवियों के साथ समश्या ये है कि ये बोलने वाले से दो चीजें लूट लेते हैं एक तो है समय जो आपकी सरवादिक केमती संपती है और दूसरी सिक्षा सिर्फ इसलिए क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है आप यह बहना नहीं बना सकते कि आप इस कारण नहीं सीख पाई परन्तु यहे विकल्ब हम हर रोग चुनते हैं यहे विकल्ब कि हम अपने समय अपने पैसे और अपने सिक्षा के साथ हर दिन क्या करते हैं यही विकल्ब चुनने की ताकत है हम सभी के पास विकल्ब होते हैं मैं अमीर बनने का विकल्ब चुनता हूँ और मैं यहे विकल्ब हर रोद चुनता हूँ पहले सिक्षा में निवेश करें वास्ताव में आपके पास जो इकलोती असली संपत्ती है वह है आपका दिमाग जो आपका सबसे सक्तिश अलियंतर है जैसा मैंने विकल्ब की ताकत के बारे में कहा है कि हम अपने दिमाग में क्या रखते हैं आप सारा दिन M.T.V. देख सकते हैं या गॉल्फ मैगजिन पढ़ सकते हैं या सीरे मेक की कलास में जा सकते हैं या फाइनेंशिल प्लानिंग की कलास में जा सकते हैं विकल्प आप चुनते हैं ज्यादातर लोग बस निवेश खरिजते हैं परंतो इससे पहले निवेश के बारे में ग्यान हासिल करने के लिए ज़रा भी पैसा खर्च नहीं करते हैं मेरी एक मित्र है जो एक अमीर मेला है अभी हाले में उसके गर पर चोरी हो गई चोर उसके गर से टीवी और वीस यार ले गई और उसकी किताबें जैसी कितासी छोड़ गई और हम सभी के पास इसी तरह के विकल्प मौजूद होते हैं एक बार फिर दो राद हूँ 90 फिस्दी लोग टीवी सेट खरीते हैं और केवल 10 फिस्दी लोग बिजनस पर पुस्त के या निवेस पर टेप खरीते हैं और मैं क्या करता हूँ मैं सेमिनार में जाता हूँ मैं एसे सेमिनारों को पसंद करता हूँ जो कम से कम दो दिन लंब कर रहा था कि किस तरह पैसे नए होते हुए भी रियल इस्टेट खरीदी जा सकती है मैंने 385 डालर खर्च किये और उस सेमिनार की सिक्षा मेरे इतने काम आई कि मैंने उसे कम से कम 20 लाख डालर कम आये होंगे परन्तो इस से भी ज़्यादा मैं तो कुण यह है कि इस से मुझे नया जीवन मिला मुझे जिन्दगी वर काम नहीं करना पड़ेगा और इसका कारण होगा वह है एक सेमिनार मैं हर साल कम से कम दो ऐसे सेमिनारों में जाता हूँ मैं ओडियो टेप का भी प्रेमी हूँ कारण मैं उन्हें ततकाल पीछी कर सकता हूँ मैं पीटर दिलिंज के टेप को सुन रहा था और उन्होंने ऐसा कुछ कहा जिससे मैं पूरी तरह एहसा मत था हटी और आलोजनात पकम होने के कारण मैंने रिवाइंड बटन दबा दिया और उस पांस मिनिट के टुकड़े को कम से कम बीस बार सुना शायर इस से भी ज़्यादा बार परंतो अचानक मेरे दिमाग को खुला रखने से मैं समझ गया कि उन्होंनों इवह बात क्यों कहीं थी यह जादू की तरह था मुझे इसा लगा कि मैंने हमारे समय के सबसे बड़े निवेसक के दिमाग की एक खिर्की खुल ली थी उसके ग्यान और अनुबों के विराट संसादनों में मुझे बहुत ज़्यादा गहराई और अंतर दरस्टी मिली इसका परिणाम यह हुआ कि मैं अब भी अपने पुराने तरीके से सोच सकता हूँ और मेरे पास उसी समच्चा या स्तिती को देखने का पीटर का तरीका भी मुझूद होता है मेरे पास एक विचार होने के बज़ाई दो विचार होते हैं किसी भी समच्चा या परवर्ती के विचलेशन का एक और तरीका जिसे जानना बहु मुल्य है आज मैं एक्सर कहता हूँ पीटर लिंच इसे किस तरह करेगा या डोनाल्ड ट्रम्प या वारेन बफे या जार्थ सोरोस मेरे पास उनकी व्रहद मानसिक ताकत तक पहुँचने का रास्ता यही है कि मैं उनकी कही हुई बातों को सुनू या उनकी लिखी हुई बातों को पढ़ू जिद्दी या आलोचनात्मक लोग प्राई कम आत्म सम्मान करने वाले होते हैं जो खत्रे उठाने से डरते हैं अगर आप कुछ नया सीखते हैं तो अपने सीखे वे ग्यान को पूरी तरह से समझने के लिए आपको कुछ गल्तियां भी करने पढ़ती है अगर आपने यहां तक पढ़ लिया है तो एक बात तो तैह है कि आप जिद्दी नहीं है जिद्दी लोग बुस्त के कमी पढ़ते हैं या टेप कमी खरीते हैं उन्हें इसकी क्या जुरूरत है वे ब्रमान के केंदर बिंदू है ऐसे बहुत से बुद्धिमान व्यक्ति होते हैं जिनके सामने कोई नया विचार आने पर विवाद विवाद करने लगते हैं अगर वे नया विचार उनके सोचने के तरीके से लग होता है इस परकरण में उनकी तथा कतित बुद्धि उनकी हट दर्मिता के साथ मिलकर अग्यान बन जाती है हम सभी ऐसे लोगों को जानते हैं जो उच्छित हैं या जो मानते हैं कि वे बहुत समार्ट हैं पर अन्तून की बैलेंस सीट एक अलगी तस्विर दिखाती है जो व्यक्ति वास्तों में बुद्धि मान होता है वह नए विचारों का स्वागत करता है क्योंकि नए विचार पहले के विचारों के साथ मिलकर अद्बुत संयोग कर सकते है बोलने से जड़ाब सुनना में तो कुर्ण है अगर यह सही नहीं होता तो भगवान ने हमें दो कान और एक मुण नहीं दिये होते बहुत से लोग अपने मुँ से सोचते है और सुनते समय नए विचारों तो था संभावनाओं को समझने की कोशिस ही नहीं करते सवाल पूसने के बजाए वे बहस करने लगते है मैं अपनी दोलत के बारे में दिरक कालिंदरिस्टी रखता हूँ मैं फटाफट अमीर बनने की मान सिक्ता में बरोसा नहीं करता जो ज्यादातर लाटरी खेलने वालों या कैसे नों के जुआरियों के पास पाई जाती है मैं शेयर खरीद सकता हूँ शेयर बेच सकता हूँ परन्तु मैं सिक्षा के मामले में दूर कमी विचार रखता हूँ अगर आप एक हावाई जाज उड़ाना चाते हैं तो मैं आपको पहले से सीखने की सला देना चाहूँगा मैं एसे लोगों को देखकर हमेसा स्तब्द रह जाता हूँ जो स्टाउक या रियल एस्टेट खरीते हैं परन्तु में अपनी सबसे बड़ी दौलत में बिलकुल निवेस नहीं करते जो उनका दिमाग है केवल एक या दो गर खरीद लेने से आप रियल एस्टेट के ख्षेतर में विसे सग्या नहीं बन जाते साथ रहने की ताकत सबसे पहले तो मैं यह है बता दूँ कि मैं अपने दोस्तों को उनकी अमीरी के इसाफ से नहीं चुनता मेरे ऐसे भी दोस्त हैं जिनोंने गरीबी में जीने की कसम खाईए और ऐसे दोस्त भी हैं जो हर साल करोणों कमाते हैं मुद्दे की बात यह है कि मैं उन सभी से सीखता हूँ और मैं पूरा मन लगा कर उन से सीखने की कोशिस करता हूँ मैं यह है मानता हूँ कि मैंने अमीर लोगों की तलास की है परंतो मेरी नजर उनकी दोलत पर नहीं बलकि उनके ग्यान पर थी कई मामलों में ऐसे अमीर लोग मेरे अच्छे दोस्त बन गए जब कि कई बारे ऐसा नहीं हुआ परंतु मैं आपको एक अंतर बताना चाहता हूँ मैंने यह पाया है कि मेरे पैसे वाले दोस्त पैसे के बारे में बात करते हैं परंतु मेरा यह मतलब नहीं है कि उन्हें पैसे का गमण है वे इस विशे में रुची रखते हैं इसलिए मैं उनसे सीखता हूँ और वे मुझसे मेरे वे दोस्त दो आर्थिक दलदल में पसे हुए हैं वे पैसे वे वज़ाय या निवेस के बारे में बात करना पसंद नहीं करते उनकी नजर में इसा करना मृझता पूल या बेमानी होता है इसलिए मैं अपने गरीब दोस्तों से यह सीखता हूँ कि मुझे क्या नहीं करना चाहिए मेरे कई दोस्त हैं जिन्होंने अपनी छोटी सी जिन्दगी में अर्पों डालर कमाई है उन में से तीन ने एक यह अनुबो बताया उनके गरीब दोस्त उनसे यह पूसने कभी नहीं आई कि उन्होंने ऐसा किस तरह किया है परंतु वे उनसे दो में से एक चीज या दोनों ही चीजों के बारे में मदद मांगने आई पहला कर्ज और दूसरा नोकड़ी चेतावनी गरीब या डरेवे लोगों की मत सुनिये मेरे कई गरीब दोस्त हैं जिनसे मैं प्रेम भी करता हूँ परंतु वे जिन्दगी में डरे हुए मुरूए है जब पैसे की बात आती है खास कर निवेस की तो उनकी नजरों में आसमान हमेशा गिरने वाला होता है वे आपको हमेशा यह बता जकते हैं कि कोई चीज क्यों कामियाब नहीं होगी समझचा यह है कि लोग उनकी बात सुनते है और जो लोग इन रसावादी विचारों को आँख मूंद कर मान लेते हैं वे भी छोटे मुर्गे बन जाते हैं जैसे एक पुरानी कहावता है एक जैसे विचार वाले लोगों में सहमती होती है अगर आप CNBC देखते हैं जो निवेस की सुचना देने वाली सोने की ख़दान है तो आपके पास अक्सर तथा कतित विचे सग्यों का एक पैनल होता है एक विचे सग्यों यह कहेगा कि बाजार दरा सही होने वाला है और दूसरा यह कहेगा कि बाजार में उठाओ आने वाला है अगर आप स्मार्ट हैं तो आप दोनों की बात सुनेगी आपके दिमाग को खुला रखिए क्योंकि दोनों के पास अपने अपने तरक हैं दुर्भग्या से ज़्यादा तर गरीब लोग चोटे मुर्गे की बात सुनते हैं मेरे बहुत से करीबी मित्र हैं सोदे या निवेश से रोकने के लिए अपने तरक देते हैं कुछ सालों पहले मेरे दोस्त ने मुझे बताया कि वह इसलिए रोमान चित था क्योंकि उसे अपनी जमापुंजी पर 6 फिजदी ब्याज वाला बॉन्ड मिल गया था मैंने उसे बताया कि मैं सरकार से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ अगले ही दिन उसने मुझे एक लेख बेज दिया जिसमें यह लिखा था कि मेरा निवेश क्यों खतरनाक था मैं सालों से 16 फिजदी ब्याज कमा रहा हूँ और वह अब भी 26 पर 30 ब्याज ही ले रहा है मैं तो यह कहूँगा कि दोलत बनाने में सबसे कटिन चीज यह है कि आप अपने प्रतिमांदार रहें और भीड के साथ चलने की इच्छा ने रखें बाजार में आम तोर पर भीड सबसे बाद में आती है और इसलिए हलाल हो जाती है अगर मुख्य परस्पर किसी बड़े सोदे की खबर चपी है तो ज्यादातर मामलों में बहुत देर हो चुकी है किसी नए सोदे की तलास करिये जैसा हम तैरने वालों से कहा करते हैं हमेज़ा एक और लहर आती है जो लोग जल्दबाजी करते हैं और किसी लहर पर देर से पहुँचते हैं वे एक्सर धराशाई हो जाते हैं स्मार्ट निवेसक बाजार की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं अगर एक लहर चली गई है तो वे अगली लहर की खोज करते हैं और खुद को पोजिशन में कर लेते हैं ज्यादातर लोगों के लिए यह मुश्किल इसलिए होता है क्योंकि जो लोगप्रिया नहीं है वह खरीदना उनके लिए डरावना होता है डरपोग निवेसक उस भेड के जुंड की तरह होते हैं जो भीड के साथ ही चलते हैं या उनकी लालच उन्हें उस समय अंदर लाता है जब समझदार निवेसक मुनाफ़ा कमा कर बाहर जा चुके हैं समझदार निवेसक उस समय शेयर खरीदते हैं जब यह लोगप्रिया नहीं होता वे जानते हैं कि वे खरीदते समय मुनाफ़ा कमाते हैं बेशते समय नहीं, वे धीरत से इंतजार करते हैं, जैसा मैंने कहा, वे मार्केट की टाइमिंग को ध्यान में नहीं रखते हैं, किसी तैरने वाले की तरह हैं, वे भी अगली बड़ी लेहर के लिए खुद को पोजिशन कर लेते हैं, यह इंसाइडर ट्रेडिंग या अंदरूनी जानकरी रखने वाले हमीर दोस्तों को बनाई रखने का एक कारण यह भी होता है, क्योंकि पैसा यहीं बनाया जाता है, यह सूचना के आदार पर बनाया जाता है, आप अगले उच्छाल के बारे में जान लेते हैं, प्रवेस कर लेते हैं, और अगले गिराव क यह पहले बाहर निकल जाते हैं, मैं यह नहीं कहता कि इसे गैर कानूनी तरीके से करें, परंतु मैं यह जरूर कहता हूँ, कि आपको जानकरी जितनी जल्दी मिलेगी, आप उतने ही कम खत्रे में उतना ही ज़्यदा लाग कमार पाएंगे, दोस्त इसलिए होते हैं, और यह लेकर का एक फार्मूला होता है, चाहिव है उसके दिमाग में ही क्यों नहीं हो, यही पैसा बनाने के बारे में भी सही है, इसलिए धन को अकसर दो भी कहा जाता है, हम मेंसे ज्यादातर लोगों ने यह कावत सुनी है, आप वह हैं जो आप खाते हैं, मैं इसी कावत को दू दूसरी तरह से कहना चाहूंगा, मैं कहता हूँ, आप वह हैं बनते हैं, जो आप पढ़ते हैं, दूसरे सब्दों में, आप सावधान रहें, कि आप क्या पढ़ रहे हैं, या क्या सीख रहे हैं, क्योंकि आपका दिमाग इतना ज्यादा तकतवर है, कि आप जिस चीज के ब जैसा एक स्कूल टीचर सिक्षन का अध्यन कर लेने के बाद आप अक्सर सिक्षक बन जाते हैं और इसी तरह सिलसला जारी रहे सकता है अपने अध्यन के विशे को साउधाने से चुने जब पैसे की बात आती है तो ज्यादातर लोगों के पास वही एक मुल्बुत फर्मूला जो उन्हें स्कूल में सिखाया जाता था और वह फार्मूला है पैसे के लिए काम करो संसार में सबसे ज़्यादा लोग पर यही है इसके कारण हर दिन करोड़ों लोग सुबह उटते हैं और काम पर जाते हैं पैसे कमाते हैं बिल चुकाते हैं चेक-बुक को बैलेंस करते ह और फिर से काम पर चले जाते हैं यही उनका मूलबूत फार्मूला या नुसका है अगर आप जो कर रहे हैं उससे आप ठक गई हैं या पर आप नहीं कमा रहे हैं तो आपको अपने पैसे बनाने के फार्मूले को बदल लेना चाहिए बहुत समय पहले जब मैं 26 साल का था मैंने 17 की एकक्षा में भाग लिया जिसका सिर्शक था किस तरह रियल इस्टेट फॉर क्लोजर्स को खरीदें मैंने एक फार्मूला सीख लिया अगला कदम था अपने सीखे हुए सी दान्त को असली जीवन में आजमाना यहां पर ज्यादातर लोग रुक जाते हैं तीन सालों तक जब मैं जेराक्स के लिए काम कर रहा था मैं खाली समय में फॉर क्लोजर्स को खरीदने की कलांक में पारंगत होने की कोशिस कर रहा था मैंने उस फार्मूले से कई करोर डलर बनाए है परंटो आज यह बहुत धिमा फार्मूला है और फिर भी बहुत से लोग इसका प्रियोग कर रही है एक बार मैं उस फार्मूले का विसे सग्या बन गया तो मैं नए फार्मूले की खोज करने लगा कई कक्षाओं में मुझे कोई नई जानकरी सीधे रूप से नहीं मिली परंटो मैंने हमसा कुछ ना कुछ नया जरूर सिखा मैंने इसी बहुत सी कक्षाओं में भाग लिया है जो केवल डेरिवेटिव सोधे बाजों के लिए आयोजित की गई थी और वस्तों के आप्शन सोधे बाजों के लिए तथा अराजक बाजियों के लिए युजत कक्षाओं में भी मैं गया हूँ मैं अपने दाइरे से पूरी तरह बाहर पहुंच गया था और एक ऐसे कमरे में था जहां परमाणों भोती की और स्पेस साइंस की विसेसग्यों की भीड थी परन तो मैंने वहाँ बहुत कुछ सीखा जिससे मेरा स्टोक और रियल इस्टेट निवेस ज़्यादा अर्थपूर्ण और फाइदे मन बन गया ज़्यादा तर जूनियर कालेजों और समुदाई कालेजों में फाइनेंसियल प्लानिंग या पारंपरिक निवेस को खरीदने के तरीकों पर कक्षाईया योजित की जाती है सुरुआत करने के लिए बहुत अच्छी जगह है तो मैं हमेशा एक ज़्यादा तेज़ फार्मूले की खोश करता रहता हूँ इसी कारण नियमित रूप से मैं एक दिन में जितना कमा लेता हूँ उतना कमाने में कई लोगों की पूरी जिन्दगी लग जाती है एक और बात आज की तेज़ी से बदल रही दुनिया में आप कितना जानते हैं यह ज़्यादा मैत्वण नहीं रह गया है क्योंकि प्राई आज आज आप जितना जानते हैं वह पुराना हो चुगा है मैत्वण यह है कि आप कितनी तेजी से सीखते हैं यह कला अनमोल है ज़्यादा तेज फार्मूले ढूनने में यह बहुत काम आती है पैसे के लिए कड़ी मेनत करना एक पुराना फार्मूला है जो गुफा मानों के जमाने से पैदा हुआ था नमबर पांस खुद को सबसे पहले वेतन दे खुद पर अनुसासन की ताकत अगर आप खुद पर काबू नहीं रख पाते तो अमीर बनने की कोशिश भी ने करें आपको इससे पहले मरीन काप्स या किसी धार्मिक संस्ता में जाना चाहिए ताकि आपको खुद पर काबू रखना आ जाए इस बात का कोई मतलब नहीं है कि निवेश करें पैसा कमाएं और उसे फूंक दें खुद पर अनुसासन की कमी के कारण ही करोडों डालर की लाटरी जीतने वाले लोग जल्दी दिवालिया हो जाते हैं यह खुद पर अनुसासन की कमी ही है जिससे तनक्वा बढ़ने पर लोग ततकाल बाजार जाकर नई कार खरीद लेते हैं या विदे स्यात्रा पर निकल जाते हैं यह कायना कठिन है कि दस कदमों में कौन सा सबसे ज़्यादा मैत्वकून है परंतु सभी कदमों में से इस कदम की विशे सग्यता सबसे कठिन है अगर यह आप में पहले से ही मुझूद ने हो मैं तो यहे भी कहना चाहूंगा कि खुद पर अनुसासन की कमी ही वह सबसे बड़ा कारण है जो लोगों को तीन समुदायों में बांटता है अमीर, गरीब और मध्यमवर्ग सीधे तरीके से कहें सीधे तरीके से कहें कि जिन लोगों में आतम विस्वास कम होता है और जो फाइनेंशियल दबाओं को जादा सहन नहीं कर पाते वे कभी अमीर नहीं बन सकते और कभी नहीं का मतलब होता है कभी नहीं जैसा मैंने पहले बताया था मैंने अपने अमीर डैडी से यह सबक सीखा था कि दुनिया आपको इधर उधर तकेलेगी दुनिया लोगों को इधर उधर तकेलती है तो इसलिए नहीं क्योंकि बाकी लोग गुंडे होते हैं बलकि इसलिए कि आप में आंतरिक नियंदरन और अनुसासन की कमी होती है जिन लोगों में आंत्रिक सेंशक्ति की कमी होती है वे एक्सर उन लोगों के शिकार हो जाते हैं जिन में आतम अंस्वासन होता है मैं जिन व्यवसाई कक्षाओं में पढ़ाता हूँ, वहां मैं लोगों को लगातार यह है याद दिलाता हूँ कि वे अपने सामान या सेवा पर अपना ध्यान के अंदरित ने करें बलकि मैनेजमेंट की कला पर अपना ध्यान के अंदरित करें अपना खुद का व्यावसाई सुरू करने के लिए तीन सरवादिक मैटपून मैनेजमेंट दक्स्ताइं है मैं यह कहूंगा कि ये तीनों दक्स्ताइं के वल व्यावसाई सुरू करने वालों के लिए ही नहीं बलकि सभी काम करने वालों के लिए है ये तिनों आपके जीवन सेले में में तपून भूमिकान निवाती हैं फ्यक्ति के रूप में, परिवार के सदस्य के रूप में, व्यवसाई में, किसी धार्मिक संग्ठन में, शहर या देश में ये सवी दक्सताएं आत्मा नस्वासन को साधने से बढ़ जाती है जार्ज कलासें की पूस्तक, दरिचेस्ट मैन इन बेविलोन में, खुद को सबसे पहले बुगतान करें का वक्तव्य सबसे पहले आया है इस पूस्तक की करोडों परतियां विक चुकी है हलांकि करोडों लोगी जबरदस जुमले को दोराते हैं पर बहुत कम लोगी इस अलाका पालन करते हैं जैसा मैंने कहा है फानेंशियल साक्षरता अक्षर पढ़ने की योगता देती है और अंक कहानी बता देते हैं किसी वेक्टिके इंकम स्टेटमेंट और बैलेंसीर देखकर मैं ततकाल यह देख सकता हूँ कि जो लोग खुद को सबसे पहले बुगतान करें किसी दान्त का रागा लापते रहते हैं वे दर असल इसका कितना पालन करते हैं एक चित्र हजार सब्दों के बराबर होता है तो एक बार फिर हम ऐसे लोगों के फानेंसियल स्टेटमेंट की तुलना करें जो खुद को सबसे पहले बुगतान करते हैं और जो एसान नहीं करते हैं चित्रों का ध्यन कीजिए और देखिए कि क्या आप कुछ अंतर पकड़ सकते हैं इसके लिए कैस्पलो की समझ जरूरी है जिससे कहानी बताई जाती है ज्यादातर लोग अंक देखते हैं और कानी को अंदेखा कर देते हैं अगर आप सचमुस कैस्पलो की ताकत समझना शुरू कर देते हैं तो आपको जल्द ही यह पता चल जाएगा कि अगले चित्र में कहां गड़वड़ी है और 90 फिस्दी लोग क्यों जिन्दगी वर कड़ी मेनत करते रहते हैं और इसके बाद उन्हें सोशल सिक्योरिटी जैसे सरकारी मदद की जुरूर क्यों होती है क्या आप इसे देख सकते हैं यह चित्रूस व्यक्ति के काम को दरसाता है जो खुद का बुक्तान सबसे पहले करता है हर मईने अपने मासिक खर्चों का बुक्तान करने से पहले वे अपने संपति वाले कालम में पैसा डालते हैं हलांकि करोडों लोगों ने क्लासे इनकी पुस्तक पड़ी है और खुद को सबसे पहले बुक्तान करें कासी दान समझा परंतो हकीकत में वे खुद को सबसे आखिर में बुक्तान करते हैं अब मैं आप मैंसे उन लोगों की चीक पुकार सुन सकता हूं जो अपने बिल्स का बुक्तान सबसे पहले करने में गंबीरता पूर विश्वास करते हैं और मैं यहे भी सुन सकता हूँ कि सभी जिम्मेदार लोग अपने बिल्स समय पर चुकाते हैं मैं यहे नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदार हो जाएं या आपने बिल का बुक्तान ने करें मैं सिर्फ यह कहता हूँ कि आप वही करें जो यह पुस्तक आपको सिखाती है यानि खुद को सबसे पहले पैसा दें और पिछला चितर इसी सिदान्त का सही ले खांकन चितर है जबकि बाद में आने वाला चितर पूरी तरह से गलत है मेरी पतनी और मेरे पास कई बुक्की पर्स, अकाउंटेंट्स और बेंकर है जिने शुरू में इस खुद को सबसे पहले पैसा देंसी दान्त से बहुत समश्या होती थी इसका कारण यह है मेरे अकाउंटेंट्स और बुक्की पर चीखने लगे वे आपके पीछे पढ़ जाएंगे आपको जेल भी हो सकती है आप अपनी क्रेडिट रेटिंग बिगार देंगे वे लोग बिजली कार देंगे मैंने फिर भी सबसे पहले खुद कोई पैसा दिया क्योंकि दे रिचेस्ट मैन इन बेविलोन की कहानी इसी बारे में है खुद पर अनुसासन की ताकत और आंत्रिक सेहन सकती के बारे में इसे बोलचाल की बासा में गुर्दा भी कहते है जैसा मेरे अमीर डैडी ने मेरे नोकरी के पहले माँ में मुझे बताया था कि ज्यादातर लोग दुनिया के ठोकरें सेहन करते रहते हैं पैसे वसूलने वाला आता है और आप या तो पैसे चुकाओ वरना तो आप उसे पैसे दे देते हैं और खुद को पैसे नहीं देते हैं एक सेल्ज कलर कहता है आप इसे अपने कार्ड चार्ज में डाल दें आपका रियल इस्टेट एजेंट आपसे कहता है आगे चले वड़ो घर खरेदने पर सरकार आपको टेक्स में छूट देती है पूरी पूस्तक दरसल इसी बारे में है आप में धारा के विरुद जाने का और अमीर बनने का गुर्दा होना चाहिए हो सकता है कि आप कमजोरने हो पर अंतु जब पैसे की बात आती है तो कई लोगों का होसला पस्त होने लगता है मैं यह नहीं कहता कि आप गैर जिम्मेदारन बने मुझ पर ज़्यादा करज नहीं है क्रेडिट कार्ड का करज भी नहीं और ऐसा इसलिए है क्योंकि मैं खुद को सबसे पहले पैसे देता हूँ मैं अपनी आई को कम से कम इसलिए करता हूँ क्योंकि मैं इसे सरकार को नहीं देना चाहता इसलिए आप मेंसे जिन लोगोंने The Secret of the Rich नाम का वीडियो देखा है उन्हें मैं यह है बता दूँ कि मेरी आई नेवादा के कारपरेशन के जरिए मेरे संपती वाले कौलम से आती है अगर मैं पैसे के लिए काम करता तो सरकार इसे ले लेती क्योंकि मैं अपने बिल्स का भुपतान सबसे आखिर में करता हूँ परन्度 मुझ में अतनी आर्थिक समझ है कि मैं किसी मुश्किल में नहीं अंसता हूँ मैं कंजुमर कर्ज को पसंद नहीं करता हूँ मेरे पास इतने दाइतो है जो 99 फिजदी लोगों से ज़्यादा है परंटो उनका बुगतान मैं नहीं करता बलकि दूसरे लोग मेरे देंदारियों को चुकाते है वे मेरे किराईदार कहलाते है तो खुद को पैसा देने का पहला नियम यह है कभी कर्ज में मत फसो हलांकि मैं अपने बिल्ज का बुगतान सबसे आखिर में करता हूँ परंटो मैं के और कुछ मैं तो ही इन बिली बचा कर रखता हूँ दूसरी बात यह है कि जब भी मेरे पास पैसा कम होता है पैसान कर रही है वे मुझे प्रेडित कर रही है कि मैं जाओं और ज़्यादा पैसा कम हो तो मैं खुद को सबसे पहले पैसा देता हूँ उस पैसे को निवेस करता हूँ और कर्ज देने वालों को चीखने देता हूँ मैं वैसे आम तोर पर उन्हें सही समय पर भुगतान कर देता हूँ मेरी पत्नी और मेरी साख बहुत अच्छी है हम के वल दवाब में नहीं आते हैं और कर्ज उतारने के लिए अपनी बच्छत को इस्तेमाल नहीं करते नहीं उनके लिए अपने स्टोक को बिशते हैं इसमें बहुत ज़्यादा समझदारी नहीं है तो जवाब यह है नमर एक एसे बड़े कर्ज में ने फसे जिसका बुगतान आपको करना हो अपने खर्चों को सीमित रखें अपने संपत्ती को बनाई अपने संपत्ती को सबसे पहले बनाई फिर बड़ा घर या शांदार कार खरी दें चुहा दोड़ में फसे रहने में समझदारी नहीं है नमर दो जब आपके पास पैसा कम हो तो दवाओ को बढ़ने दें और अपनी बचत या निवेस को खर्चने करें उस दवाओ को अपनी फाइनेंसियल परतिवा को प्रेरित करने के लिए इस्तेमाल करें ताकि आप ज़्यादा पैसा कमाने और अपने बिल्स का बुगतान करने के नई तरीकों के बारे में सोच सकें इस से ज़्यादा पैसा कमाने के आपकी योगता भी बढ़ेगी और आपकी फाइनेंसियल बुद्धी भी ज़्यादा विक्सित होगी मैं कई बार फाइनेंसियल बट्टी में तपा हूँ और मैंने अपने दिमाग का इस्तिमाल करके ज्यादा आमदनी हासिल की है और यह ध्यान रखा है कि मेरे संपत्ति वाले कालम को कोई नुकसान नहीं पहुंचे मेरा बुक की पर चीखने लगा और बचाव के लिए छुप गया परंतु मैं उस तरह का सिफाई था जो किले की रक्षा के लिए लड़ रहा था गरीब लोगों की आदते में गरीब होती है एक आम बुरी आदत है बचत में से पैसे निकाल लेना अमीर लोग जानते हैं कि बचत को ज्यादा धन कमाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है ने की बिलों का बुक्तान करने के लिए मैं जानता हूं कि यह कठोर जान पड़ता है परंतु जैसा मैंने कहा अगर आप अंदर से कठोर नहीं है तो दुनिया आपको इदर से उदर दके लेगी अगर आप आर्थिक दबाव पसंद नहीं करते हूं तो एक ऐसा फार्मूला खोज ले जो आपके लिए कारगर साबित हो एक अच्सा फार्मूला यह होगा कि खर्च कम किया जाए पैसे को बैंक में रखा जाए ज्यादा इंकम टेक्स चुकाया जाए सुरक्षित म्यूचल फंड करीदे जाए और ओसत बने रहने की कसम खाई जाए परंतो यह है खुद को सबसे पहले बुगदान करें के सिदान्त का उलंगन करता है यह नियुम आतम बलेदान या आर्थिक सन्यास को परोटसाइद नहीं करता है इसका मतलब यह नहीं है कि खुद को सबसे पहले पैसे देने के बाद बुखे मरो जिंदगी मौज मस्ती के लिए है अगर आप अपने फाइनेंसियल परतिवा को जागरत कर लेंगे तो आप के पास जीवन के सभी सुख हो सकते है आप हमीर बन सकते है और बिल चुका सकते है और इस प्रकिरिया में अच्छे जिंदगी जी भी सकते है और यही फाइनेंसियल पुद्धी कहलाती है अच्छी सला की शक्ती मैं एकसर देखता हूँ कि लोग अपने गर के सामने एक पट्टी टांग देते है मालिक बेचना चाता है या मैं टीवी पर देखता हूँ कि कई लोग डिसकाउंट ब्रोकर होने का दावा करते है मेरे अमीर टेड़ी ने मुझे इसका उल्टा सिखाया है वे इस बात में वरोसा करते थे कि प्रोफेशनल्स को अच्छा बुक्तान किया जाई और मैंने भी उसी सिदान्ट को अपनाया है आज मेरे पास महेंगे वकील अकाउंटेंट्स रियल इस्टेट ब्रोकर और स्टोक ब्रोकर हैं क्यों? क्योंकि अगर और मेरा सच्पुज मानना है अगर लोग प्रोफेशनल्स हैं तो उनकी सेवाओं से आपको पैसा मिलना चाहिए और वे जितना ज़्यादा पैसा कमाएंगे आप भी उतना ही ज़्यादा पैसा कमाएंगे हम सूचना के युग में रहे रहे हैं सूचना बेश कीमती है एक अच्छा ब्रोकर आपको सूचना तो देगा ही आपको सिक्षित करने के लिए समय भी देगा मेरे पास कई ब्रोकर हैं जो मेरे लिए यह करने के इच्छुक हैं कुछ ने मुझे तब जिखाया है जब मेरे पास बहुत कम पैसा था या बिलकुल भी पैसा नहीं था और मैं आज भी उनके साथ हूँ मैं ब्रोकर को जितना पैसा देता हूँ वह है मेरे दोरा उसकी सूजना से कमाए गए धन का बहुत चोटा इस्सा होता है मैं इसे पसंद करता हूँ जब मेरा रियल इस्टेट ब्रोकर या स्टोक ब्रोकर बहुत पैसा कमाता है क्योंकि इसका आम तोर पर यह मतलब होता है कि मैंने भी बहुत सा पैसा कमाया है एक अच्छा ब्रोकर मुझे पैसे कमाने के जानकारी देने के अलावा मेरा समय भी बचाता है जैसे उस समय जब मैंने खाली समीन के टुकड़े को 9000 डालर में खरीदा और ततकाल इसे 25000 डालर में बेच दिया ताकि मैं अपने लिए जल्दी से कार खरीद सकूँ ब्रोकर आपके लिए बाजार की आँख और कान है वे हर रोज वहाँ होते हैं और इसलिए मेरी वहाँ कोई जुरूरत नहीं होती मैं इसके बजाए गोल्फ खेल सकता हूँ इसके अलावा जो लोग खुद ही अपना घर बेचते हैं उनके लिए खुद के समय की कोई खास कीमत नहीं होती मैं कुछ पैसे बचाने के चक्कर में अपना समय क्यों खराब करूँ जबकि इस समय को मैं ज़्यादा पैसा कमाने या अपने अंतरंग लोगों के साथ बिताने में इस्तेमाल कर सकता हूँ मुझे यह बहुत मज़ेदार लगता है कि इससे ज़्यादा गरीब और मद्य उमर गया लोग रेश्टरों में खराब सर्विस के बहुजूद 15-20 फिजदी टिप देते हैं और ब्रोकर को 3-7 फिजदी देने में अनकानी और शिकायत करते हैं वे खर्च वाले कालम के लोगों को टिप देते हैं और संपति वाले कालम के लोगों को टिप देने से कत्राते हैं यह आर्थिक समझदारी नहीं है सभी ब्रोकर एक जैसे नहीं होते दुर्भग्य से ज़्यादातर ब्रोकर सेल्जमेन होते हैं मैं तो यह कहूंगा कि रियल सेल्जमेन सबसे बुरे होते हैं परंतूंनके पास खुद बहुत कम या बिलकुल घर बेजने वाले ब्रोकर और निवेश बेजने वाले ब्रोकर में बहुत बढांतर होता है और यह स्टोक, बॉन, पियुचल फंड अगर आपको एंसाइकलोपीडिया की जुरूरत हो तो एंसाइकलोपीडिया बेजने वाले से मत पूछिए जब मैं किसी प्रोफेशनल का इंट्रुव लेता हूँ तो मैं पहले यह पता करता हूँ कि उसके पास खुद कितनी विक्तिकित प्रोपर्टी या स्टोक है उसका काम रियल स्टेट में है मेरे पास एक अकाउंटेंट था जो एक छोटा बिजनस अकाउंटेंट था परन्तो उसके पास रियल स्टेट नहीं था मैंने अकाउंटेंट बदल लिया क्योंकि हम एक ही बिजनस से प्रेम नहीं करते थे एसा ब्रोकर खोजी जो आपके सर्वसरेश्टितों को ध्यान में रखता हो कई ब्रोकर आपको शिक्षित करने के लिए समय निकाल लेंगे और वे आपके द्वारा खोजी गई सर्वसरेश्ट सम्पति साबित हो सकते हैं बस उदार रहिए और वे भी आपके परती उदार रहेंगे अगर आप उनके कमिशन में कटोती करने के बारे में ही सोचते रहेंगे तो वे आपके आसपास क्यों रहना चाहेंगे यह विशुद और आसान सा तर्क है जैसा मैंने पहले कहा था मैनेजमेंट की दक्स्ताओं में से एक लोगों का मैनेजमेंट है कई लोग के वले से लोगों को मैनेज कर पाते हैं जो उनसे कम स्मार्ट हो और जिन पर उनकी सथा हो जैसे किसी आफिस में अधिनस्त कोई दोयम दर्जे के मैनेजर्स दोयम दर्जे के मैनेजर्स ही बने रहेंगे और उन्हें कभी तरक्की नहीं मिल पाएगी क्योंकि वे यह तो जानते हैं कि नीचे वालों के साथ कैसे काम किया जाता है परंतु वे यह नहीं जानते कि उपर वालों के साथ कैसे काम किया जाई असली दक्स्ता है किसी दक्तनिकी क्षेतर में अपने से स्रेश्ट और ज्यादा स्मार्ट लोगों को मैनेज करना और उन्हें अच्छे पैसे देना इसलिए कंपनियों में बॉर्ड आफ डारेक्टर होता है आपके पास भी होना चाहिए और यह है फाइनेंसियल समझदारी है नमबर साथ इंडियन दाता बनिये यह बिना कुछ दिये पाने की ताकत है जब अमेरिका में गोरे लोग गई तो उन्हें अमेरिकी इंडियन्स की पारंप्रिक संस्कृती से जटका लगा उधारन के तोर पर अगर किसे गोरे व्यक्ति को ठंड लगती थी तो इंडियन उन्हें कंबल दे देते थे स्वेत प्रवासी इसे उपहार समझ लेते थे और जब इंडियन कंबल वापस मांगता था तो उन्हें बहुत बुरा लगता था इंडियन को भी बुरा लगता था जब उन्हें यह पता चलता था कि स्वेट प्रवासी कंबल वापिस नहीं करना चाहते थे इस तरह इंडियन दाता वाक्यांस पैदा हुआ एक छोटी सी सांस्कृतिक नासमजी के कारण संपत्य के कोलम के दुनिया में इंडियन सिदाता बनना दोलत के लिए बहुत जुरूरी है परिशकर्थ निवेस्ट का पहला सवाल यह होता है मेरा पैसा मुझे कितनी जल्दी वापिस मिल जाएगा वे यह हैं भी जानना चाहते हैं कि उन्हें मुफ्त में क्या मिल रहा है इसलिए निवेस्ट पर वापसी इतनी मेतपूँ है उदारन के तोर पर मुझे एक छोटा रियल एस्टेट मिला जो मेरे घर से थोड़ी ही दूरी पर था बेंक 60,000 डोलर चाहती थी और मैंने 50,000 डोलर की बोली ज़गाई जो उन्होंने सिर्फ इसलिए स्विकार कर ली क्योंकि बोली के साथ 50,000 डोलर का चेक भी लगागवा था उन्होंने यह मحसूस किया कि मैं गंबीर था ज्यादातर निवेसक यह कहेंगे कि क्या आप अपना बहुत सा पैसा पसा नहीं रहें क्या इस पर लोन लेना ज्यादा बेतर नहीं होगा इसका जवाब है इस मामले में बिलकुल नहीं मेरे निवेस कमपनी जाड़े के मैईनों में इसे वेकेशन रेटल के रूप में इस्तिमाल करती है जब परवाशी पक्षी एरेजोना से आते हैं और इसे चार मैईनों के लिए डाही जार टॉलर किराए पर दे देती है बाकी के आठ मीनों में इसका किराया केबल एक अजार डालर होता है मेरा पैसा लग वग तीन सालों में वापिस आ गया था अब मैं इस अंपती का मालिक हूँ जो हर मेंने मेरी आमदनी बढ़ाती रहती है यही स्टोक के बारे में किया जाता है प्राइब मेरा ब्रोकर मुझे सला देता है कि मैं किस कंपनी के स्टोक में काफी पैसा लगाँ क्योंकि उसके विचार से यह कंपनी कोई ऐसा कदम उठाने वाली है जिससे उसके शेर में तेजी आ जाएगी कोई नया सामान बाजार में लाने वाली है मैं अपने पैसे को एक अपते से लेकर एक महीने तक लगाए रखता हूँ जब शेर की किमते बढ़ती है फिर मैं अपनी मूल दनराशी को निकाल लेता हूँ और बाजार के उतार चड़ाओं से बेफिकर हो जाता हूँ क्योंकि मूल रखाँ वापस आ चुकी है यह सच है कि मैंने कई मोकों पर पैसा खोया भी है परन्तु मैं इतने ही पैसों से खेल खेलता हूँ जितने का नुक्सान मैं सहन कर सकता हूँ मैं यह कहूंगा कि ओसर दस निवेसों पर मुझे दो या तीन में बहुत वाइदा होता है जबकि पांच या च्छे में कोई लावानी नहीं होती मैं दो या तीन में गाटा भी खाता हूँ परन्तु मैं अपने नुक्सान को उसी पैसे तक्सिमी तरक कर लेता हूँ जो मेरे पास उस समय होते हैं जो लोग जो खिम से नफरत करते हैं वे अपने पैसे को बैंक में रख लेते हैं और दिरक काल में उनकी बचत कुछ नहीं से बेहतर ही होती है परन्तु आपको अपना पैसा वापिस निकालने में बहुत लंबा समय लग जाता है और ज्यादातर मामलों में तो आपको इसके साथ कुछ भी मुफ्त नहीं मिलता पहले तो वे टोस्टर दिया करते थे परन्तु आज कल ऐसा बीरेल ही होता है मेरे हर निवेस पर एक नए एक चीज मुफ्त होनी चाहिए एक चोटा रियल एस्टेट, एक मिनी स्टोरेज, खाली जमीन का टुकड़ा, घर, स्टोक शेयर्स या आफिस बिल्डिंग और जोखिम भी सीमित होना चाहिए इस विशे पर इतनी ज़्यदा पुस्त की लिखी जा चुकी है कि मैं इससे नहीं जाना चाहूँगा मैकडोनाल्स के मसूर रेक रोक हैंबर्ग्स फरंचाईजी इसलिए नहीं बेचते थे क्योंकि उन्हें हैंबर्ग्स से प्यार था बलकि इसलिए क्योंकि उन्हें उस फरंचाईजी के साथ आने वाला रियल एस्टेट मूफ्ट में मिलता था तो समझदार निवेशकों को ब्याज की दर से ज़्यादा चीजों का ध्यान रखना चाहिए आपका पैसा वापिस मिल जाए और आपके पास क्या समपती आती है यह भी मैतब्कून है यह फाइनेंसियल समझदारी है नमबर आठ समपती से विलासिता की चीज़ें खरीदी जाती है केंदरित करने की शक्ती मेरे एक दोस्त का बेटा बहुत खर्चिला था और एसा लगता था जैसे उसकी जेब में छेद हो गई हूँ सोला साल की उमर में सववाविक रूप से उसे अपनी कार चाहिए थी बहाना यह था सभी दोस्तों के मम्मी डैडी ने अपने बच्चों के लिए कार खरीदी है यह लड़का अपनी बचत में से पैसे निकाल कर नगत कार खरीदना चाहता था एसे समय में उसकी डैडी ने मुझसे सला मांगी आप क्या सोचते हैं कि मुझे उसे इसा करने देना चाहिए या मैं भी दूसरे पिताओं की तरह उसे कार खरीद कर दे दूँ इसके जवाब में मैंने कहा कुछ समय के लिए तो ठीक है परन्तों लंबे समय के लिए आप उसे क्या सिखा पाएंगे क्या आप अपने बच्चे की कार प्राप्त करने की इच्छा से उसे कुछ सीखने के लिए प्रेडित कर सकते हैं अचानक उसकी टूबलाइट चमकी और वह तुरंद घर की तरफ चल दिया दो महीने बाद मुझे वैदोस्त मिल गया क्या तुम्हारे बेटे को उसकी नई कार मिल गई मैंने पूछा नहीं उसे नहीं मिली परंतु मैं गया और उसे कार के लिए तीन अजार डादल दे दी मैंने उसे कहा कि वह अपने कॉलेज के पैसे के बज़ाए मेरे पैसे का उप्योग करे मैंने कहा यह है तो आपकी उधारता है नहीं उस पैसे के साथ एक शर्त भी जुड़ी है मैंने आपकी सला मान ली और उसकी कार खरीदने की प्रबल इच्छा के साथ सीखने की सर्त भी लगा रखी है शर्त क्या है मैंने पूछा पहले तो हमने आपके कैश पलो गेम का साहरा लिया हमने इसे खेलते हुए पैसे के समझदारी से इस्तिमाल पर एक लंबा विचार भी मर्स किया फिर मैंने उसे वाल स्टीट जनरल की सदस्ता दिलवा दी और स्टाक मार्केट पर कुछ पुस्त कें भी दिलवाई फिर दिक्त कहां थी मैंने उस से कहा कि 3000 डालर उसके हैं परंतु वह इसे सीधे कार नहीं खरीच सकता वह इनके स्टोक खरीदे और बेच सकता है खुद का ब्रोकर ढूंड सकता है और एक बार वह इन 3000 डालर के 6000 डालर बना लेता है तो वह अपनी कार खरीच सकता है और बाकी के तीन अजार डालर उसके कालेज के फंड में जाएंगी मैंने पूछा और इसके परिणाम क्या निकले वह सुरुआत में किसमत वाला रहा परंतो पूस दिनों बाद उसे अपने मुनाफे के सारी रकम गवा दी तब वह सचमुच रूची लेने लगा आज चाहिवे दोजार डालर के गाटे में हो परंतो उसकी रूची बहुत बढ़ गई है उसने मेरे दवारा खरीदी सारी किताबे पढ़ डाली और वह और ज़्यादा पूस्तकों की खोज में पूस्तकाले भी चला गया वह मन लगाकर वाल स्ट्रीट जनरल पढ़ता है सुचकों पर नजर रखता है और M.T.V. के बजाए C.N.B.C. देखता है उसके पास केवल एक जार डालर बचे हैं परंतो उसकी रूची और ग्यान आस्मान को चू रही है वह जानता है कि अगर वह इस पैसे को खो देगा तो फिर उसे दो सालों तक अपने पैरों पर ही चलना पड़ेगा परंतो उसे उसकी कोई खास चिंता नहीं पड़ी है अब उसे कारा हसिल करने में ज्यादा रूची नहीं है क्योंकि उसे एक एसा खेल मिल गया है जिसमें उसे ज्यादा अनन मिलता है क्या होगा अगर वह सारा पैसा हार जाता है मैंने पूछा जब होगा तब देखा जाएगा मैं तो चाहूँगा कि वह अपी सारा पैसा हार जाए बजाए इसके कि वह हमारी उम्र में आकर सारा पैसा हारे और इसके अलावा मैं तो यह मानता हूँ कि उसकी सिक्षा पर खर्च किये गए यह सर्वसरेश तीन जार डालर थे जो वह सीख रहा है वह जिन्दगी वर उसके काम आएगा और वह पैसे की ताकत का सम्मान कतना भी सीख गया है मुझे लगता है कि अब उसके जेव का छेट बंध हो चुका है जैसा मैंने खुद को सबसे पहले पैसे देंवाले खंड में कहा था अगर कोई विक्ति आतम अनुसासन की ताकत हासिल नहीं कर सकता तो बेतर यही होगा कि वह कभी अमीर बनने की कोशिश नहीं करे सैदान्तिक एसाब से संपति वाले कालम से कैस्पलो विक्षित करने की परकिरिया आसान नजर आती है परन्तु इसमें पैसे की दिसा देने की मानसिक शक्ति की जरूरत होती है जो मुश्किल साबित होती है बहरी आकर्षनों और परलोबनों के कारण आज की खरिदारी की दुनिया में यह ज़्यादा आसान होगे चला है कि पैसे को पूरा उड़ा दिया जाई कमजोर मानसिक शक्ति के कारण ही वह पैसा सबसे कम परतिरोत वाले रास्ते पर बह जाता है यही गरीबी और आर्थिक संगर्स का कारण है मैंने फाइनेंसियल समझदारी का यह आंकडों का उदारन इसलिए दिया ताकि पैसे से ज़्यदा पैसे कमाने की योगता को जाना जा सके अगर हम सो लोगों को साल के शुरू में दस हजार डालर दे दे दें तो साल के अंत में क्या होगा अस्ति के पास कुछ भी नहीं बचेगा वास्ता में कई तो ज़्यदा कर्ज में दबे होंगे क्योंकि उन्होंने नई कार, फ्रीज, टीवी, वीचियार या चुट्टियों के लिए नगत पैसा दिया होगा सोला ने उस दस हजार डालर को पांच से दस पिजदी बढ़ाया होगा और चार ने इसे बीस हजार डालर या लाखों डालर तक बढ़ाया होगा हम किसी प्रोफेशन को सीखने के लिए स्कूल जाते हैं ताकि हम पैसे के लिए काम कर सकें मेरे विचार में यह सीखना भी मैत्वपूर्ण होता है कि पैसे से अपने लिए कैसे काम करवाया जाई मैं भी हर व्यक्ति की तरह विलासिता के वस्तों से प्रेम करता हूँ अपने बेंकर को बुला कर लोन ले लेता परंतु मैंने दाइतों वाले कालम को बढ़ाने के वज़ाई संपत्ति वाले कालम पर ध्यान के नरीत रखा अब तो मुझे आदत पढ़ चुकी है कि मैं अपने खर्च की इच्छा से प्रेरित होता हूँ कि किस तरह उसके लिए अतिरिक्ट पैसा जुटा सकूँ आजकल प्राए हम अपनी मंचाई चीजों को खरीदने के लिए कर्ज लेने पर ध्यान के नरीत करते हैं और पैसा बनाने पर ध्यान के नरीत नहीं करते हैं यह रास्ता पुछ समय के लिए तो आसान हैं परंतों लंबे समय में यह बहुत मुश्किल साबित होता है यह एक ऐसी बुरी आदत है जो हमें इनसानों के रूप में और राष्टर के रूप में भी है याद रखें आसान रास्ते अक्सर मुश्किल बन जाते हैं और मुश्किल रास्ते अक्सर आसान बन जाते हैं जितनी जल्दी आप खुद को और अपने प्रिये जनों को पैसे के सासके रूप में परशिक्षित कर लेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा पैसा बहुत बड़ी ताकत है दुर्भग्या से लोग पैसे की ताकत को अपने खिलाप इस्तेमाल करते है अगर आप में पैसे की समझ कम है तो पैसा आपके उपर राज करेगा यह आप से ज्यादा स्मार्ट होगा अगर पैसा आपसे ज्यादा स्मार्ट बन जाएगा तो आप इसके लिए जिन्दगी भर काम करते रहेंगे पैसे के उपर सासन करने के लिए आपको इससे ज्यादा स्मार्ट बनना होगा फिर पैसा वही करेगा जो आप इससे कहेंगे यह आपके आग्या का पालन करेगा इसके गुलाम होने के बज़ाए आप इसके मालिक होंगे यही आर्थिक समझदारी है नमबर नो, नाइकों की जुरुत मिथक की ताकत जब मैं छोटा था तब मैं विली मेज, हैंक आरन, योगी बेरा का बहुत बड़ा प्रसन सकता वे मेरे आदर्स थे लिटिल लीग खेल रहे बच्चे के रूप में मैं उनकी तरह होना चाहता था मैंने उनके बेसबाल कार्ड भी सहीज रखे थे मैं उनके बारे में सब कुछ जान लेना चाहता था मैं उनके बारे में सभी आंकड़े जानता था उनके बेटिंग के उसब, उन्हें मिलने वाली धन्राशी और वे किस तरह बड़े हुए, सब कुछ मैं सब कुछ इसलिए जानना चाहता था क्योंकि मैं उनके ज़िसाब बनना चाहता था 90 या 10 साल की उमर में मैं जब बेस वाल खेलने के लिए मेदान पर जाता था तो वह मैं नहीं जाता था बलकि मेरे रूप में योगी या हैंक मेदान पर उतरते थे यह सीखने के सबसे ससक तरिकों में से एक है जो हम बड़े होने के बाद खो देते हैं हम अपने नाइकों को खो देते हैं हम अपने नोसिखियेपन को खो देते हैं आज मैं अपने घर के पास चोटे बच्चों को बासकेट बाल खेलते देखता हूँ कोर्ट पर वे चोटी जानी नहीं होते वे तो माइकल जोडन, सर चार्ल्स या कलाइड होते हैं आदर्स नाइकों की नकल करना ग्यान प्रापत करने का सचा और ससक तरीका है और इसलिए जब ओजी सिंक्चन की तरह का नाइक बदनाम होता है तो इतने चिख पुकार मस्ती है यहे किसी अदालती कारवाई से जड़ा होता है यहे एक आदर्स नाइक को खो देना होता है एक एसे व्यक्ति जिसकी तरह बनने का सपना लोग बच्पन में संजोई रहते हैं और वे जिसकी पूजा करते हैं अचानक हमें उस व्यक्ति को अपनी जिन्दगी से निकालना पड़ता है जब मैं बड़ा हो गया था तो मेरे नाइक बदल गए थे मेरे गोल्फ के हिरो बने पीटर जैक्पशन फ्रेड कपल्स और टाइगर बूर्स मैं उनके शोट की नकल करता था हूँ और उनके बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ मेरे आधर्स नाइको में डोनाल्ड ट्रम्प, वारेन बूफे पीटर लेंच, चाद सोरोस और जिम राजर्स भी है बड़ा आप हो जाने के बाद मैं उनके आंगडे उसी तरह जानता हूँ जिस तरह कि अपने बच्पन में बेस्पाल हिरोज की आंगडे जानता था मैं अनुसरन करता हूँ जब बारेन बूफे निवेस करते हैं और बाजार के बारे में उनके नजरिये के बारे में सब कुछ पढ़ने की कोशिश करता हूँ मैं पेटर लिंस की पुस्ट TAK भी इसलिए पड़ता हूं ता कि स्टोक चुनने की उनकी टक्निक को समझ सकूँ और मैं डोनाल्ड टरम्प के बारे मैं भी इसलिए पड़ता हूं ता कि यह जान सकूँ कि वे किस तरह सुदै करते हैं जिस तरह मैदान पर बेश बाल के लिए बेटिंग करते जाते समय मैं खुद की बूमिका में नहीं होता था उसी तरह जब मैं बाजार में उतरता हूँ या मैं कोई सोधा करता हूँ तो मैं आवचेतन रूप से टरंप की बातुरी का अबनिय करता हूँ या जब मैं किसी प्रवर्ति का विशलेशन करता हूँ तो मैं उसे इस तरह देखता हूँ जैसे पीटर लेंज यहे काम कर रहे हूँ आदर्सनाइक होने से हम अपनी कच्ची परतिबा के ब्रहद सुरूत का देहन करते हैं परन्तु आदर्सनाइका में प्रेडित करने से भी ज़्यादा बड़ा काम करते हैं वे चीजों को ज़्यादा आसान बना देते हैं चीजें आसान दिखने के कारण हम भी उनी की तरह बनना चाहते हैं अगर वे ऐसा कर सकते हैं तो मैं भी यही कर सकता हूँ जब निवेस की बात आती है तो ज़्यादातर लोग इसे बहुत कठिन समझते हैं इसके बजाए उने आदर्सनाइकों की तलास करना चाहिए जो इन्हें आसान बना देते हैं नमबर दस सिखाओ और आपको हासिल होगा देने की शक्ती मेरे दोनों डेड़ी सिखशक थे मेरे अमीर डेड़ी ने मुझे ऐसा सबग सिखाया जो मेरे साथ जिन्दगी बर चल रहा है और वह ऐस सबग था परोपकार करना या देना मेरे पढ़े लिखे डेड़ी ने अपने समय और ग्यान दोरा दूसरों को बहुत दिया परन्तु शायद ही कभी अपना पैसा दिया हो जैसा मैं बता चुका हूँ वे सामाने तक कहा करते थे कि वे तभी देंगे जब उनके पास कुछ अतिरिक धन होगा और उनके पास कभी भी अतिरिक धन नहीं होता था मेरे अमीर डेड़ी ने पैसा भी दिया और शिक्षा भी वे देने के सिदान्त में पका यकिन रखते थे अगर आपको कुछ चाहिए तो आपको पहले कुछ देने की जरूरत है वे हमेशा कहा करते थे जब उनका हाथ तंग होता था तब भी वे अपनी चर्च या अपनी पसंदिदा धार्मिक संस्ता को दान देते थे अगर मैं आपके पास कोई विचार छोड़ना चाहता हूँ तो वह विचार यही होगा जब भी आपको किसी चीज़ की कमी या ज़रूरत मैसस हो तो पहले उस चीज़ को दे दें बाद में वह बाल्टियों से बरकर आपके पस लोटाएगी यह पैसा, मुस्कुराहाट, प्रेम, दोस्ती सभी के बारे में सही है मैं जानता हूँ कि कोई भी विक्ति ऐसा नहीं करना चाहेगा परन्तु मैंने ऐसा किया है और इसके फाइदे भी उठाई है मैं विश्वास करता हूँ कि आदान परदान का सिदान सही है और इसलिए मैं वही चीज़ देता हूँ जो मैं पाना चाहता हूँ मुझे पैसा चाहिए इसलिए मैं पैसे देता हूँ और यह कई गुना होकर मेरे पास वापस आ जाता है मैं विक्री बढ़ाना चाहता हूँ इसलिए मैं किसी और विक्तिगी कुछ बेजने में मदद कर देता हूँ और मेरे विक्री बढ़ जाती है मैं संपर्क बढ़ाना चाहता हूँ तथा मैं किसी और की संपर्ग बढ़ाने में मदद कर देता हूँ और जादू की तरह मेरे भी संपर्ग बढ़ जाते हैं मैंने सालों पहले एक कहाउत सुनी थी इस वर को कुछ नहीं चाहिए पर इनसानों को देना चाहिए मेरे अमीर डेड़ी एकसर कहा करते थे गरीब लोग अमीरों से ज़्यदा लालची होते हैं उन्होंने इसे समझाते हुए कहा कि अगर कोई व्यक्ति अमीर है तो वह व्यक्ति दूसरों द्वारा चाही गई कुछ चीज़ दे रहा है मेरे जीवन में मेरे तमाम वर्सों में जब भी मैंने पैसे की कमी या जरूर्द मềसूस की है तो मैंने पहले तो अपने दिल को टटोला है कि मैं क्या चाहता हूँ और फिर इसे देने का फैसलाथ किया है और जब मैंने दिया है तो यह हमेंशा मेरे पास वापस लोटा है यह मुझे उस व्यक्ति की कहनी याद दिलाता है जो जाड़े की थंडी रात में लकडियां लेकर बैठा है और पास में धीमे धीमे जल रेस्टो पर चिला रहा है जब तुम मुझे गर्मी दोगे तब मैं कुछ लकडियां अंदर डालूँगा और जब पैसे प्रेम सुक बिक्री और संपर्क की बात आती है तो हर व्यक्ति को यही याद रखने की जरूरत है कि जो आप चाते हैं पहले आप उसे दे दे और यह कई गुना होकर आपके पास लोट आएगा बहुदा केवल यही सोचने की परकिरिया से भी कि मैं क्या चाता हूँ और इसे किसी और को किस तरह दे सकता हूँ मेरे अंदर उदारता का ज्वर आने लगता है जब भी मैं यह देखता हूँ कि लोग मेरी तरफ देखकर नहीं मुसकरा रहे हैं तो मैं आराम से मुसकराना और हैलो करना चालू कर देता हूँ और जदू की तरह मेरे आसपास अचानक बहुत से मुसकराने वाले लोग जमा हो जाते हैं यह सच है कि आपकी दुनिया केवल आपका दरपन है तो इसलिए मैं कहता हूँ सिखाओ और आपको मिलेगा मैंने पाया है कि मैं सीखने वालों को जितनी गंबेरता से जितना ज़्यादा सिखाता हूँ मैं भी उतना ही ज़्यादा सीखता हूँ अगर आप पैसे के बारे में सीखना चाते हैं तो इसे किसी और को सिखाई ऐसा करने से आपके दिमाग में बहुत से नए विचारों और फार्मूलों की बाड़ा जाएगी ऐसे भी समय आये हैं जब मैंने दिया है और कुछ भी वापस नहीं लोटाया या जो मुझे मिला वह मैं नहीं चाता था परन्तु करीबी जांच और आतमा वलोकन से मुझे पता चला कि उन मामलों में मैं देने के लिए नहीं दे रहा था बलकि पाने के लिए दे रहा था मेरे डैड़ी ने सिक्षकों को सिखाया और वे एक मास्टर टीचर बन गई मेरे अमीर डैड़ी ने युवा लोगों को अपना बिजनस करने का तरीका सिखाया मैं पीछे पलट कर देखता हूँ कि यह सीखने वालों की अपनी ग्यान के प्रती उदारता ही थी जिसके कारण है वे ज़्यादा स्मार्ट बन गई इस दुनिया में ऐसी ताक्ते हैं जो हमसे ज़्यादा स्मार्ट हैं आप वहां खुद अपने दम पर पहुंच सकते हैं परंतों उन ताक्तों की मदद से वहां पहुंचना ज्यादा आसान होता है आपको बस इतना ही करना है कि आप उदार हों और वह ताक्तें भी आपकी प्रती उदार होंगी धन्यवाद आईए चलते हैं अध्याई दस की ओर जो है और च्यादा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए आपका दिन शुब हो रिच डैड, पूर डैड, अध्याई दस और ज़्यादा चाहिए कुछ काम जो आपको करने चाहिए हो सकता है कि कई लोग मेरे दस कदमों से संतोष्ट ने हो उनकी नजर में यह फिलोस्पी ज़्यादा है और इसमें काम की बातें कम है मैं यह मानता हूँ कि फिलोस्पी भी उतने ही मैतवववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववववव करता हूं तो उन लोगों के लिए जो किस तरह शुरू करें, के बारे में कुछ मारक दर्शक बातें जानना चाहते हैं, मैं संखशेप में कुछ ऐसी बातें बताऊंगा जो मैं करता हूं आप जो कर रही हैं, वह करना बंद कर दें दूसरे सब् Δो में आफ कास लें और यह है आखलन करें कि कौन सी चीज़ काम आ रही है और कौन सी चीज़ काम नहीं आ रही है पागलपन की परिवसा यही है कि आफ वही चीज़ करते चले जाएं और अलग परिनाम के अपिक्षा करें जो सफल नहीं हो रहा है वह करना बंद कर दें और कुछ नया करने की खोजें नए विचारों की तलास करें नए निवेस के विचारों के लिए मैं किताब की दुकान में जाता हूँ और अलग-अलग तथा अनूठे विशो पर पुस्त के ढूनता हूँ मैं उन्हें फार्मूलों का नाम देता हूँ मैं कैसे करें पुस्त के उस फार्मूले के लिए खरीता हूँ जिसके बारे में मैं कुछ भी नहीं जानता उधारन के लिए मैंने एक किताब की दुकान में जोईल मासकोवीर्ज की पुस्तक The 16% Solution देखी मैंने वह पुस्तक खरीदी और पड़ डाली ततकाल काम करें अगले बुद्वार को मैंने बिल्कुल वही किया जो पुस्तक में कहा गया था मैंने हर कदम पुस्तक के अनसुर उठाया था वकिलों के आफिसों या बैंक में मैंने रियल एस्टेट के सोदों के साथ भी यही किया है ज्यादातर लोग तकाल कदम नहीं उटा थे या वे एक तरह से इस बात का इंतजार करते हैं कि कोई आएगा और उन्हें बताएगा कि उनके द्वारा सिखा गया नया फार्मूला गलत है और उसका अनुसरन करना बिलकुल बेकार है मेरे पडोसी ने मुझे बताया कि मेरा सोड़ा फिजदी का फार्मूला क्यों बेकार है बहराल मैंने उसके बात पर इसलिए ध्यान नहीं दिया क्योंकि उसने कभी ऐसा करके नहीं देखा था किसी ऐसे आदमी को खोजे जिसने वह किया हो जो आप करना चाते हैं उन्हें लंच पर ले जाएं उनसे टिप्स लें बिजनस की बारिकियां समझे अपने सोला फिजदी के प्रमान पत्रों के लिए मैं काउंटी टेक्स आफिस गया और मैंने वहां पर काम करने वाले सरकारी करमचारियों को खोजा मैंने यह पाया कि वह भी इन में निवेस करती है तब काल ही मैंने उसे लंच का नोता दे दिया उसने रोमान चित होकर मुझे यह समझा दिया इसे कैसे करना है और उसने अपना पूरा ग्यान मेरे सामने परोस दिया लंच के बाद उसने पूरे दिन मुझे वह जगें दिखाई जहां मैं इस तरह का सोदा कर सकता था अगले दिन तक मैंने उसकी मदद से दो बड़ी जायदातों को पा लिया था और मैं तब से उन पर 16 फिश्दी की दर से ब्यास कमा रहा हूँ मुझे पुस्तक पढ़ने में एक दिन लगा कदम उठाने में एक दिन लगा लंच में एक गंटा लगा और दो बड़े सोदे करने में केबल एक दिन लगा कक्षाओं में भाग लें और टेप खरी दें मैं अख़बारों में नई और रोचक कक्षाओं की ख़बर रोजाना خोसता रहता हूँ इन में से कई तो मुफ्त होती है या उनकी फिस बहुत कम होती है मैं जो सीखना चाहता हूँ उस विशे पर मैं महेंगे से मेनारों में भी जाता हूँ मैं इसलिए अमीर हूँ और मुझे इसलिए नोकरी करने की कते ही जुरूरत नहीं है क्योंकि मैंने इस तरह के पाठे कर्मों में भाग लिया है मेरे कुछ दोस्त हैं जो मुझे यह बताया करते थे कि इस तरह के कर्करमों में भाग लेकर मैं अपना समय और पैसा दोनों बरबाद कर रहा हूँ वे आज भी वही काम कर रही है हमेशा आफर देते रही जब भी मैं कोई रियल इस्टेट की प्रोपर्टी चाता हूँ तो मैं कई प्रोपर्टी देखता हूँ और आम तोर पर एक आफर लिख देता हूँ अगर आप नहीं जानते कि सही आफर क्या होना चाहिए तो यह मैं भी नहीं जानता यह तो रियल इस्टेट एजेंट का काम है वे ओफर का आँक्णा देते हैं मैं जहां तक संभव हो सकता है कम से कम काम करता हूँ मेरी एक मित्र चाहती थी कि मैं उसे अपार्टमेंट हाउस करीदना सिखाऊं एक शेनिवार को वे है उसका एजेंट और मैं गए और हमने छे अपार्टमेंट हाउस देखे चार तो गटिया थे परन्तु दो अच्छे थे मैंने उससे कहा कि वह सभी छे पर आफर लिखे और मालिकों दोरा मांगी गई कीमत से आदी का आफर दे यह सुनते ही उसे और उसके एजेंट को दिल का दोरा पढ़ते पढ़ते बचा उसके हिसाब से यह बत्तमी जी होगी और इससे मकान मालिकों को बुरा लग सकता है परंतु मैं वास्तों में नहीं सोचता कि एजेंट इतनी कड़ी मेनत करना चाहता था इसलिए उन्होंने कुछ नहीं किया और वे एक बेतर सोदे की तलास में चले गई उन्होंने कभी कोई ओफर नहीं दी और वहे आज भी सही कीमत पर सही सोदे के लिए भटक रही है आप नहीं जानते हैं कि सही कीमत क्या है जब तक कि सोदा करने के लिए आपके सामने दूसरी पार्टी नहीं हो ज़्यादा तर बेचने वाले बहुत ज़्यादा कीमत मांगते हैं यह दुरलब ही है कि कोई बेचने वाला वास्तो में ऐसी कीमत मांगे जो वास्तो एक मुल्या से कम हो। इस का आनी से हमें यह सिख्षा मिलती है कि हमें आफर देना चाहिए जो लोग निवेशक नहीं होते उन्हें यह समझ ही नहीं होती कि कोई चीज बेचना कितना कठिन होता है मेरे पास एक रियल एस्टेट की प्रोपर्टी थी जिसे मैं महीनों से बेजना चाहता था मैंने किसी भी चीज का स्वागत किया होता मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि कीमत कितनी कम थी उन्होंने अगर मुझे दस सूरों का वियाफर दिया होता तो भी मैं खुश हो गया होता ओफर की कीमत से नहीं बलकि इस बात से कि कोई तो मेरी प्रोपर्टे में रूची रखता है इसके जवाब में मैं बदले में पूरे के पूरे सूर फार्म को हसल करने की कोशिस करता तो यहे खेल इस तरह से खेला जाता है खरीदने और बेचने का खेल बड़ा मज़ेदार होता है इस बात का हमेशा अंद्यान रखें यहे मज़ेदार है और यहे केवल एक खेल है ओफर देते रहें कोई तो कभी हां कहेगा और मैं हमेशा अपने आफर में बचाओ के वाक्या डाल देता हूँ रियल इस्टेट में मैं हमेशा अपने आफर में यहे लिखता हूँ कि बिजनस पार्टनर के अनमोदन के बाद ही यह समझता अंतिम माना जाएगा मैं यहे कभी नहीं बताता कि मेरा बिजनस पार्टनर कौन है ज्यादातर लोग यह नहीं जानते कि मेरी बिजनस पार्टनर मेरी बिल्ली है अगर वे आफर को मान लेते हैं और मैं सोधा नहीं करना चाहता तो मैं घर फोन लगाता हूँ और अपनी बिल्ली से बात कर लेता हूँ मैं यह अजीबों करीब वक्त वे इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप यह जान सकें कि यह खेल कितना आसान और सरल है ज्यादातर लोग चीज़ों को बहुत ज्यादा जटिल बना देते हैं और उन्हें काफी गंबिरता से ले लेते हैं एक अच्छा सोदा खोजना या सही बिजनस डूंड़ना सही लोग या सही निवेसक डूंड़ना दरसल डेटिंग की ही तरह है आपको बाजार में जाना होता है और बहुत से लोगों से बात करनी होती है और बहुत से ओफर देने होते हैं कई ओफरों का जवाब देना होता है तर्चा करनी होती है, एस्विकार या स्विकार करना होता है मैं जानता हूँ कि ऐसे भी अकेले लोग होते हैं जो घर पर बैठकर फोन की गंटी बजने का इंतजार करते रहते हैं परण तो जब तक आप सिंडी कारफोर्ड या टाम क्रूज नहीं होते हैं मैं सोचता हूँ कि आपके लिए बेहतर तो यही होगा कि आप बाजार में जाएं, चाहे सूपर मार्केट में ही चले जाएं खोजें, आफर दें, ऐस्विकार करें, सोदे बाजी करें और स्विकार करें यह जिन्दगी में हर चीज के बारे में दोराई जाने वाली प्रकिरिया है महिने में एक बार किसी निश्चित स्थान से दस मिनट तक जोगिंग करते हुए या टहलते हुए या गाड़ी चलाते हुए निकले मैंने अपने कुछ बेहतरिन रियल स्टेट के निवेस्तो जोगिंग करते समय ही खोजी है मैं एक साल तक किसी निश्चित धायरे में जोगिंग करता था मैं परिवर्तनों को देखता रहता था किसी भी सोदे में फाइदे के लिए दो तत्वों का होना जरूरी है एक तो सोदा और दूसरा परिवर्तन हलांकि सोदे तो बहुत से होते हैं परंतु परिवर्तन को भाप लेने से सोदा एक फाइदे मन मोके में बदल जाता है। इसलिए जब मैं जोगिंग करता हूँ, तो मैं जोगिंग करने के लिए एसी जगह चुनता हूँ, जहां मैं निवेस करना चाहता हूँ। बार बार उसी जगे के चक्कर लगाने से मैं वहाँ हो रहे चोटे चोटे परिवर्तनों को देख सकता हूँ मैं एसे रियल स्टेट के साइन बोर्ड को भाप लेता हूँ जो वहाँ काफी लंबे समय से लगे वी है इसका मतलब यह होता है कि बेचने वाला सोधा करने के लिए बहुत ज़्यादा ही चुक होगा मैं जाते वे ट्रुकों को भी दिखता हूँ और आते वे ट्रुकों पर भी निगा लगाए रखता हूँ मैं रुक कर ड्राइवरों से बात करता हूँ मैं डाकियों से भी बात करता हूँ उन्हें अपने इलाके के बारे में गजब की जानकरी होती है मैं एक बुरा इलाका खोज लेता हूँ खास कर ऐसा इलाका जहां लोग किसी बुरी खबर से डरे हुए होते हैं मैं वहां साल में कई बार यहर देखने के लिए चक्तर लगाता हूं, कि सुधार के लक्षां कहा नजरा रहे हैं। मैं रीटेलर से बात करता हूं, खासकर नए दुकानदारों से, और उन से यह पूषता हूं कि वे इस आलाके में क्यों आए हैं। इसके लिए महिने में कुछ मिनट का समय देना होता है और मैं इसे तब करता हूँ जब मैं कसरत कर रहा होता हूँ या इसी तरह का कोई दूसरा का कर रहा होता हूँ जैसे स्टोर जाने या आने का काम स्टोक के मामले में मुझे पीटर लिंस की पुछ तक बीटिंग दे स्ट्रीट इसलिए बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि इसमें एसे स्टोक को चुनने का फार्मूला दिया गया है जिनकी कीमते बढ़ने वाली हैं। मैंने यह पाया है कि कीमत बढ़ने के सिदान्थ हर जगह एक जैसे होती हैं। चाहे वह रियल इस्टेट हो, स्टोक हो, म्यूचुल फंड हो, नया पालतु कुता हो, नया घर हो, नया जीवन साती हो, या लॉन्डरी के डिटरजेंट पर बार्गेनिंग हो। पर किरिया लगवग वही रहती है, आपको यह जानने की जरूरत होती है, कि आप किसकी तलास कर रहे हैं, और इसके बाद आपको उसे तलास ना होता है। गरहाक हमेशा गरीब क्यों रहेंगे? जब सूपर मार्केट में कोई सेल लगती है, जैसे टोईलेट वेपर की, तो गरहाक दोड़कर स्टोक इकठा कर लेते हैं। जब स्टोक मार्केट में सेल लगती है, जैसे सामने तेक क्रेस या उतार या सुधार कहा जाता है, तो गरहाक इससे दूर भाग जाते हैं। जब सूपर मार्केट अपनी कीमतें बढ़ा देता है, तो गरहाक खरीदना शुरू कर देता है। सही जगों पर खोजिये। मेरे पड़ोसी ने कंडोमीनियम एक लाख डोलर में खरीदा। मैंने उसके बगल में यह वैसा ही कंडोमीनियम पचास अजार डालर में खरीदा। उसने मुझे बताया कि वह कीमतों के बढ़ने का इंतजार कर रहा है। मैंने उससे कहा कि फाइदा खरीदते समय होता है नहीं की बेचते समय। उसने एक ऐसे रियल इस्टेट ब्रोकर को चुना था जिसकी खुद की कोई प्रोपर्टी नहीं थी। मैंने एक बार बेंक के फोर क्लोजर डिपार्टमेंट की मदद ली थी। मैंने एक कक्षा में 500 डॉलर की फीज देकर यह सिखा था कि एसा कैसे किया जा सकता है। मेरे पडोसी का विचार था कि रियल इस्टेट में निवेस की कक्षा के लिए 500 डॉलर की फीज बहुत महिंगी थी। उसने कहा कि उसके पास नए तो इतने पैसे हैं नए ही समय है। इसलिए अब वह कीमत बढ़ने का इंतजार कर रहा है। मैं पहले तो उन लोगों की तलास करता हूँ जो खरीदना चाते हैं फिर मैं उस व्यक्ति को ढूंडता हूँ जो बेचना चाता है। मेरा एक दोस्त एक प्लाट ढूंड रहा था। उसके पास पैसा था। परन्तु उसके पास समय नहीं था। मैंने भी ढूंडना चालू किया और मुझे अपने दोस्त की जरूर्द से बड़ा टुकडा मिल गया। मैंने इसे एक विकल्ब के साथ जोड़ दिया। अपने दोस्त को फोन किया और उसे इसका ओफर दिया। उसे जमीन का छोटा टुकडा चाहिए था इसलिए मैंने उसकी जरूरत का टुकडा उसे बेज दिया और जमीन खरीद ली जमीन का बाकी बचा टुका मैंने मुफ्त में ही अपने पास रख लिया इस कहानी से हमें यह सिक्षा मिलती है केक खरीदो और उसे टुकडो में बांड़ दो ज्यादातर लोग अपनी हैसियत के मताबिछ सामान की खोज करते हैं इसलिए यह कम सामान की ज्यादा कीमत चुकाते हैं छोटे विचार वाले लोगों को बड़े अवसर नहीं दिखते हैं इसलिए अगर आप ज्यादा अमीर बनना चाते हैं तो पहले तो बड़े विचारों को सोचना सुरू कीजी दुकांदा ज्यादा सामान खरीदने वालों को डिसकाउंट देते हैं और वेकेवल एसा इसलिए करते हैं क्योंकि ज़्यादा तर व्यवसाई ज़्यादा खर्च करने वाले लोगों को पसंद करते हैं, अगर आप कम खर्च भी करते हों, तो भी आपको हमें सम बड़े विचार को ही सोचना चाहिए, जब मेरी कंपनी को कंप्यूटर खरीदने थे, तो मैंने अपने बहुत से दोस्त भी किया, चोटे लोग हमेसा चोटे ही रहेंगे, क्योंकि उनकी सोच चोटी है, या तो अकेले ही काम करें, या फिर काम ही ने करें, इतिहास से सिखें, स्टोक एक्सचेंड की सभी बड़ी कंपनिया, चोटी कंपनियों की रूप में शुरू हुई थी, करनल सैंडर्स तब अमीर नहीं हुए थे, जब तक 60 साल की उमर में उन्होंने अपना सब कुछ नहीं गबा दिया था, बिल गेट्स 30 साल से भी कम उमर में, दुनिया के सबसे अमीर लोगों में से एक हैं, सक्रियता हमेसा निस्क्रियता को हरा देती है, अवसर पैचानने के लिए केवल कुछ ह जी चीजी हैं, जो मैं करता आया हूँ, और अब भी कर रहा हूँ, इन में से सबसे महत्व कुछ शब्द है, किया और करो, जैसा इस पुस्तक में कई बार दोर आया जा चुका है, संपत्ति के पुरुषकार को पाने से पहले, आपको सक्रिय होना पड़ेगा, तो काम पर ज दोट जाएं, अभी से ही, धन्यवाद, आइए चलते हैं, उपसहार की तरफ, केवल साथ अजार डालर में ही कोलिज की सिक्षा, आपका दिन सुभ हो, रिच डेट, पूर डेट, उपसहार, केवल साथ अजार डालर में ही कोलिज की सिक्षा, अब जब यह पुस्तक खतम हो रही है, और चपने जा रही है, मैं आपके साथ अपना एक अंतिम विचार बांटने जा रहा हूँ, इस किताब को लिखने का खास कारण लोगों को यह ह सिखाना था कि किस तरह पैसे की समझ से जिन्दगी की समन्य समझ्यां को सुल जाया जा सकता है, वित्य प्रशिक्षन के बिना हम उनिगी से पिटे फार्मूलों के साहरे जिन्दगी काड़ देते हैं, जैसा कड़ी मेहनत करो, बचाओ, उधार लो और बहुत ज़्यादा ट जूज रही हैं, आप अपने बच्चों के लिए किस तरह अच्छी शिक्षा का इंतजाम कर सकते हैं, और अपने खुद के रिटायर्मेंट के लिए पैसा इकठा कर सकते हैं, इसी लक्षे की प्राप्ति के लिए कड़ी मेहनत के बजाई वित्य अबुदी का प्रयोग किस रखिया जा सकता है, यह इसी का उधारन है, मेरा एक दोस्त एक दिन अपना दुखडा रो रहा था कि चार बच्चों की कॉलेज की सिक्षा के लिए पैसों की बज़त करना कितना कठिन था, वह हर मईने एक म्यूचल फंड में तीन सो डोलर जमा कर रहा था, और अब तक उस उसके पास 12,000 डोलर जमा कर लिए गई थे, उसे अपने बच्चों को कॉलेज बेजने के लिए 4,000,000 डोलर की जुरूरत थी, उसके पास इसे जमा करने के लिए 12 साल थे, क्योंकि उसका सबसे बड़ा बच्चा तब 6 साल का था, यह 1991 की बात थी, और उस समय फिनिक्स का रि जमा है, उसके कुछ हिस्से में वह एक घर खरीद ले, यह विचार उसे कुछ-कुछ जम गया, और हम इस संभावना पर विचार करने लगे, उसकी मुख्य चिंता यह थी, कि एक और घर खरीदने के लिए उसकी बैंक में क्रेडिट नहीं थी, और उसके पास इतना नगत न जा, एक एसा घर जो हमारी सारी जरूरतों को पूरा करता हो, चुनने के लिए हमारे पास बहुत से घर थे, इसलिए हमें शोपिंग में मज़ा भी बहुत आ रहा था, आखिरकार हमने एक अच्छे महले में तीन बेडरूम और दो बात वाला घर खरीद लिया, घर पसंद कि मालिक उसी दिन घर बेचना चाहता था, क्योंकि वहे और उसका परिवार कैलिफोर्निया के लिए जा रहे थे, जहां उसकी नोकरी उसका इंतजार कर रही थी, वहे एक लाग दो हजार डालर चाहता था, परंतो हमने उसे उन्यासी हजार का आफर दिया, उसने ततकाल उसे म ना खरीद सकता था, मकान मालिक पर बेतर अजार डालर का करज बाकी था, इसलिए मेरे दोस्त को केवल बचे हुए साथ अजार डालर का इंतजाम करना था, जो करज की रकम और खरीदने की रहसी का अंतर थी, जैसे ही मालिक ने घर खाली किया, मेरे दोस्त ने मकान की रहे पर उठा दिया सारा खर्च निकालने के बाद जिसमें करज की किस्त भी शामिल थी उसकी जेब में हर मेने 125 डालर आने लगे उसकी योजना थी कि वह मकान को 12 साल तक अपने पास रखे और हर मेने मिलने वाली अतिरिकत 125 डालर का उप्योग करके जल्दी से जल्दी करज उतार थे हमने अनुमान लगाया कि 12 सालों में करज का एक बड़ा भाग चुक जाएगा और जब उसका बहला बच्चा काले जाएगा तो उसके पास 800 डालर पर ती महा के अमदनी होगी अगर उस मकान की किमत बढ़ जाती है तो वह घर को बेच भी सकता है 1994 में फिनिक्स में रियल करने लगा था एक बार फिर उसने मुझसे पूछा कि इस बारे में मैं क्या सोचता हूँ और मैंने वास्तविक रूप से कहा कि वह इसे 1031 टेक्स भी हीने एक्सचेंज के आदार पर बेच दे अचानक ही उसके पास लगबग 80,000 डालर अतिरिक ता गए मैंने ओस्टिन टेक कालेज मुचल फंड में जमा करने लगा और वह बहुत तेजी से बढ़ रहा था उनिस सो चानमे में में मिनी वेर आउस बिग गया और उसे बिकरी के हिस्से के रूप में लगबग 30,000 डूलर का चेक मिला जो उसने एक नए प्रोजेक्ट में लगा दिये जिससे उसे हर में ने 3,000 डूलर से ज्यादा आमदनी होने लगी जो उसके कालेज मुचल फंड में जाने लगी उसे अब पूरा विस्वास है कि उसका 4,000,000 डूलर का लक्षा आसानी से हासिल हो जाएगा और इसके लिए उसे शुरुआत में केवल 7,000 डूलर और थोड़ी सी वित्तिय अपरेशन में निवेस की हुई है इस सफल निवेस रिन निती की कारण अब वह जल्दी ही रिटायरमेट ले सकता है इस पुस्तक को पढ़ने के लिए धन्यवाद मुझे आशा है कि इस से आपको कुछ समझ मिली होगी कि किस तरह पैसे की ताकत का इस्तेमाल किया जाई ता यह रूप से ना समझ लोगों का विचार होता है इसका यह मतलब नहीं है कि वे समझदार नहीं है इसका मतलब केवल इतना है कि उन्होंने पैसे बनाने की कला अभी नहीं सिखिये पैसा केवल एक विचार है अगर आप ज़्यादा पैसा कमाना जाते हैं तो केवल अपने व केवल कुछ डालर ही काफी है और बाद में इन से बड़ी रकम बनाई जा सकती है। मैं इसे बहुत से लोगों से मिलता हूँ जो जिन्दवी पर किसी बड़े सोधे के पीछे भागते रहते हैं या बड़े सोधे के लिए बहुत सा पैसा जुटाते रहते हैं। परन्तु मेरी नजर में यह मुर्क ता पूर्ण है। और छे से भी कम समय में पांच अजार डालर को दस लाख डालर की संपती में बड़ा है। चिससे हर मेंगे पांच अजार डालर का कैस्फल वाता है। अरन्तु मेंने यह बच्पन से सीखा है। मैं आपको सीखने के लिए इसलिए प्रेरित करता हूँ, क्योंकि यह इतना मुश्किल नहीं है, दरसल एक बार आपको इसकी लख पड़ जाए तो आपके लिए यह असान हो जाएगा। मैं समझता हूँ कि मैंने अपना संदेश बहुत स्पष्टा से पहुंचा दिया है, आपके हाथ में क्या है, इस बात का निरने इस बात से होता है, कि आपके दिमाग में क्या है, पैसा केवल एक विचार है, एक बहुत बढ़ी अपुस्तक है, तिंक एंड ग्रो रिच, सोचि कि यह नहीं है कि कड़ी मेंनत करिए और अमीर बनिये, यह सीखें कि किस तरह आप पैसे से अपने लिए कठोर मेंनत करवा सकते हैं, और आपकी जिन्दगी किस तरह ज्यादा आसान और सुखद हो सकती है, आज इस बात की जरूरत है कि आप सुरक्षात्मक खेल खेलने के व जिन्यवाद